नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rational World में। कल होली मनाई जाएगी, पूरे भारतवर्ष में मनाई जाएगी। आज holikadahan मनाया जा रहा है, तो आज हम इस पर विस्तृत चर्चा करने वाले हैं इसके इतिहास पे। क्या है इसका इतिहास, क्या हमें परोसा गया है और वास्तविकता क्या है? क्या प्राचीन काल में भी ये मनाया जाता था? अगर नहीं मनाया जाता था तो आज क्यों मनाया जा रहा है, और आज अगर मनाया जा रहा है तो कब से मनाया जा रहा है? क्या यहाँ पे जितने भी भारतवर्षीय हैं इन सबसे इसका कोई कनेक्शन है, या ये भी ऐसे ही भेड़ चाल की तरह उसे मनाए जा रहे हैं? तो इन तमाम सारे मुद्दों पर आज हम विस्तृत चर्चा करने वाले हैं और जो थियरी हम लोगों को परोसी गई है उसका भी हम आकलन करेंगे कि उसमें कितनी सच्चाई है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को आ, इसका Disclaimer दिखा दूं। लीगल Disclaimer, जैसा कि आप जानते हैं कि हमेशा ही जो मेरा प्रेजेंटेशन होता है वो साइंटिफिक टेम्परामेंट को मेंटेन करने के लिए, लोगों में इनकरेज करने के लिए होता है। तो किसी भी फेस्टिवल को अगर आपको समझना है ना, तो पहले उसका इतिहास समझना होगा। साथियों, एक बात हमेशा याद रखें, आज हम जो भी चीज़ करते हैं उसका कहीं ना कहीं एक बैकग्राउंड हिस्ट्री होती है, कहीं ना कहीं इतिहास से वो चीज़ें आ रही होती हैं। तो इसलिए हमें उसके तह में जाना होगा, समझना होगा कि इसका इतिहास कहाँ से आ रहा है। तो भारत में आज की डेट में जितने इंडियन फेस्टिवल्स मनाए जा रहे हैं उसको आपको समझना होगा कि आज से 74 इयर्स पहले तो भारत गुलाम था, और गुलामों का तो अपना कोई फेस्टिवल नहीं होता। वो तो जो शासक होगा वो अपना मना रहा होगा। गुलाम तो शासकों का थोपा हुआ चीज़ें को मनाते हैं, सेलिब्रेट करते हैं, क्योंकि जो गुलाम होगा वो नौकरी करता है, उसे अपने घर खर्चा चलाने के लिए जिसके अंडर में है, जिसके दबाव में है, जिसकी गुलामी कर रहा है, उससे लेना होता है। तो उसे नाराज़ भी आप नहीं कर सकते हैं, नाराज़ करोगे तो फिर दाना पानी बंद हो जाएगा। तो इसलिए लोग शासकों का ही त्योहार मनाते हैं गुलाम। तो जब भारत पिछले थाउजेंड ईयर्स से गुलाम रहा है, पिछले 800 साल से गुलाम रहा है, तो अचानक से उसको इतनी सारी चीज़ें, उसको फेस्टिवल्स कहाँ से मिल गए? थाउजेंड ईयर्स में क्या वो फेस्टिवल्स मनाते हुए आ रहा था? अगर वो थाउजेंड ईयर्स में अपने फेस्टिवल मना रहा था तो फिर वो गुलाम किस बात का था? क्योंकि दुनिया इतिहास तो गवाह है, पूरी दुनिया आप इतिहास खोल कर देख लीजिए, जहाँ जहाँ भी किसी दूसरे ने शासन किया है, लंबे समय तक शासन किया है, वहाँ की पूरी सभ्यता ही मिट गई और जो शासक था उसी की सभ्यता चल पड़ी। तो बड़ा क्रिटिकल आपको स्टडी करना होगा भारत में कि आज जो आप फेस्टिवल मना रहे हैं इसका इतिहास कहाँ से आ रहा है।
अफगानिस्तान उदाहरण के तौर पे आप देख लीजिए, एक समय था कि जब अफगानिस्तान में बौद्ध देश हुआ करता था। फिर जो है बौद्ध मार्ग पर जो ब्राह्मणिकल सिस्टम आया वो भी थोड़ा बहुत आना शुरू हुआ था, तब तक उधर हूणों का आक्रमण हुआ, वाइट हन्स का, और धीरे धीरे सभ्यताएं बिखरने लगी। फिर मुस्लिम्स आए और आज की डेट में आप अफगानिस्तान में जाएंगे तो बुद्ध की मूर्तियां बड़ी बड़ी तो मिलेंगी, लेकिन जमीन का जो कल्चर है पूरा इस्लामिक मिलेगा। तो पिछले थाउजेंड ईयर्स में वहाँ की पूरी सभ्यता मिट गई, खत्म हो गई। उसी तरह से ऐसे तमाम देश है जहाँ की सभ्यताएं मिट गई, खत्म हो गई और जो शासक आया उसकी चीज़ें वहाँ पे चलने लगी। तो भारत में अचानक से आज पिछले सेवेंटी फोर इयर्स में आपके इतने तरह तरह के पर्व त्योहार कहाँ से आ गए, जबकि आप भी तो थाउजेंड ईयर्स से गुलाम थे। तो दोस्तों हमें समझना होगा, एनालिसिस करनी होगी कि कहीं ऐसा तो नहीं कि कोई जो है त्योहार हमारे ऊपर जबरदस्ती का थोप रहा है जिससे हम लोगों का लेना देना भी नहीं है। तो इसलिए इतिहास जानना जरूरी है। अब देखिए दोस्तों, भारत में आज जितने भी फेस्टिवल्स मनाए जा रहे हैं, पहले आपको सोर्स तलाशना होगा और सोर्स कई तरह के होते हैं, या तो ऑथेंटिक होगा या फिर मिथ होगा। अगर मिथ हुआ तो मिथ जो है वो रिलीजियस स्क्रिप्चर से आते हैं, या तो बताने लगेंगे कि देखो हमारे रामायण में इसका जिक्र है, हमारे महाभारत में जिक्र है, हमारे पुराणों में जिक्र है, वेदों में है, धर्मशास्त्रों में है, गीता में है, तमाम तरह के स्क्रिप्चर्स जो हैं उसकी चर्चा होने लगी। अच्छा, वहीं पे और भी बातें चलती हैं, ओरल स्टोरीज भी चलती हैं, लोक कहानियां भी चलती हैं। लोग उसमें लोक कहानी बताना शुरू कर देंगे, अरे अरे एक महापुरुष हुए थे, उन्होंने ऐसे किया था वैसे किया था, तो इस तरह से चीज़ें हो गई थी। तो ये दोनों तरह की जो है ये मैथोलॉजिकल स्टोरीज होती हैं, मैथोलॉजिकल चीज़ें होती हैं, इनका अपना कोई एविडेंस नहीं होता, इनको एविडेंस भी नहीं माना जाता। और सबसे दुखद पहलू इसका यही है कि पूरे भारत में हिस्ट्री को पढ़ने के लिए लोग ऑथेंटिक सोर्स का इस्तेमाल ही नहीं करते। पूरी तरह से लोग इस्तेमाल करते हैं मिथ का। किसने क्या कहा है, अगर जो कहने वाला, जो रिलीजियस टेक्स्ट वाला, अगर उसको आप शत्रु समझते हैं तो उसकी जो कहानी है, उसका जो विलेन होगा उसको आप अपना हीरो बना लेंगे। अल्टीमेटली जो वो कर रहा होता है वही आप करने लगते हैं, वो जिस डायरेक्शन में कर रहा होता है ठीक उसका उल्टा डायरेक्शन में आप करने लगते हैं। कुल मिला के वो भी माइथोलॉजी में, आप भी माइथोलॉजी में फंस जाते हैं। इसीलिए दोस्तों अगर आपको इतिहास सही से जानना है ना, तो ऑथेंटिक सोर्स से इतिहास जाना करें। तो आज मैं आप लोगों को फेस्टिवल का ऑथेंटिक हिस्ट्री खोजने की कोशिश करूंगा, आप लोगों को दिखाने का प्रयास करूंगा होली का।
अच्छा, अब बात आती है कि जब मिथ की आप नहीं बात मानेंगे तो फिर आपको ऑथेंटिक कैसे आपको पता चले कि कौन सा ऑथेंटिक सोर्स है, पता कैसे लगाओगे? तो दोस्तों ऑथेंटिक सोर्स को आपको पता लगाने का सबसे जो अच्छा तरीका होता है वो होता है कि आप या तो आर्कियोलॉजी से खोजिए। अगर कहीं कुछ हुआ होगा, कुछ रहा होगा तो ज़मीन के नीचे से कुछ खुदाई पे मिल जाएगा, कोई इंस्क्रिप्शन मिल जाएगा, कोई प्रतीक चिन्ह मिल जाएगा, कोई ऐसा कुछ न कुछ सबूत तो मिलेगा जो कभी हुआ होगा, तो उसका कुछ न कुछ अंश तो जरूर बचा होगा, वो आपको मिलेगा, आपका इतिहास पता चलेगा। हुआ होगा तभी मिलेगा, याद रखिएगा। हुआ ही नहीं होगा तब तो कतई नहीं मिलेगा। लेकिन इतना इसके अलावे भी और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। मान लीजिए कि कुछ ऐसी भी चीज़ें हैं जिसका आर्कियोलॉजिकल एविडेंस नहीं मिले, लेकिन फिर भी हो सकता है कि वो चीज़ अवेलेबल हो, उसका भी तो आपको जानना पड़ेगा ना, उसके लिए भी कुछ ना कुछ तो सबूत चाहिए। तो उसके लिए और भी बहुत सारे तकनीक हैं, जैसे एंशिएंट ट्रेवलर्स जो भारत में आते थे, जैसे फैन सॉन्ग हो गए, फाहियान हो गए, इत्सिंग हो गए, सौ से ज़्यादा यात्री जो हैं विदेशों से भारत में पढ़ने आ चुके थे, इसका प्रमाण मिल चुका है, लिखित साक्ष्य नोट्स उनके मिल चुके हैं। यहाँ तक कि आप देखें कि मेगस्थनीज की इंडिका जो खो गई थी उसको भी कंपाइल कर लिया सॉनबैक ने 1848 में। तो वो भी चंद्रगुप्त के समय की बात होती है कि अशोक से पहले भी वो आ चुके थे। उनके साथ और भी बहुत सारे जो राजदूत थे वो लोग आए हुए हैं भारत में। तो बहुत सारे ट्रेवलर्स आए हैं, जब वो कुछ भारत में आप अपनी आंखों देखा देख के गए होंगे तो लिखे होंगे। आप भी जब बाहर में जाते हो, विदेश में अमेरिका में जाते हो तो आते हो तो लिखते हो, बताते हो लोगों को कि भाई देखो मैंने वहाँ पे ये देखा, वहाँ पे ये चीज़ था, वहाँ पे स्टैचू ऑफ लिबर्टी मैंने देखी, वहाँ पे मैंने हॉलीवुड देखा, पहाड़ी के ऊपर हॉलीवुड का वो बोर्ड टंगा हुआ था वो देखा मैंने। आप तरह तरह की चीज़ें बताते हो, जगह बताते हो, वो सब लिखते हो, दर्ज करते हो। अब मान लीजिए कभी अमेरिका नष्ट हो गया और आपके ये जो बताए हुए लिखे हुए नोट्स अवेलेबल हो गए तो अमेरिका का इतिहास यहाँ से पता चलेगा। तो इसी तरह से जो विदेशी ट्रैवलर्स आए थे उन लोगों ने जो जो चीज़ें नोट्स की, वहाँ से भी तो हमको इतिहास पता चलता है ना कि क्या क्या वो दे, देख कर गए थे। भारतीयों की तरह तो पुराण में गप्पे तो नहीं छान रहे थे, गोबर गोमूत्र खाने की तो नहीं बात कर रहे थे। दिखाऊंगा अभी मैं, गोबर गोमूत्र की भी बात आई है। ग्यारहवीं सदी से ही गोबर गोमूत्र खाने की प्रथा शुरू हो गई थी। तो अब इसमें एंशिएंट ट्रेवलर्स में जब हम देखते हैं तो जब फाहियान हो गया, इत्सिंग हो गया और हैनसोंग हो गए, मेगस्थनीज हो गए, इनके समय में होली वगैरह का जिक्र नहीं मिलता है। आजकल ये जो होली वोली मना रहे हैं, इस तरह का जिक्र नहीं मिलता है। पूर्णिमा होती है, हर पूर्णिमा होती है, अमावस्या होती है, इस दिन जो बौद्ध भिक्षु थे उनकी गैदरिंग का सबूत तो मिलता है कि ये लोग गैदरिंग करते थे, आपस में मिलते जुलते थे। इसमें जो है ये लोग बुद्ध, चूंकि बुद्ध का भी जन्म और जो डेथ है वो पूर्णिमा और इसमें माना गया है, अमावस्या पूर्णिमा। तो ये जो डेट था ना, अमावस्या पूर्णिमा वाला जो चीज़ थी, ये सेलिब्रेट लोग करते थे। और भारत में आर्कियोलॉजी से ये प्रूफ हो चुका है कि फिफ्थ सेंचुरी से पहले भारत में जो संडे मंडे ट्यूसडे होता है ना, सोमवार मंगलवार बुधवार गुरुवार शुक्रवार शनिवार रविवार, ये सब नहीं होता था। सेवन डेज का कंसेप्ट फिफ्थ सेंचुरी से नहीं पहले पाया गया है। पहली बार जो है फिफ्थ सेंचुरी में एक इंस्क्रिप्शन मिला है, उसी से पता चला कि उसमें गुरुवार शब्द आया हुआ है उस इंस्क्रिप्शन में। तो वहां से पता चला कि करीब फिफ्थ सेंचुरी में सेवन डेज का कंसेप्ट आया और माना गया कि ये बेबीलोन से आया हुआ होगा या उधर ग्रीक से आया हुआ होगा। उससे पहले सीधे सीधे पक्ष चलता था। जो भारत का बुद्धिस्ट कैलेंडर था उसमें पक्ष चला करते थे, कृष्ण पक्ष शुक्ल पक्ष। अब कोई कहेगा कि यार कृष्ण कैसे नाम आ गया, अरे कृष्ण बाद में कर दिया गया है, ठीक है ना, कृष्ण होता है। तो वहां से आप देख सकते हैं कि भारत में पंद्रह पंद्रह दिन का कंसेप्ट था और जो पंद्रहवां दिन होता था पूर्णिमा या फिर जो अमावस्या, उसको सेलिब्रेट करने का चलन था। और ये चीज़ जो है बुद्धिस्ट कैलेंडर जो है, जैसे बुद्ध संवत जो है, जो आज से लगभग छब्बीस सौ साल पहले की पुरानी मानी जाती है। अलग अलग बुद्धिस्ट देशों में बुद्धिस्ट कैलेंडर चलता है, तो वहाँ भी अमावस्या पूर्णिमा का कंसेप्ट है, तो उस तरह से वो कैलेंडर चला था। उसका एविडेंस मिल चुका है। जो बुद्धिस्ट कैलेंडर है ना, उसका आपको इंस्क्रिप्शन भी मिल चुका है, प्रमाणित है। तो उसके बाद से शक संवत अभी प्रमाणित है। शक संवत तो खैर आज भारत का नेशनल कैलेंडर ही है बुद्धिस्ट। तो यहाँ से हमको ये पता चलता है कि भारत में ये जो ट्रेवलर्स आए थे तब तक होली का कोई कंसेप्ट नहीं था। तो फिर होली शुरू कब हुआ? भारतीयों ने कब होली मनाना शुरू कर दिया? क्या तथाकथित जो वैदिक काल हम लोगों पे थोपा गया है उसमें कोई होली मनाता था क्या? उठा के वेद थोड़ा खोलिए तो, खुलवाइए इन लोगों से कि भाई आजकल तुम लोग जो होली मना रहे हो, अब बोलते हो कि वेद जो है वही हमारा सबसे मेन किताब है, मेन ग्रंथ है, तो थोड़ा खोल के दिखाओ ना कौन से वेद में कौन से मंत्र में दिखाया है कि अ, होली मनाया जाता था। एक थे पांडुराम काणे, जरा समझिएगा इस बात को दोस्तों।
भारत रत्न की उपाधि दिलाया गया इनको। बड़े विद्वान व्यक्ति थे, इतना विद्वान व्यक्ति थे कि एक्सपर्ट नहीं थे, इतिहासकार नहीं थे, फिर भी इनसे भारत के जो शास्त्र थे वो लिखवा दिया गया पांडुराम काणे से। और उन्होंने क्या किया कि ये संस्कृत में ये जितने भी मानव गृह सूत्र है, धर्म गृह सूत्र है और वात्सल्य गृह सूत्र है, अश्वलायन गृह सूत्र है, इस तरह के तमाम जितने गृह सूत्र हैं सबको कंपाइल कर कर के लिखा और बोला कि ये ईसा से पहली से लेके ईसा से तीसरी सदी के बीच में रचे गए हैं। कहानी देखिए इनकी, खुद ही गपोड़ गाथा बना के एक गाना गा दिए कि ईसा से पहली से तीसरी सदी में रची गई है। अच्छा, ईसा से पहली से तीसरी सदी में सम्राट अशोक का शासन, उसके बाद से अशोक के बाद से इनका धीरे धीरे शुंग काल भी आ रहा है, सब चीज आ रहा है। तो ये बड़ा चालाकी रहती थी इनकी कि जहाँ जहाँ शुंग को पहले ब्राह्मण कहो, फिर उसको कह दो वैदिक स्थापित करना, और फिर उसके कालखंड में ले जाके जितनी ब्राह्मणवादी किताबें हैं सब ले जाके स्थापित कर दो, और फिर कहो कि देखो देखो गृह मानव गृह सूत्र में तो भाई दिया हुआ है, नवानेष्टि पर्व दिया हुआ है, हम लोगों के पूर्णिमा के दिन हम लोग मनाते थे, ब्राह्मण को ये करते थे वो करते थे। तो दोस्तों ये कहानी बना दी है इन लोगों ने। अब मैं दिखाऊंगा आगे आप लोगों को पूरा खोल खोल के दिखाऊंगा कि कैसे इन लोगों ने इतिहास बिगाड़ा है, होली का खेल बिगाड़ा है। जबकि सच्चाई दोस्तों ये है कि जब अलबरूनी भारत में आया तब पहली बार उसको पता चला कि फाल्गुन की जो पूर्णिमा होती है उस दिन लोग इस तरह का कुछ प्रोग्राम करते हैं। लेकिन आज की तरह ये जो गुलाल खेलने वाली प्रथा है और ये जो रंग त्योहार है ये सब नहीं था। अच्छा, हेनसोंग इत्सिंग और वो जो थे मेगस्थनीज, फाह्यान, इनके समय में नहीं मिलता है, सीधे अलबरूनी के समय में मिलता है। अलबरूनी कब थे? तो ये दसवीं ग्यारहवीं सदी में था। ये अब चलिए दिखाता हूं मैं क्या लिखा है उन्होंने। ये अलबरूनी है। तो अलबरूनी जो है बेसिकली ये ईरानी मूल के थे, लेकिन चूंकि जो मोहम्मद गजनवी था उससे इनकी पटती नहीं थी, लेकिन उसके साथ में ही थे। बड़े विद्वान व्यक्ति थे, बहुत ग्रंथ का, भारत को अलजबरा सिखाए हैं। बौद्धों से अरबी सब सीख के गए थे और उधर से जब आए अलजबरा लेकर, ये सीखे यहीं से भारत से, बौद्धों से, और वहाँ पे गए। वहाँ से जब आए तो पता चला कि यार भारत से तो बौद्ध ही गायब हो गए हैं, यहाँ पे तो ब्राह्मणिकल सिस्टम के लोग उत्पन्न हो रहे हैं धीरे धीरे। तो वहाँ से इन्होंने ट्रांसलेट किया, बहुत किताब का ट्रांसलेट किया, इतना ट्रांसलेट किया है इन्होंने। संस्कृत सीखा था यहाँ पे आके, संस्कृत से अरबी, अरबियों का संस्कृत, दोनों का ट्रांसलेशन करके ग्रीक का ट्रांसलेशन किया, बहुत सारा चीज़ प्रोवाइड किया था। इन्होंने ही कंपाइल किया था ये ब्रह्म गुप्त का, ब्राह्महीर का, और ये जितने भी ये लोग गाना गाते हैं ना कि हमारे यहाँ ये ये गणितज्ञ हुए थे, सब यही बंदा कंपाइल करके गया था। जब कंपाइल किया ये अपने भाषा में तब जाके वो सुरक्षित बचा, नहीं तो ये लोग तो उन इन लोगों को तो ये भी चीज़ें नहीं पता थी। सब इसी के नोट से पता चलता है सारी कहानी पूरी।
तो इसका जो है अनुवादक हैं संतराम बीए जी, बहुत विद्वान व्यक्ति थे। इस व्यक्ति का नाम है अबुल रैहान मुहम्मद इब्न अहमद अल-बरूनी और संपादकीय किया है डॉक्टर सुरेंद्र अज्ञात जी ने। अब देखिए इन्होंने के नोट्स में ये क्या बताते हैं, ये बताते हैं कि अलबरूनी परिच्छेद 16 में एक जगह लिखता है कि त्योहारों के दिन, ये गोबर वाला पहले बता देता हूँ क्योंकि जब मैं तलाश रहा था होली का तो थोड़ा गोबर वाला आ गया, मुझे मिल गया, तो मैं सोचा कि जानकारी थोड़ा सा आप लोगों से शेयर कर दूं। तो इसमें लिखते हैं कि त्योहार के दिन सुगंधियों के स्थान पर अपने शरीर पर गोबर मलते थे, मलते हैं। देख लीजिए, गोबर की प्रथा 11वीं सदी में शुरू हो गई थी। पुरुष स्त्रियों के परिच्छद मतलब समान, स्त्रियों के समान की चीजें पहनते हैं। सु, सुना आपने, स्त्रियों के तरह कपड़ा पहनते हैं, सामान पहनते हैं। वे उबटना मलते हैं, कानों में बालियां, हाथों में चूड़ियां और हाथ व पैर की उंगलियों में सोने के छाप छल्ले पहनते हैं। ये पर्व मनाने का जो तथाकथित ब्राह्मण ब्राह्मण धर्म है, ये सबको हिंदू बोलता था, बौद्धों को भी हिंदू ही बोल देता था, जो यहाँ के ब्राह्मणिकल लोग थे उनको भी हिंदू ही बोलता था। तो बोल रहा है कि जब वो यहाँ पे आया तो देख रहा है कि त्योहार जिस दिन होता है उस दिन पुरुष जो है औरतों की तरह कपड़ा पहन लेते हैं, हाथ में चूड़ी पहन लेते हैं और हाथ पैर की उंगली में सोने के छाप छल्ले पहनते हैं, जो रिंग होता है वो पहनते हैं, कानों में बालियां पहनते हैं, उबटन लगाते हैं। और फिर उसने आप जो परिच्छेद सेवेंटी फाइव है, चैप्टर सेवेंटी फाइव इसकी किताब बड़ी मोटी किताब है ना ये, तो उसमें लिखता है कि देवोत्थानी नामक त्योहार का वर्णन करते हुए वह लिखता है, उस दिन वे अपने को गरुओं के गोबर के साथ मैला करते हैं। जो गरुओं के, गरुओं मतलब समझ रहे हैं ना कि जो गाय होती है, जो जानवर होते हैं, उनके गोबर के साथ अपने को मैला करते हैं, गोबर लेकर देह पर लगा लेते हैं शरीर पे, और गाय के दूध, मूत्र और गोबर का मिश्रण खाकर उपवास खोलते हैं। सुन लीजिए कहानी, भारत में गोबरैला जो चीज है यहीं से शुरू हुआ था, पहली बार यही नोट किया था। सेवेंथ एट्थ सेंचुरी तक तो नहीं कुछ ही सब मिला, लेकिन एलेवेंथ सेंचुरी में जब अलबरूनी आया तो पता चल रहा है कि भारत में त्योहार जो है गोबर, गाय, दूध मूत्र पी के या खा के उपवास खोल रहे हैं। सब लोग उपवास खोलते हैं, जैसे लोग अच्छा कुछ पकवान उकवान बना लेते हैं, खाते हैं। कुछ लोग जो है जूस पीकर उपवास तोड़ते हैं। अब भारत में इलेवेंथ सेंचुरी में क्या चल रहा था कि भैया ये जो है गाय के दूध और दूध के साथ मूत भी पी रहे हैं और गोबर का भी, और सबका मिश्रण कर रहे हैं। आप गाय के बच्चे को, बछड़े को लाइए ना, गाय का दूध रख दीजिए, गाय का मूत भी रख दीजिए, देखिए वो जो जानवर है उसका बच्चा, उसको भी पता है कि उसको क्या पीना है, वो दूध ही पिएगा। अब भारत में ऐसे तथाकथित लोग हैं जो दूध छोड़ देंगे और मूत पी लेंगे, ऐसे लोग थे। तो यहाँ आज की घटना नहीं है, ये इलेवेंथ सेंचुरी में शुरू हो चुकी थी। जब मैं पढ़ रहा था तो थोड़ा सोचा कि अलबरूनी जो बात लिखे हैं ये थोड़ा सा जानकारी शेयर कर दी जाए, आज के ये गोबरैला लोग नहीं हैं। तो ये दोनों वर्णन तत्-, तत्कालीन हिंदुओं की गोभक्ति के ही घोतक <laughs> माने जाएंगे। खैर आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं होली पर। क्या लिखा उन्होंने होली पर? देखिए होली जो है अलबरूनी इसको धोल लिखे हैं, धोल या दोल लिखे हैं, और इन्होंने लिखा है कि फाल्गुन की जो पूर्णिमा होती थी उसके बारे में लिखा है। लेकिन जितने लोग इसकी व्याख्या किए हैं उन लोगों का कहना है कि ये जो उस दिन जो मनाया जाता था ना उनके समय में इलेवेंथ सेंचुरी में, वो आज का होली या होलिका नहीं है, बल्कि ये कुछ और चीज है। उसको ये लोग मेंशन करते हैं कि आज के जो डेट में मनाया जा रहा है वो वाला नहीं है उस समय भी। तो इससे ये भी पता चलता है कि इलेवेंथ सेंचुरी में ये चीज़ें जो है ना कहीं और से ली गई थी। उस समय रूप बिगड़ रहा था, ब्राह्मणों ने रूप बिगाड़ बिगाड़ के आज की डेट में पूरा बिगाड़ दिया है। ये लिखते हैं कि व्याख्यारों, व्याख्याकारों का कहना है कि यह त्यौहार होली, होलिका या दोल यात्रा से अभिन्न प्रतीत होता है। मतलब वो जो अलबरूनी लिखे हैं ना वो वाली है, आज वाला से अलग है वो। गर्दे जो कि फारसी अनुवाद में धोल की जगह होली शब्द ही लिखा मिलता है। होली का वर्णन करते हुए अलबरूनी लिखता है, यहाँ होली जो शब्द है ना वो गर्दे शब्द लिखा है। ये होली ये, जो आज का होली मनाया जाता है वो नहीं है, डेट वही है लेकिन दोनों चीजें डिफरेंट है, समझिएगा। अलबरूनी लिखते हैं कि इस दिन वे उन स्थानों में आग जलाते हैं जो उन स्थानों से नीचे हैं जहां वे चमाह पर्व में जलाते हैं, उस आग को वे गांव के बाहर फेंक देते हैं। तो चैप्टर 76 में अलबरूनी ने लिखा है ये बात। अच्छा, चमाह पर्व क्या है? ये एक महीना पहले मनाया जाता था, जैसे ये फाल्गुन में मनाया जाता है ना, तो चमाह पर्व जो है ये माघ में मनाते थे, वो भी अभी दिखा दूंगा आप लोगों को। तो इसमें ये क्या करते थे कि उस जगह पे आग लगाते हैं। देखिए क्या लिखते हैं, इस दिन वे उन स्थानों में आग जलाते हैं जो उन स्थानों से नीचे हैं। तो वो जलाने की परंपरा आ रही है पूर्णिमा के दिन, ऐसा प्रतीत हो रहा है कि पूर्णिमा के दिन जो सेलिब्रेशन होता था, जैसा मैंने बताया कि बौद्ध मार्गी भी जो पूर्णिमा और इसमें सेलिब्रेट करते थे, सम्यक कल्चर वाले सेलिब्रेट सेलिब्रेट करते थे, क्योंकि इनके जो कैलेंडर होते थे ना, चाहे वो महावीर संवत हो या बुद्ध संवत हो, ये सब पूर्णिमा और अमावस्या से ही डायरेक्ट काउंट होते थे। उसी को चांद को ये लोग देख लेते थे कि अच्छा अमावस्या आ गया, पूर्णिमा आ गया, देन एक पक्ष बीत गया, तो उसको लोग सेलिब्रेट करते थे ताकि पूरी पब्लिक को भी पता चल सके कि हाँ एक पक्ष बीत गया। और उस समय बहुत ज़्यादा लिखावट पढ़ावट की तो चीज़ थी नहीं, कैलेंडर वगैरह तो डिस्ट्रीब्यूट नहीं होता था, तो पब्लिक को इस तरह से उनका वर्ष और कैलेंडर भी याद रहता था इस सेलिब्रेशन से। तो इसमें एल्बरूनी के समय में चीज़ें बदल गई थी। ये खास फाल्गुन के जो चीज़ था उसमें ये आग जलाते थे और होली के दिन जलाते थे। होली के एक दिन पहले की बात नहीं हो रही है, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, थोड़ा सा समझिए इस चीज़ को। होली के एक दिन पहले अब जलाई जाती है और पुराणों में तो इन लोगों ने लिख दिया है कि अगर भाद्र न, भा, भद्रा अगर नक्षत्र हो तो वो नहीं जलाना है आपको, या तो पहले जला दीजिए या बाद में, नहीं तो बहुत अनिष्ट हो जाएगा। ये तक इन लोगों ने पुराणों में लिख रखा है। तो यहाँ पे आप देखिए उस दिन जला, उसी दिन जलाते थे होली के दिन। अब फिर जो है गांव के बाहर फेंकाते थे। अब क्या होता है कि अब गांव के बाहर ही लकड़ी इकट्ठा करके अब उसको जलाते हैं। ये दोनों में अंतर है। अच्छा, इसमें इनका क्या कहना है डॉक्टर सुरेंद्र अज्ञात जी का कि यह शायद holikadahan की कहानी का हिस्सा रहा हो, परंतु ध्यान देने योग्य बात यह है कि रंग सूखा या पानी में धोलकर फेंकने की प्रथा का यह कहीं उल्लेख नहीं करता। इससे स्पष्ट है कि यह बीमारी बाद में कभी शुरू हुई हो। तो इनका ये कहना है कि ये प्रथा उस समय तो देखने को मिलती है, लेकिन कलरफुल और ये सारी चीज़ें हमें देखने को नहीं मिलती है, ये सब बाद में किसी ने ऐड किया हुआ है, क्योंकि भारत में अबीर तो नाम ही फारसी है, अरबी है, मुगलों की देन है। कहते हैं ना ये मुगलों की देन है। अबे तो गुलाल शब्द ही तुम्हारा, गुलाल शब्द भी अरबी है और तुम्हारा जो अबीर है ना ये शब्द भी अरबी है। तो अरबियों का दिया हुआ ये गुलाल खेलना, आ, ये अबीर खेलना बड़ा अच्छा लग रहा है। आ गाली भी देते फिर रहे हो कि भाई अरबी ये मुगलों की देन है, तुर्कों की देन है, अरबियों की देन है। तो काहे लिए खेल रहे हो भैया, किस मुंह से खेल रहे हो? शब्द तक उनके लेके आज तक इस्तेमाल कर रहे हो। कागज शब्द भी अरबी है, उसका आज तक ये लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। <clears throat> तो अब जाहिर सी बात है कि गुलाल शब्द या अरबी शब्द तभी आया होगा ना जब तक जब ये मुस्लिम आए होंगे, तो जिसका शब्द है वही दिया होगा, तब से ये लोग जोड़े हैं इसका मतलब। आगे देखिए, अब मैं आपको एक्चुअल नोट्स दिखाता हूं जो एग्जैक्टली उन्होंने जो लिखा है, अलबरूनी ने जो एग्जैक्टली लिखा है। ये देखिए क्या लिखते हैं।
29 तारीख जो माघ जो महीना होता है फाल्गुन से, जो भारत का नेशनल कैलेंडर है ना शक संवत जो बौद्ध कैलेंडर है, उसमें जो 11वां महीना होता है वो माघ होता है और 12वां जो महीना होता है वो होता है फाल्गुन। तो जो 11वां महीना है उसमें जो माघ है उसी में चमाह मनाया जाता है। उसके पूर्णिमा में, माघ महीने की पूर्णिमा के दिन जो चमाह, अब चमाह क्या है इस पर क्वेश्चन मार्क है, कोई समझ नहीं पाया है। जितने लोग अनुवाद किए हैं वो लोग नहीं समझ पाए हैं, तो क्वेश्चन मार्क लगाया है इन लोगों ने कि इस मास की पूर्णिमा के दिन चमाह कहलाता है, वे उस ऊंचे स्थानों पर दीपक जलाते हैं। अब कोई ऊंचा स्थान है वहां पे दीपक जलाते हैं। ऑफ कोर्स ऊंचा स्थान उस समय जो होता था वो स्तूपों का होता था। दोस्तों इस पर और रिसर्च करनी बाकी है, क्योंकि ये जितने भी अनुवाद जो किया गया है ये काफ़ी पहले अनुवाद किया गया था, ब्रिटिश काल के तकरीबन किया गया था। वो लोगों को बौद्ध मार्ग की अच्छी पहचान नहीं थी, या फिर टेंथ सेंचुरी से पहले भारत का क्या परिवेश था उसकी पहचान उस समय लोगों को नहीं हो पाई थी। वो तो अब धीरे-धीरे जैसे-जैसे आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट खुदाई करते जा रहा है तब पता चल रहा है कि यार उससे पहले तो पूरा बुद्ध ही बुद्ध थे, पूरा भारत का सम्यक कल्चर था, समण कल्चर था। तो अब चीज़ें ना बदल जाती हैं यहाँ से। तो ये देखिए बताता है कि उससे पहले जो है पूर्णिमा के दिन एक महीना पहले जो मना रहे हैं ना, उससे भी एक महीना पहले जो है ऊंचा स्थान पर जाकर दीपक जलाते थे। अच्छा, दीपक जलाया जाता है कब यहाँ पे? आजकल ये कब जला रहे हैं? दिवाली के दिन ना, लेकिन ये एक महीना, आज से ठीक एक महीना पहले भी ये दीपक जलाते थे ऊंचे स्थानों यानी स्तूपों की। मेरा ये अनुमान है, मैं आगे इस पर और फर्दर रिसर्च करूंगा दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे व्याख्याकार ने यहाँ पे कोई पॉइंट नहीं लिखा है, किसी ने भी अभी इसको हाईलाइट नहीं किया है, व्याख्या नहीं किया है। तो मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि ऊंचा स्थान यहाँ कहने का मतलब है कि जो स्तूप वगैरह होते थे, क्योंकि लोग अक्सर हाँ अपने जो पूर्वज होते थे उनके स्तूप बनवाते थे। जैसे मान लेते हैं कि जितने बोधिसत्व हुए हैं वो सबके स्तूप मिले हैं, नालंदा खुदाई हुई तो स्तूप ही स्तूप मिले, फिर जो है सुजाता का स्तूप मिल गया, फिर इसी तरह से बहुत सारे स्तूप, अब वही ऊंचा स्थान हुआ करते थे। तो इसीलिए मुझे ऐसा लगता है। आगे बढ़ते हैं, फिर इसमें जो है दिखाते हैं कि 23वीं माघ को मार्स तरकु और महातन भी कहलाती हैं, वे अभ्यगतों को मांस और बड़े काले मटर खिलाती है। ये ध्यान देखिए दोस्तों, भारत में उस समय मांस खाने की प्रथा थी इलेवेंथ सेंचुरी में। अब सोचिए ब्राह्मण जो है वो अपने पर्व त्योहारों में मांस खिलाता था इलेवेंथ सेंचुरी में, ये सोचिएगा जरा। ये तो कहता है कि भाई हम बड़ा शाकाहारी थे, शाकाहारी थे, आज पूछिए ना इनसे, शाकाहारी का रट मारे बैठा हुआ है। इलेवेंथ सेंचुरी में ये बताया जा रहा है कि अभ्यागतों को मांस और बड़े काले मटर खिलाते थे, और ये बात जो है बुद्ध मार्ग में ही अलाउ थी मांस खाना, जैनी भी नहीं खाते थे सम्यक कल्चर, श्रमण कल्चर में।
सिर्फ बौद्ध ही खाते थे। कुछ लोगों ने तो ये तक लिखा कि बुद्ध जो हैं वो जो खाए थे उनको किसी ने मांस दे दिया था, वो मांस खराब था। कुछ लोगों ने कहा कि नहीं वो मांस नहीं था, बल्कि वो जो है कुकुर वो होते हैं ना, अ, क्या बोलते हैं उसको, मशरूम था। उस पर विवाद है हालांकि, लेकिन बौद्धों में मांस खाना अलाउ है, ये बिल्कुल फैक्ट है, क्योंकि भारत से भी विदेश में जितने थे वो सब मांस खाते थे, सारे बुद्धिस्ट थे। तो ये मांस खाने की बात आ रही है, इसे ये भी पता चल रहा है कि ये जो है इन ब्राह्मणों का तक कतई नहीं है। आगे देखते जाइए। अब इसके बाद से यहाँ पे लिखता है कि जो पूरा तारकू कहलाती है, देखिए दो बात आ गई, एक मार्स तरकू है या पूरा तारकू है। पूरा तारकू जो है वो ब्राह्मणों के लिए आटे और घी के विविध भोजन तैयार करते हैं। तो ये यहाँ पे अब आ रहा है कि ब्राह्मणों के खाने के लिए आटे और घी की चीजें बनती थी, अब मार्स तरकू जो है उनके लिए मांस और बड़े काले मटर खिलाते थे। चलिए, तो इसका मतलब कि पब्लिक जो है वो शाकाहारी नहीं थी, ये इसे और भी पता चल रहा है। आगे अब यहाँ पे आता है फाल्गुन पूर्णिमा, जो होली की हम बात कर रहे हैं एग्जैक्टली, कि फाल्गुन की पूर्णिमा स्त्रियों का पर्व है। यह ओदाद, देखिए यहाँ पे फिर से क्वेश्चन मार्क मारा है, जो भी अनुवादक लोग हैं उनको नहीं समझ में आया है कि अलबरूनी ने ओदाद का मतलब क्या कहना चाह रहे हैं। या धोल अर्थात दोल भी कहलाता है। और इन्होंने कहा है कि फाल्गुन की पूर्णिमा स्त्रियों का पर्व है। दोस्तों इन्होंने अपने नोट्स में साफ-साफ ये बात मेंशन किया है अलबरूनी ने कि जो फाल्गुन की पूर्णिमा थी वो स्त्रियों का पर्व है। इस दिन वे उन स्थानों में आग जलाते हैं जो उन स्थानों से जहां वे चमाह पर्व में जलाते हैं नीचे हैं, और वे आग को गांव के बाहर फेंक देते हैं। यानी कि ये चमाह पर्व की जो बात आ रही है वो वही स्तूप पर आप आ जाइए कि जो स्तूप है उसके ऊपर जो दीपक जलाते थे तो वहीं पे जाके ये आग भी जलाते हैं और फिर उसको गांव के बाहर फेंक आते हैं। और ये स्त्रियों का पर्व बताया जा रहा है, यहाँ पे स्त्री जलाने की बात नहीं हो रही है। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, स्त्रियां इसको सेलिब्रेट कर रही हैं, न कि किसी स्त्री को जलाने की बात हो रही है। अच्छा, एक चीज और आप ध्यान दीजिएगा दोस्तों, अलबरूनी यहाँ पे एक और बहुत बड़ा रहस्य खोलते हैं। इसके जस्ट आगे वो लिखते हैं, जैसे जितने भी आज का जो बौद्ध कैलेंडर है, जिसको ये लोग हिंदू हिंदू कैलेंडर कहते हैं, उसमें क्या होता है कि जो पहला पक्ष होता है, महीना जब शुरू होगा ना तो पहला पक्ष जो है वो शुक्ल पक्ष होता है, और उसका जो पंद्रहवां तारीख होता है उसको कहते हैं पूर्णिमा। फिर उसके बाद से कृष्ण पक्ष शुरू होता है और उसका जो पंद्रहवां दिन होता है उसको कहते हैं अमावस्या। तो पंद्रहवां जो दिन था फाल्गुन का उसको हम कहते हैं पूर्णिमा, तो ये हो गया। तो फाल्गुन पूर्णिमा के अगली रात यानी सोलहवीं फाल्गुन को देखिए कितना बड़ा आपको यहाँ पे एक पोल खुलता नजर आएगा, ध्यान से देखिएगा। अनुवादक ने लिखा है शिवरात्रि, ये शिवरात्रि नहीं, ये महादेव रात्रि होना चाहिए था।
ठीक है ना, अनुवादक ने शिवरात्रि लिख दिया है, दरअसल ये महादेव। अब महादेव आपको पता है बोधिसत्व महादेव थे, बुद्धिस्ट बोधिसत्व। तो ये लिखते हैं कि इस जो आज होली मनाया जा रहा है ना पूर्णिमा, इसके ठीक अगले दिन, ठीक अगले दिन सोलहवीं तारीख, वो तो पंद्रहवीं को पूर्णिमा हो गया, सोलहवीं की रात को शिवरात्रि कहलाती है। ये शिवरात्रि कह रहे हैं, महादेव रात्रि कहना चाहिए। शिव से ऐसा संबोधित हो रहा है कि ब्राह्मणों का जो आज के शिव हैं उनकी बात चल रही है। ये क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि ये लोग आज शिव जो शिवरात्रि जो है ठीक पंद्रह दिन पहले मनाते हैं, होली के अगले दिन नहीं मनाते हैं। दोस्तों ये देखिएगा ध्यान, कितनी बड़ी यहाँ पे गड़बड़ी एक मिल रही है हम लोगों को जब अलबरूनी का नोट्स पढ़ रहे हैं। अलबरूनी बताते हैं कि जिस दिन ये सब होली मना, जो ढोल पर्व मनाते थे, जब दिया जलाते थे एक महीना पहले, फिर वहां पे आग जला के बाहर फेंक आते थे, स्त्रियां ये काम करती थी, उसके ठीक अगले दिन जो है महादेव रात्रि था। देखिए आगे क्या लिखते हैं, वे सारी रात महादेव का पूजन करते रहते हैं, वे जागते रहते हैं और सोने के लिए लेटते नहीं और उस पर धूप और फूल चढ़ाते हैं। और दोस्तों ये देखिए यहाँ पे हवन की बात नहीं आ रही है, ध्यान दिया आपने, यहाँ पे ना हवन की बात आई, ना यहाँ पे गांजा फूंकने की बात आई कि वहाँ पे गांजा नशा या फिर धतूरा ले जाकर चढ़ाने की या ये दूध चढ़ाने की, इस तरह की कोई बात नहीं आई है। तो ये दोस्तों आपको पता चल रहा है कि बाद में इन लोगों ने <laughs> इसको ठीक पंद्रह सोलह दिन पहले शिफ्ट करके अपना ये तथाकथित इन्होंने एक शिवरात्रि काल्पनिक बना ली है। वहां पे किसी और के चल रही है। महादेव थेर जो थे वो गए थे दक्षिण भारत में प्रचार करने के लिए, महादेव थेर। तो यहाँ से आप लोग आप लोगों को क्लियर हो गया, उम्मीद है आप लोगों को भी क्लियर हो गया होगा कि कितना बड़ा घालमेल है जब हम पुराने ट्रेवलर्स के नोट्स पढ़ते हैं और आज हम देखते हैं कि इन लोगों ने किन किन डेटों में कहाँ कहाँ शिफ्ट किया है, क्या क्या घपला मारा, क्या क्या घपला मारा है। चलिए अब मैं इन लोगों का रिलीजियस टेक्स्ट दिखा देता हूँ। ये तो था ट्रेवलर नोट्स का जो ऑथेंटिक है और बहुत ज़्यादा प्रमाणिक माना जाता है, क्योंकि जो बाहर के बंदे होते थे वो बंदों का कोई अपना एजेंडा नहीं होता था कि कुछ गलत लिख के जाएं। जो देखते सुनते थे, जो प्रैक्टिस थी उसको लिखते थे, और वो तो बहुत प्रकांड विद्वान व्यक्ति था। चलिए यहाँ पे अब रिलीजियस टेक्स्ट में ये जैसा कि मैंने बताया पांडुराम काणे जो हैं, इन लोगों ने क्या किया है कि भारत में इनको तो सम्यक और समण कल्चर दिखाना नहीं है, उसको तो पूरा गायब कर देना है, एक काल्पनिक इतिहास उठा के पकड़ाना है। तो इन लोगों ने क्या किया, होली का इतिहास खोजना शुरू किया। तो इन लोगों ने दो गेम खेला। पहला गेम खेला कि पौराणिक कथाओं से उठा के इन्होंने एक कहानी पकड़ाई हिरण्यकश्यप वाली, प्रहलाद और होलिका वाली। और दूसरा क्या किया कि तो पौराणिक है, सब लोग जान गए कि भाई जब पुराण की आप बात करोगे तो बहुत खींच के ले जाओगे, बहुत खींच के, तो मुस्लिम शासन काल में ही तब भी सीमित रह जाओगे, उससे पहले नहीं जा पाओगे। तो इन लोगों ने एक और नया गेम खेल दिया कि एक काम करते हैं, शास्त्र ना जो धर्म शास्त्र हैं जैसे मानव गृह सूत्र, अश्वलायन गृह सूत्र और जितने भी गृह सूत्र हैं, इन सब का वासिस वासिष्ठ गृह सूत्र, इस तरह के जितने भी गृह सूत्र हैं इनका हवाला दे दे के ईसा से पहले लेके चलते हैं। तो ये बंदा जो है पांडुराम काणे, उसी ने ये सारा कंपाइल कर करके ये दिखाया कि नहीं नहीं, जो पौराणिक काल है उससे पहले से भी होली होती थी। और ये देखिए एक नई नौटंकी उसने पेश कर दी। ये क्या लिखता है मानव गृह सूत्र के जो चैप्टर टू है उसके थ्री सर्ग के नाइन और टेंथ श्लोक देखिए, इसमें लिखा है, नए अन्न का यज्ञ किए बिना नई फसल स्वयं न खाएं, वसंत ऋतु की पूर्णिमा को जौ से यज्ञ करें। देखा आपने, यज्ञ के इनके प्रमाण नहीं है, है ही नहीं सबूत। और पौराणिक कथाओं से इनकी होली की घटनाएं आ रही हैं कि होलिका जल गई, तो पीछे कैसे दिखाएंगे ये होली को? तो इसीलिए एक फर्जी किताब, संस्कृत का भी सबूत नहीं दोस्तों, देखिए संस्कृत का भी सबूत नहीं, और संस्कृत में एक कहानी गा के बंदा जो है भारत रत्न भी ले गया और दिखा दिया कि ये किताबें ईसा से पहले की हैं। ईसा से पहले इनके संस्कृत के सबूत नहीं, एक सिंगल इंस्क्रिप्शन नहीं इनका किसी संस्कृत का, और किताबें इनकी हो गई। और होली को ये पहुंचा दिए कि भाई देखिए हम लोग यज्ञ करते थे, अन्न उपजता था तो यज्ञ करते थे, फसल खाते थे, बसंत ऋतु की पूर्णिमा को जौ से यज्ञ करते थे, ये करते थे। फिर आगे देखिए एक और कहानी जोड़ देगा ये, ये देखिए ये ये एक नया कहानी मानव गृह सूत्र चैप्टर टू के टेन श्लोक देख लीजिए, एक नई कहानी शुरू हो गई। चैप्टर टेन में ये देखिए जितने भी ये श्लोक हैं, चाहे वन श्लोक हो, टू हो, थ्री हो, फोर हो, फाइव हो, देखिए क्या लिखता है। लिखता है कि फाल्गुन मास की पूर्णिमा के दिन भुने हुए जौ और मालपुओं के साथ भग अथवा अर्यमा नामक दो देवताओं के लिए हवन करें। हवन करने की बात आने लगी ना, पुराना दिखाना हो आपको और आपके पास तो टेम्पल का सबूत नहीं, आर्कियोलॉजिकल एविडेंस नहीं, तो कह दो एक गपोड़ गाथा कह दो अजी हम हवन करते थे। अब फर्जी की एक किताब लिखो ये और दिखा दो कि हम लोग इस दिन जो है हवन करते थे। अब देखिए आगे क्या लिख रहा है कि तत्पश्चात यजमान जौ के आटे में उतने पशु बनाए जितने वास्तविक पशु उसके पास हो, आटे के उन पशुओं को पकाए। अब देखिए आटे के पशु पकाए, धूर्तता देखिए इन लोगों की। मतलब अरे भाई साहब, तुमको जब खाना है, आटा खाना है या आटा का तुमको कुछ पका के किसी को, किसी देवता को भी हवन करना है, तो तुम पशु की तरह क्यों बना रहे हो? आप पशु की तरह बना के क्यों पका रहे हो? अबे सीधे पशु खाओ ना। तुम लोगों के जो धर्म ग्रंथ हैं उसमें तो साफ-साफ लिखा हुआ है ना कि पशु की हत्या करना। अभी भी तो ये न, जो नवरात्र होता है तो नवरात्र दशमी के दिन तो खूब काट खाट के खाते हैं बकरा और भैंसा, तो लिख देते ना, आटे के पशु बना के पका के खाने की बात लिख रहा है। इससे भी पता चल रहा है कि फ्रॉडगिरी कर रहे हैं सब। सारी फर्जी किताबें लिख लिख के बेवकूफ बनाया जा रहा है। ये देखिए, ये आटे के उन पशुओं को पकाएं, फिर उन्हें पीसकर ब्राह्मणों के लिए हवन सामग्री बनाए। बताइए, इस समय इन लोगों की हवन सामग्री चल रही थी ईसा पूर्व में, हैं?
कांसे के पात्र में दो मालपुए बनाकर अग्नि और इंद्र देवता के लिए होम करें। बहुत सही। अग्नि देवता का मालपुआ मध्य में मोटा हो, उसका शेष भाग स्त्रियां खाएं और देवता के मालपुए को सब बाल बच्चे खा सकते हैं। फिर दक्षिणा और दान आदि कर्म करें। सायकाल के लिए गाय के दूध में जौ पकाए और हवन करें। ये लिखा है मानव गृह सूत्र तो का इसका जो अनुवाद किया है ये किया है पंडित भीमसेन शर्मा। ये पंडित भीमसेन शर्मा आप जानते हैं कौन है? मैं बता देता हूँ कौन है ये बंदा। ये 1905 की किताब है। ये बंदा जो है दयानंद सरस्वती का चेला था। ये दयानंद सरस्वती हर चीज में विज्ञान घुसेड़े रहे थे, विज्ञानवादी बन रहे थे। तो इसीलिए अब आपको समझ में आ गया होगा, आ चूंकि ये आर्य समाजी थे, बाद में फिर से पाला भी चेंज किए थे, तो चूंकि आर्य समाजी जो है ये नॉनवेज का बिल्कुल ही बहिष्कार करते हैं, पूरी तरह से शाकाहार की बातें करते हैं। तो जहां जहां ये भी बात आएगा ना कि पशु पका के खाओ, वहां पे बोल देंगे आटे का पशु बना के पका के खाने की बात हुई है। अब आप समझ गए होंगे कि 1905 में ये किस तरह से घालमेल करके एक किताब को ईसा से पहले थोप रहे हैं, किस लिए? ताकि ये दिखा सके कि फाल्गुन मास पूर्णिमा के दिन ये लोग सेलिब्रेट करते थे। ये इनका झूठा यहां से पकड़ में आता है। आगे देखिए, अब इन्होंने एक और नई कहानी बना दी। नई कहानी क्या है कि उसको ना होलक कहते थे, जो अधपका अन्न रह जाता था उसको होलक कहते थे। आप लोग डिक्शनरी देख लीजिए, शब्द कल्पद्रुम कोश देख लीजिए, उसमें कहा गया है कि भाई जो फली होती है उसको होला कहते हैं। जैसे चना वगैरह जब फलता है ले आते हैं, आग लगाते हैं, चना वना उसमें डाल देते हैं, फूल जाता है, फिर उसकी झड़ी उठा के उसको तोड़ तोड़ के खाते हैं, उसको हम लोग होला कहते हैं। हैं? ये देखिए, होलक मटर चने आदि की आग पर भुनी हुई अधपकी फलियां हो रहा, संस्क-, संस्कृत शब्दार्थ कौस्तंभु पृष्ठ 1279 इस पे लिखा हुआ है। तो भाई साहब ये पूरी एक कहानी है, पूरी फेक चीजें हैं ये। आपके संस्कृत का सबूत नहीं ईसा पूर्व का। आप लोग जो है पूरा जो विदेशी जितने स्कॉलर हैं लिख के गए, उन्होंने कहा कि भाई दूसरी तीसरी सदी से जो बौद्ध हैं चौथी सदी से, वो लोग हाइब्रिड संस्कृत, कंप्लीट संस्कृत भी नहीं, हाइब्रिड संस्कृत बनाना बना रहे हैं, शुरू कर रहे हैं। हैं? आपका कंप्लीट संस्कृत और ये सारी चीजें ईसा पूर्व में पहुंच गई हैं। ये मानव धर्म गृह सूत्र इतना पुराना हो गया। ये दोस्तों ये आप लोगों को कभी नहीं बताया जाता, ये लोग तो कतई नहीं बताएंगे। पूछिएगा जैसे कि बंदा ये बताइए कब की किताब है, तो कहेगा ईसा पूर्व की किताब है। हैं? अब फिर पूछिएगा वेद कब लिखा गया, तो नहीं जी हम लोग ओरल ट्रांसमिशन करते थे, पढ़ने लिखने नहीं आता था। अबे तो ये किताब कैसे लिख लिया, ये डिक्शनरी कहाँ से आ गई है? तो ये दोस्तों ये सच्चाई ना हम लोगों को समझनी होगी, किस तरह से फर्जी हम लोगों को किस त्योहारों की कहानी पकड़वा रहे हैं ये लोग। आगे देखिए, अब लोग होलकों की प्रधानता के कारण होलक नाम से प्रसिद्ध त्योहार को होलिका कहने लगे। लीजिए, बन गई कहानी। कहानी तो गपोड़नी है ना। होला कह दिए, फिर होलिका कह दिए, पब्लिक इतनी बेवकूफ है, हैं? तुम जो कहोगे कह देगी। सम्यक कल्चर के लोग क्या कर रहे थे, जिनके सबूत पूरा जमीन से ही निकल रहा है, वो लोग बैठ के देख रहे थे। तुम कह रहे थे कि होला होलिका, वो बैठ के देख रहे थे। तो ये पूरा जो है ना, ये हम लोगों को फर्जी चीज़ है, ये पकड़ा दी गई है। ये देखिए एक और पॉइंट यहाँ पे देखिए, दंपति चतुर्थी नामक ग्रंथ में चार प्रधान जातियों के नाम पर चार प्रधान पर्वों की जातियां घोषित करते हुए कहा गया है। श्रावणी उपाकर्म ब्राह्मण पर्व। देखिए श्रावणी उपाकर्म, अब ये बताइए श्रावणी, श्रावणी क्या होता है? समन होता है ना, जो श्रवण कल्चर हम कहते हैं, तो वो उपाक्रम ब्राह्मण, ब्राह्मण पर्व हो गया। अरे समण है तो समण का पर्व होगा ना। विजयदशमी क्षत्रिय का, बताइए विजयदशमी जो है ये क्षत्रियों का पर्व हो गया विजयदशमी। और ये क्या बोल रहा है, दीपावली वैश्य का पर्व और होली शूद्र का पर्व। और सच्चाई ये है दोस्तों कि ये होली शूद्र का पर्व बता रहा है। ये क्या कह रहा है, होली शूद्र का पर्व। अब आप सोच लीजिए इसी से कि जो औरतें जो स्तूपों पे दीपक जलाती थीं और बाहर फेंक कर आती थीं, वो वास्तव में कहा जा रहा है कि ये लोग सम्यक कल्चर के लोग थे, ये बौद्ध मार्गी लोग थे, ब्राह्मणों के कतई नहीं थे। तभी तो वो मांस परोस रहे हैं ना आगंतुकों को। और 11वीं सदी में चूंकि बौद्ध मार्ग की जगह पे ब्राह्मणवादी हावी हो रहा है, तो लिख रहा है ब्राह्मणों के लिए घी और अन्य चीजें अलग से दी जा रही हैं। अरे कोई जब सदियों से वो रहा होगा, ब्राह्मण धर्म फॉलो करता है, तो वो मांस क्यों खाएगा? वो तो शाकाहारी रहेगा ना। तो ये चीजें हम लोगों को समझनी होगी दोस्तों। एक चीज और, ये कतई पुराना नहीं हो सकता है, क्योंकि अलबरूनी के समय में ये विजयादशमी की जिक्र ही नहीं है। उसने सारे पर्व लिखे हैं, सबका अलग-अलग रूप क्या-क्या चीज था, लेकिन विजयादशमी तो कतई नहीं है, रामलीला का कतई जिक्र नहीं है उसमें। तो इसलिए भी इनकी ये जो किताब है दंपति चतुर्थी, ये बहुत बाद में लिखा, ये फर्जी बातें हम लोगों के ऊपर थोपी गई है दोस्तों। और आगे देखें, पौराणिक काल में अब ये कहानी बना देंगे कि देखिए देखिए अभी हमने बताया ना कि मानव धर्म गृह सूत्र में हम लोग वहाँ पे फाल्गुन पूर्णिमा में फसल उगने पर ये करते थे, तो पौराणिक काल में ना सारा चीज चेंज हो गया, बदल हो गया, बदल गया, ये कहानी ये लोग बताएंगे। फिर आगे देखिए अब क्या ये कहानी बताएंगे, फिर कहेंगे कि अब देखिए भविष्य पुराण में, अब भविष्य पुराण कितना पुराना है दोस्तों, आपको आइडिया है? भविष्य पुराण में महारानी विक्टोरिया के राज्याभिषेक का जिक्र है, अंग्रेजों की बात चल रही है उसमें भविष्य पुराण में। तो वो सोच लीजिए कब लिखा गया है भविष्य पुराण।
तो उसमें उन्होंने एक और कहानी घुसेड़ दी है। अब वहां से इन लोगों ने होली का पर्व बना दिया। मतलब इससे भी क्लियरफाई होता है कि जो पौराणिक कहानियों से आप, आपका होली का त्योहार मनाने की बात आ रही है, वो अंग्रेजों के समय में बनाई गई है। अब देखिए क्या कहता है भविष्य पुराण में। युधिष्ठिर कह रहा है, हे कृष्ण, हर गांव और शहर में फाल्गुन की पूर्णिमा के दिन उत्सव क्यों होता है? उस दिन किस देवता की पूजा की जाती है और क्या किया जाता है? तो रिप्लाई सुन लीजिए। कृष्ण कहता है, सतयुग में रघु नामक एक श्रेष्ठ राजा था। एक दिन उसकी प्रजा ने उसके पास जाकर हाहाकार किया और त्राही त्राही कहने लगी। लोगों ने कहा, हमारे घरों में ढूंढा नाम की राक्षसी दिन रात बच्चों को तंग करती है। हमने कई तरीकों से उसे भगाना चाहा, पर वह हमारा पिंड नहीं छोड़ती। प्रजा के यह शब्द सुनकर राजा ने नारद के इस विषय में चर्चा की। नारद ने कहा, हे राजन, आज पूर्णिमा है, अब सर्दी समाप्त हो गई है, प्रातःकाल गर्मी शुरू हो जाएगी। बच्चे लकड़ी की बनी तलवारें लेकर योद्धाओं के समान प्रसन्न होकर चलें। वे सूखी लकड़ियों और उपलों को सहस्त्र एकत्र करें, विधि पूर्वक आग जलाकर रक्षोघ्न मंत्रों का उच्चारण करते हुए हवन करें, अग्नि की परिक्रमा करते हुए हंसे गाएं, जिसके मुंह से जो आए उसका उच्चारण करें, अपनी अपनी भाषा में स्त्री के गुप्त गुप्तांगवाची शब्दों को बोले। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, बच्चों को सिखा रहा है भविष्य पुराण कि आग जला लो फाल्गुन पूर्णिमा के दिन, और उसके बाद से क्या करो कि एक स्त्री का जो गुप्तांग होते हैं वैसे शब्द जो है ना खूब बोलो, खूब गाली दो धर धर के अपनी अपनी भाषा में खूब। इसीलिए तो आज भारत में जितनी भी गालियां हैं उसमें से 90 से 95% गालियां स्त्रियों के गुप्तांगों पर बनी हैं। ये भविष्य पुराण शिक्षा देता है, ब्राह्मण धर्म ने ये शिक्षा दिया है हम भारतीयों को कि भैया इस तरह से जो है आपको दिन रात गाली गलौज करना है, ये छोटे छोटे बच्चों को सिखाया जा रहा है। तभी तो इतनी फूहड़ ढंग की होली मन गई है। आप जाके देखिए देवर भाभी की होली चल रही है, जो मन करे वो कपड़े की चिंता नहीं, उठा के कैसे लसार रहा है, डाल रहा है, क्या कर रहा है, चल रहा है, बना दिए हैं ये गाली गलौज वाली चीजें। तो ये भविष्य पुराण में अंग्रेजों के समय में लिखकर और लोगों को दे रहे हैं। अच्छा, इसमें आगे ये लिखते हैं कि ऐसा करने पर राक्षसी भाग गई, तब से यह होलिका नामक पर्व चल पड़ा। और ये कल्पद्रुम में लिखा हुआ है, जय सिंह कल्पद्रुम में ये कहानी बताई है भविष्य पुराण ने होलिका की। इसी तरह से और भी बहुत सारी कहानियां हैं। होलिका नामक राक्षसी से जल्दी ही पुराण कालों की दाल गल गई तो अश्लील शब्दों का उच्चारण करके भगाने का विधान किया गया। शीघ्र ही उसकी पूजा के आदेश दे दिए गए। और नारद पुराण ने देखिए क्या लिख दिया, ये लिख रहा है फाल्गुन की पूर्णिमा के दिन होलिका पूजन करना चाहिए। तो अब डेट तय कर दिया गया कि फाल्गुन की पूर्णिमा के दिन होलिका, ये नारद पुराण में बात आती है। तो दोस्तों आज आप जो होली मना रहे हो इन सब का इतिहास जो है पौराणिक है।
उससे पहले जिस फॉर्म में था वो किसी और फॉर्म में था, किसी और का था और औरतों का पर्व था। वो अपने स्तूपों पे दिए वगैरह दीप जलाती थी या कुछ भी करती थी, वो स्त्रियों का पर्व था। आ, ये इन लोगों ने पौराणिक कथाओं में इस तरह से गंदी संधि बनाकर आपके ऊपर थोप दिया है। आप इसको लेकर लपक लिए हैं, अपना इतिहास भूल गए हैं। आप किस लिए मनाते थे? मान लीजिए कोई डेट है, मान लीजिए कि आपके पिताजी का बर्थडे है, आपके पिताजी के बर्थडे आपको मनाना है। अब मान लीजिए कि आप मनाएं, एक दो पीढ़ी और मनाई, फिर कोई तीसरा चौथा बंदा आया आपके यहाँ, आपके गांव में रहने लगा, फिर धीरे धीरे उसका प्रभुत्व बढ़ाया, फिर उसी डेट पर क्या किया उसने, कुछ नौटंकी की और उस डेट पर कुछ और मनाना शुरू कर दिया। अब क्या हुआ कि दो चार पीढ़ी बीती, तो अब उस डेट पर पूरा गांव जो है आपके पिताजी का बर्थडे मनाता था, अब किसी और का मन रहा है। फिर दो चार सौ साल बीतेंगे, अब जो है आप आप भी मनाने लगे अपने पिताजी का छोड़कर, अब वो जो नया शुरू किया था उसमें घुस गए, उस दिन वो मना रहे हैं। यही तो हाल हुआ है दोस्तों। डेट आपका है, सभ्यता आपका है, जमीन आपकी है, देश आपका है, अब मना किसी और का रहे हैं। आप अपनी सभ्यता कल्चर भूल गए हैं। तो दोस्तों यही समझना है। ये देखिए, ये नारद फारद पुराण, ये नारद पुराण डिसाइड कर रहा है कि फाल्गुन की पूर्णिमा के दिन होली का पूजन करना चाहिए। इसका मतलब कि किसी और दिन होली का पूजन होता था क्या? ये डिसाइड कर रहा है इस दिन करना चाहिए, ये डेट बता रहा है। ये बाद में इन लोगों ने कब्जाया है। इसी तरह से इसमें और भी बहुत सारा आता है कि अब कृष्ण से जो लोग जोड़ देते हैं, जितना जितना ये बनाएंगे देवी देवता सबसे जोड़ना पड़ेगा ना पर्व, तभी तो कमाई होगी ना। तो किसी ने कृष्ण से जोड़ दिया इस घटना को, बता दिए कि भाई एक बच्चा था छोटा सा, गोद में दूध पीता बच्चा, और एक राक्षसी को किसी ने भेजा था कि जा उसको मार दे। तो गई राक्षसी, गई तो उसने कहा कि दो बेटे को दो मुझे, मैं दूध पिलाती हूँ। दे दिया दूध पिलाने के लिए। अब लेके लगी दूध पिलाने, लड़का बड़ा शैतान था, छोटा था, मासूम था, लगा दूध पीने। उतनी हट्टी कट्टी महिला की पीते गया पीते गया, पता नहीं दूध पी रहा था क्या पी रहा था, पीते पीते उसका खून पीने शुरू कर दिया। औरत की हालत खराब हो गई उसकी। अब लगी भागने, वो वो छोड़ ही नहीं रहा है, दूध पिए जा रहा है पिए जा रहा है, पूरा खींच के उसका खून तक पी गया। वो बेचारी मर गई, मर गई तो उसको जला दिया सब। ये कहानियां बताई गई हम लोगों को। और बताते हैं कि उसका पूतना था, अब जब मर गई तो गिर गई नीचे, तो बहुत विशाल थी, तो उसका पूरा बॉडी पार्ट को काट काट के और गांव वालों ने कहा कि चलो इसको जला देते हैं। यार लड़के ने तो उसका पूरा दूध के साथ साथ खून भी पी लिया, अब क्या करें, पोल खुल जाएगी, चलो चलो जल्दी से इसको जलाओ। जला दिए सब उसको। उसको ये बत, बो, बताना शुरू कर दिए कि भाई अब ये होलिका हो गई। भाई, शर्म नहीं आती इन बेशर्मों को, एक महिला को तुम लोग मारवा देते हो, कैसी कहानियां भी तुम लोग रचते हो यार।
दोस्तों इसीलिए मैं कहता हूँ कि भारत की जो परंपराएं हैं, एक मैं जब पढ़ता हूँ, जैनियों की कहानी पढ़ता हूँ, बौद्धों की कहानी पढ़ता हूँ, श्रमण परंपराओं की कहानी पढ़ता हूँ, तो उसमें मुझे इतनी वाहियात चीजें नहीं देखने को मिलती हैं कि मतलब किसी किसी को मार दो, काट दो, किसी के साथ अन्याय कर दो, खुशियां मनाओ, उनमें फिर भी संवेदना झलकती है। यहाँ पे इतना है हुड़दंग कि देखो ए बच्चे से जो है बड़ी महिला का दूध ही पिलवा के मारा मार डालता है, उसको जला देते हैं, उस दिन से होलिका मनवा रहे हैं, बोल रहे हैं कि भाई कृष्ण से जुड़ गया कहानी, अब मनाओ तुम लोग भी। कृष्ण जी बचपन में ही किसी दूसरी स्त्री का दूध पी गए थे, खून पी गए थे, उसको जला के जला दिया गया था, इसलिए होली मनाई जाती है। अब बच्चा जो है मना रहा है, जितने कृष्ण भक्त हैं होली मना रहे हैं, क्यों मना रहे हैं? और एक कृष्ण जी ने महिला का मर्डर किया था। मर्डर का तरीका बड़ा गजब है, ध्यान दीजिएगा दोस्तों। इसलिए मनाओ होली, अब महिला का मर्डर का बनाओ होली। ये हम लोगों को कहानियां परोसी गई है। अब दूसरा ये देखिए, राजपूताने के लोग हिरण्यकश्यपु की बहन और प्रहलाद की घटना से इसे जोड़ते हैं। अब राजपूताने के लोग जोड़ते हैं भाई साहब, तो राजपूताने में तो आ, क्यों जोड़ते हैं? क्योंकि उनके यहाँ तो महिलाओं को जलाने की प्रथा है, जोहार की प्रथाएं देखी गई हैं वहाँ पे। महिलाएं जो हैं आग में जल जाती थीं, जला दी जाती थीं या सती के लिए मजबूर होती थी, क्या होती थी, बहुत सारी कहानियां हैं उस पर, तो विवाद भी होते रहता है। तो वहाँ के लोगों ने यह मान लिया है कि जो हिरण्यकश्यपु था, उसका जो हिरण्यकश्यपु की एक बहन थी होलिका, और उसका एक बेटा था हिरण्यकश्यपु का जिसका नाम प्रहलाद था, और हिरण्यकश्यपु दानव था, दैत्य था। तो उसका एक भाई भी था, हिरण्यकश्यपु का एक भाई भी था, उसका नाम था हिरण्याक्ष। तो हिरण्याक्ष की कहानी ये थी कि वो बंदा जो है एक दिन चारों वेद को ही उठा के अब पृथ्वी जो है लेके घुस गया उसमें, पानी में। अब पुराण के इतिहासकार जो हैं, इतिहासकार कह के मतलब इनकी कितनी बेइज्जती हो जाए, बहुत बेइज्जती हो जाएगी इतिहासकार शब्द से। पुराण पुराणकार के जो मिथ इतिहासकार लोग हैं, ये लोग लिखते हैं कि विष्णु जी जो है कि अरे धरती पूरी गायब हो गई, वेद ही गायब हो गया, तो अवतार ले लिए। किस चीज का अवतार ले लिए? तो सुअर बन के आए, वो बड़ा अवतार लिए, बड़ा गजब अवतार लेते हैं, सुअर में बन के आ गए। अब बताइए, सुअरों जो सुअर प्रजातियां हैं भारत में, उनको नहीं पता है कि उनके अंदर भी कोई अवतार लेके ईश्वर बना हुआ है, उनको नहीं पता है। इंसानों को जरूर पता है कि हमारा भगवान जो है सुअर का अवतार ले लिया है। मतलब जिसमें हुआ है उनको नहीं पता है, वो बेचारे आज भी हैं, पकड़ के लोग काट काट के खा भी जाते हैं, उनको पालते हैं, बेच देते हैं, कई लोग काट काट के खा जाते हैं उनको भी बेचारों को। कहने को तो वो बड़े भगवान के अवतार हैं, अवतार लिए थे इसमें।
भाई जैसे बंदर का होता है, ए, हनुमान जी अवतार लिए हैं बंदर में, हनुमान जी किसी बंदर को देखते हैं कुछ लोग प्रणाम करने लगते हैं तुरंत, अरे अरे हनुमान जी क्या है? अरे भैया तो हनुमान को आप मार के नहीं खाते हो तो सुअर मार के क्यों खा जाते हो जब तुम्हारे देवी देवता हैं तो? सुअर तक को भी नहीं छोड़ते ये लोग। तो अब वो बंदा क्या करता है कि सुअर बन के जाता है, पानी में घुसता है, हिरण्याक्ष को मार देता है, मार के जो है नीचे से वेद और इनका जो पृथ्वी है उसको अपने सूंड के ऊपर टांग के लेके आता है। मतलब इतिहासकारों का विज्ञान देखिए, हमारे जो एंशियंट जो ऋषि मुनि लोग थे इनका विज्ञान देखिए। अब एंशियंट तो नहीं थे, मुगलकालीन लोग थे ये, इनका विज्ञान इतना तगड़ा था, इतना ज्ञान विज्ञान इन लोगों के अंदर था कि ये बता रहे हैं कि पृथ्वी को पानी में लेके घुस गया। अब बताइए पानी, पानी के ऊपर रहता है क्या पृथ्वी, या पृथ्वी है पानी कहाँ पे कि जहां से धरती को उठा के लेके चला गया? अब ग्रेविटी नाम की चीज होती है, सोलर सिस्टम होता है, सोलर सिस्टम के अंदर तुम जो है पृथ्वी को थोड़ा सा भी हिला डुला दोगे, पता नहीं कितना चेंज आ जाएगा वो जो रोटेशन है उसमें। अब वो अपने सूंड पर रख लिया, कितना बड़ा इंसान था वो, अब वेद भी ले रहा है, हैं? तो ऐसी ऐसी कहानियां बेवकूफों की तरह हम लोगों को पकड़ा दी गई और वो बंदा जो है फिर स्थापित कर दिया, लाके पृथ्वी के ऊपर रख दिया है उसको, पृथ्वी को। ये ज्ञान बगान बताते हैं कि पृथ्वी गोल है। एक बंदा तो क्या किया, एक फोटो दिखा रहा है, वो फोटो था जिसमें एक लड़की को, बौद्धों की शिल्पकला है, ईरान की है, मध्य प्रदेश की। वहां पे क्या होता है कि एक वराह की तरह बनाया गया है और वो बुद्ध की मूर्ति है नीचे, और अपने सूंड पर जो है एक औरत को बैठाए हुए है। तो और उसके जो सूंड है ना उसके ऊपर भी एक छोटा सा गोल सा है, तो बोल रहा है कि जो छोटा सा गोल सा जो है वो पृथ्वी है, और इसीलिए हम अब सेवेंथ सेंचुरी में भी हमारे वराह अवतार थे और हिंदुइज्म था। ये जो ये जो बता रहा था घटना, उसका नाम है गेट सेट। ये सोचिए, ये ये बंदे जो है साइंस पढ़ा रहे हैं पूरे भारतवासियों को, ये बंदे साइंटिफिक टेम्परामेंट पढ़ा रहे हैं, वो बंदा ये फोटो दिखा के बता रहा है इसीलिए वराह अवतार था, इसीलिए हिंदुइज्म था। अरे ढपोर संघ कभी ध्यान से देख लेता उस फोटो को जो ईरान का है, उसमें वो जो औरत को सूंड पे बैठाए हुए बगल में, उसका जो स्तन है वो भी उस जो पृथ्वी तू दिखा रहा है ना उससे ज्यादा बड़ा था उसमें, बगल में ही। तो कंपेयर कर रहा है तो सही से कंपेयर तो कर लेता। तो ऐसे मूर्ख लोग जो हैं ये आपको वीडियो बना के दिखाते हैं और लोग आ जाते हैं बताने के लिए, अरे सर उसको डिबंक कीजिए, वो बताइए कह रहा है कि जो हमारे पुराणों में लिखा है वो सेवन सेंचुरी में बना हुआ है, इसका मतलब कि सेवन सेंचुरी तक भी हमारा हिंदुइज्म था, पुराण था। कर दूंगा, बना दूंगा स्पेशल कोई वीडियो डिबंक करने के लिए। तो वो जो दिखाया जा रहा है वराह का, हिरण्याक्ष का, उसका ही भाई है ये हिरण्यकश्यपु। और ये हिरण्यकश्यपु जो है दैत्य है। अब जब आप विष्णु पुराण पढ़िएगा तो वहां पे घटना बहुत ज्यादा नहीं मिलती है इनके बारे में जिक्र, बस इतना मिलता है कि इसका बेटा प्रहलाद था, उसको ये सब मारते काटते पीटते थे कि बेटा तू विष्णु की पूजा मत कर, ये कर मत वो कर। तो वो क्या करता है कि लास्ट में जो एक जो कथानक है वो कहता है कि फिर बाप सुधर जाता है, अब बेटा जो है उसके बेटा को अपने मानने लगता है, बाद में नरसिंह अवतार लेके उसके पिता को हत्या कर देता है, हत्या कर देता है तो फिर से ये दैत्यों का राजा बन जाता है। वहां पे दूसरी कहानी लिखी हुई है, ये कहानी इसमें नहीं लिखी हुई है। वो दूसरा पुराण पढ़िएगा वहां पे कहानी आएगी। क्या आएगी कि होलिका अपनी बहन को बुलाता है और उसको बुलाकर कहता है कि वो कहती है कि मैं इसको लेकर बैठूंगी आग में जलूंगी। निंजा तकनीक देखिए ब्राह्मणों का, मतलब एक बच्चे को जलाना है तो उसको आग में नहीं बैठा सकते, उसकी बुआ को बुलाया जा रहा है, कहा जा रहा है कि तू गोद में लेकर बैठ जा, और उसको वो मिला हुआ है आशीर्वाद कि भाई तू जलेगी नहीं, बैठ जाती है तो वो जल जाती है, वो नहीं जलता है। तो अब क्या है ना कि हमारे लोग जो हैं उन लोगों को तो इतिहास और मितिहास में फर्क समझ में नहीं आता है, तो बहुत सारे लोगों ने इस चीज को पकड़ लिया ब्राह्मणों का। अब पकड़ना जरूरी भी था, इसलिए पकड़ना जरूरी था कि भैया तू डाल डाल तो हम पात पात, जो कहानी बनाएगा उसी में पटक पटक के मारेंगे तुझको, ठीक है ना। तो लोगों ने भी पकड़ लिया धर के उस कहानी को। अच्छा बेटा औरत को जलाएगा, ये कहानी हमें बता रहा है। इनने भी कहानी अपनी शुरू कर दी, ये औरत को जला दिया हमारे जो ये, और ये चूंकि राजपूताने की घटना है तो पक्का इसने कहीं ना कहीं ये लोग मानते हैं, तो पक्का इन लोगों ने कहीं ना कहीं किसी औरत को पकड़ के उसके साथ या तो कुछ गलत किया होगा, रेप किया होगा, ये किया होगा, फिर जला दिए होंगे, किसी को पता ना चले, और एक नई कहानी जोड़ दिए होंगे। ये भी खूब मार्केट में चल रहा है। तो एक क्रिया के प्रति प्रतिक्रिया की कहानी है दोस्तों। मेरा कोई ओपिनियन पूछे तो मैं तो आर्कियोलॉजिकल एविडेंस खोजूंगा, मैं उसमें कोई सबूत खोजूंगा, मैं कोई ट्रेवलर्स का सबूत खोजूंगा, मैं कुछ ना कुछ ऑथेंटिक सबूत खोजूंगा जो मुझे नहीं मिलता है। लेकिन इनकी जो कहानी है उसका काट इन लोगों ने बहुत सही जवाब दिया है कि तू जो कहानी पकड़ाएगा उसका ठीक हम सही जवाब देंगे। ये चीज यहाँ पे हुई है। तो इसके बाद से ये जो घटना आती है, इसके बाद से अब क्या है कि महाराष्ट्र और कोंकण पट्टी के लोग भविष्य पुराण के मुताबिक, अब देख लीजिए महाराष्ट्र और कोंकण पट्टी के लोग भविष्य भविष्य पुराण कब लिखा गया? अंग्रेजों के समय में। तो अंग्रेजों के समय में महाराष्ट्र और कोंकण पट्टी के लोगों को ढूंढा राक्षसी वाली बात पकड़ा दिया गया। मतलब कि साफ साफ पता चलता है कि महाराष्ट्र और कोंकण पट्टी के लोग हैं अंग्रेजों के समय में जाने हैं कि भैया होली नाम का कोई पर्व होता है। अच्छा, एक प्रश्न मेरे पर आया था, बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि सर साउथ में क्यों नहीं मनाया जाता है होली? तो दोस्तों इसका सबसे सटीक जवाब यही है कि जब हैंसोंग भारत में आए थे और ट्रेवलिंग कर रहे थे तो उन्होंने कहा कि बुद्धा का जो जन्म डेट है जो हम लोग मनाते हैं उसके ठीक छह महीना बाद जो है साउथ वाले मनाते हैं। वो कैलेंडर का अंतर है दोस्तों। बैसाख जो पूर्णिमा होती है तो वो छह महीना बाद उधर कर देते हैं ना, कार्तिक पूर्णिमा कर देते हैं साउथ में।
एक बार चेक कर लीजिएगा, पूरा ऑर्डर चेक कर लीजिएगा, तो ठीक छः महीना बाद कर देते हैं, तो उल्टा मनाते हैं। और वो सर्वस्तिवादी लोग थे, तो सर्वस्तिवादी लोग बाकी लोगों से ठीक छः महीना उल्टा मनाते थे। तो इसीलिए आप देखेंगे कि आज जितना भी त्यौहार ब्राह्मणिकल सिस्टम में मनाया जा रहा है, हर त्यौहार जो है दो दो बार मनाया जा रहा है। छठ भी दो बार मनाते हैं, इनका चैत में भी आ जाएगा और उधर जाड़े में भी आ जाएगा, इधर गर्मी के शुरुआत में आएगा और उधर जाड़े के शुरुआत में आ जाएगा। फिर इसी तरह से जितना रामनवमी इधर भी आ जाएगा इनका, अभी रामनवमी आ जाएगी, और फिर जो है उधर सॉरी, और फिर जो है इनकी रामनवमी उधर आ जाएगी, अभी जो नवरात्र आएगा उसमें आ जाएगी, उसको भी जोड़ लेंगे ये। तो हमेशा ये लोग दो दो चीज़ मना रहे हैं। इसका कारण ये है कि जो, अ, जो सर्वस्तिवादी थे वो जो बौद्धों का जो एक्चुअल कैलेंडर था उसके ठीक छः महीना बाद से मनाते थे। तो बौद्धों का कैलेंडर चूंकि ब्राह्मणों ने आज पकड़ के रखा हुआ है, इनका तो अपना कोई कैलेंडर नहीं है, तो ये भी हर चीज को दो दो बार मनाना शुरू कर दिया है। अच्छा, इसके बाद से इसमें आता है कि वैष्णव लोग कृष्ण के साथ इसका संबंध जोड़ते हैं। ब्रह्म पुराण में कहा गया है फाल्गुन की पूर्णिमा के दिन हिंडोले में झूलते हुए कृष्ण का दर्शन करने से व्यक्ति को निसंदेह स्वर्ग को जाता है। ये फर्जी फर्जी कहानियां इसी तरह से जोड़ते चले गए हैं ये लोग। तो दोस्तों ये थी पूरी कहानी जो मैंने आप लोगों को दिखाया कि ये तरह-तरह की चीजें जो हैं, कहानियां हम लोगों को जोड़कर परोसी गई हैं। लेकिन दोस्तों सच्चाई यही है कि होली जो है ना, इसका अपना कोई इतिहास नहीं है। हम लोगों को पढ़ने से रोक दिया गया था, हमारे पूर्वजों पर इतनी दरिंदगी की गई, हमारे पूर्वजों को हक नहीं था ना पढ़ने का, कान में शीशा पिघला के डाल देते थे इनके वेद सुन लो तो ये हमें त्योहार मना देते थे, अपने सामने ये खुश होने देख, देख सकते थे ये आपको। आपको क्या लगता है ये कभी हम लोग खुशियां देखते हैं वहां पे? कुछ ना देखते हैं ये लोग। ये तो इनको तो वेद सुन लेने पर, पढ़ लेने पर जीभ काटने और ये करने का अधिकार, ये पानी तक नहीं पीने देते थे। जिन, जिन तालाबों में सड़ा हुआ मरा हुआ पशु पंछी उसमें पड़ा रहता था वो तक पानी पीता था, उस तालाब से ये पानी खुद पीते थे और दूसरों को नहीं पीने देते थे। ये त्योहार मना देते थे। तो कोई भी त्योहार दोस्तों गलत फहमी मत पालिए, कोई भी त्योहार जो आज ये मना रहे हैं वो हमारा नहीं है। हमारा अगर जो त्योहार है तो घुसिए सन नाइन्थ और टेंथ सेंचुरी से पहले इतिहास खोजिए, वहां पे किस रूप में मनाया जाता है, वो आपका त्योहार हो सकता है। सम्यक समण कल्चर का जो त्योहार है वो आपका हो सकता है। पिछले वन थाउजेंड ईयर्स में जब मुस्लिम शासन काल था, अंग्रेजों का शासन काल था, और इस बीच में जिसने खिचड़ी पकाई है, तरह तरह की किताबें लिखी है, और उसने उसी बीच में आपको एक फर्जी काल्पनिक चीजें पकड़ाकर अपनी जो कहानी जिसको ये इतिहास कहता है पकड़ाया है, वो आपका इतिहास कतई नहीं है दोस्तों। तो इसीलिए मैं कहता हूं कि आपको इतिहास जानना है तो बहुत ही गहन रिसर्च से जानें और इन चीज़ों से पीछा छुड़ाएं, क्योंकि वही वाली बात हो जाएगी कि आप पिताजी के आपके बर्थडे था और लगा वो उसी डेट पर किसी और का कुछ और मनाने, और आप भी अपने पिताजी का बर्थडे आज तक मनाते आए थे, अब वो छोड़ के उसका मनाना शुरू कर दिया। बस यही हुआ है दोस्तों। इस चीज़ को पॉइंट को पकड़ लीजिए, सारा चीज़ क्लियर हो जाएगा।
अच्छा, इसके बाद से जो है अब मैं आप लोगों को लिंक शेयर कर देता हूँ और जो लोग चाहें इस पर डिस्कशन कर सकते हैं। जिनको डिबेट करना हो वो आएँ, डिबेट किया जाएगा, भरपूर समय दिया जाएगा, बशर्ते कि टॉपिक पे बात करें, तमीज़ से बात करें। जो लोग भी तमीज़ से बात करेंगे उनको भरपूर अवसर दिया जाएगा और जो टॉपिक पे बात करेंगे उनको भरपूर अवसर दिया जाएगा। तो लिंक मैंने शेयर कर दिया है और इस पर मैं फाइनली एक पॉइंट जो कहना चाहूँगा दोस्तों कि होली का त्यौहार जो है, जिस तरह से महिलाओं को जलाने की जो बात आ रही है, कतई किसी किसी भी स्तर पर सही नहीं है। आप एक पर्व कैसे मना सकते हो जिसमें किसी महिला को जलाने की बात हो रही है? महिला कहाँ अलबरूनी लिख रहा है कि यह महिलाओं का पर्व है, महिलाएं मनाती थीं, आज ब्राह्मणिकल सिस्टम आपको पकड़ा दिया कि महिला को ही जला रहा है। मतलब वो महिला को नहीं जला रहा है, वो आपको ये भी बता रहा है कि ये आ, आपकी जो महिलाएं उस समय पर्व मनाती थी उनको हम जला रहे हैं, आपका एक्चुअल इतिहास जला रहे हैं। इससे ये भी पता चलता है दोस्तों। अच्छा, इधर बीच में दो लोगों का सुपर चैट आया था, आ, बंसीलाल अहाम्पा जी का शुक्रिया आपको, और प्रयाग सिंह जी आपको भी शुक्रिया। चलिए देखें और कौन-कौन लोग आए हुए हैं और चलिए डिबेट करते हैं। हम्म, यहाँ पे आए हैं डेनियल आए हुए हैं, चलिए इनसे बातें करते हैं डेनियल से। हाँ डेनियल बताएं।
कैसे हो सर आप?
जी बढ़िया बढ़िया, बताएं क्या कहना चाहते हैं?
सर मुझे बहुत पसंद है आपकी ए, च- ये जो आप करते हो ना स्ट्रीम, मुझे बहुत पसंद है और मैंने बहुत कुछ सीखा है इसको सुन सुन के।
हम्म हम्म,
क्योंकि अ, मैं ज़्यादातर ना उस तरफ था, बुक की तरफ, जो पढ़ाई लिखाई होती है इन सब चीज़ों के बारे में कभी होता है ना कि हम लोग अ, सीखते भी नहीं, हमारे घर वाले भी कभी हम लोगों को इन, इन सब चीज़ों की, क्योंकि वो तो खुद फॉलो करते हैं इन सबको, वो खुद इन सब में घिरे हुए हैं, क्योंकि वो पुरानी मेंटेलिटी के साथ अ, जैसे कि आपने भी देखा होगा बहुत सारे लोग हैं, पुराने लोग होते हैं जो वो उसी उस समय ये सब होता नहीं था कि उनको कोई समझाए या वो लोग क्वेश्चन रेज करें, वो थोड़े अजीब थे।
ओके। हम्म हम्म
तो हमें भी कुछ सिखाया तो गया नहीं था। और जब मैं कंपनीज में जाना शुरू करा ना, तब थोड़े थोड़े क्वेश्चन आने शुरू हुए थे, पर फिर भी मैं ऐसा नहीं था। हाँ, मैंने ऐसा ही सोचा हमेशा कि चलो सक्सेस की तरफ भागते हैं कि मतलब अपने जो भी है अपना जो इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं अपनी एजुकेशन में, उसकी तरफ था, इसकी तरफ कभी नहीं था। बट रैंडमली आपका चैनल ना जब आया ना सामने, तो मैंने बहुत सारी चीज़ें देखी और बहुत सारी चीज़ें सीखी और मुझे बहुत अच्छा लगा। और स्पेशली जो अमित सर आते हैं ना, वो जो <laughs> मतलब उस मेंटेलिटी के लोगों के साथ जैसे डील करते ना, वो बहुत सही लगता है मेरे को। और बस मेरे कोई ज़्यादा खास क्वेश्चन नहीं है। आपके ही चैनल से मैंने एक बुक देखी थी और मैंने वो बुक पढ़ी।
ठीक है।
अ, होली के ऊपर नहीं है मेरे क्वेश्चन, पहले तो पूछ सकता हूँ क्या आप बाहर के इधर उधर के क्वेश्चन?
हाँ, छोटा क्वेश्चन पूछिए। जी।
ठीक है, तो मेरा अ, वो था कि आप ही के वहाँ पे ए, ईद सिंह अ, जा, क्या बुक है वो उनका जो भारत आया था।
हम्म हम्म हम्म।
हाँ, वो आए थे तो वो पंजाब में भी आए थे और एक्चुअली मैं पंजाब से हूँ, तो वो पंजाब में भी आए थे और वहाँ पे उन्होंने एक लाइन लिखी हुई है कि अ, यहाँ पे कुछ चंडाल टाइप लाइन लिखी हुई है।
ओके।
तो क्या आप बता सकते हैं कि वो चंडाल लोग कौन थे? कि वो जब शहरों के बाहर रह बाहर रहते थे, वो जब शहर के अंदर एंटर।
हाँ, इसको मैंने बताया हुआ है। जी, इसको मैंने बताया हुआ है। इसको इसको बहुत डिटेल, हाँ, इसको बहुत डिटेल्ड में मैंने बताया है।
अच्छा, बता चुके सर।
आप जो है अ, फा, फाहियान का जो मैंने साइंस जर्नी पे जो स्ट्रीम की है ना, अभी एस जे टेन किया है, उसको आप देखिएगा, उसमें मैंने चंडाल को बताया है, पूरा दिखाया है।
हम्म हम्म हम्म, जी जी सर।
वो आज के चंडाल नहीं है, आज के जो चंडाल जो अछूत वर्ग है ना, वो नहीं है।
ठीक है सर। तो सर अम, ओ- ओके सर, तो वही मेरी कंफ्यूजन थी। तो मैं यही सोच रहा था कि उस समय भी अगर ये सब था तो मतलब ऑब्वियस है ना कि फिर फर्क ही क्या रहा कि बुद्धिज्म में, क्योंकि मैंने आप ही से ये सब सीखा कि वहाँ पे बुद्धिज्म में मतलब उस टाइम हमारे अ, पंजाब में इतनी सारी मोनेस्ट्रीज थी और वहाँ पे कोई रिलीजन का नाम ही नहीं है।
हम्म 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 हम्म। नहीं डेनियल, एक चीज समझें, डेनियल, डेनियल एक बात समझे यहाँ पे, दो चीजें होती हैं।
हम्म
एक होता है ना कि आपके जो रिलीजियस टेक्स्ट हैं वो जातिवाद की बात कर रहे हों, जैसे मनुस्मृति है, उसमें चंडाल कहा गया है कि चंडाल वो है जो कोई ब्राह्मण की लड़की किसी शूद्र से शादी कर ले।
हम्म हम्म हम्म,
तो जब ब्राह्मण जो है ना, ब्राह्मण की लड़की अगर शूद्र से शादी कर लेगी या जो बच्चा उत्पन्न होगा उसको चंडाल कहेंगे।
ओके सर।
तो ये ब्राह्मण धर्म कह रहा है कि अ, हमारी जो लड़की है वो शूद्र से शादी करेगी तो उसके बच्चे को हम चंडाल कहेंगे।
ओके।
वो खुद नामकरण कर रहा है, यानी जातिवाद वो खुद फैला रहा है। वो ये नहीं कह रहा है कि हम उसको इंसान कहेंगे या कह देंगे कि तुम भी शूद्र हो या ब्राह्मण हो गए, ये हम नहीं कहेंगे, हम चंडाल कहेंगे, ये कह रहा है। देखिए डैनियल, आपकी ना वो साउंड आ रही है, मुंह से बहुत ज्यादा सांस की साउंड आ रही है, थोड़ा सा दूरी रखें माइक से।
सॉरी सॉरी, मैं म्यूट कर देता हूँ। जी जी, मैं म्यूट।
हाँ, ओके जी। और यहाँ पे एक चीज और देखिए कि जो बौद्ध मार्ग की बात आपने कही कि बुद्ध मार्ग में अगर ऐसा है तो बौद्ध मार्ग में ऐसा है ही नहीं।
हैनसोंग जब यहाँ पे आता है तो हैनसोंग जहाँ से आया था या फाहियान जहाँ से आया था, वहां पे चंडाल नहीं होते थे। वो खुद वहां पे क्वेश्चन खड़े करता है, कहता है कि ये तो बुद्ध का देश है, यहाँ पे ये कैसे हो गए? तो वहां पे एक दूसरा बंदा होता है, वो जवाब देता है कि ये बुद्ध बुद्ध का देश तो है, तथागत का देश तो है, लेकिन सब लोग तथागत नहीं है। वो ये कहता है। तो यानी कि वहां पे उन लोगों से भेदभाव करने वाले कोई और लोग थे, ठीक है ना। बुद्ध मार्ग नहीं कह रहा है कि हम तुमसे भेदभाव कर रहे हैं। जैसे आपने देखा होगा कि बुद्ध मार्ग के पैरेलल में भी और भी कई सारी ब्रांचेस थी, जैसे जैन मार्ग था, वो पूरी तरह से वो है मांस और मांस और हत्या से दूरी बना के रखता है। वो तो शाम को रात को खाना नहीं बनाते रात को कि कोई जीव ना मर जाए, इतना दूरी बना के रखते हैं जीव हत्या से। और वहां पे जो चंडाल है जिसका वर्णन मिलता है, वो जंगल में रहता है और मांस का व्यापार करता है। वो बोलता है कि वो मांस बेचता है। अगर वो अछूत होता, एक चीज समझिएगा, अगर वो अछूत होता तो मांस बेचने का भी अधिकार उसको नहीं होता ना, क्योंकि उसको तो देखते ही लोग उसका काटा हुआ मांस लोग कैसे खाते, ठीक है ना। उसको हक ही नहीं होता। वो मछली मारता है, मछलियां भी लाकर बेच रहा है, वहां पे जो वर्णन आया है। तो वहां पे जो चीज कही गई है वो ये चीज दिखाई गई है कि उस समय कुछ ऐसे लोग थे जो जंगल में रहते थे और मांस अ, मांस और मछली का व्यापार भी करते थे, वो मारते थे और उनको चंडाल कहा जाता था। जब शहर में आते थे तो लकड़ी बजाकर इंडिकेट कर देते थे कि हम लोग आ गए हैं। कुछ लोग उनको दस्यु कहते थे। अच्छा, ये शायद चले गए हैं, ठीक है, कोई बात नहीं डैनियल। तो ये चीज है। तो यहाँ यहाँ से यहाँ से ये बात होता है कि बौद्धों ने बौद्धों के धर्म ग्रंथ में कोई चंडाल जातिवाद नहीं है। अगर होता तो उनके धर्म ग्रंथों में लिखा होता कि हम इसको चंडाल कहते हैं, इसको ब्राह्मण कहते हैं, इसको समण कहते हैं। उनके अंदर जातिवाद नहीं है, ठीक है ना। इस चीज को आपको समझना होगा। जिसके अंदर जातिवाद है वो अपने धर्म ग्रंथ में लिखता है। जैसे मनुस्मृति साफ साफ लिखता है कि अगर ब्राह्मण की लड़की अगर शूद्र से शादी कर लेगी तो हम उसको चंडाल कहेंगे, यानी वो जातिवाद फैला रहा है। ऐसा कोई भी बात ये नहीं लिखते हैं, बुद्धिस्ट के किसी भी धर्म ग्रंथ में इस तरह की नहीं लिखी है। तो इससे ये भी पता चलता है कि वहां पे जो चंडाल की बात आई है वो बौद्धों के द्वारा नहीं क्रिएट की गई है। जी चलिए, अच्छा, और कौन आए हैं जो डिबेट करने के लिए आए हों, वो आए स्पेशली, ताकि और बाकी साथियों मैं आपसे कहूंगा कि डिबेट वालों को ही मौका दीजिए, वो लोग आएंगे तो कुछ अच्छा प्रश्न प्रश्नोत्तरी सामने आएगी।
चलिए साऊ आए हुए हैं, इनसे बातें करते हैं। बताएँ साऊ, क्या कहना चाहते हैं?
जी मैं भी नमो बुद्धाय सर। sciencejourney जी।
हाँ जी, नमस्ते, बोले बोले।
जी जी। कुछ नहीं, इसे ऐसे एक सवाल पूछना था कि अ, हमें जो अ, जो इतिहास है जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट में सब बुद्धिज्म का ही था।
पूछें।
तो उसमें अ, पाकिस्तान और जब भी मैंने अभी भी अ, कहीं पढ़ा था कि जो मालदीव देश है हमारा नीचे तो साउथ में इंडियन ओशन में, तो तो वहाँ भी पहले बुद्धिज्म का मतलब जो पूरा जो इलाका था वो पहले बुद्धिज्म था वहाँ पे।
हम्म। हम्म हम्म।
जी। तो वो इतिहास उन, उनके उन्होंने छुपाया नहीं है अपने देश का, उनको उन्होंने जो इतिहास है वही स्वीकारा है जो था पहले।
बोल।
ठीक है, तो वो- वैसे भी इंडोनेशिया का जो देश है मुस्लिम देश है, तो उन्होंने उन्होंने भी अपना इतिहास माना है कि हमारा जो कल्चर है वो बुद्धिज्म से आता है। तो हमारे भारत में ही ऐसा क्यों हो रहा है कि ये मतलब ये जो ब्राह्मण है ये इतिहास क्यों छुपा रहे हैं? उनको तो स्वीकार करना चाहिए ना सर।
जी जी साहू जी, वो कभी स्वीकार नहीं करेंगे। स्वीकार कर लेंगे तो उनकी पोल खुल जाएगी ना, जो वर्चस्व है वो खतरे में आ जाएगा ना।
हाँ।
उनका जो जातिवाद है वो तो खतरे में आ जाएगा, सुपरमेसी है वो खतरे में आ जाएगा।
जी जी।
तो उनको तो ये चीज़ नहीं खत्म करना है ना, उनको तो एक फॉल्स हिस्ट्री में फंसा के पब्लिक को रखना है और उसके नाक के नीचे अपना सुपरमेसी कायम रखना है।
हम्म हम्म,
ठीक है ना, ये है इनका हिस्ट्री।
जी जी।
ठीक है साहू जी, ओके।
हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद।
अच्छा, <clears throat> और कौन आए हैं? अच्छा, वर्ल्ड ऑफ मोरालिटी भी आए हुए हैं, ये कुछ लिख रहे हैं। If Columbus Day can become Indigenous Peoples Day to honour Native American people culture, why can't Holi became Bahujan women remembrance day? हाँ, बिल्कुल सही क्वेश्चन खड़ा किया है आपने, वर्ल्ड ऑफ मोरालिटी। ये तो बहुत आपने अच्छा प्रश्न खड़ा किया है कि जो, जो ये जला रहे हैं उसको तो बहुजन वीमेन्स का यादगार के दिन में हमें इसको देखना चाहिए। ऐसा करना पड़ेगा ना पब्लिक को, इसलिए तो जगाना जरूरी है ना। पब्लिक <clears throat> पब्लिक जो चाहेगी वही होगी। अभी गांव में अभी सब लक, लकड़ी इकट्ठा करके जला रहे हैं। जब इनको पता चलेगा कि नहीं हमको नहीं है पुतला बना के और बाइकआउट करना है कि नहीं हम नहीं जलाएंगे, किसी भी महिला को नहीं जलाएंगे, कोई भी महिला हो ना, एक्स वाई जेड कोई भी महिला हो, चाहे आप हमें कहो कि भाई वो खराब ही थी, दूर थी, अरे हम कौन होते हैं किसी महिला को जलाकर? ये तो असंवैधानिक प्रक्रिया है ना। संविधान भी हक देता है कि अगर कोई मुजरिम है या कुछ भी है तो उसका फैसला वो करेगा, हम कौन होते हैं जलाने वाले? तो ये पब्लिक को खुद खड़ा होना पड़ेगा और करना पड़ेगा। आपने सही बिल्कुल क्वेश्चन राइज किया है।
अच्छा जी, इसके बाद से देखते हैं और कौन आए हुए हैं। भाई जो डिबेट वाले हैं वो आए, बाकी बात करने वाले तो आप लोगों से बात होती ही रहती है। अच्छा, यहाँ पे आए हुए हैं एक्सपर्ट आए हुए हैं, चलिए इनसे बातें करते हैं। बताएँ एक्सपर्ट क्या कहना चाहते हैं?
जय भीम सर।
हाँ, जय भीम।
सर मैं बहुत दिनों से आपसे बात करना चाह रहा था लेकिन बात नहीं हो पा रही थी। बेसिकली मेरा नाम प्रवीण निगम है, आप जानते भी हैं। और मेरा सर प्रश्न यह था कि जैसे कि ये लोग हिंदू धर्म में मानते हैं, इतने सारे त्योहार बनाते हैं, तो ये तो सारे बहुजनों को क्या कहते हैं उन्होंने प्रताड़ित करके या उनको नीचा दिखाने के लिए ही ये हमें मतलब यही चीज दिखाना चाह रहे हैं, हमें नीच दिखाना चाह रहे हैं इन त्योहारों से। तो बुद्ध मार्ग में भी सर क्या ऐसे त्योहार हुआ करते थे हमारे कुछ, जैसे कि ये दीपावली है, दीपावली के बारे में मेरे को थोड़ा सा पता था, तो किसी ने बताया था कि जो क्या कहते हैं <clears throat> सम्राट अशोक के जो पुत्र थे जो श्रीलंका से वापस आए थे, तो उनकी आने की खुशी में दीपोत्सव मनाया जाता था।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
क्या ये बात सत्य है सर?
ऐसा बताया गया है और ऑफ कोर्स वहाँ पे जितने रिसोर्सेज़ थे उन लोगों के, वो सारे रिसोर्सेज़ इस बात का हवाला भी देते हैं कि वो लोग मनाते भी होंगे, सेलिब्रेट भी करते होंगे। ठीक है ना?
तो सर ये बिल्कुल
एक हाँ, उनका जो है ना उनका अ, सम्राट अशोक का जो गौरवशाली इतिहास है, जो उनके अ, जो मेगस्थनीज ने जो वर्णन किया है अ, इनका चंद्रगुप्त के महलों का कि इतने विशाल हुआ करते थे, तो उससे ये भी पता चलता है कि वास्तव में वो लोग करते भी होंगे। इस तरह की चीज़ें जो हैं सेलिब्रेट भी करते होंगे।
अच्छा सर। और सर क्या कहते हैं ये लोग, अ, मेरा मेरा एक सवाल ये भी था कि जैसे कि इन लोगों ने जातियों में तोड़ा है बहुजन समाज को, इतनी सारी जातियां बनाई हैं इन्होंने, सात हजार से ऊपर की जातियां हैं आज प्रेजेंट में मौजूद हैं भारत में।
हुँ, हुँ। हुँ।
तो सर ये जातियां जो है वो सब ये क्या कहते हैं लोग हैं वो सर एक ही अ, क्या कहते हैं उसमें से आते हैं, एक ही फैमिली में से आते हैं।
हुँ, हुँ।
कहने का मतलब मेरा ये है, मतलब एक ही अ, उस अ, एक ही घर के लोग हैं एक तरीके से, कहने का मतलब ये चाह रहा हूँ।
हुँ, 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 हुँ। भारत में जो समर समण कल्चर है या सम्यक कल्चर है, उस वो सारी प्रजातियाँ एक ही हैं और इनमें सद्भाव भी था। किसी ने इनको तोड़ा है, बहुत बुरी तरह से तोड़ा है और तोड़ते गया है, इनको आपस में बाँटते गया है, ये अपना असली इतिहास भूल गए हैं।
जी सर, तो बस मेरे यही सवाल थे सर।
ठीक है। जी, जी। ओके, ओके एक्सपर्ट चलिए।
मैं ज़्यादा टाइम है। Okay sir, thank you sir.
hmm. चलिए, हुँ, थैंक यू. अच्छा, आज हमारे बीच में हैं बहुजन साहित्य आए हुए हैं, चलिए इनसे बातें करते हैं। कैसे हैं आप बहुजन साहित्य?
जय भीम, नमो बुद्धाय सर। मैं बढ़िया हूँ, आप कैसे हैं सर?
जी, जय भीम, नमो बुद्धाय।
और बताएँ क्या क्या चल रहा है? क्या बताना चाहेंगे आज आप?
सर मैं बत, बताना नहीं मैं आपसे एक मशवरा चाहता था कि अगर आपके आपने अगर इसके बारे में पढ़ा है तो थोड़ा सा आप ज्ञानवर्धन करें हम सभी का कि जैसे लकीर की फकीर जो किताब है ना राजीव पटेल सर ने जो लिखी है जिसमें त्योहारों का विवरण है उसमें सर लिखते हैं कि जो छत्तीसगढ़ में जो हिरण्यकश्यप के जो लोग वंशज या फिर उनके अनुयायी जो लोग हैं रहते हैं यानी कि वहां पर माना जाता है हिरण्यकश्यप को।
हुँ। हुँ, हुँ।
उनके बारे में कहा जाता है कि वो लोग होली मनाने का विद्रोह विरोध करते हैं और वहां पर एक कोई पुराना गीत बहुत प्रचलित है।
हुँ, हुँ।
उसके बारे में कुछ जानकारी है? आप उसमें कुछ थोड़ा सा ज्ञानवर्धन हमारा कर सकते हैं?
देखिए, इ जो इनका जो इतिहास है भारत में, विशेषकर जो ट्राइबल्स जो हिस्ट्री है, तो ट्राइबल्स हिस्ट्री पहले क्या थी ना परंपरागत थी।
हाँ हाँ। हम्म।
इसको लिखा है अंग्रेज़ों के ने जब अंग्रेज़ उनमें घुसते हैं, ईसाइयत जब घुसती है, तो उन्होंने बहुत सारा इतिहास बनाया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उनका जो इतिहास था अच्छा उसके बाद से क्या हुआ ना कि ट्राइबल्स में बहुत ज़्यादा प्रवेश हुआ है, जो अ, मार्क्सवादी लोग हैं, जो कम्युनिस्ट लोग हैं, उनका प्रवेश हुआ।
हम्म।
तो कहीं न कहीं इनका जो इतिहास है इसमें इन्फ्लुएंस है और वो एक्ज़ैक्टली वो लोग जो आज बताया गया है उनका इतिहास वो अ, पूरी तरह से उसका कोई सबूत नहीं मिलता है।
हम्म। हम्म।
हम लोगों के पास एक क्लेम तो मिलता है, सबूत नहीं मिलता है।
अच्छा।
हुँ, हुँ।
क्योंकि जैसे ये भी सिर्फ एक गीत के माध्यम से उन्होंने लिखा है कि इस तरह के गीत क्योंकि गीत जो होती है गीत या फिर कोई भी जो गाना होता है वो लोक लोकगीत के परंपराओं के माध्यम से पीढ़ी दर पीढ़ी आगे दिया जाता है आने वाली पीढ़ी को। तो इस वजह से मेरे ख्याल से उन्होंने ऐसा इसमें लिखा हुआ है।
हुँ, हुँ, हुँ।
इसका अगर किसी को पता हो तो मैं पढ़ के बता देता हूँ इसका हिंदी रूपांतरण अगर आपकी इजाजत अगर आपकी इजाजत हो तो।
हाँ, ज़रूर पढ़ें, ज़रूर पढ़कर बताएँ। हाँ, हाँ, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल पढ़कर बताएँ।
हाँ ये इसका मैं हिंदी रूपांतरण हिंदी ट्रांसलेशन पढ़ रहा हूँ।
जी।
हजार वर्षों में भी पुरानी हजार वर्षों से भी पुरानी घटना है। पश्चिम दिशा में हमारे कुर्मी कुर्मी राजा राज करते थे। वे दो भाई और एक बहन थे। बड़े भाई का नाम मान्यवर हिरणा कछुआर था तथा छोटे भाई का नाम हिरनू कछुआर एवं बहन का नाम होलिका कछुआर था। यहाँ पर ये कछुआर और मतलब इसका शायद अपभ्रंश होगा या जो आज हम कुशवाहा समाज सुनते हैं या काछी सुनते हैं या कोरी सुनते हैं सॉरी कोरी माफ कीजिएगा जो को, काछी और जो कुशवाहा समाज है कि राज्य में भेड़ चरते थे माफी चाहूंगा इन इन्हीं के काल में ब्राह्मणों का कहीं से आगमन हुआ था जो हिरणु कछुआ के राज्य में भेड़ चरते थे।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
मतलब इस चीज से हम ये समझ सकते हैं कि जब इस इस लोकगीत के आधार पर मैं ये कहना चाहूंगा कि जब ब्राह्मण या फिर जो कथित जो आर्य लोग हैं, जब वो आए थे तो वहाँ पर वो एक गड़ीरिये के रूप में आए थे। वो उनका जो स्वरूप जो आज हमें दिखाई देता है वो वैसा नहीं रहा होगा इसके हिसाब से।
हुँ, हुँ।
उसी में से एक चतुर चालाक विष्णु नाम का ब्राह्मण भी था। वही बल, वही छल बल से पहले हिरणा कछुआर को धोखे से मार दिया, मतलब जो इनका बड़ा भाई था। तब उसका छोटा भाई हिरणु राजपाट संभाला।
हुँ, हुँ।
जब विष्णु की दाल नहीं गली तब जैसे तैसे हिरणु कछुआर का बेटा पहलू कछुआर को नशेड़ी बनाया और बाप बेटे में मतभेद करवा दिया। राजा द्वारा पहलू प्रहलाद यानी कि जो पहलू कछुआर है, यानी कि हिरणु कछुआर का जो बेटा है जो, है ना, कछुआर को देश निकाला दे दिया गया।
हुँ।
मतलब राजा ने उसको देश निकाला दे दिया अपने बेटे को, क्योंकि वो नशेड़ी या गंजेड़ी और बहुत सारे फालतू की चीजों में लिप्त था। यह सुनकर पहलू की गुफा को बहुत दुख हुआ, सॉरी फुआ को, फुआ यानी कि जो उनकी जो बहन थी दोनों भाइयों की।
हुँ, हुँ, हुँ।
इकलौते बेटे के वनवास से होलिका के मन में पहलू को देखने की इच्छा पैदा हुई। तब वह पूर्णिमा के उजियारी रात को खाद्य पदार्थ लेके पहलू के पास गई, पहलू यानी कि प्रहलाद। लेकिन वहाँ तो नजारा ही कुछ और था। शराब के नशे में धुत ब्राह्मणों के साथ पहलू कछुआर को देख फुआ यानी बुआ आज की भाषा में हम कहते हैं, होलिका बड़े दुख के साथ वापस लौट रही थी। तभी उसके ब्राह्मण साथियों ने होलिका को अकेला पाकर सामूहिक दुष्कर्म कर उसे जला दिया। यह बात जब हिरणु कछुआर को कान तक आई, तब उसने सभी ब्राह्मणों को सभी ब्राह्मणों का मुँह तो मुँह पोत कर माथे में छुरा से अबीर लिखकर, अबीर का यहाँ पर जो मतलब दिया गया है इस किताब में, अबीर मतलब कि क्योंकि अबीर मैं एक मिनट बता देता हूँ अबीर का मतलब ज्यादा बेहतर रहेगा।
हुँ, हुँ।
अबीर अर्थात कायरता की निशानी, अ और बीर।
हुँ।
अबीर जो पूरा वर्ड है उसको अगर संधि विच्छेद हम करें तो अ यानी कि नहीं, आ का मतलब नहीं होता, वीर का मतलब अ, या, अ, कोई वीरता दिखाने वाला, कोई बहुत ही अ, जिसके अंदर बहुत ताकत है, बहुत क्षमता है, बहुत शौर्य है। तो अबीर का अर्थ यहाँ पर निकाला गया है कोई कायर व्यक्ति है जिसके अंदर शौर्य नहीं है, यानी कि ऐसा उनके माथे पर जो कछुआ है, सॉरी हाँ, जो छोटा भाई है उनका, उसने लिखवा दिया जब उनको पता चला ऐसा तो।
हुँ, हुँ।
और गधे पर बिठाकर नगर में घुमाया, जिसको जो मिला कोंदा कीचड़ धूल से धूल से मुँह पोत कर उन्हें सजा दी।
ओके।
मतलब जो भी जब निकाला गया तो आज की डेट में भी हमने देखा है कि दलितों के साथ ऐसी सारी नृशंस घटनाएँ की जाती है कि उन किसी को मुँह पोत मुँह पे पोत दिया और फिर उसके ऊपर सब लोग फेंक रहे होते हैं कुछ ना कुछ। तो उस तरह का ये उनके साथ ब्राह्मणों के साथ किया गया था ऐसा।
बदमाश को बदमाशी की सज़ा के तौर पर मार दिया गया। इसके बाद धोखे से ब्राह्मणों ने राजा हिरणू को मारकर अपना राज कायम किया। इसी दिन से होली पर्व का सृजन ब्राह्मणों ने अपने अपमान को छुपाने छुपाने के लिए किया। क्योंकि जो पहले जो अपमान किया था हिरणू कछुआर ने, उसको छुपाने के लिए उन्होंने होली का पर्व बना दिया। मतलब हमारे कुर्मियों के साथ अ, कुर्मियों के माथा में माथा में कभी भी नहीं घुसा कि निज पुरखों की फुआ जलाई गई थी। यानी कि जो कुर्मी समुदाय है, उसके बारे में लिख रहे हैं कि इनके भेज में कभी नहीं घुसा कि हमारी पुरखी जो हैं, हमारी जो बुआ हैं, फुआ लिखा है यहाँ पर, उनको जलाया गया था। आप लोग समझ गए होंगे कि इस कहानी में आँख से अंधे पात्र हेतु, ब्राह्मणों के मानसिक अधीन लोग हेतु परंपरा और फटका कैसे बनाया जाता है। तो ये पूरा एक संगीत था अ अ, लोकगीत था जो मैंने जिसका हिंदी ट्रांसलेशन मैंने बताया आप लोगों को।
हुँ।
इसके इसके अलावा मैं और चीज़ आपसे जानना चाहूँगा, अगर आप समय दें तो थोड़ा-सा।
जी, जी। हुँ, हुँ, हुँ। ज़रूर, ज़रूर।
अच्छा, इ- इसके बारे में आप क्या सोचते हैं? ये जो पूरा जो गीत मैंने आपको सुनाया सुनाया, लोकगीत जो है।
जी, देखिए लोकगीत जो होते हैं ना वो उनको बनने में और ख़त्म होने में समय नहीं लगता है। जैसे आप देखेंगे कि जो अ, जो भाट होते थे, बीच में जो राजपूत काल है उसमें भाट होते थे।
हुँ। हुँ।
तो वो तरह-तरह के गाने बनाते थे और तरह-तरह की चीज़ें जो हैं अपने राजाओं को खुश करने के लिए बनाते थे।
हुँ।
उसमें से एक चंद्र बरदाई पृथ्वीराज रासो जो किताब आई है, उसको उसको आप पूरा स्टडी किया गया, बहुत सारे उसके विशेषज्ञों ने स्टडी किया और पाया कि वो किताब पृथ्वीराज चौहान 11वीं सदी की ना होके वो किताब 17वीं सदी के बाद की है।
हुँ। हाँ। हुँ। हुँ।
और वो वो बंदा जो है उसका ये क्लेम था कि ये बंदा उनके समकालीन था और उनका गायक था, उनका दरबारी था ये।
हुँ। हुँ।
तो इ- वो आप ये देखिए कि किसी ने उसके नाम पर ये चीज़ें जो हैं 17वीं सदी के बाद गाना गाया और थोप दिया कि ये उनके समय की है।
हुँ।
अब वो वो गायक था। ठीक इसी तरह से और भी है अल्लाह-उदल हैं, अल्लाह-उदल का अ, कोई सबूत नहीं मिलता है लेकिन उनका जो है गीत चलता है, गीत लोग गाते हैं उनकी अ उ- उ- महानता गाते हैं।
हुँ। हुँ। हाँ।
तो बहुत सारे ऐसे लोग हुए हैं जिनकी गाथाएँ गाई गई हैं और जो अ, गाता था वो दरबारी कवि उनके प्रशंसा में गाते थे।
हाँ।
तो अ, ये गायकी का चलन जो है ना पिछले हम देखे हैं पिछले अ, 6-7 अ, 100 इयर्स के दौरान में चला है।
अच्छा।
तो लोकगीत भी अगर चला है ना कहीं पे तो उसका दौर बहुत पुराना नहीं होगा।
हुँ। हुँ, हुँ।
अगर दौर बहुत पुराना होता बहुत दौर पुराना होता तो उसका कहीं न कहीं कोई न कोई कंपाइलेशन होता।
हाँ। हाँ।
अच्छा, लेकिन इस अ, आपको ऐसा नहीं लगता कि ये जो पूरा जो अ, लोकगीत है, इसके माध्यम से जो अ, छत्तीसगढ़ में रहने वाले जो आदिवासी अ, कम कम्युनिटी के लोग हैं या कुरमाली जो भाषा का इस्तेमाल करते हैं क्योंकि ये जो ओरिजिनल जो लोकगीत है वो कुरमाली भाषा में है।
हुँ।
तो भले ही हम ये मान लें कि 700 या 800 साल पहले से इसकी शुरुआत हुई, लेकिन अ, उनके अंदर ये समझ थी कि ये जो त्योहार है अ, वो हमारे लोगों का त्योहार नहीं है और ये जो त्योहार है महिलाओं का महिलाओं के ऊपर अत्याचार का त्योहार है। हमारे पुरखों को नीचा दिखाने के लिए त्योहार मनाया गया है। ये समझ उनकी उनमें उस समय भी थी, लेकिन आज के समय में भी हमारे लोगों में ये समझ नहीं आ पा रही है।
हाँ, ये देखिए मैंने जैसा कि बताया कि कई चीज़ें ऐसी हैं ना जो बाद में जब हमें किसी सो जो शोषक वर्ग है, उससे जब फाइट करना होता है तो कई चीज़ें अपने लोगों में बतानी पड़ती है।
हुँ। हुँ।
जैसे आप देखिए कि पिछले पिछले 60-70 सालों में कितनी कहानियाँ ऐसी पकड़ाई गई, कई सारे संगठनों ने ब्राह्मणिकल सिस्टम के खिलाफ उनकी कहानियों का जैसे एकलव्य का चरित्र।
हुँ। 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 हुँ।
एकलव्य जो है उसको किसने हाइलाइटेड किया है? आप ध्यान से देखिएगा।
हुँ।
उसको आदिवासी बताया गया कि वो आदिवासी था और ये किया गया। अब एकलव्य अगर 5000 साल पहले की रामायण की घटना बताई गई, तो क्या रामायण प्रमाणिक है?
हुँ। हुँ।
एक सवाल ये क्वेश्चन आता है। तो एक पल में सब लोग कह देंगे कि नहीं वो प्रमाणिक नहीं है।
हुँ।
तो जब प्रमाणिक नहीं है फिर भी उसका एक किरदार लोगों के बीच में अ, प्रेज़ेंस है कि वो किरदार हमारा था और ब्राह्मणों ने कुछ न कुछ गलत किया है।
हुँ। हुँ।
अच्छा, उसी तरह से और भी बहुत सारे किरदार हैं जैसे शंबूक है। तो रामायण में इन्होंने दिखाया कि हम किसी की हत्या कर रहे हैं और रामायण भी प्रमाणिक नहीं है।
हाँ।
कंपाइल दोनों को किया गया है, रामायण और महाभारत को, लेकिन उसके किरदार काल्पनिक है।
हुँ। हुँ, हुँ।
फिर भी बहुजन समाज में ये खड़ा किया गया कि नहीं देखो शंबूक हमारे थे, ब्राह्मणों ने अत्याचार किया है। तो हमेशा जब हमको किसी से फाइट करना होता है ना, तो हम उस वो जो नेगेटिव दिखाता है उसको हम अपना पॉज़िटिव और अपना बना लेते हैं, ये चीज़ होती है।
हुँ। हुँ।
तो यहाँ यहाँ पे जो लोकगीत है, वो बिल्कुल भी कंपाइल नहीं है।
न ये हाँ, बोलिए।
ये दोनों तो कंपाइल भी हैं, वो कंपाइल भी नहीं है।
हाँ। हाँ।
तो अब ये कहानी कब से आ रही है, कब से ये लोकगीत गा रहे हैं, ये भी हमें पता लगाना होगा।
हाँ।
अगर वो लोकगीत थाउज़ेंड इयर्स या इतने साल पहले से हैं, तो हमें पता लगाना होगा।
हुँ।
फिलहाल मैं आप लोग को एक दिखाता हूँ, स्क्रीन पे एक शेयर करता हूँ मैं। ये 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 अल-बरूनी 11th century में लिखा है, शायद आप देख रहे होंगे जो मैंने अभी दिखाया था।
हाँ, हाँ। हाँ।
इसमें देखिए, इसमें 11th century में 1024-25 की घटना है ये, 1029-30 की घटना है।
हुँ।
उसे लिखते हैं कि जो फाल्गुन माघ महीना था, माघ महीना, फाल्गुन पूर्णिमा को हम मनाते हैं होली।
हुँ, हुँ।
तो ये बताते हैं कि फाल्गुन पूर्णिमा के दिन जो है, वो स्त्रियों का पर्व है।
हुँ।
अच्छा।
ये बोल रहे हैं स्त्रियों का पर्व है, स्त्रियों के जलाने का पर्व नहीं है, स्त्रियों का पर्व है।
हुँ।
और पूर्णिमा के दिन अक्सरहा जो हैं, औरतें जो हैं वो अ, पर्व मनाती थी।
हुँ।
बौद्ध परंपरा है ये। पूर्णिमा अमावस्या को हमेशा वो गैदरिंग करते थे।
हुँ।
आज भी जो बुद्ध संवत होता है ना, उसमें जो 2600 साल पुराना है, उसमें पूर्णिमा और अमावस्या से ही लोग काउंट करते हैं कि एक पक्ष बीता, दूसरा पक्ष बीता, देन 1 महीना बीत गया।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
ये उससे काउंटिंग चलती है। तो गैदरिंग करके पब्लिक को भी बताना पड़ता था, ये ओल्ड परंपरा है। तो कैलेंडर से हम लोगों को थोड़ा-सा इतिहास पता चलता है।
हुँ।
अ, यहाँ पे हमें पता चल रहा है कि स्त्रियाँ इस दिन सेलिब्रेट करती थी। इनका कोई ज़िक्र नहीं मिलता है किसी के जलाने का या स्त्री जलाने का। इसका मतलब कि 11th सेंचुरी में भी भारत में ये चीज़ें गैदरिंग हो रही थी पब्लिक में। अब ट्राइबल्स में अगर ऐसा कुछ हुआ है तो ज़रा एक बार गौर कीजिए, हाँ, भारत में एक दिन में कितने बलात्कार होते हैं?
हुँ। हुँ। हुँ।
एक दिन में इतने बलात्कार होते हैं, तो हमारे यहाँ तो 1 साल में न जाने कितने बलात्कार होते हैं। हमारे यहाँ अगर पिछले 100 साल का आंकड़ा उठाएँ तो न जाने कितने बलात्कार होते हैं। तो क्या ये पॉसिबल है? मैं मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ऐसी घटना नहीं हुई होगी, ऑफ़ कोर्स हुई होगी, ठीक है ना?
हुँ। हुँ, हुँ।
तो क्या ये पॉसिबल है कि कोई एक ऐसी घटना इतनी महत्व रखती हो कि उसको पूरे नेशनल का बना दिया जाए और इतने सारे बलात्कार की घटनाओं पे कोई चुप रहे?
हुँ। हुँ। एकदम सही सही एकदम आपने पॉइंट उठाया कि ज़रूरी नहीं है कि कोई एक घटना और अगर एक घटना को अगर इतना अ, बड़े स्तर पर अगर लाया जा रहा है तो उसके पीछे क्या कारण है? क्यों इस तरह से किया जा रहा है?
हाँ, हाँ।
बिल्कुल सही कहा।
जी।
अच्छा, अगर आप मुझे थोड़ी-सी और इजाज़त दें, एक्चुअली मैं थोड़ी-सी रिसर्च कर रहा था होली के ऊपर ही, तो मुझे और भी कुछ अ, दिलचस्प जानकारियाँ मुझे मिली।
जी, जी। जी।
हालाँकि मैं उस पर वीडियो बनाऊँगा, तो मेरे चैनल पर जाके लोग देख सकते हैं।
हुँ।
कल मैं लाइव करूँगा।
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल। जी।
अच्छा, मैं जो बताने वाला था जो अ, ये आपने किताब पढ़ी होगी ये वाली अ, क्या बालू की भीड़ पर खड़ा है हिंदू धर्म अ, डॉक्टर सुरेंद्र कुमार शर्मा अज्ञात जी ने लिखी है।
हाँ, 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 हाँ।
है ना? उसमें होलिका होली का जो पर्व है, जो त्योहार है, उसके ऊपर बहुत डिटेल में उन्होंने डिस्कशन किया हुआ है और कई सारे अ, जो धर्मशास्त्र हैं ब्राह्मण धर्म के, उनका भी इन्होंने ज़िक्र किया है।
हुँ, हुँ।
जिसमें कि अ, एक चीज़ का मैं ज़िक्र करना चाहूँगा।
हुँ, हुँ।
मुझे बस एक हाँ, एक स 1 मिनट दीजिए मुझे।
ओके।
इसमें एक शास्त्र इ- इनका एक धर्मशास्त्र है और उसके उसमें बता इसमें ये कहा गया है कि अ, जो महिलाओं के जो गुप्तांग हैं, उनको संबोधित करते हुए भद्दी गालियाँ देने का जो चलन है
हुँ, हुँ।
वो भविष्य पुराण में मिलता है। ज़िक्र मिलता है उसका, होली के दिन।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
मैंने अभी पढ़ा था।
हाँ, हाँ, ये दिखाया था मैंने, दिखाया था।
दिखाया था आपने? हाँ, हाँ, हाँ।
हुँ, हुँ।
तो ये मतलब काफ़ी अ, दिलचस्प चीज़ें पता चलती हैं जब इनके धर्मशास्त्रों को उठा के देखा जाए तो।
तो इनको इनको और क्या आता ही था। ये लोग तो मछली से, हिरनी से, कहीं से भी बच्चे पैदा कर देते थे।
<laughs> ब
इनको इनके अलावा तो कुछ आता नहीं था, जहाँ मन करे वहीं खून-खच्चर शुरू कर देंगे, कोई भी कहानी बना देंगे, कोई भी कहानी पब्लिक को सुना देंगे और दूसरों को तो इनको पढ़ने देना नहीं था।
हाँ। हाँ।
इनको तो किसी दूसरे को पढ़ने देना नहीं था, तो जो मन करे वो एक तरफ़ा राज था, जो मन करे वो लिखते थे, जो मन करे वो पढ़ते थे ये लोग।
हुँ।
यही करते थे।
बिल्कुल, बिल्कुल। अच्छा एक और चीज़ मैं क- मैंने आज एक वीडियो देखा था, मैं इसका एक आपसे स- समझना चाहूँगा। अ, फाल्गुन की जो पूर्णिमा है, जिसको अ, जिस दिन होली बनाई जाती है, उसके बारे में मैंने ये सुना, मुझे नहीं पता है कितना तथ्यपरक है, कि मेरे पास कोई रेफरेंसेस नहीं है, लेकिन मैंने ऐसा सुना कि अ, जो बौद्ध जो पूरा अ, मत जो रहा है, उसमें इस पूर्णिमा का बहुत अ, ज़रूरी एस्पेक्ट इसमें हमें मिलता है कि आनंद जो थे जो कि अ, तथागत के बहुत करीबी थे।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
उनको जो अ, संघ में लिया गया था हाँ, संघ में जब लिया गया था तो इसी दिन लिया गया था उनको। इसके अलावा भी अ, एक प्रजापति करके कोई महिला थी अ, उनको जब संघ में लिया गया था तो इसी फाल्गुन पूर्णिमा के दिन ही लिया गया था और इवन जब अ, जो उनके पे पुत्र थे राहुल, उनको भी जब प्रवज्या दी गई थी, जब दीक्षा दी गई थी, तो वो इसी पूर्णिमा के दिन दिया गया था।
हुँ। हुँ, मेबी हो सकता है।
मतलब इसका मेरे पास कोई तथ्य नहीं है, इसलिए मैंने आपसे पूछा अगर आपके पास कुछ हो।
नहीं, इसमें इसमें हो सकता है क्योंकि जो इनके लिए पूर्णिमा और जो अमावस्या थी ना, ये गैदरिंग के लिए सबसे अच्छा दिन था, विशेषकर पूर्णिमा वाला, क्योंकि एक लाइट भी हल्की-सी बनी रहती थी, तो उसमें ये लोग सोशल गैदरिंग करते थे।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो उस हो सकता है कि ये लोग सोचते हों कि जिस दिन गैदरिंग हो उसी दिन प्रवज्या सबके सामने दिलाई जाए।
हुँ।
ये भी हो सकता है।
हाँ, ये इसकी संभावना है इसकी संभावना है।
हुँ।
ख़ैर सो sciencejourney सर मुझे काफ़ी अच्छा लगा आपसे बात करके।
जी, ओके बहुजन साहित्य हुँ।
जितने लोग देख रहे हैं जितने लोग देख रहे हैं मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगा आप मेरे भी चैनल को जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं और
हाँ, ये अ, बहुजन साहित्य चैनल है और रजत मौर्य जी इस पर काम कर रहे हैं। ये अ, तमाम जो रिव्यू होती है, रिव्यू करते हैं बुक्स किताबों के रिव्यू करते हैं, बहुत अच्छा रिव्यू करते हैं, आप लोग इनसे जुड़ सकते हैं।
किताबों के लिए।
ओके अ, ओके, बहुजन साहित्य।
शुक्रिया सर। जी, जी, शुक्रिया सर।
जी।
जी, जय भीम, नमो बुद्धाय।
हुँ, जय भीम, नमो बुद्धाय। अच्छा जी, इसके बाद से जो है प्रवीण निगम कुछ लिख रहे हैं, ये लिख रहे हैं मनुस्मृति के साथ वेद पुराण भी जलाए, कचरा है ये। <laughs> प्रवीण निगम जी, बाबा साहब ने तो कहा है कि जितने भी धर्म ग्रंथ हैं, इनको बारूद से उड़ा देनी चाहिए, क्योंकि इन समाज में ज़हर बोती है ना ये, ज़हर बो रही हैं।
नफ़रतें भरती हैं, जातिवाद फैलाती हैं, फिर ऐसे ग्रंथों की ज़रूरत क्या है? अच्छा, यहाँ पे दो आईडी आई हुई है, बुद्धा इज़ द कुछ लिखा हुआ है और डिवाइस नॉट कनेक्टेड है। कार्तिक गायकवाड़ आपकी डिवाइस नॉट कनेक्टेड है। आप लोग अपना डिवाइस कनेक्ट करके आएँ, तब तक मैं यहाँ पे जोड़ रहा हूँ सुपरमैन को। बताएँ सुपरमैन क्या कहना चाहते हैं?
हेलो, नमस्कार sciencejourney जी।
जी नमस्कार, बोलें।
सर अम, मैं यह पूछना चाहता था कि हमारे जो मकान मालिक है वो अ, सम एक हमारे यहाँ महात्मा फुले ब्रिगेड नाम की संगठन है, उसके सदस्य है और उनके व्हाट्सएप स्टेटस व्हाट्सएप स्टेटस को महाराष्ट्र से बोल रहा हूँ और व्हाट्सएप स्टेटस को उनके रहता है मतलब फुले जी का, महात्मा फुले जी का।
हम्म हम्म। अच्छा। हम्म हम्म। हम्म हम्म। अच्छा।
तो आज देख रहा हूँ इतना सब सदस्य है फिर भी वो पूरा जला कर रख दिए, पूरा धुआँ धुआँ कर।
हम्म हम्म।
तो ओबीसी समाज से है वो भी, वो तो उस पर क्या कहेंगे?
हम्म हम्म हम्म। मतलब होलिका जला रहे हैं, आप ये कहना चाहते हैं?
हाँ हाँ।
अच्छा। तो यही यही तो, ओके ओके।
और वो वो अ, हर साल होम हवन भी करवाते हैं और वो सब कुछ।
अच्छा।
हाँ।
अच्छा जी। तो ये तो बड़ा वो है, ये तो क्रिटिकल है, फिर लोगों ने उनको कैसे उस पोस्ट पे बैठा रखा है फिर?
वो यहाँ
ये तो पब्लिक को सोचना होगा ना कि ऐसे व्यक्ति को जो आप जो है एक संघर्ष में शामिल हैं, और मैं तो कहता हूँ कि धार्मिक रिलीजन, धार्मिक महत्व कुछ भी कहे, सिर्फ इतना आप सोच लीजिए कि एक महिला को जलाने की बात हो रही है सरेआम, उस पर्व को हम कैसे सेलिब्रेट कर सकते हैं?
वो सिर्फ
आप होलिका जला कैसे सकते हो?
सही है, सही।
आप सोशल गैदरिंग कर सकते हो, अगले दिन आप सोशल गैदरिंग है, मैं तो उसमें कुछ नहीं बोल रहा, आप जाओ गैदरिंग करो, लेकिन आप जलाने की जो प्रथा है जिसका अ अ, बिल्कुल स्पष्ट मैसेज है कि हम होलिका जलाते हैं, एक महिला को जलाते हैं, आपको पुराणों में इतनी गप्पे हाँक रखी गई है, आप एक महिला को जलाने की कैसे सोच सकते हैं? तो ये पब्लिक को सोचना होगा कि कैसे वो लोग उनको अ, इस पोस्ट पर दे रखे हैं, अगर इस तरह की बातें हैं तो। फिर ये तो विचारणीय है फिर ये। जी सुपरमैन।
वो क्या हो रहा है, उन्हें उन्होंने वो गुलामगिरी और ये कुछ पढ़ा ही नहीं है। वो सिर्फ अ, ऐसे मतलब डोमिनेंट है इसलिए वो है।
हम्म हम्म।
मतलब व- वैसे ही ऐसे बन गए हैं।
हाँ, माली समाज के डोमिनेंट है ना, इसलिए। वो फुले जी भी माली समाज के थे ना।
अच्छा।
या सब सब ओबीसी होली जला रहे हैं, अब मैं देख रहा हूँ।
हुँ, हुँ, हुँ। मतलब मतलब उनके ही नाम पर और उनने जो चीज़ें बनाई थी, उसी की कब्र खोद रहे हैं, विरासत पे।
हम्म।
अच्छा जी। तो उम्मीद है यहाँ पे जो भी दर्शक सुन रहे होंगे, उस क्षेत्र से होंगे, वो समझ पाएँगे इन पॉइंट्स को कि क्या करना है, क्या नहीं करना है। ठीक है, ओके सुपरमैन।
फुले ब्रिगेड सर एक और फुले ब्रिगेड अ, जैसी संगठनाओं ने अ, समाज में एक अ, विचारों की क्रांति लानी चाहिए।
हाँ। हाँ, बोलें, बोलें।
वो सिर्फ क्या करते हैं, वो, वो सिर्फ फुले जी की जो जयंती रहती है ना, उस उस दिन सिर्फ वो अ, कार्यक्रम करते हैं और पूरे साल कुछ भी नहीं करते।
हुँ, हुँ।
वैसे आप पूरे साल स्ट्रीम्स लेते हैं,
हुँ, हुँ, हुँ।
अ, मुझे मतलब पूरे साल करना चाहिए ना। वो सिर्फ जयंती और पुण्यतिथि के दिन ही अ, पुतलों का हार चढ़ाते और उतना फोटो सेशन करके निकल जाते। विचार कोई प्रसारित ही नहीं करते।
हाँ, तो बना-बनाया चीज़ें मिल गई हैं ना, बनी-बनाई चीज़ें मिल गई हैं, उसका भोग कर रहे हैं। यही हुआ होगा ना, और क्या होगा? ठीक है, ओके सुपरमैन। चलिए आपने अच्छा हुआ जानकारी दी और उम्मीद है कि लोग समझ रहे होंगे, देख रहे होंगे आपकी बातों को, वहाँ से भी कोई होगा तो आपकी बात को समझ पाएगा। ठीक है सुपरमैन, चलें। अच्छा, यहाँ पे विकास पाल जी का सुपर स्टिकर है, बहुत शुक्रिया आपका विकास पाल जी। अच्छा, यहाँ पे अमरजीत आए हुए हैं, चलिए इनसे बातें करते हैं। बताएँ अमरजीत क्या कहना चाहते हैं?
जी, जय भीम।
जी, जय भीम।
आपका एक स्ट्रीम देख रहे थे जिसमें आप कह रहे थे कि डिफरेंट जो भगवान हैं वो कहाँ से कैसे अ, निकले निकल के आए हैं, ब्राह्मणों ने कैसे किया है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
उसमें आपने ये भी बताया था कि ब्राह्मण जो हैं वो एक अ, जैसे बुद्ध के कई सारे अ, ये हैं शाखाएँ हैं, तो ब्राह्मण भी उन्हीं में से कोई एक शाखाएँ हैं। आपने उस
ऐसा तो मैंने कहीं कुछ बताया नहीं है ऐसा।
नहीं, नहीं, उसमें आपने कहा था एक में।
अरे का आप लोग नहीं देखते हैं ना, अगर मैंने कहा होता तो मुझे भी याद होता होता कि मैंने क्या कहा है एग्ज़ैक्टली।
नहीं, नहीं, एक था वो जिसमें उसमें आपने वो पूरा सही से नहीं कहा था, कहा था कि हो सकता है कि ये जो है शाखाएँ एक हो इनका।
नहीं तो फिर आप उसको नहीं देखे हैं कि पूरा वहाँ पे क्या मैटर चल रहा है, वो नहीं देखे होंगे। आप ये बताइए समण-बमण से क्या समझते हैं?
नहीं, नहीं, इतना आइडिया नहीं है। मैं अभी आपका जस्ट कुछ ही सप्ताह लास्ट सप्ताह से आपका स्ट्रीम देख रहा हूँ, तो वो वीडियो मैं देखा था।
अच्छा, ओके, ओके, ओके। तो कोई बात नहीं अमरजीत जी, आपको और भी वीडियोज़ देखनी पड़ेगी, क्योंकि आपको अगर समझना है ना वास्तव में मेरा मैं क्या सोचता हूँ या मेरा क्या कन्क्लूज़न है इतिहास पे उसको जानना है, तो आपको लगातार ये सारी चीज़ें देखनी पड़ेंगी।
हुँ।
आपको स्ट्रीम्स भी देखने पड़ेंगे, वीडियोज़ जो हैं वो भी आपको देखना पड़ेगा और बहुत सारे आपके क्यूरीज़ तो जो पुरानी स्ट्रीम है ना, उसको देखेंगे तो उसी से सॉल्व हो जाएँगी।
अच्छा, जैसे एक थ्योरी है, ये 2001 या 2000 में फर्स्ट ऑफ मे को टाइम्स ऑफ इंडिया के अ, पेपर पे छपा था शायद।
हुँ, बोलें। हुँ।
अ, ब्राह्मणों जो है वो यूरेशियन है बेसिकली।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो आपका इस पे क्या राय है?
सही राय है, इसमें कोई गलत वो थोड़े छापा है, बिल्कुल सही छापा है।
अच्छा, जी, जी। एक्चुअली मेरे साथ भी हुँ।
मेरा एक्च- अच्छा अमरजीत जी, आप ये बताइए आप गॉड पे बिलीव करते हैं?
जी, नहीं, नहीं, मैं बाबा साहेब का बहुत बड़ा अ, फॉलोअर हूँ, मैंने बौद्ध धर्म भी अपनाया हुआ है।
अच्छा। अच्छा, ओके, ओके। तो तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, आप जो है आप देखें इसको। एक्चुअली में होता क्या है कि मेरी बहुत सी स्ट्रीम चलती है, कोई एक स्ट्रीम देख के कोई कभी कुछ और सोच लेता है, बहुत लोग जो है <chuckles> हाँ, हाँ।
हुँ, हुँ, हुँ। नहीं, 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 वो बात नहीं है, उसमें ना उस स्ट्रीम में ना आप मतलब ऐसे कह रहे थे वो जिसमें लिखा था अ, देवताओं का कुछ ऐसे ही था वो स्ट्रीम वगैरह था, तो वही क्वेश्चन से लेके जिसमें आपने ये कहा था कि हो सकता है कि ब्राह्मण भी इसी शाखा इसी अ, बौद्ध के शाखा के हो।
हुँ, हुँ। ब्राह्मण नहीं ब्राह्मण नहीं, बमण- बमण।
अच्छा हाँ, ब्राह्मण हाँ, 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 यही, यही, यही।
हाँ, बमण।
इसी शाखा एक अ, बौद्ध की एक शाखा है।
बमण और ब्राह्मण में अंतर है।
जी।
बहुत सारे लोग जो है ना ट्रांसलेशन बमण को ब्राह्मण कर दिए हैं ना, तो बहुत सारे लोग कन्फ्यूजन हो जाते हैं कि सारे ब्राह्मण जो हैं वो बमण ही हैं।
हुँ, हुँ।
ये बहुत लोग कन्फ्यूज़ हो जाते हैं।
अच्छा।
ऐसा नहीं है, आप जब किताबें जितनी ज़्यादा किताबें पढ़ते जाएँगे तो आपको पता चलेगा कि जो विदेश से भी जो आता था ना उसको विदेशी ब्राह्मण कहते थे।
अच्छा। अच्छा।
जैसे गाथा सप्त- सप्तती है, तो गाथा सप्तती जब आप पढ़ेंगे तो वो लिखेगा गाथा सप्तती कि जो सातवाहन थे ये विदेशी ब्राह्मण के विधवा विदेशी ब्राह्मण के बहन का लड़का था।
हुँ, हुँ। हुँ।
तो तो ये विदेश से भी जो आता था उसको भी ये ब- ब्राह्म- बमण कह देते थे कि ये ब- ब्राह्मण है, विदेश से आया हुआ ब्रा- ब- बमण है।
अच्छा, ये कुछ ब्राह्मणी जो अ, हिंदी में एक व- वर्ड होता है अ, भ्रमण करना उ- उससे रिलेटेड है शायद।
हुँ। नहीं, नहीं, देखिए अ, प्राचीन काल में बहुत से ऐसे शब्द होते थे, जैसे मान लीजिए पंडित आज शब्द है, तो ये बताइए पंडित कोई जाति होती है?
हुँ, हुँ।
नहीं, नहीं, ये जाति तो नहीं होती।
जाति नहीं होती है। जो जिसको पांडित्य हासिल हो उसको कहते हैं कि ये पंडित है, यही होता है ना?
जी।
हाँ, तो अ, उसी तरह से प्राचीन काल में पंडित शब्द अ, बौद्ध मार्गी पंडित शब्द इस्तेमाल करते थे, किसी के लिए भी इस्तेमाल, जैसे कुम्हार पंडित और जातक कथाओं में आ जाएगा कि कुम्हार जाति से वो कुम्हार है, लेकिन उसका सरनेम जो है पंडित लग रहा है, कुम्हार पंडित। फिर वो पढ़ने जा रहा है लड़का, पंडित बन गया, सोचता है कि मैं जाऊँगा, पढ़ूँगा, पंडित बन जाऊँगा। तो इस तरह की बातें आती हैं उनमें, तो इससे ये पता चलता है कि शब्द जो हैं मोहताज नहीं थे जाति के, या जो शब्द थे वो जातियाँ नहीं थी।
हाँ, हाँ।
लेकिन आज के डेट में क्या हुआ है कि कुछ लोग अपने को ब्राह्मण कहने लगे हैं और अब जब हम पुराना इतिहास खोजते हैं, तो जैसे प्राचीन काल में नाग जो है, नाग समुदाय हुआ करता था। आज की डेट में हम नाग किसको कहते हैं? सर्प को कहते हैं ना, साँप को, ये नाग है, साँप है।
हुँ, हुँ। हुँ।
नाग का फन कुचल दो, हम ऐसे कहते हैं ना?
हाँ, हाँ।
हाँ, तो ये ये देखिए कैसे मुहावरा इन लोगों ने बनाया कि प्राचीन काल में कभी ये समुदाय हुआ करता था। आ आज की डेट में इन लोगों ने एक मुहावरा बनाया कि नाग का फन कुचल दो, यानी कि ये समुदाय को मार दो, हटा दो, लेकिन साँप से तुलना हो गई। आजकल कोई समुदाय नहीं रहा नाग, लेकिन साँप को नाग नाग कहना शुरू कर दिए ये लोग। तो चीज़ें समय के अनुसार ना बदलती हैं।
हुँ।
अ, लोग क्या समझते हैं कि आज जो टर्म उपलब्ध है या अवेलेबल है, वही प्राचीन काल में भी हुआ होगा। ठीक है ना? तो इसलिए कन्फ्यूजन फैलता है।
जी, जी। हुँ।
ठीक है। ओके, ओके अमरजीत और कोई प्रश्न हो तो बताएँ?
और एक बात नहीं, नहीं, घटना थी वो बताना चाहता था।
अच्छा बोलें, बोलें।
जैसे मेरा प्लेसमेंट एक कंपनी में हुआ था।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो वहाँ पे करीबन ऑल ओवर इंडिया से 80 80 लोगों को मेरे मेरे बैच में अ, प्लेसमेंट हुआ था। जिसमें से कई राजस्थान, यूपी, बिहार, उड़ीसा से थे।
हुँ, हुँ। ओके।
तो क्या हुआ कि हम लोग सब जॉइन किए, जॉइनिंग हुआ, फिर कोई अ, कोई बँट गए असेंबली लाइन में, कोई मशीनिंग लाइन में चले गए, फिर वैकेंसी आता है क्वालिटी का।
ओके।
तो क्वालिटी के जो हेड थे वो कोई मिश्रा सर थे।
हुँ, हुँ।
तो वहाँ पे जब वैकेंसी अ, मतलब हम लोग को भी पता चला कि अ, क्वालिटी में जो है लड़के का ज़रूरत है, तो हम लोग का इंटरव्यू हुआ और बाकायदा हमसे पूछा गया जैसे इंस अ, मेज़रिंग इंस्ट्रूमेंट होता है मैकेनिकल में वर्नियर कैलिपर, माइक्रोमीटर, है ना?
हुँ, हुँ, हुँ।
तो वो सब चीज़ के बारे में पूछा गया, मेज़रमेंट कैसे लिया जाता है, ये सब पूछा गया, तो उसमें उसके बाद क्या हुआ, उन लोगों का सिलेक्शन हुआ जो लोग को कभी कॉलेज में वर्नियर माइक्रोमीटर ये सब पकड़ा भी नहीं था, उन लोगों का सिलेक्शन हुआ क्योंकि वो शर्मा थे, मिश्रा थे, ठाकुर थे, बस।
Okay, okay. ये तो आपने बड़ा अच्छा एक पॉइंट बताया कि देखिए किस तरह से डिस्क्रिमिनेशन किया गया।
हुँ, जबकि उन लोगों को मेज़रिंग इंस्ट्रूमेंट पकड़ने भी नहीं आता था, कि कैसे करना है, तो एक शर्मा था राजस्थान का, हम उससे पूछे भाई तेरा सिलेक्शन कैसे हुआ?
ठीक है ना? हुँ, हुँ। Okay, okay.
तुझे तो पकड़ने भी नहीं आता। अब वो वो बोलता है बस होना था हो गया।
हुँ, हुँ। ओके। तो हाँ, ये ये आपने ये बिल्कुल सही घटना आपने बताई है, इस तरह की चीज़ें हो रही हैं।
होती है सर।
दरअसल बिल्कुल हो रही है, मैंने तो देखा है ना, फ़ोन पहुँचते हैं, फ़ोन जाएगा, फ़ोन जाने पर कौन मिश्रा दुबे, चौबे, छब्बे, नब्बे हैं, इनके सिलेक्शन होने ही होने हैं। फाइट तो दिक्कत तो उन लोगों की है ना जो ओबीसी, एससी, एसटी हैं, उनके पास अगर नहीं हो, प्रतिनिधित्व नहीं हो कि इतना प्रतिनिधित्व देना है, तो उनको कोई पूछे ना।
हुँ, हुँ।
पूरे के पूरे पैनल में वही बैठे रहते हैं, वो पूछेंगे ही नहीं।
हुँ।
कुछ भी लिख देंगे। अभी तो ए, जब प्रतिनिधित्व है उसके बावजूद ये लिख देते हैं कि not suitable candidate ऐसे लिखकर अ, वो कर देते हैं, खाली कर देते हैं।
हुँ।
सारी वैकेंसियाँ नहीं भरते हैं। जब ये कर देते हैं तो सोचिए ऐसे हालत में क्या होगा इनका। तो 5% 10% लोग जो हैं ये देश के 70% संसाधनों पर कब्जा किए बैठे हैं। 70% वैकेंसीज़ पे, संसाधन तो देखिए 90-95% पे कब्जा करके बैठे हैं।
हुँ, जबकि वो 5% ही हैं।
5% है। तो बिल्कुल आपने
और इन लोगों ये लोग जो है मतलब एक कैलकुलेशन जो हमने ये देखा था कि एससी, एसटी, ओबीसी जो है ये अराउंड 51% है टोटल इंडिया का अ, सॉरी इन लोगों का जो रिज़र्वेशन है टोटल 51% के आस-पास है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। जी।
27% ओबीसी, 6 6 7 या 9% एससी, 6-7% एसटी है ना?
हाँ, हाँ, हाँ।
जी, जी, जी और total S OBC SC, ST, OBC का आबादी करीबन अ, कितना परसेंट पड़ जाता है 70-80 के आस-पास है ना कुछ?
हाँ, 80-85 पहुँच जाएगा।
80-85% के लिए सिर्फ़ 51% आबादी अ, रिज़र्वेशन सॉरी और सिर्फ़
51 भी नहीं है 51 भी नहीं है, 49 49.5 है।
उससे भी कम ही उससे कम ही कम है। हाँ, वो कहने के लिए है।
हाँ, 49.5 और उसमें भी सारी चीज़ें भरते नहीं हैं ये, उसमें भी ये भरते नहीं है पूरा।
हुँ, और और जनरल पॉपुलेशन टोटल इंडिया में देखें, तो ये अराउंड 21-15% के आस-पास, इन लोगों को 51% रिज़र्वेशन है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
15% पॉपुलेशन के बाद भी 51% रिज़र्वेशन है, फिर भी ये बोलते हैं कि ये हम लोग के सीट पे आके बैठा है।
रिज़र्वेशन। हाँ, एक्ज़ैक्टली यही यही तो पॉइंट है ना इनका, कि सब हड़पने के बाद भी इनके मुँह फट मुँह फटने की आवाज़ है ना इनकी। मुँहफट हैं ये लोग, जो मन करे वो बोल देंगे। ओके अमरजीत, काफ़ी अच्छा लगा आपने आए और अपनी बातों को शेयर किया, आप आगे भी आते रहें।
अच्छा, एक और एक और चीज़ था, जैसे ये जो आपका वीडियोज़ लेक्चर देख के मतलब ये जैसे अम्बेडकरवादी जो है ये मेरे अंदर आया है।
हाँ, बोलें। हुँ, हुँ।
मैं इसको अ, मेरे घर पे अभी भी वो पुराने व ज़माने वाले, वो अ, अम्बेडकर वाले लोग को मानते नहीं है, होली मनाना ये सब प पर्व त्योहार करना वो उनका चलता है अभी भी।
जी। हुँ, हुँ, हुँ।
Okay, okay.
तो ये कैसे कम किया जा सके या कैसे उनको जो है इंट्रोडक्शन कराया जा सके ऐसे यहाँ जैसे क्या होता है ना रात में हम आपका स्ट्रीम जो है, वो हम अपने लैपटॉप से फुल वॉल्यूम पे चलाते हैं, आपका जो चलता है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। ओके।
तो एक ये हमें लगा और दूसरा कुछ और ऐसा हो।
अ, एक्चुअली आप किसको किसको मतलब सुनाना चाहते हैं दरअसल?
मतलब नहीं मैंने मतलब मेरे घर वाले को ही जैसे पापा मतलब बहन हो गई।
अच्छा पब्लिक को पब्लिक को। ओके, ओके तो
नहीं, नहीं बहन हो गई हमारी।
ओके, ओके। तो क- वो लोग क्या अभी इंटरेस्टेड नहीं है या आपको फ़ोर्स करना पड़ रहा है उन्हें सुनने के लिए?
चाचा ऐसे। नहीं, नहीं फ़ोर्स वगैरह नहीं बट मैं चलाता हूँ तो वो ऐसे मानने को तैयार नहीं है कि ऐसे ऐसा कुछ भी हुआ होगा या ऐसा कुछ भी उनका ये इंटरेस्ट ही नहीं है।
अच्छा, ओके। तो ये ये दिक्कत है ना ये स- दरअसल यही तो सबसे बड़ी दिक्कत है ना कि जिनके लिए काम हो रहा है, उसी को ही अ, फ़िक्र नहीं है, उसी को ही एहसास नहीं है, क्योंकि वो ना तो हिस्ट्री नहीं जानते ना दरअसल।
हाँ।
सबसे बड़ी दिक्कत तो यही है ना कि लोग अपना इतिहास नहीं जानते।
हुँ।
बाबा साहब ने यही बात कहा था ना कि जो कौम अपना इतिहास नहीं जानती है, वो कभी अपना इतिहास भी नहीं रच सकती है। आप देखिए हाँ, हाँ।
परसों ही मैंने हाँ, मेरे रूम में अ, काफ़ी भगवान का तस्वीर था, उसको बाँध-उध के हमने बोरा में रख दिया।
हुँ, हुँ।
उसकी जगह पे किताब रखा हुआ है हमने।
ओके। हुँ, हुँ। तो वो क्या बाबा साहब की किताब भी नहीं पढ़ते हैं?
नहीं।
हाँ, तो ये बताइए बाबा साहब के अ, वंशज होने के
नहीं एक्चुअली उनको पता नहीं है मतलब वो अभी अ, जस्ट ग्रेजुएशन में अभी घुसी हैं तो उनको उतना आइडिया नहीं है।
<chuckles>
वो लोग एक्चुअली बाहर गई नहीं है, उन लोग के साथ डिस्क्रिमिनेशन जो है वो ऐसा हुआ नहीं इसलिए।
हुँ, हुँ। हाँ, ये हो सकता है ना। एक और चीज़ है ना, एक और चीज़ है। ऐसा देखा गया है कि जैसे आप इसी होली को ले लीजिए, मान लीजिए कि एक बच्चा है, छोटा बच्चा है।
हुँ, हुँ।
अब वो वो जन्म लिया, उसने देखा कि बचपन में उसके माता-पिता जो हैं होली मनाते थे, सेलिब्रेट करते थे।
हुँ, हुँ।
फिर 1-2 साल का हुआ, 2-3 साल का हुआ, फिर उसने देखा कि अच्छा लोग जो हैं खेलते-कूदते उसको मज़ा आने लगा। फिर अगली बार वो कहेगा कि ये मुझे गुलाल ला दीजिए, मुझे पिचकारी ला दीजिए, बड़ा मज़ा आ रहा है एक-दूसरे पर। फिर थोड़ा बड़ा होगा, किशोर होगा, अच्छा-अच्छा अब लड़के-लड़कियाँ खेल रहे हैं, चलो हम लोग भी मौज-मस्ती करते हैं, खेलने लगा। फिर थोड़ा और बड़ा हुआ, खेलने लगा, अब उसको मज़ा आ रहा है, उसको इस बात की फ़िक्र ही नहीं है।
उसके अंदर वो बैठ गया पूरा।
हाँ, उसको इस बात की फ़िक्र ही नहीं है कि इनडायरेक्टली इस छोटी-सी खुशी के पीछे एक पर्सनल जो खुशी है छोड़ी छोटी-सी, उसके पीछे पूरा एक हमारा बिरादरी जो है, पूरा एक भारत का बहुत बड़ा समाज के शोषण की गाथा लिखी हुई है।
हुँ, हुँ।
तो कभी-कभी क्या होता है ना अ, भारत में जैसे अ, जब अ, आते थे कोई विदेशी आते थे ट्रैवलर्स या विदेशी इन्वेडर्स आते थे, तो भारत से ही कुछ गद्दार लोग उसको सूचना देते थे। अच्छा, वो जो गद्दार होते थे उनको क्यों नहीं एहसास होता था कि हम गद्दारी कर रहे हैं?
हुँ।
उनको इसलिए एहसास नहीं होता था, उनको लगता था कि यार ये हमको कुछ पैसा देता है, हमको कुछ इज़्ज़त देगा, बोल रहा है कि जीत जाएगा तो हमको कुछ राज्य-वाज्य भी दे देगा। हमको तो अल्टीमेटली फ़ायदा हो रहा है ना, बिरादरी जाए भाड़ में, जो पूरा भारत अ, के लोग जाए भाड़ में।
हुँ, हुँ।
तो एहसास ही नहीं होता था, इसीलिए वो गद्दारी करते थे। तो हमारे अभी जितने भी लोग हैं ना, इनको एहसास ही नहीं है कि दरअसल हमारी बिरादरी हज़ारों साल से हमारे पूर्वज क्यों इस तरह से पीछे रखे गए या पीछे कर दिए गए। इसलिए वो फँसे जाते हैं।
मनुस्मृति के चलते।
हाँ, मनुस्मृति धार्मिक ग्रंथ तो उनको एहसास होना पड़ेगा ना, एहसास करना पड़ेगा ना, तभी तो वो इन चीज़ों को समझेंगे और एकजुट होंगे कि हमें क्या चीज़ पर आगे बढ़ना है, क्या चीज़ छोड़नी है।
हुँ। अच्छा सर एक रिक्वेस्ट था अ, पेरियार का जो किताब है ललई सिंह यादव जो लिखे हैं, जो उसको हिंदी में ट्रांसलेट किए हैं।
बोलें। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
उसपे सर एक दिन अ, उसपे एक दिन कोई प्रोग्राम बना के डालिए सर।
हाँ, उस पे करूँगा मैं। वैसे एक है स्ट्रीम SJL56 है Rational World पे ही, उसको भी एक बार आप देखें।
ठीक है सर।
ठीक है। ओके, ओके Amarjeet ji.
ठीक है sir, thank you sir.
हुँ, अच्छा, यहाँ अमर जी अमित जी यहाँ पे लिखते हैं अ, जय भीम सर आपको और सभी दोस्तों को science journey चैनल को सपोर्ट करें, Patreon मेंबर्स बने। जी, बहुत शुक्रिया आपका अमित जी। और Patreon मेंबर्स का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जितने भी लेटेस्ट वीडियो हैं सबके डिस्क्रिप्शन में है। Patreon पे आप लोग अगर वास्तव में सपोर्ट करना चाहते हैं तो बेस्ट मेथड है Patreon अ, पे आप लोग जुड़ें, Patreon पे आप मेंबरशिप लेकर सहयोग कर सकते हैं। अच्छा, इसके बाद से मनदीप जी का भी सुपर चैट था, ये लिखते हैं जय Bhim sir, keep this journey continue sir and also make this twenty first century as a rational world with this scientific temper. जी, बहुत शुक्रिया आपका मनदीप कुमार जी। और अ, हम लोग ज़रूर इसमें आगे बढ़ते रहेंगे, इस पे इस पे काम ज़रूर करेंगे और भी नई चीज़ें लेकर आएँगे और जितने भी तथ्यपरक चीज़ें हैं, जितनी भी जो शोध की चीज़ें हैं, उसको हम लोग सार्वजनिक करते रहेंगे। अच्छा, चले देखें और कोई आया है डिबेट के लिए आए जी, डिबेट के लिए आए, कहाँ चले गए भाई साहब लोग? इतना कमेंट में तो इतना सब चिल्लाते हैं, ये सबूत है, वो सबूत है, और यहाँ पे जब सबूत की बात आती है तो गायब हो जाते हैं। दीपक विश्वकर्मा आए हैं, चलिए इनसे जुड़ते हैं, बातें करते हैं। बताएँ दीपक विश्वकर्मा क्या कहना चाहते हैं?
हेलो सर।
हाँ, हेलो।
हाँ सर मेरा दो सवाल था वैसे।
पूछें, पूछें।
पहला तो पहला अगर हम होली केवल अपनी वैसे खुशी के लिए मनाना चाहे तो क्या मना सकते हैं अगर पौराणिकता को ना देखें?
बिल्कुल मना लीजिए, मनाने के लिए अपनी खुशी के लिए तो कोई दिक्कत ही नहीं है। अपनी खुशी के लिए तो लोग सिगरेट भी पी लेते हैं, अपनी खुशी के लिए तो लोग दारू भी पी लेते हैं। अब कोई हमसे पूछे कि ये दोनों चीज़ सही है, तो गवर्नमेंट ही खुद बोलती है कि ये हानिकारक है स्वास्थ्य के लिए। स्वास्थ्य के लिए तो वो भी हानिकारक लिखती है, गुटखा-वुटखा भी लोग अपनी खुशी के लिए खा पी लेते हैं, उस पे भी लिखा रहता है कि injurious uh, to health, injurious for health ऐसे जो भी लिखा रहता है।
तो ये मनाने की बात वो नहीं है कि आप मनाएँ ना मनाएँ, यहाँ पे आपको बेसिक चीज़ समझनी है कि आप त्योहार ही मनाना है, तो आप क्यों ना अपना त्योहार मनाएँ, उन त्योहारों को मनाएँ या इसी दिन को उस तरह से आप एन्जॉय करें जिसमें आपकी जो शोषण की जो गाथा किसी ने लिखी है, वहाँ वो चीज़ मिटे और आपकी गौरव गाथाएँ सामने आएँ, आपके लोगों की जो चीज़ें हैं वो सामने आएँ। आप यहाँ पे आपके जो महापुरुष हैं उनकी किताबें डोनेट कीजिए ना, लोगों को दीजिए, बाँटिए ना आज के दिन खुशियों में। लो भैया पढ़ो, घर-घर में पहुँचाएँ, आप मिलिए-जुलिए, कोई आयोजन कीजिए आज के दिन, लोगों को बटोरिए, उनसे कुछ इस पर बातें कीजिए, डिस्कशन कीजिए, इसी बहाने उनसे मिलना-जुलना हो जाएगा। तो इस आप सेलिब्रेट कीजिए ना आज के दिन। ये तो बिल्कुल ज़रूरी है कि आप सेलिब्रेट करें। आज ही के दिन जब सब लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो आज के दिन आप भी सेलिब्रेट कीजिए ना, लेकिन तरीका अपना वाला चूज़ कीजिए ना, आप उन्हीं का क्यों चूज़ करेंगे जिसके कारण ये हमें हज़ार सालों तक अ, झुकना पड़ा, हमें हज़ार सालों तक जो है अ, लूटा गया, बर्बाद किया गया। तो जो शासक है, जो शोषक है, उसी का हमें क्यों सेलिब्रेट करना है? हम अपना सेलिब्रेट करेंगे ना, आज ही के दिन करेंगे ना। जी अ, दीपक विश्वकर्मा।
जी, और मेरा दूसरा सवाल ये था कि जैसे आजकल न्यूज़ चैनलों में और सभी यूट्यूब पे भी बहुत सारे गौमूत्र और गाय को लेकर बहुत सारे ये फैलाए जाते हैं कि गौमूत्र में साइंटिस्ट ने ये खोज की कि ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है इससे और गाय ऑक्सीजन ग्रहण करके ऑक्सीजन देती है, बड़े-बड़े चैनलों पे दिखाया जाता है। क्या वास्तविक में ये सही होता है?
नहीं, मैंने आज दिखाया ना स्ट्रीम में कि जब अल-बरूनी आया था तभी से गोबर खाने की प्रथा जो है और मूत पीने की प्रथा शुरू कर दिए थे ये लोग। उपवास रखते थे, बौद्ध मार्ग में तो उपवास है नहीं, तो जब वो उपवास नहीं करते थे तो उपवास कुछ लोग शुरू कर दिए थे 11th century तक। तो जो उपवास करते थे वो अपना उपवास खोलते थे, गाय का दूध लाते थे, गाय का मूत लाते थे और उसका गोबर लेकर आते थे, टट्टी लेकर आते थे, तीनों को मिलाते थे और उसको खाकर अपना उपवास तोड़ते थे। आप सोचिए उस समय कौन-सा मॉडर्न साइंस था? उस समय था क्या कुछ परीक्षण करने का, पेटेंट कराने का, चेक करने का कि इसमें अ, पौष्टिक है कि नहीं है? अगर कोई ये कहे कि इसमें सुनिए मेरी बात को, अगर कोई ये कहे कि इसमें कुछ पौष्टिक है, आज की डेट में साइंटिस्टों ने कहा है, तो भैया आज की डेट में आप हर चीज़ उठा के देखिए ना, आप ज़हर साँप का ज़हर उठा के चेक करवा लीजिए।
पर आज हाँ। हुँ।
उसको भी तो जब किसी को साँप काटता है तो ज़हर से ही ज़हर को मारा जाता है, वो भी तो काम में आ ही जाता है कहीं न कहीं। दुनिया का कोई भी पदार्थ होगा, उसमें भी कुछ न कुछ अच्छा और कुछ न कुछ खराब ज़रूर होगा।
हुँ।
आपका बैकग्राउंड साउंड आ रहा है, आप म्यूट रहें। हुँ।
तो आप जब भी कुछ खोजेंगे ना किसी भी पदार्थ में, तो कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें मिल जाएगी जिसका आप उपयोग कर सकते हैं और उसको हटा सकते हैं। कुछ चीज़ें हानिकारक भी होती है। पॉइज़न को आप खाएँगे तो पॉइज़न जो है आपके लिए हानिकारक होगा, लेकिन जब क कोई ऐसी बीमारी से गुज़र रहे हों जिसमें उस पॉइज़न का कुछ अंश फ़ायदेमंद हो सकता है। तो ये लोग यही चेरी पिकिंग करते हैं। ये दिखाएँगे कि देखो गोबर मूत्र में ये मिला, वो मिला, पेटेंट करा लिया। अरे भाई साहब, ये गोबर और गोमूत्र का वो कुछ चीज़ें दिखाते हैं जो किसी भी पदार्थ में कुछ न कुछ अच्छी होती हैं। ये थोड़े दिखाते हैं कि आप किसी को गोबर, कोई वो है, गाय है, वो गोबर कर रही है और गया कोई ब्राह्मण मुँह लगा दिया उसमें, पूरा गोबर गटक गया, खाने-पीने की ज़रूरत क्या है? भाई मंदिर में बैठ के आपको दान पात्र लेने की क्या ज़रूरत है? रोज़ जाओ, पानी पीना हो तो जब वो सुसु कर रही हो तो मुँह मुँह लगा दो, पी लो। गोबर कर रही हो तो मुँह लगा दो, खा लो, भरपेट घर वालों को खिलाओ ना गोबर और गोमूत्र। ज़रूरत क्या है ये पेटेंट फेटेंट दिखाने की? आप लोग प्रैक्टिकली करो, फिर इससे तो बहुत बड़ी आबादी को फ़ायदा हो जाएगा, जो गरीब है उनको कम से कम अनाज तो मिल जाएगा, ये लोग गोबर और गोमूत्र खाना पीना प्रॉपर शुरू कर दे तो। ये कितनी अच्छी बात हो जाएगी। तो इसी को हमको समझना होगा कि ये लोग चेरी पिकिंग करते हैं आपको। अच्छा एक चीज़ और सोचिए, अगर कोई ये कहे कि चलो आज का मॉडर्न साइंस आया है तो इसलिए ये जाँच हो गई कि इसमें कुछ है कि नहीं है, हालाँकि वो भी गलत है। लेकिन जब ये मॉडर्न साइंस नहीं था तब क्या ये हर जीव जंतु के गोबर और मूत्र का टेस्ट किए थे? ये तो जाके सूअर का भी टेस्ट किए होंगे ना कि भैया सूअर का मूत्र अच्छा अच्छा ये टेस्टी लग रहा है, ये फायदेमंद है कि नहीं है, बार बार टेस्ट करवा किए होंगे, कराए होंगे अलग अलग परीक्षण, तब तो इनको पता चला होगा ना। गधे का पिए होंगे, सूअर का पिए होंगे, घोड़े का पिए होंगे, हैं, मुर्गे मुर्गी बकरे का पिए होंगे, गाय का पिए होंगे, फिर इनको पता लगा होगा नहीं नहीं गाय वाला ठीक है। फिर इन्होंने पूरे परिवार या अपने समुदाय को पिलाया होगा, तब सबने टेस्टिंग करके बताया होगा नहीं नहीं गाय वाला ठीक है यार, गाय को ओके करते हैं। फिर इन्होंने सबकी टट्टियाँ भी खाई होंगी, तब जाकर तय किया होगा कि नहीं नहीं गाय वाला जो है ना वो सही है। नहीं तो ऐसे कैसे हो जाएगा कि गाय का ही गोबर और मूत्र को आप प्रेफरेंस दें? बाई बॉर्न ऐसे तो नहीं आता ना, आपने टेस्ट किया होगा, कहीं परीक्षण किया होगा, तब तो पता चला होगा। तो ये पूछना पड़ेगा आपको, उनसे सवाल खड़ा करना पड़ेगा कि भाई मॉडर्न साइंस तो अब पता लगा रहा है, अल्बरूनी तो कह रहा है कि आप लोग 11वीं सदी से ही गोबर गोमूत्र, तो भैया टेस्टिंग कहाँ किए थे, कैसे किए थे, ये पूछना पड़ेगा आपको सवाल, तब जाके जवाब मिलेगा। जी दीपक विश्वकर्मा।
जी सर, बहुत-बहुत धन्यवाद, बस यही पूछना था। और एक बात कहना चाहूँगा, मुझे आपको सुनना और अमित तिवारी जी को सुनना बहुत अच्छा लगता है, मैं दोनों का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ।
हम्म हम्म। जी ओके ओके चलिए, ओके थैंक यू।
धन्यवाद।
अच्छा जी, इसके बाद से जो है एसएसजी का सुपर स्टिकर था, नहीं सु, अच्छा ये क्या लिखते हैं, ओबीसी लोग अभी भी जाग नहीं, जागे नहीं, उनको कितना भी बताएं। हाँ हाँ हाँ, नहीं, ओबीसी में एक्चुअली क्या होता है ना कि जब आप नाम लेते हैं ओबीसी ना, तो उसमें ढेर सारी जातियां उपजातियां आ जाती हैं, तो ऐसा लगता है कि आप सबकी बात कर रहे हैं, लेकिन जानते हैं सच्चाई क्या है? सच्चाई यह है कि ओबीसी में भी बहुत सारे लोग रेशनल बन चुके हैं और वो भी मूवमेंट में हिस्सा है। ओबीसी में कुछ वर्ग है जो बुरी तरह से फंसा हुआ है और उसको लोग फंसाए हुए भी रखे हैं। तो हमें ना इस तरह के वर्ड जो है ना कि ओबीसी लोग की जगह कुछ ऐसा सोचना पड़ेगा, एक अलग वर्ड। इससे क्या होता है कि जो ओबीसी में जो लोग रेशनल बने हैं ना, उनको लगता है कि उनकी भी बात चल रही है। तो बहुत सारे लोग हैं, संगठन भी बनाए हैं जो रेशनलिटी से अपनी बातें रख रहे हैं और वो कर रहे हैं ओबीसी में भी। ओके एस एस, शुक्रिया आपका। अच्छा, इसके बाद से जो है विकास पाल जी लिखते हैं, hi S J sir, big fan of you and Amit sir, when when you do all good things without asking question for them, when you do something they don't like, they will will they will will like दिखा दीना अपनी जाति, समथिंग टू थिंक। हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, आपने विकास पाल ये बात सही कहा है। ये लोग जो है ना, इनकी आदत है ना वो कहने की, इनकी जो आदत है दिखा देना जाती, ये वाली बात जो है बिल्कुल सही कहा है आपने, ये हर जगह अप्लाई है। कोई भी कहता है, मतलब <laughs> ऐसा नहीं है कि केवल अपर कास्ट ही यूज कर रहा है, ये तो ऐसा स्लैंग बन गया है कि ओबीसी का बंदा होगा वो भी ये इस, इस्तेमाल कर देगा किसी के लिए, एससी एसटी का बंदा होगा वो भी इस्तेमाल कर देगा किसी के लिए भी कि दिखा देना अपनी जात। तो ये पूरा एक्चुअली भारत में ना जातिवाद इतना अंदर तक घुसा हुआ है कि ब्राह्मण सोसाइटी ने जो दिया है ना उसको इनहेरेंटली बाकी लोग भी धीरे-धीरे घुसेड़ते जा रहे हैं। विशेषकर जिसके पास थोड़ा सा पैसा हो रहा है, जो थोड़ा सा सोसाइटी में आप लग रहा है कि मैं थोड़ा सा बड़ा हो रहा हूँ, वो सोच रहा है कि मैं ब्राह्मण ही बन गया हूँ। तो ये सबसे बड़ी दिक्कत है इस चीज़ का। आपने सही पॉइंट यहाँ पे पकड़ा हुआ है। शुक्रिया आपका विकास पाल जी। अच्छा जी, इसके बाद से जो है और कौन आए हुए हैं? द एग्नोस्टिक आए हुए हैं, चलिए इनसे बातें करते हैं। बताएं एग्नोस्टिक क्या कहना चाहते हैं?
नमस्कार सर, जय भीम।
हम्म, नमस्कार, जय भीम।
सर ये टुन्नीस के खिलाफ कुछ स्क्रीन शेयर करनी थी, कुछ पेपर दिखाना था एक।
अच्छा, बोले, बताएं।
सर एक मिनट शेयर करता हूँ।
हम्म।
बताते रहें तब तक, जो बात आप कहना चाहते हैं वो तब तक बताते रहें जब तक शेयर कर पाते हैं।
करिए सर स्क्रीन।
हुँ, हुँ। किस चीज़ से रिलेटेड है ये भी आप बताएँ पहले। एग्नोस्टिक क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? एग्नोस्टिक ये तो चले गए। एग्नोस्टिक कहाँ चले गए भाई साहब आप? स्क्रीन दिखाने वाले थे, खुद ही चले गए। चलिए किसी और से बात करते हैं। अच्छा जी। यहाँ पे सूरत चंद्र मल आए मलिक आए हुए हैं, चलिए इनसे बातें करते हैं। बताएँ क्या कहना चाहते हैं आप?
जी जी।
शरत चंद चंद्रा मल। जी।
हेलो सर नमस्ते जय जी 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 सर नमस्ते जय भीम।
जी, नमस्ते। जी, जय भीम।
अ, सर मेरा आपसे कुछ जानकारी चाहिए जो जगन्नाथपुरी में उड़ीसा का हूँ। जगन्नाथपुरी मन है ना मूर्ति लकड़ी का इसका क्या इतिहास है?
हुँ, हुँ। लकड़ी मूर्ति का नहीं समझा मैं।
वो सब जगह पत्थर का है। जी जी। अ, जो नीम का पेड़ है ना उससे बनाते हैं।
अच्छा।
हेलो।
हाँ, हाँ, हाँ। बोले, बोले।
वो पत्थर का मूर्ति नहीं वहाँ पर लकड़ी का है।
अच्छा, ओके।
Hello sir.
हाँ, हाँ। बोले, बोले, बोले।
जी जी। और इसका इतिहास क्या है?
तो उसमें
हम तो हम तो हमको तो अ, जी जी। हेलो।
बोले, उसमें क्या है मतलब? जैसे वहाँ पे लकड़ी की मूर हाँ, हाँ, आपकी आवाज़ आ रही है, क्लियर आवाज़ आ रही है आपकी।
हेलो सर।
बताएँ, बताएँ क्या एक्ज़ैक्टली आप क्या प- ठीक है, ठीक है।
तीन मूर्ति है। जी जी धन्य
तो उस तो उसमें क्या कहना चाहते हैं आप?
जी जी।
अगर लकड़ी का मूर्ति है तो उसमें क्या कहना चाहते हैं?
जी। जी इस हाँ, हाँ, उसका इतिहास क्या है? कब शुरू हुई वहाँ की पूजा?
अच्छा।
वो तो बुद्ध विहार थे ना आप कह रहे थे।
हुँ, हुँ। हाँ, हाँ।
लेकिन वो लकड़ी का जो मूर्ति इसको कौन जी कौन बिठाया यहाँ पर?
नहीं, देखिए उसमें बीच में परिवर्तन भी तो किया गया था ना। पहले बुद्ध विहार ज़रूर था, लेकिन बुद्ध विहार के बाद से उसको बताया गया है कि 13वीं 14वीं सदी, 11वीं से 14वीं सदी के बीच में किसी ने उसका पुनरुद्धार किया था। उस राजा का नाम था भीमदेव। तो जब उसने पुनर्- अ, उसका फिर से दोबारा जब बनाया ना, पुनर्निर्माण करवाया, तो उसको थोड़ा-सा ब्राह्मणिकल रूप दिया था।
अम, बोल-
तो उसी बीच में जो है ना इन लोगों ने अपनी चीज़ें, अपने जो ब्राह्मणिकल सिस्टम की चीज़ें थी, उसको स्थापित करने की कोशिश की। जैसे सोमनाथ है।
आप सुन पा रहे हैं हमें? चलिए मैं बोल देता हूँ, आपकी साउंड नहीं आ रही है।
जी।
अच्छा ठीक है, आपकी ना आवाज़ कट रही है तो कोई बात नहीं है, मैं बोल देता हूँ, आप साइलेंट रहें। तो जैसे जगन्नाथ टेम्पल था, तो जगन्नाथ ये सोमनाथ टेम्पल था। सोमनाथ टेम्पल के आज नीचे जब आप खुदाई करेंगे तो वहाँ पे आपको मिलेगा बौद्ध मार्ग की जो केव्स हैं वो मिलेंगी। और सोमनाथ टेम्पल को कहा गया है कि तीन से ज़्यादा बार डिस्ट्रॉय किया गया है। और एक बार तो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने बनवाया, पुनर्निर्माण करवाया उसका। अड़तालीस की बात है, आज़ादी के बाद की बात है, तब उन्होंने कराया था। अच्छा ये चले गए। तो उसी तरह से जो है ना, जब पुनर्निर्माण होता है तो अच्छा पुनर्निर्माण करा रहे थे तो उनको पता नहीं था कि उसके ठीक नीचे जो है बौद्ध कैप्स मिल रहे हैं, क्यों नहीं हाईलाइटेड किया लोग? यार जब टेंपल आप बनवाते हो, किसी चीज़ का पुनर्निर्माण करवाते हो तो नीचे उसके अवशेष मिलते हैं ना। मुगलों पे तो तुरंत आरोप लग जाता है मुस्लिम के कि देखो देखो इनका जो वो बनाए हैं, मस्जिद बनाए हैं, उस पे हमारी ईंटें लगा दी इन लोगों ने, मंदिर तोड़ के बनवा दिए थे, ईंटें लगवा दी थी, ये देखो कुतुब मीनार में वहाँ पे बुद्ध के चित्र मिल रहे हैं, बड़े आरोप लग जाते हैं। हालाँकि बुद्ध नहीं बोलते सब उसको कि बुद्ध के चित्र मिले हैं, कहेंगे हिंदुओं के देखो तोड़ के इन लोगों ने लगा दिया था, इससे पता चलता है कि यहाँ पे हिंदू का टेम्पल था, ऐसी बातें आती हैं। तो ये चीज़ है, जब हमारे यहाँ सोमनाथ टेम्पल बनाया गया, इन वल्लभ भाई पटेल ने बनाया था, तब उनको कहना चाहिए था ना कि भाई नीचे जो है बौद्ध विहार है, यहाँ पे ये कैसे है, यहाँ पे ये फिर मंदिर कैसे हो सकता है, कहीं बौद्ध विहार तो नहीं था, उसी को तो नहीं तोड़ दिया गया था, ये बातें छुपा दी गई। उसी तरह से ये जो भीमदेव था ना, जब इसने पुनर् पुनरुद्धार करवाया, तो पुनरुद्धार तब करवाया जब भारत से बौद्ध मार्ग जो है भारत से खत्म हो रहा था या गायब हो रहा था या कहें कि वो कम हो रहा था, तो उस समय इन लोगों ने अपना ब्राह्मणिकल रूप दिया था, इसमें कोई दूसरा चीज नहीं है। और लकड़ी से मूर्ति बनाने की परंपरा क्षेत्रीय होती है। आप मेरी बात समझ रहे हैं? क्षेत्रीय का मतलब क्या है? अच्छा, आपकी साउंड नहीं आ रही है, कोई बात नहीं। क्षेत्रीय का मतलब होता है कि उस क्षेत्र के जो लोग होते हैं, वो लोगों को वहाँ पे क्या सूट कर रहा है या कौन सी परंपरा चल रही है, उसको वो कायम रखते हैं। जैसे आप जाएँगे पहाड़ी इलाकों पे तो लकड़ियों के, अच्छा आपका बार बार कट जा रहा है, कोई बात नहीं। तो लकड़ियों के वो घर बनाते हैं, तो वहाँ पे परंपराएँ हैं। भारत में आप देखेंगे तो यहाँ पे भी जो पहाड़ी इलाके होंगे या दुर्गम इलाके, वो लकड़ियों से बनाते हैं। मैदानी इलाकों में ये लोग ईंट बालू से और सीमेंट से बनाते हैं। तो परंपराओं के ऊपर है लकड़ी का। जी शरद चंद्रा मलिक।
चलिए आपकी साउंड आपकी ना साउंड कुछ गड़बड़ हो रही है।
इतिहास एक एक।
अच्छा चलें चलें शरत चंद्रा मलिक, आप थोड़ा-सा नेटवर्क सही करके आएँगे तो फिर मैं आपको ना ज़्यादा समय दूँगा और फिर बात भी करेंगे अच्छे से। अच्छा बुद्ध बुद्धा दा आपका जो है डिवाइस नॉट कनेक्टेड है, आप बाहर जाएँ, डिवाइस कनेक्ट करके आएँ। और कौन बचा जी? अच्छा, एक्सट्रीम टेक आए हुए हैं, चलिए इनसे बातें करते हैं। बताएँ एक्सट्रीम टेक क्या कहना चाहते हैं?
जी, जय भीम सभी साथियों से।
हुँ, जय भीम, जय भीम।
जी सर, आज ये होली का त्योहार है, तो जितने भी त्योहार होते हैं, जो मूल निवासी लोग या आदिवासी लोग हैं, इनके सारे खिलाफ में ही होती है और खिलाफ होने के बावजूद ये लोग अज्ञान की वजह से उसे फिर भी मनाए जाते, वो उसकी कुछ इतिहास नहीं जानते और उसको मनाते ही रहते।
जी। हुँ, हुँ। हुँ।
तो इस अंधश्रद्धा से धीरे धीरे लोगों ने बाहर आना चाहिए और ये लोग काफी धीरे धीरे बाहर आ रहे हैं, तो काफी अच्छे से तरक्की हो रही है। और हम सब लोग, आप लोग जो कर रहे हैं, उससे भी काफी लोगों को जानकारी पहुँच पा रही है जो आप तक नहीं जा रही थी।
हुँ, हुँ।
तो जितने भी रैशनल लोग थे या जितने भी लोग तरक्की करने वाले थे, जैसे महात्मा फुले हो गए, छत्रपति शिवाजी महाराज हो गए, तो ये लोग जिन जिस कास्ट से आते थे और इन लोगों ने अपनी सोच को आगे बढ़ाया, तो ये लोगों को उन्हीं के जात धर्म वाले लोगों ने इनका बहिष्कार कर दिया है।
जी।
तो आप देखेंगे कि महात्मा फुले माली समाज से आते हुए कोई माली समाज उनकी ऐसी कोई का, काफी अच्छी जयंती वगैरह नहीं करता है।
हुँ।
वो इस होली में पाँच पचास रुपए का कलर लाके खेलेगा जरूर, लेकिन महात्मा फुले के कार्यक्रम पे दस रुपए के फूल लेके या जो घर में फूल होते हैं वो भी चढ़ा के कभी वो कार्यक्रम नहीं करता है। तो उसके लिए भी आ, आप हम जैसे लोग रैशनल लोग ही है कि जो महात्मा फुले जी का नाम लेते, पेरियार जी का नाम लेते, तो वही समाज ने ये लोगों को भुला दिया है।
हुँ।
तो मैं आप सब साथियों का धन्यवाद करना चाहूँगा कि आप ये लोगों को आज भी याद कर रहे हैं। शुक्रिया सर।
जी, जी एक्सट्रीम टेक बहुत शुक्रिया आपका।
जी।
और चलिए और देखते हैं और कौन डिबेट के लिए आए भाई, भक्तजनों कहाँ चले गए आप लोग? हुँ, ऐसे तो आप लोग कमेंट में सनातन विरोधी है, ये तो मुल्ला है, ये तो ईसाइयों का एजेंट है, ये तो अम्बेडकराइट है, भीमटा है, पता नहीं क्या-क्या है। आओ भाई यहाँ पे देखे तो सही आप लोगों की जो कमेंट सेक्शन में आप लोग इतने जो चिल्लाते हो, ज्ञान के बाहर कहीं से विकिपीडिया और फेसबुक या इन्फॉर्मेशन लेके आ जाते हो, अरे ये गलत बता दिया। आइए भैया यहाँ पे लेके आइए ना, आइए। जब तक आप आओगे नहीं, दिखाओगे नहीं, तो हम लोग को पता कैसे चलेगा सही क्या है? केवल कमेंट वीर बने घूमते रहोगे, माफी वीर से कमेंट वीर। हम्म, अरे भाई थोड़ी सी तो आप लोग वो करें, अपनी परवाह करें।
आएँ, सबूत दिखाएँ, हम लोग मानेंगे ना। चलिए हरियाम कोर हरिराम कोरी अ, नहीं हरिओम कोरी जी आए हैं, इनसे कुछ पॉइंट्स लेते हैं। बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
सर नमस्कार जी।
हुँ, हुँ। नमस्कार, नमस्कार।
सर आवाज आ रही है?
आ रही है, बताएँ।
सर हम ये पूछना चाह रहे हैं जो ये बौद्ध धर्म में जो बौद्ध धर्म है अनिश्वरवादी है अनिश्वरवाद है और आत्मा की मान्यता नहीं है। तो हम ये पूछना चाह रहे हैं सर जब आत्मा की मान्यता नहीं है तो पुनर्जन्म किस चीज का है? पुनर्जन्म की मान्यता है उसमें।
कौन बोल रहा है पुनर्जन्म की मान्यता है?
नहीं उसमें लिखा है ना सब इसमें लिखा है जो ये लूसेंट की बुक है ना लूसेंट की कंप्यूटर बुक है और प्रतियोगिता दर्पण उपकार।
किसमें लिखा है? लूसेंट लूसेंट का लेखक कौन है?
और लूसेंट का लेखक तो इसमें स्पष्ट नहीं दिया। किताब मेरे पास है इसमें लेखक तो कोई ये है सुनील कुमार सिंह।
हाँ, तो हाँ, तो सुनील कुमार सिंह है ना, वो क्या जानता है वो कि पुनर्जन्म क्या होता है?
नहीं जो उपकार प्रकाशन की
उससे पूछिए ना, आरटीआई डालिए उससे, आरटीआई डाल के पूछिए ना उससे, कि भैया अगर जानते हो पुनर्जन्म क्या होता है तो बता दो हम लोग भी थोड़ा जान जाएँ, पुनर्जन्म क्या होता है?
नहीं जो जो उपकार प्रकाशन की किताब है ना उपकार प्रकाशन की किताब है प्रतियोगिता दर्पण का हिस्ट्री का अतिरिक्तांक तो उसमें भी यही लिखा है कि पुनर्जन्म की मान्यता है उसमें।
अरे! पुनर्जन्म की मान्यता है तो पुनर्जन्म शब्द से पुनर्जन्म थोड़े हो जाता है। आप ये बताइए, आप जो है पुनर्जन्म शब्द का मतलब क्या होता है?
अच्छा।
हर चीज़ में अलग-अलग मतलब होता है ना। आप मान लीजिए कि कोई कोई व्यक्ति जो है वो रेशनल है और उसके मुँह से निकला कि मैं अपने दिल से बोल रहा हूँ।
यही तो यस सर।
अपने मुँह से बोला कि मैं दिल से बोल रहा हूँ, तो वहाँ पे वो दिल शब्द इस्तेमाल किया इसका मतलब ये थोड़े हुआ कि वो दिल से बोलने की बात कर रहा है, दिल थोड़े बोलता है। दिल बोलता है क्या?
दिल नहीं बोलता।
नहीं बोलता। तो उसी तरह से जो पुनर्जन्म की ये लोग बात कहते हैं कि बुद्ध धर्म में पुनर्जन्म है, बुद्ध मार्ग में पुनर्जन्म है, उसमें पुनर्जन्म का मतलब क्या है ये भी तो बताना पड़ेगा ना कि क्या है? केवल कह देने से कि पुनर्जन्म, पुनर्जन्म अरे वो पुनर्जन्म किस चीज़ को कह रहा है वो भी तो बताना पड़ेगा ना।
Yes sir.
कि पुनर्जन्म क्या कह रहा है, उसमें है क्या कि कोई आदमी मर जाता है तो फिर जन्म लेता है? बताना पड़ेगा ना अ, है तो कहाँ पे है? बुद्ध ने कौन-सा जन्म लिया था मरे तो? उनके बौद्ध भिक्षु इतने सारे मरे तो कहाँ पे जन्म लिए, बताना पड़ेगा ना फिर। भई इनके यहाँ भगवान जो है जब मरता है इनका भगवान तो फिर अगला जन्म अवतार ले लेता है ना।
ठीक बात।
कभी सूअर बन के आ जाता है, कभी मछली बन के आ जाता है, कभी जो है कुछ बन के आ जाता है। इनके यहाँ तो बार-बार आ जाता है, उसकी आत्मा तो विष्णु के रूप में रहती है ना, बार-बार आ जाती है। ये लोग भी मरते हैं तो घोड़ा, गधा, खच्चर, सूअर पता नहीं क्या-क्या बन जाते हैं तो बोलते हैं ना। तो यही तो सवाल है कि अगर बौद्ध मार्ग में है पुनर्जन्म, तो इतने सारे लोग मर रहे हैं, इतने सारे बुद्धिस्ट लोग मरे हैं, सबसे पहले तो यही लोगों का बताएँ ना कि कहाँ पे हैं? आनंद मरे थे वो कौन-सा जन्म लिए? उनके बेटे राहुल मरे वो कौन-सा जन्म लिए? बताएँगे ना।
अगर उनमें इंसान मरने के बाद से जन्म होता है, उ उसको अगर पुनर्जन्म कहा जा रहा है तो इनको बताना पड़ेगा फिर। अगर पुनर्जन्म किसी और चीज़ को वो कह रहे हैं तो वो भी बताना पड़ेगा। तो ये जितने भी धूर्त लंपट मूर्ख हैं, ये आपको असली बात नहीं बताएँगे। लिख देंगे पुनर्जन्म, लेकिन असली बात नहीं बताएँगे कि बुद्ध मार्ग में पुनर्जन्म का मतलब होता है विचारों का परिवर्तन।
Yes sir, yes sir.
हाँ, तो ये बात जो है वो क्यों नहीं बताते हैं आपको? खाली लिख देंगे पुनर्जन्म, आप जो है उसमें फँस गए, पूरी दुनिया फँस गई। वो सोच रही है ब्राह्मणिकल सिस्टम की तरह कि अरे ब्राह्मणों में ना पुनर्जन्म होता है, मरते हैं तो घोड़ा, गधा, खच्चर, सूअर कुछ भी बन के पैदा होते हैं। तो यही चीज़ जो है ना, ये आपका आपका एक्चुअल इतिहास इसी तरह से तो बिगाड़ा जाता है।
Yes sir.
ब्राह्मणवाद का जो शब्दावली है कहाँ से पैदा हुआ? आप ही के सारे शब्द का अंधविश्वासी मतलब बना के, पाखंडी बना के हैं और जो है सुपरस्टिशियस बना के, बर्बाद करके वही तो उनका कल्चर खड़ा किया गया है ना।
Yes sir.
हाँ, तो जहाँ-जहाँ पुनर्जन्म लिखता है ब्रैकेट में लिखा है कहीं कि अ, ये जो बुद्ध मार्ग में हाँ, बस बस तो पूरी पब्लिक में उसने गलतफ़हमी बाँट रहे हैं।
उसमें ये लिखा ही नहीं कहीं भी, किसी भी किताब में नहीं लिखा ये चीज।
यही इसीलिए तो हम लोग यहाँ खुल के बैठे हुए हैं ना कि ये जितने भी गलतफ़हमियाँ फैला रखे हैं, उसकी फैक्ट चेकिंग यहाँ पे हो जाएगी। आए ना कोई दिखाए कि कहाँ पे लिखा हुआ है कि पुनर्जन्म जो है इंसान मरता है तो फिर जन्म लेता है, उसको कहा गया है बुद्ध मार्ग में। ये बताना पड़ेगा ना।
Yes sir.
और बुद्ध मार्ग में इतनी बड़ी-बड़ी फिलॉसफी है, सौतांत्रिक, योगाचार, इनका पूरा ब्राह्मणों का जितना धर्म ग्रंथ है उठा के पढ़ लीजिए, कहेगा योग शक्ति से। ये सब के सब जो योगाचार ब्रांच है बुद्ध मार्ग की, उसी से कॉपी पेस्ट किए हुए हैं। वो माइंड और चित्त की बात करते थे, कॉन्शियसनेस की बात करते थे, उसको इन लोगों ने अपने धर्म ग्रंथों में बना लिया कि भाई ये जो है योगाचार का मतलब योग शक्ति, वो शक्ति वाला है, ध्यान लगाएगा चित्त से, माइंड से, योग शक्ति से कुछ भी कर देगा, चमत्कार कर देगा। तो ये आपको समझना पड़ेगा, हम लोगों को पब्लिक को भी समझाने की ज़रूरत है और ये जितना आप लोग वीडियो शेयर करेंगे तभी सच्चाई भी पहुँचेगी, साथियों।
Yes sir. Sir एक चीज हो रही है जो इसमें लिखा था ना, ये हमें इंसान की जो भारत यात्रा थी अभी पाँच छह दिन पहले आई थी ये, मतलब स्ट्रीम, तो उसमें एक चीज लिखी थी जो वहां पर बुद्ध विहार थे, मतलब जब वो हमें इंसान ने यात्रा की थी तो विपसना शब्द आता है एक, विपसना या उपासना, तो इसका क्या अर्थ है विपसना का?
हुँ। विपश्यना का वही मतलब होता है जो आमतौर पे सब लोग बताते हैं बुद्ध मार्ग में।
हेलो।
वो तो विपश्यना का सेंटर खोल के बैठे हुए हैं। अगर इसका कुछ और भी स्पेशल मतलब है तो फिर बुद्ध मार्गियों से ही पूछना पड़ेगा किसी बुद्धिस्ट स्कॉलर से। अभी तक जो अ, इसका जो मतलब बताया गया है वही बताया गया है कि चित्त और माइंड जो है उसको वो लोग कंसंट्रेट करते हैं बैठ के, साँसों को छोड़ते हैं, देखते हैं, अपने को शून्य अवस्था में ले जाते हैं।
अच्छा।
और देख हाँ, इस
अच्छा अच्छा मतलब एक तरह से मतलब वो मतलब जो है इसका मतलब वो है कि एकाग्रता से मतलब है।
एकाग्रता से मतलब है। हुँ, हुँ।
अच्छा चलिए ये चीज ये भी है कि जो अपना ये इति- जो बौद्धिक इतिहास है, ये जो बौ- मतलब जो अगर बुद्ध का साहित्य हम पढ़ना चाह रहे हैं तो ये संस्कृत ये मतलब कि मतलब सही- जो मूल इतिहास है, मूल जो साहित्य है ये पाली भाषा में है या हिंदी में है, ये बताओ।
हुँ, हुँ। समझा नहीं मैं आप क्या कह रहे हैं।
जो जो बौद्ध साहित्य है वो किस भाषा में उपलब्ध है?
हुँ, हुँ।
मतलब जो बौद्ध साहित्य है वो हिंदी में उपलब्ध है या पाली भाषा में उपलब्ध है?
नहीं, नहीं, वो तो पूरी तरह से पाली है जी। वो पूरी
अच्छा, उसमें इसका अनुवा, अनु, अनुवाद भी तो मिलता होगा।
देखिए, जब आप देखिए अ, हर हरिओम कोरी जी, एक चीज़ आप समझिए। आप आत्मा परमात्मा मानते हैं कि नहीं मानते हैं? पहले ये बताइए?
अरे हमने मानते जब से आपकी स्ट्रीम देख रहे हैं हम।
अच्छा, आप नहीं मानते हैं।
हाँ जी।
ठीक है। आप गॉड को मानते हैं कि नहीं मानते हैं?
जी हम जब मानते थे जब आपकी स्ट्रीम नहीं देखी थी, जब से हम आपकी स्ट्रीम देख रहे हैं तो हमारा विश्वास नहीं है।
अच्छा, अच्छा, ओके अब नहीं अब नहीं है, ठीक है, ठीक है। तो देखिए एक चीज़ आप समझिए, बुद्ध मार्ग की जो भारत की जो प्राचीन भाषा है, अभी तक स्ट्रीम देख के आपको क्या पता चला है कि भारत की अ, प्राचीन भाषा कौन-सी है?
वो तो पाली है।
हुँ, पाली प्राकृत है। तो जब पाली प्राकृत है अच्छा बौद्ध और जैन जो हैं, जो भारत के सबसे पुराने जो इनकी लिखावटें पाई गई हैं, ये लोग कौन-सी भाषा का प्रयोग करते थे लिखने में?
ये पाली भाषा के जितने भी शिलालेख मिले सब पाली भाषा में मिले।
हाँ, तो जब पाली प्राकृत उनकी धम्म लिपि के शिलालेख मिल रहे हैं, तो इससे आपको ये भी तो चीज़ क्लियर होनी चाहिए ना कि भारत की जब प्राचीन भाषा ही यही है, तो उनकी शब्दावली भी उसी में है, तो इन लोगों ने ट्रांसलेट किया है। इन लोगों ने बाद में अपनी चीज़ें जो हैं ट्रांसलेट करके लिखी है, शब्दों का गलत अर्थ बनाया है, हर शब्द का बदल दिया है। इनका आप विष्णु पुराण पढ़ेंगे, हर जगह ये लिखेंगे, हे मैत्रेय, हे मैत्रेय। अब बताइए मैत्रेय जो है ये ह्वेनसांग नाम लेता है 7th century में कि यहाँ पे मैत्रेय नाम के एक बोधिसत्व जो हैं वो विपश्यना करते थे।
हाँ
तो आप जो देखिए इनकी पूरी की पूरी शब्दावली को उठा-उठा के वो अपने ब्राह्मणिकल ग्रंथ में रखा हुआ है, लेकिन अपनी तरह से सजा लिया है, अपनी तरह से बना लिया है। बुद्ध को भी उठा के अपना अवतार बना लिया है, तो हर चीज़ आपका ब्राह्मणीकरण किया है। यही तो पब्लिक को बताना है।
हाँ
यही तो बताना है ना कि आपकी हर चीज़ को उसने बर्बाद करके वहाँ पे रखा है।
हाँ,
आपका जो मतलब निकल रहा होगा उसका ठीक उल्टा मतलब बना के वो संस्कृत बना दिया है। क्यों बनाया है उल्टा मतलब?
ठीक
आप मान लीजिए कि जैसे ये लोग क्या करते हैं, किसी व्यक्ति को किसी चीज़ को बदनाम करना हो तो उसको उसको अ, वो बनाते हैं, उसका मेमे बनाएँगे, फर्जी मेमे बनाएँगे, उसका जो है फर्जी उस पर कुछ दोषारोपण करेंगे। यही तो काम करते हैं ना ये? तो इन लो इन लोगों ने बौद्ध मार्ग को, जैन मार्ग को नीचा करने के लिए यही सब तो किया है।
ठीक है।
उनके शब्दों का गलत अर्थ बनाया, उनकी सारी चीज़ों का, उनकी संस्कृति का निरादर किया, उनकी चीज़ों का गलत बना-बना के अपनी शब्दावली बना दी। तो पूरे किसी को गाली दे-दे कर ये जो धर्म आगे बढ़ा है, तभी तो आज भी ये गाली ही देनी पड़ रही है इनको।
सही है।
छोट हाँ, तो ये इनका पूरा इतिहास है। ठीक है, ओके, हरिओम कोरी जी।
Okay sir, okay.
चलो, ओके। अच्छा, यहाँ पे लिखते हैं आर के विड लिखते हैं, please tell us about attire worn by Hindu characters. अब अटायर वॉर्न क्या आप बोल रहे हैं, कोई पहनने वहनने की बात कर रहे हैं? अभी देखना पड़ेगा आपका एग्जैक्टली मैं समझ नहीं पा रहा हूँ आप क्या कहना चाहते हैं। आप अगर हिंदू कैरेक्टर्स का आप चाहते हैं कि वो लोग अ, क्या पहनावा था उनका या क्या उनकी खोल है, तो उस पर बहुत सारी मैंने बनाई है वीडियो ऑलरेडी, उस पर भी बनाई है, आगे भी बनाऊंगा। इनके जितने मिथ है ना, विक्रमादित्य से लेकर और कौन-कौन से दित्य तक, उन सबको आगे स्ट्रीम होगी तो सबकी पोल खुलती रहेगी। और अब तो शॉर्ट जो sciencejourney पे जो वीडियो आनी थी, scripted video, animated scripted video, उसमें भी अब गति आ जाएगी, उस पर भी आनी शुरू हो जाएंगी। तो उसमें हम लोग आपको बेटर जो हमारा पहले जैसा sciencejourney चलता था उस तरह के हम लोग प्रोवाइड कराते रहेंगे। स्ट्रीम सारी आगे से जहां तक उम्मीद है Rational World पे ही हो और यहाँ पे सारी स्ट्रीम चलेगी और डेट वही रहेगा, संडे को जो वहाँ होता था वो अब आगे से यहीं पे Rational World पे ही हुआ करेगा। और वहाँ पे sciencejourney पे हम लोग प्रयास करेंगे कि वहाँ पे जो है हफ्ते में कम से कम दो वीडियो जो है वो जरूर आ जाए, स्क्रिप्टेड वीडियो, और क्योंकि उसकी रीच जो है लोगों की डिमांड भी थी तो उसको जरूर ध्यान देंगे हम लोग उस पर। चलिए, अच्छा, इसके बाद से जो है मेम्बरशिप लिया था पुनीत सोनकर जी ने, आपका भी बहुत शुक्रिया। और कौन आए हुए हैं भाई डिबेट के लिए? कोई हो तो आए, बताएं। यहाँ पे प्राइवेट चैट कर दिया करें अगर कोई डिबेटी हो जिनको लग रहा हो, जो लोग रोते हैं कि हमें नहीं जोड़ा गया, वो लोग लिख दिया करें, बता दिया करें, उनको तुरंत ही ले लिया जाएगा। हाँ। अच्छा, रोहिणी आए हुए हैं, चलिए इनसे बातें करते हैं। बताएं रोहिणी। रोहिणी, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं?
ओ, हेलो सर, आप मेरी आवाज़ आ रही है?
आ रही है, आ रही है, बताएं।
हाँ, जय भीम सर। और आप बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं और मैं आपकी बहुत बड़ी फैन हूँ।
हम्म, जय भीम।
हम मेरी पूरी फैमिली आपकी
जी, आपकी साउंड कट गई है। रोहिणी जी, आपकी साउंड कट गई है, साउंड नहीं आ रही।
हूँ।
हम्म हम्म, साउंड कट गई थी।
हेलो।
हाँ, बोले बोले।
हाँ, अब आ रही है सर?
आ रही है, आ रही है, बताएं।
हाँ तो सर मुझे यही लगता है कि जो हमारे पूरे भारत का जो डाउट है ना सर, जो इतिहास के बारे में और धर्म के बारे में, तो वो आपकी वीडियो देखते ना वो पूरा डाउट क्लियर हो जाता है और मुझे बहुत मतलब सीखना मिलता है आपके वीडियो देखने के बाद। और सर आज का स्ट्रीम होली के ऊपर है, तो मुझे ऐसा लगता है कि अ, अ, जो मनुवादी लोगों ने जो हमारे लिए जो गड्ढा खंदा हुआ है, तो वो हमें खुद ना ढकेले, बल्कि हम खुद उस गड्ढे में चलकर कैसे जाए, इसकी बंदोबस्त मतलब ये त्योहार है जो हम मनाते हैं और ऐसी कहानियाँ जो गढ़ी हुई है, जैसे कि होलिका जो एक महिला है और लोग उसे जलाते हैं सर मतलब लोगों ने वो माना है कि एक महिला को जलाना है त्योहार के मतलब दिन। तो सर मुझे यही लगता है कि हम हमें मतलब इस त्योहार को नहीं मनाना चाहिए। और मैं तो मतलब हमारे घर में तो ऐसे कुछ नहीं है, हम नहीं मनाते ये सब, लेकिन हमारे जो बाजू वाले हैं ना सर, मैं आज देखती हूँ, वो मतलब हम मत- बताते बताने की कोशिश करते कि ऐसा नहीं है, लेकिन वो नहीं सुनते सर। एक मतलब मेरी मतलब मैं एक महिला हूँ, तो मुझे यही मैसेज मिलता है इस अ, त्योहार के बारे में कि महिलाओं के ऊपर अत्याचार हो रहा है और मतलब वो बुरी है या गलत है, लेकिन हम उसे जज करने वाले कौन है? जो हमारी न्यायपालिका है, जो हमारा जो संविधान है, वो तय करेगा वो अच्छी है या बुरी है। हम मतलब लोग क्यों तय करें? जैसे कि आज भी हम देखते हैं सर कि एक लड़की है वो जो उसकी लाइफस्टाइल जीती है या वो जॉब करती कुछ भी करती हो, लेकिन लोग उसे कहते हैं नहीं हाँ वो अ, वहाँ जॉब करी जा रही है तो वो ऐसी होगी वैसी होगी। तो मुझे लगता है इन सारे त्योहारों से उन्हें अ, ये मतलब सोच मिली है कि किसी को हम जज करें, स्पेशली लड़कियों को जैसे आजकल लोग जज करते हैं, मुझे तो लगता है यही सब त्योहारों की वजह से ही वो जज कर पाते हैं, क्योंकि उन त्योहारों से तो हमें यही अ, सीख मिलती है कि जैसे कि वो लड़कियों को अ, मतलब वो होलिका है, एक महिला है और उनको जला रहे हैं, तो यही सब अ, उन चीजों से ही आज अ, लोग की लोगों की सोच भी ऐसी अ, होती आ रही है। एंड हमारे बाजू में भी जो मैं एक महिला हूँ तो मेरे जो फ्रेंड्स है तो मैं उन्हें बताती हूँ सर, तो लेकिन वो नहीं समझ पाते, एक महिला होकर भी वो नहीं समझ पाते सर। तो मुझे लगता है अ, मैं कैसे उन्हें समझाऊँ इन सारी चीजों में, मतलब आप मुझे बताओ कि मैं उन्हें कैसे समझाऊँ, कैसे जागरूक करूँ?
जी, रोहिणी जी देखिए सामने वाले को आप तभी इन्फ्लुएंस कर सकती हैं या आप अपनी बातें तभी मनवा सकती हैं जब सामने वाला रेडी हो। अगर वो रेडी नहीं है ना, तो फिर वो आपकी बात नहीं सुनेगा।
हम्म।
अब इसमें सवाल आता है कि वो रेडी कब होगा? तो रेडी होने के वो कई तरीके हैं। एक ये है कि या तो उसके सामने आपका व्यक्तित्व बहुत बड़ा हो जैसे वो अ, मैंने देखा है कि बाबा ढाबा के पास जाते हैं, अच्छे-खासे यहाँ पे तो खूब चिल्लाते हैं, बाबा ढाबा के साथ जाके उनकी बोलती बंद हो जाती है।
हम्म, हाँ,
वो कुछ भी गधों की तरह भी कुछ भी बोलेगा उसको भी हाँ, हाँ, सही-सही मान के चले आएँगे।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो ये उसका मैटर पड़ता है। दूसरी बात क्या होती है कि या तो आप उन्हें कुछ ऐसा कभी-कभी बातों ही बातों में कुछ ऐसे पॉइंट्स पे उनको टिक कर सकें, जो उनको वास्तव में सोचने पर विवश कर दे कि हाँ यार, ये तो सही तो बोल रहे हैं, कुछ पॉइंट तो सही रख रहे हैं।
हम्म, हम्म।
तीसरा एक पॉइंट है हाँ, तीसरा तीसरा भी एक पॉइंट है कि आप अपने में इतना ज़्यादा सुधार लाएँ इतना ज़्यादा सुधार लाएँ कि वो आपको देख के उन पे फ़र्क पड़ना शुरू हो जाए कि यार ये लोग बड़े अच्छे हैं।
हाँ सर। हाँ।
इन लोगों में देखो ये लोग इस तरह की बातें करते हैं और ये देखो कितने अच्छे हैं, कितने अच्छे बातें करते हैं, कितने अच्छे से इनका जीवन स्टाइल है, कितने अच्छे से ना किसी से झगड़ते हैं, ना ये होता है, ना वो होता है।
हम्म,
तो उन लोग दूसरा आपसे इन्फ्लुएंस होंगे कि हाँ, इसका मतलब इनकी विचारधारा सही है। तो तो ये मु- अ, 2-3 तरीके हैं जिसको हम इनिशियल तौर पे इनिशियल तौर पे शुरू कर सकते हैं।
हाँ।
और जो चौथा तरीका है वो ये है कि जब भी आप किसी से बात करें, आप इतना ज़्यादा अ, नॉलेजेबल इतना ज़्यादा आप ज्ञान लें, इतना ज़्यादा पढ़ाई करें कि आप हर उनके प्रश्न का या उनकी काट का इतना बेहतरीन और बेजोड़ उत्तर दे सकें कि सामने वाला बिल्कुल निरुत्तर हो जाए।
हम्म,
उसके पास कोई ऑप्शन ही ना बचे सिवाय इस बात के कि यार अब मैं इसे नहीं जीत सकता हूँ।
हम्म,
तो अब लेकिन उसके पास दो चारा होगा, या तो वो अ, चिढ़ जाएगा कि अब मैं क्यों झुकूँ, मैं क्यों इसकी बात मानूँ? या फिर अगर वो समझदार होगा तो फिर कहेगा हाँ यार अ, आप सही बोल रहे हो।
हम्म।
ये पॉइंट पर मैंने सोचा आप सही बोल रहे हो। तो यहाँ पे 2 चीज़ें देखने को मिलेंगी। तो ये बेसिकली प्रैक्टिकल बात है ये, ये चीज़ें देखने को मिलती हैं। तो हमारे पास ये जो है ना 3-4 तरीके हैं, लेकिन ये भी बात बिल्कुल सही है कि 100% कोई भी चेंज नहीं होता है। कुछ न कुछ लोग नहीं चेंज होते हैं, कुछ लोग बहुत समय लेते हैं चेंज होने के लिए। जी, रोहिणी जी।
हाँ सर, आपने अ, ठीक कहा, क्योंकि ना हम मतलब मतलब मैं जहाँ रहती हूँ वहाँ सभी मतलब अ, हमारे समाज के हैं, बहुजन समाज के हैं, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन ना सर हम उनको सब पता है, लेकिन वो मानने को ही नहीं तैयार होते। करते मतलब सब अ, बाबा साहब को भी मानते, सब करते, लेकिन दूसरे साइड ना सर वो भगवान को भी मानते, उनके त्योहार भी मनाते। आज ही सर मतलब <laughs> होली का वो त्योहार है, तो हमारे महाराष्ट्र में ना सर अ, होली के दिन मतलब आज के दिन अ, पूरन पोली का अ, मतलब खाना बनाया जाता है, पूरन पोली कहते हैं उसे।
हुँ, हुँ।
तो ना सर आज हमारे इधर बाजू में सब अ, ज- घर में वो बनाया है। तो मुझे आज ही, अ, हमारे जो अंकल है बाजू में, उन्होंने कहा कि तुम होली ने अ, तुमने नहीं बनाया? तो मैंने कहा नहीं। तो बोलते हाँ नहीं नहीं तुम तो बौद्ध हो ना इसलिए। मतलब वो हमारे समाज के सर, लेकिन फिर भी वो नहीं समझ पाते सर, ऐसा है।
हाँ, तो वो अभी उसमें फँसे हुए हैं ना, वो अभी ब्राह्मणिकल सिस्टम में फँसे हुए हैं, उनकी अकल देर से खुलेगी।
हाँ।
जल्दी बहुत लोग जल्दी समझ नहीं पाते हैं।
हम्म।
ओके रोहिणी जी, शुक्रिया आपका, आप आईं और आपने बहुत बेबाकी से अपनी बातों को रखा, इस तरह से ही आप लोग
सर बहुत हाँ। बहुत अच्छा लगा सर आपसे बात करने के बाद और मैं बहुत दिन से आपसे जुड़ना चाह रही थी लेकिन सर बहुत आज मतलब आपसे बात हुई बहुत अच्छा लगा। Thank you sir, thank you.
Okay, okay, welcome, welcome Rohini ji. अच्छा जी, इसके बाद से अब कौन आए हैं? हम्म। हम्म, कोई डिबेट करने आया हो तो बताएँ। अच्छा, यहाँ पे नागवंशी दिख रहे हैं, चलिए इनसे बातें करते हैं। बताएँ नागवंशी क्या कहना चाहते हैं?
हेलो।
हाँ जी, हेलो।
नमो बुद्धाय, जय भीम सर।
जी, नमो बुद्धाय, जय भीम।
जी सर, मैं होलिका के विषय में सर पूछना चाहता हूँ आपसे कुछ।
पूछें।
आप जो बात कर रहे हो कि केवल मतलब आप कह रहे हो कि केवल सबूत के तौर पर ही हम इतिहास को मान सकते हैं, लेकिन हमारे समाज के मतलब विचारों में भी तो कोई इतिहास छुपा हो सकता है ना?
अच्छा, एक इंसान के मन में कितने विचार आते हैं एक दिन में?
नहीं, नहीं, मैं इस विषय में नहीं कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ जैसे हमारे दादाजी हैं, तो उनके भी मतलब साथ के जितने भी बुज़ुर्ग हैं, हम जब उनसे होलिका के विषय में पूछते हैं तो वे हमें बताते हैं कि बेटे ये होलिका जो थी यो हमारे ही एक बिरादर राजा था, हमारे ही वंश का, उसकी एक बहन थी। तो वे बताते हैं कि इन ब्राह्मणों ने या उस समय के जो ब्राह्मण थे उन्होंने इसे जला के मारा था।
अच्छा, ये बताइए मुझे कि ब्राह्मणों ने आज तक आपके दादाजी ने जो कहानी बताई तब से लेकर आज तक कितने औरतों को जलाया होगा, कितनी बहू-बेटियों को लूटा होगा? कुछ आइडिया है आपको तनिक भी?
जी, जलाया होगा बहुत।
जलाया होगा ना? तो इसमें से किसके लिए कौन से दिन पे होलिका जलाई जाती है, आप बता सकते हैं?
जी। क्या मतलब सर?
इसमें से किस औरत या किस बच्ची के लिए जो बहुजन समाज की थी, जिसको मनुवादियों ने जलाया मारा, ब्राह्मणों ने जलाया मारा, उसके लिए उस दिन अ, ये लोग वो बन सेलिब्रेट करते हैं वो कि हाँ, हमने एक लड़की को जला दिया, मार दिया।
जी, जी। हुँ। जी, जी।
कितने दिन सेलिब्रेट करते होंगे? आपको याद है कुछ?
वो तो नहीं याद है सर।
नहीं याद है। अच्छा मान लीजिए कि 365 दिन होते हैं, तो कम से कम 365 लड़कियों का तो ज़रूर इन लोगों ने इज़्ज़त-आबरू लूटी होगी, मारा-काटा होगा, इनके साथ ज़्यादती की होगी, ये तो आप मानते हैं कम से कम?
जी, जी।
तो 365 में मान लीजिए कि अगर 365 के लिए 365 दिन भी चूज़ किया जाए, तो तीन सौ पैंसठों दिन ये लड़की को जलाना चाहिए था इनको, कि हर दिन एक लड़की को इन्होंने कुछ किया है। वैसे तो संख्या लाखों में होगी, जितनी इनने ज़्यादती की है। इनकी तो आप किताब पढ़ना शुरू करेंगे तो इनने तो मासूम बच्चियाँ 6-6 साल की बच्ची से इन लोगों ने शादी करने की बात की है। इन्होंने 8 साल, 10 साल बच्ची की बोल रहे हैं, उससे शादी की की बात कर रहे हैं।
जी, जी, सर।
तो इसलिए यहाँ पे आपको एक बात समझना होगा कि जिनका सबूत हमारे पास नहीं है ना, वो स्ट्रॉन्ग एविडेंस नहीं होता, उस पर आप जो है
जी, सर। जी, जी। जी सर, हाँ, ये आप कह सकते हैं कि स्ट्रॉन्ग एविडेंस नहीं है, लेकिन हो सकता है ना सर ऐसा भी हो।
हाँ। हाँ, देखिए हो सकने में आप जब इतिहास की बात आप करेंगे और कहा जाए कि आप ऑथेंटिक इतिहासकार हैं, तो ऑथेंटिसिटी भी तो आपको मेंटेन रखनी होगी ना।
जी। हाँ, ये सर।
मान्यताएँ मान्यताएँ और कथानकें वो पब्लिक के लिए होती है, लेकिन जब आप अपने को ऑथेंटिक कहते हैं, तो आप पे सबूत का बोझ भी होता है। ये बात याद रखिएगा।
जी। जी, जी।
सबूत नहीं है और गेस में आप भी ह- हाँ में हाँ मिलाएँगे, तो फिर ऑथेंटिसिटी आपकी उतनी प्रभावी नहीं होती है।
जी।
हो सकता है कि कुछ लोग जो उसको सही मानते हों, उनके लिए आप हीरो ज़रूर बन जाएँ, लेकिन जो वैश्विक पटल है, जहाँ पे सबूत की बात होती है, वहाँ पे आप भी कटघरे में खड़े होंगे कि नहीं भई आपने भी बिना सबूत के ही ये चीज़ें बोली।
जी।
ठीक है ना? तो हमें क्या है ना कि सबूत पे भी फ़ोकस करना है। हम मानते हैं कि हाँ, शोषित लोग हैं, हमारा शोषण किया गया है, सदियों से हम लोग को दबाया गया है, लेकिन अभी भी वक़्त है कि हम लोग इतिहास को ना सबूत के आधार पर ऑथेंटिसिटी उसके अनु- अनुसार फ़ाइट करें, ताकि हम इसको और वैश्विक तौर पे और बड़ा बना सकें इसको।
सर आपने एक राजा का नाम सुना है ताम्र नरेश नाम का?
हुँ, बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
जी, आप बताइए पहले आपने ताम्र नरेश नाम के राजा का नाम सुना है?
नहीं, कौन से सदी में थे, किस जगह के थे, थोड़ा उसका बताइएगा तब तो ना।
जी, मैंने ये सुना है जो हमारे राजा थे ताम्र नरेश, तो वे जब शासक कर रहे थे जम्बूद्वीप पे शासन कर रहे थे, तो ये विदेशी लोग जब आए
जम्बूद्वीप जम्बूद्वीप बहुत बड़ा था। जम्बूद्वीप जो है ना बहुत बड़ा था।
जी।
आपको पार्टिकुलर
हाँ, तो जम्बूद्वीप के किसी हिस्से में मतलब सर वे शासन कर रहे थे।
नहीं, तो ये तो फिर कहानी हो जाएगी ना ये तो कहानी हो जाएगी ना कि किसी हिस्से में। देखिए स- जब सबूत की बात आती है ना, तो हमें एक्ज़ैक्टली हर चीज़ बताना पड़ता है।
जी, जी।
जैसे अकबर की जब हम बात करेंगे, सम्राट अशोक की बात करेंगे, तो हम बताएँगे ना कि उनका यहाँ सबूत मिला, वहाँ पे ये लिखित दस्तावेज़ मिला, वहाँ के ये राजा थे, ये चीज़ इनका एविडेंस है, प्रूफ है।
जी, जी। हुँ।
अगर कोई हमें ये कथा सुना दिया है अगर हमें कोई कथा सुना दिया है, एक राजा थे, उनके साथ ये हुआ, वो ये करते थे, तो हम लोग उसको नहीं मानते।
सर मैं हाँ, ये
फिर तो ये ब्राह्मणिकल जो ब्राह्मणिकल जो पुराणों में गप्पे छान रखे हैं, उनमें और हम में अंतर क्या हो जाएगा फिर? जब आप भी उन्हीं की तरह कहानी अ, लेकर बैठेंगे तो।
ना, ना, सही बात है सर आपकी लेकिन सर मैं आपसे ये सही और गलत ही पूछना चाह रहा हूँ क्योंकि ये बात भी मेरे दादाजी ने मुझे बताई और वे जो वे भी बौद्ध हैं।
ओके।
अच्छे मतलब तर्कशील आदमी हैं, उन्होंने आज बहुत आदमियों में जो है सुधार कराया है। तो सर उन्होंने ही बताई थी ये बात कि जब ताम्र नरेश पर आक्रमण करा इन्होंने, ब्रह्मा, विष्णु, इंद्र ने इस तरह बताया उन्होंने, तो वो आ, वो जो था वो ब्रह्मचारी था।
हुँ, हुँ।
तो उसके कब्जे में नहीं आए, मतलब उसने ताम्र नरेश ने इन्हें सबको हरा दिया। उसने जब इन्हें बंदी बनाया सर, तो इन्होंने उसके एक सेनापति को पटाया कि तू इसकी शादी कराओ भाई। तो इन्होंने शादी उसके सेनापति ने बहुत उसकी मतलब जो भी करे नहीं हो रहे हमारी भाषा में, तो ताम्र नरेश की शादी करा दी। उसके बाद उस लड़की से जिससे शादी कराई, उस लड़की को इन्होंने सिखा दिया था सर कि तुझे इसे भाँग के नशे में या नशे में रखना है और इसे उस लड़की ने नशे में रखा और इसके सारे जितना भी उसका साम्राज्य था उसको कब्जा लिया इन्होंने और धीरे-धीरे हमारे बहुत सारे राजा खत्म कर दिए इन्होंने। राजा गरुण, राजा वीर गरुण, तरंग संगदेव। फिर सर वे बताते हैं उनमें हिरण्याक्ष भी थे राजा और हिरण्यकश्यप उस उनकी एक बहन थी। तो ये धीरे-धीरे जब मारते गए उनकी बहन को भी मारा था, ऐसा करके बताते हैं सर।
ओके। ठीक है, ठीक है, कोई बात नहीं है, कहानियाँ बहुत सारी हैं, हर जगह है, हम उन लोगों को सैल्यूट करते हैं जिन लोगों ने उस समय फाइट जारी रखी। लेकिन दोस्तों ये 21वीं सदी है।
और सर वो बताते हैं इन्हों इनको जी सर, वे बताते हैं कि इनको जो मारा था, हमारा एक राजा था तरंग संगदेव नाम का, उन्होंने सर फिर इन्हें मारा था।
हुँ। हुँ।
उन्होंने भी फिर धोखे से मारा इन्हें क्योंकि ये जो मार रहे थे सबको धोखे से मारते हुए आ रहे थे। इन्होंने पूरा साम्राज्य जीतते हुए आ रहे थे धोखे से सर और ये सुरा का प्रयोग करते थे और रात को नाच-गाना करते थे जीत कर। इनकी आदत थोड़ी वैसी वाली थी गंदी टाइप की। तो तरंग संगदेव नाम का जो राजा था हमारा, उसने अपने उसी जो इनकी मतलब ये धोखे से मारते थे उसने भी वही वाली नीति अपनाई। वो इनके राज्य में नट बनकर गया। और नट बन गए, जब ये रात में मतलब ये नाच-गाना कर रहे थे तब तरंग देव ने इन, इनको मारा था, ऐसा बताते हैं।
चलिए, ओके, ओके नागवंशी हमने आपकी स्टोरी सुनी, पर मैं एक बार फिर से कहूँगा ये 21वीं सदी है, अब हम लोगों को जो इतिहास की फाइट करनी है ना, वो पुख्ता प्रमाणों पर आधारित जो इतिहास है, उसके अनुसार फाइट करनी है।
जी।
ठीक है नागवंशी?
जी, सही बात है आपकी सर।
ओके।
जी।
हुँ, ओके, चलें, चलें।
सर।
अच्छा, इसके बाद से और कौन आए थे? कुछ लोग लिख रहे हैं, कहाँ गए? कौन आना चाहते थे भाई साहब? डिबेट के लिए कोई आना चाहते थे ना?
अच्छा, एक सुपर चैट आया हुआ है, द ग्रेट अशोका लिखते हैं, जातिवाद और धार्मिक झूठ इसी तरह बढ़ता गया तो देश का भविष्य क्या होगा? जातिवाद देश से जाने में कितना समय लगेगा? लोगों की मानसिकता कब बदलेगी? इस सर। हाँ, ये आपका बड़ा टिपिकल क्वेश्चन है द ग्रेट अशोका। जातिवाद लोगों से खत्म नहीं हो पा रहा, जातिवाद पे तो खूब लोग संगठन बना रहे हैं और संगठन बना बता बनाते ही जाति भी भूल जाते हैं। मतलब अपनी जाति नहीं भूलते हैं, जातिवाद खत्म करना भूल जाते हैं कि अब हमको जातिवाद भी खत्म करना है, भाईचारा की बात करने लगते हैं। जो भाईचारा की बात कर रहा है ना कि हमें अलग-अलग जातियों में भाईचारा बना के रखना है, तो उसको हम कहते हैं ना वो स्यूडो आप समझ सकते हैं कि वो छद्म जो जातिवाद है वो है। क्योंकि जब भाईचारा की आप बात करते हैं तो ऑलरेडी आप ये कहते हैं कि अब हमें ना सारी जातियों को बनाए रखना है, ये एक मैसेज जाता है। जबकि हमारा ये होना चाहिए कि हम भाईचारा की बात करते हैं, इंटरकास्ट मैरिज की बात करते हैं। आप ये वहाँ पे कह सकते हैं कि हम भाईचारा नहीं, हम इंटरकास्ट मैरिज की बात करते हैं कि जातियाँ हमसे जुड़े, हम लोग जातियों से जुड़े, इंटरकास्ट मैरिज के थ्रू जुटे, ये होना चाहिए था। तो इस चीज़ को हमको समझना होगा और ये अभी लंबा संघर्ष खींचेगा। द ग्रेट अशोका ये बहुत लंबा संघर्ष है, ये अचानक से नहीं बदलने वाला है और इसमें सबको इन्वॉल्व होना पड़ेगा। जितनी भागीदारी हम लोगों की है, उतनी भागीदारी आपकी होगी, उतना भागीदारी हर बंदे का होगा, तब जाके कुछ चेंज दिखेगा। तो इसीलिए ये लंबाई ये जो लड़ाई है ना, लंबी चलनी है। अच्छा जी, और कौन आए हैं? करूप गुरांडी आए हुए हैं, चलिए इनसे बातें करते हैं। बताएँ करूपा गुरांडी।
जी नमस्कार सर।
हम्म, नमस्कार।
हाँ,
बोलें।
मैं हाँ ये हम्म, फाई फाहियान के बारे में कुछ बोलना चाहता।
हाँ बोलें बोलें।
अ, किताब में लिखा है कि सिंघल देश के विषय में फाहियान ने लिखा है कि राजा ब्राह्मणों के धर्म का पालन करता है, ऐसा कुछ लिखा हुआ है फाहियान के यात्रा, भारत यात्रा में, इस किताब में पढ़ा हो पढ़ रहा हूँ तो इसमें
पेज नंबर पेज नंबर बताएं, पेज नंबर कहाँ लिखा है?
पेज नंबर सिक्सटी नाइन।
कौन सा बुक किसका है, किसने लिखा है?
लेखक फाहियान, अनुवाद जगमोहन वर्मा।
अच्छा, जगमोहन वर्मा। कौन से प्रकाशन से है किताब, कौन से प्रकाशन से है?
हाँ, सम्यक
अच्छा, अच्छा, तो कहाँ पे बताइए कहाँ पे लिखा हुआ है?
प्रकाश।
हाँ, यहाँ पे लिखा है सिंघल देश के विषय में फाह्यान ने लिखा है कि राजा ब्राह्मणों के धर्म का पालन करता है।
हाँ हाँ हाँ। हाँ।
हाँ, तो इसमें क्या दिक्कत आ रही है?
हाँ।
क्या दिक्कत है इसमें?
दिक्कत का मतलब ब्राह्मण होते थे उस टाइम पे या नहीं होते थे उसका कंफ्यूज थोड़ा हो।
अच्छा, आप मेरी स्ट्रीम देखे हैं क्या करूपा गा अ, गुरुंडी?
हाँ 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 जी। हाँ जी जी देखा है।
अच्छा, तो अ, अच्छा देखा है।
पहला स्ट्रीम देखा।
अच्छा ये बताइए ब्राह्मण किसको कहा जाता था प्राचीन काल में या जो बौद्धों में जो ब्राह्मण होते थे उसका क्या मतलब होता था?
उस समय तो होते नहीं थे।
उस समय नहीं होते, तब ब्राह्मण कहा किसको जाता था?
हाँ, जो विद्वान लोग।
जो विद्वान लोग थे। तो उसका विद्वान का जब अनुवाद करते थे तो ये ब्राह्मण लिख देते थे।
हाँ लोग। हाँ जी जी।
तो उस ये अनुवादित किताब आप पढ़ रहे हैं ना, जगमोहन वर्मा खुद ही ब्राह्मणवादी हैं, उन्होंने अनुवाद किया है तो ब्राह्मण लिख दिया है।
हाँ हाँ जी। हाँ हाँ जी जी जी।
तो अब वो विद्वानों के धर्म का पालन करता था, अब विद्वान कौन थे उस समय?
हाँ बुद्धिस्ट लोग जो थे।
बुद्धि बुद्धिस्ट ही तो थे ना? अच्छा।
हाँ हाँ उनका
अच्छा ये बताइए कि जब जब आपने अ, जितने भी मुस्लिम शासक आए हैं, उन्होंने जब नालंदा को जलाया था, तो जो नासरी किताब है, उसमें भी तो लिखा है कि उन्होंने ब्राह्मणों को ब्राह्मण मरे हुए थे, उनके पूरा हेड सेव थे, नीचे व्याख्याकार लिख रहा है कि अ, बौद्धों को इन लोगों ने ब्राह्मण कहा है।
हाँ। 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 हाँ।
उसमें लिख रहा है कि 12वीं सदी में बौद्धों को वो ब्राह्मण कह रहा है।
हम्म,
तब ज़रा बताइए कि जब 12वीं सदी तक बौद्धों को वो ब्राह्मण कह रहा है, तो यहाँ पे इन लोगों ने ब्राह्मण कह दिया, तो ये कौन-सा बड़ा-सा पहाड़ टूट गया आप बताएँ?
हम्म, हाँ। हाँ। हम्म, नहीं,
आपको देख समय भी तो देखना होगा ना कि किस समय में कहा जा रहा है।
सही। हाँ।
अब यहाँ पे लिखता कि राजा ब्राह्मणों का तो लिखता ना कि दुबे, चौबे, छब्बे, नब्बे, दीक्षित, फिक्षित, कौन से ब्राह्मण का पालन करता था, ये बताता ना कि 5th century में कौन-सा ब्राह्मण था वहाँ पे।
हाँ। हाँ। जी जी जी।
और 5th century में तो वहाँ पे अ, पूरी तरह से बौद्ध मार्ग अच्छी तरह से एस्टेब्लिश हुआ था। <chuckles> हाँ, और बताएँ?
हम्म। जी एक और जो मलिक साहब आना आए थे ना वो अमर जगन्नाथ के बारे में बोल रहे थे।
अच्छा।
हाँ।
अब रुकिए रुकिए थोड़ा-सा उसके आगे का भी मैं पढ़ के सुना देता हूँ, नहीं तो कन्फ्यूज़ हो जाएँगे लोग, ठीक है ना?
हाँ जी। हाँ।
उसमें आगे का भी मैं बता देता हूँ, उसमें लिखा है कि सिंघल देश के विषय में फाह्यान ने लिखा है एक्चुअली लोग पूरा भी तो नहीं पढ़ते हैं ना, पूरा पढ़ेंगे तो क्लियर हो जाएगा कि वो ब्राह्मण किसको कह रहा है।
ठीक। हम्म, हाँ। हम्म। हम्म।
लिखता है सिंघल देश के विषय में फाह्यान ने लिखा है कि ब्राह् राजा ब्राह्मणों के धर्म का पालन करता है।
नगर के आंतरिक लोगों में श्रद्धा और विश्वास का भाव अधिक है। जनपद के शासन के प्रतिष्ठित होने से इति दुर्भिक्ष, विप्लव और अव्यवस्था नहीं हुई है। भिक्षु संघ के कोष में ढेर सारे बेशकीमती रत्न और अमूल्य मणियाँ हैं। आ गया ना यहाँ पे कि जो भिक्षु संघ है उसके कोष में बेशकीमती रत्न और अमूल्य मणियाँ हैं।
हम्म जी।
राजा को कोष में जाने और देखने की मनाही है। अब देखिए, राजा जो है आदर भी करता है ब्राह्मणों का, उनके कोष में जा भी नहीं सकता है। मतलब राजा जो है उनसे ज़्यादा ताकतवर भिक्षु संघ है, इसमें ये बात लिख रहा है। तो जब भिक्षु संघ यहाँ पे लिख रहा है, अच्छा आगे क्या लिखता है कि भिक्षु भी 40 वर्ष भिक्षु वेश चीवर में न रहा तो वह भी उनमें घुस नहीं पाता। मतलब उसको 40 साल जो है चीवर में रहना पड़ेगा, 40 साल एक्सपीरियंस होना चाहिए भिक्षु होने का, तब जाके वो उसको तब उस कोष में घुसने की उसको मिलेगा, मौका मिलेगा। अच्छा, उसमें आगे क्या लिखता है कि नगर के विभिन्न वैश्य श्रेष्ठी और सवा व्यापारी बसे हैं जिनके घर सुंदर और भव्य हैं। तो ये आप देखिए ना यहाँ पे आगे ये लिखता है कि चारों ओर भिक्षु, अच्छा यहाँ पे अमावस्या और पूर्णिमा की बात आई है। महीने में अष्टमी, चतुर्दशी और पंचमी, अमावस्या और पूर्णिमा के दिन आसन बिछता है, ऊँची गद्दी लगती है, चारों ओर से भिक्षुगण और उपासक लोग एकत्र होते हैं। अब क्यों नहीं ब्राह्मण यहाँ एकत्र हो रहा है? अब क्यों पूरा का पूरा जो है भिक्षु संघ वहाँ पे एकत्र हो रहा है पूर्णिमा और अमावस्या को, और धर्म चर्चा सुनते हैं। देखिए पूरा देश जो है, वहाँ के लोग जो हैं वो लोग धर्म चर्चा सुन रहे हैं, किससे? भिक्षु संघ से। इस जनपद के लोगों का कथन है कि यहाँ साठ हजार भिक्षु रहते हैं। अब देखिए वहीं के लोग बता रहे हैं कि साठ हजार भिक्षु रहते हैं। तो फिर राजा के नगर में सत्र है, पांच छह हजार लोगों को धर्मार्थ भोजन मिलता है। तो ये पूरा, अच्छा इसमें लिखा है सिंघल में भगवान बुद्ध का एक दांत भी है। हर साल रथ यात्रा भी निकलती है बुद्ध की धूमधाम से। अब लीजिए, अब बताइए ना यहाँ पे ब्राह्मण वो किसको कह रहा है? भाई यहाँ पे ब्राह्मण का वो आदर करता है और सब लोग जो है भिक्षु संघ से वो लेते हैं, ज्ञान लेते हैं। हैं, राजा के भी हिम्मत नहीं है कि उनके कोष में घुस सके। आ, वो निकाल रहा है, रथ यात्रा निकाल रहा है बुद्ध का। तो ब्राह्मण किसको कहा गया है? ये देखिए, इस चीज समझिए करूपा गुरांडी जी कि ये जो लोग भी एक दो शब्द पकड़ के आपसे कहेंगे ना, अरे नहीं उसमें ब्राह्मण शब्द आ गया है, तो समझिए कि उनका लेवल बहुत कम है।
हाँ।
वो सच्चाई से डर रहे हैं, भाग रहे हैं, समझने से भाग रहे हैं अभी। ठीक है ना? बोलें और क्या कहना चाहते हैं?
हाँ जी, ये कंफ्यूजन दूर करने के लिए पूछा था सर। मैं बुक किताब पढ़ रहा हूँ तो कोई पूछेगा तो मुझे तो मैं बता सकूँ, इसलिए पूछा सवाल।
हम्म। हम्म हम्म जी जी, ओके, ठीक है, ठीक, चलें।
हाँ हाँ जी, हाँ जी जी, एक बात बोलना था सर।
बोले बोले।
जो मलिक साहब जो आए थे, जो जगन्नाथ के बारे में बोल रहे थे सर,
जी, 1 मिनट थोड़ा रुक जाएँ रुक जाएँ।
हाँ।
संजय सिंह जी का सुपर स्टिकर है, बहुत शुक्रिया आपका। हाँ, बोलें, अब बोलें क्या कहना चाहते हैं?
हाँ, और जगन्नाथ के बारे में बोल रहा था, मैं भी उड़ीसा से हूँ इसलिए अ, हम रथ का यात्रा सब हमारा उड़ीसा में ही होता है, तो जगन्नाथ का है, इसी इसके बारे में बोलना था।
हुँ।
हाँ। और कहीं तो होता ही नहीं है।
अच्छा, तो रथ र- हाँ, देखिए अ, रथ यात्रा जो है फ़हियान के समय में रथ यात्रा सिर्फ़ बुद्ध की निकलती थी।
हाँ। हाँ, जी, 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 जी।
ठीक है ना? ये सिंघल में भी निकलती थी, श्रीलंका में भी निकलती थी और आज का जो पाटलिपुत्र पटना है वहाँ पे भी निकलती थी।
हाँ। हाँ। हाँ।
अब बुद्ध की निकलती थी, सम्राट अशोक की निकलती थी।
हाँ। हाँ।
तो इससे भी आप समझ जाइए कि भारत में रथ यात्रा बुद्धिस्टों की ही निकलती थी, उसकी ही इन लोगों ने कॉपी करके अ, ये जगन्नाथ-वगन्नाथ की निकालनी शुरू किया।
हाँ।
जगन्नाथ बुद्ध को ही कहा जाता था, याद रखिएगा।
हाँ जी, जी।
बुद्ध के लोग नाम तक नहीं जानते हैं, बुद्ध का नाम पुरुषोत्तम भी है, जगन्नाथ भी है। नाथ जहाँ नाम जुड़ जाए समझिए कि वो बुद्धिस्ट का ही नाम है।
जी, जी।
हाँ, ठीक है, ठीक है, करूपा गरुंडी, चलें।
ठीक है, ठीक।
हुँ। अच्छा, यहाँ पे शिशुपाल वाघमरे जी का सुपर स्टिकर है, बहुत शुक्रिया आपका शिशुपाल जी। और आगे बढ़ते हैं, देखें और कौन आए हुए हैं, ऋषिकेश आए हुए हैं, चलिए इनको लेते हैं। बताएँ ऋषिकेश क्या कहना चाहते हैं?
हाँ जी सर, मेरा बस अ, एक अ, मतलब डाउट था।
बोलें।
हेलो। हाँ तो डाउट ऐसा था कि मैं बाबा साहब का जो बुद्ध और उनका धम्म वो किताब पढ़ रहा था।
अच्छा।
तो उसमें बता बताया गया कि बुद्ध वेदों की निंदा करते थे, तो क्या उस समय वेद थे भी या नहीं? मतलब क्योंकि बाबा साहब ने उधर अ, लिखा है कि वेद की निंदा करते थे और जब महामाया को स- स्वप्न पड़ा था कि अ, बुद्ध।
सुनिए, थोड़ा रुक जाइए थोड़ा रुक जाइए ऋषिकेश, इतना स्पीड में काहे भाग रहे हैं, पूरा समय है। पहले एक-एक करके बात कर लेते हैं ना, वो बताइए कहाँ पे लिखा है कि वेदों की निंदा करते थे बुद्ध?
हाँ सर, अ, पह, दूसरे खंड का नहीं, पहले खंड का ही लास्ट का चैप्टर हो।
अच्छा जी।
हाँ।
देख लेते हैं देख लेते हैं, सारी चीज़ें पर चर्चा होगी ना। पहले खंड का
लास्ट चैप्टर मैं भी एक बार चेक कर रही हूँ।
बताइए प- चेक करके बताएँ, पूरे अच्छी तरह से बताइए, पूरा तैयार होके आइए। और बेहतर होता ना कि आप लोग स्क्रीन खुद ही लेके आया करेंगे ना, तो और अच्छा रहेगा, पब्लिक को दिखा भी दिया जाएगा।
हाँ सर, अ, पहले खंड का पांचवा भाग है।
पाँचवाँ भाग, अच्छा क्या लिखा है इसमें?
इसमें मतलब लिखा है कि ब्राह्मण नाम के ग्रंथ थे और पहले पांचवें खंड के पहले चैप्टर में लिखा है कि अ,
आपकी आवाज़ कट रही है आपकी आवाज़ कट रही है।
हाँ हेलो।
हाँ, हाँ, हाँ।
हेलो।
हाँ, हाँ।
हाँ तो सर मेरे पास मराठी में है वो, तो मैं उसको आपको बताता हूँ हिंदी में कि उधर लिखा है चौथे पॉइंट में कि वेद में उतना तत्वज्ञान नहीं है क्योंकि अ, जो मतलब मराठी में अभी मेरे को ठीक से बताने नहीं जम रहा है, तो मतलब उधर लिखा है कि वेद में उतने तत्वज्ञान नहीं है।
अच्छा। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
और ऊपर से उसके बाद में जो तीसरा उसका चैप्टर है ब्राह्मण कह के,
नहीं, नहीं, आप 1 मिनट 1 मिनट थोड़ा-सा एक पहला 1 मिनट 1 मिनट।
तो उसमें भी
आपने कहा कि जो 5वाँ भाग है उसका 4th point कहा। आप कह रहे थे ना कि बुद्ध जो है वेद के विरोध करते थे, ऐसा कुछ कहा था ना?
हाँ।
उसको आप बताएँ वो कहाँ लिखा हुआ है?
हाँ हाँ।
पहले एक-एक करके हर पॉइंट को हम डिस्कस करेंगे ना, तब जाके कन्क्लूजन निकलेगा ना। हुँ।
हाँ इधर लिखा है कि वैदिक अभ्यास म्हणजे अज्ञान अविद्या यांचा अभ्यास होय याविषयी या
कहाँ पे पॉइंट पॉइंट बताएँ, पॉइंट 1 मिनट 1 मिनट 1 मिनट पॉइंट बताएँ, कौन से पॉइंट आप बता रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं?
अ, चौथे का पांचवा लाइन।
चौथा खंड है कि इसी का इसी का 4th है?
हाँ नहीं, पहला खंड है, पहले खंड का पांचवा भाग में का चौथे भाग।
आपका ना आप 1 मिनट 1 मिनट 1 मिनट आपकी आपकी आवाज़ बहुत ज़्यादा कट रही है। ऋषिकेश आपकी आवाज़ ना बहुत ज़्यादा कट रही है, क्लियर साउंड तक नहीं आ रही है। फिर से बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
पहले खंड में का पांचवा भाग है सर, और उसमें चौथा चैप्टर है कि उपनिषदे और उनका शिकवन।
हाँ। अच्छा, 5वाँ भाग है इसका 5वें भाग का चौथा
हाँ उसमें का पांचवी लाइन है।
हुँ, चौथा है, बोले क्या क अच्छा।
उसमें का पांचवी लाइन।
1 मिनट देखने दीजिए मुझे। हुँ, इसमें का 5वीं लाइन। हुँ।
हाँ और छठी भी लाइन वही है कि चार वेद और वैदिक शास्त्र ये ज्ञान मतलब हल्के दर्जे का है।
तो इसमें क्या लिखा है?
कि वेद और उस अ, वैदिक शास्त्र जो है,
बताएँ इसमें। हम्म हम्म।
हाँ, तो तो उनका जो ज्ञान है वो।
वेद कहाँ लिखा हुआ है इसमें? इसमें वेद तो नहीं लि- नहीं, इस इसमें कहाँ लिखा हुआ है? फिर से बताएँ क्या कहना चाहते हैं, पूरा क्लियर बताएं, आपकी आवाज भी तो कट रही है ना, क्लियर बताएं क्या कहना चाहते हैं आप।
हाँ सर रुकिए फिर अ, मैं कैमरा चालू करके आपको किताब दिखा देता हूँ।
नहीं नहीं, आप बोल दीजिए ना, किताब तो मैं दिखा दूंगा ना, मेरे पास भी किताब है, या फिर आप दिखा दीजिए दिखाना चाहते हैं जो।
हाँ
लेकिन आप हिंद किस में रखे हैं, इंग्लिश में रखे हैं कि हिंदी में रखे हैं?
अ, सर मेरे पास मराठी में है।
नहीं, मराठी का कोई फायदा नहीं है, यहाँ पे कोई नहीं समझ पाएगा मराठी। हिंदी या इंग्लिश में हो तो बता सकते हैं। चलिए बोले क्या कहना चाहते हैं आप, पॉइंट बताइए।
तो सर उसमें ऐसा लिखा है कि जो चार वेद है और अ, जो वैदिक शास्त्र है उसमें का जो ज्ञान है वो मतलब कुछ काम का नहीं है।
हाँ तो?
हाँ तो मतलब आ, मेरे को बस ये आपने अपने बहुत सारे वीडियो में बताया कि ये वेद है, वेद जो है वो मतलब बहुत बाद आए हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो बुद्ध तो अढ़े अढ़ाई हजार साल पहले आए थे, तो उसमें जो ये बताया गया पॉइंट है, तो उसमें वेद कैसे आया?
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। अच्छा जी, चलिए बड़ा अच्छा आपने सवाल खड़ा किया है। यहीं पे अब लगे हाथ मैं आपको सबूत भी दिखा देता हूँ, आप लोगों का कंफ्यूजन भी दूर कर देता हूँ। बाबा साहब ने किताब अभी 1956-57 में आई है ना?
हाँ हाँ।
हम्म, तो बाबा साहब ने जो लिखा होगा, इन्होंने भी कहीं ना कहीं से तो सबूत लिया होगा, कहीं ना कहीं से तो इनको सबूत मिला होगा।
हाँ।
तो स- भारत में वेदों को, उपनिषद को पुराना साबित करने के लिए कहीं पे उपनिषद है, हालांकि इन्होंने कहीं नहीं लिखा है। आपका जो क्लेम था ना कि उन्होंने बे- बुद्ध ने वेदों का विरोध किया, इसमें आप अभी तक वो पॉइंट नहीं दिखा पाए हैं कि यहाँ पे कहीं पे लिखा हुआ हो कि बुद्ध ने वेद का विरोध किया।
हाँ।
यहाँ पे एक शब्द यहाँ पे जरूर मिलता है, यहाँ पे ये लिखते हैं कि बुद्ध को ब्रह्म ब्रह्म की वास्तविक सत्यता के समर्थन में कोई प्रमाण नहीं मिला।
हाँ।
ठीक है?
हाँ हाँ।
तो तो इ- अब आपको ये बताइए कि उनको समर्थन में नहीं मिला, तो ये इससे ये थोड़े साबित होता है कि उन्होंने विरोध किया या ये किया। चलिए एक एक पॉइंट को अब हम थोड़ा सा और क्लियरफाई करते हैं। जब हम लोग कोर पे बातें करते हैं, जब भी हम लोग किसी भी तथ्य का या सबूत की कोर पर बात करते हैं, तो बाबा साहब ने क्या लिखा या फिर आ, किसी किसी लेखक ने क्या लिखा या किसी इतिहासकार ने लिखा, हम वहीं तक नहीं सीमित रहते, हम उससे भी भीतर खोजते हैं कि इन लोगों ने किस आधार पे लिखा, कोर सबूत। समझ रहे हैं मेरी बात को?
जी सर, जी सर।
हाँ, तो बाबा साहब हाँ, मैं सब हाँ, कोई बात नहीं, कोई कोई बात नहीं ऋषिकेश, आप समझे इस बात को।
सर नहीं मैं क्या, हाँ ये पढ़ रहा था तो मैं मेरे दोस्तों को बता रहा था। तो वो वो लोग मेरे को, वो लोग बोले कि वेद है।
मैं मैं ऋषिकेश अच्छा बोले, बोल लीजिए बोल लीजिए बोल लीजिए।
हाँ तो वो बोले कि वेद का भी जिक्र है, ये है। तो मेरे को बस कंफ्यूजन हो रहा था, इसलिए मेरे को आपको ये पूछना था।
हम्म हम्म। ठीक है, मैं उसका उत्तर देता हूँ क्या है। देखिए, भारत में सेवेंथ सेंचुरी में एक घूमने वाले आए थे, एक ट्रेवलर्स थे, उनका नाम था हैनसोंग। नाम तो आपने सुना होगा।
हाँ सुना है, सुना।
सुना है ना। अच्छा, जब हैनसोंग आए ना तो उनकी जो नोट्स आई, उस नोट्स पे बहुत लोगों ने अनुवाद किया।
हाँ।
बहुत लोगों ने अनुवाद किया। तो जो अनुवाद जिन जिन लोगों ने किया ना, उनने क्या किया कि अपने अपने तरीके से जो जो उन्होंने कहानी गढ़ रखी थी वो वो चीज प्रचारित की।
हाँ।
समझ रहे हैं मेरी बात को?
जी सर।
हाँ, तो वो प्रचारित करने से क्या हुआ कि लोगों ने उसको सही मान लिया। जैसे एक जो थे, आप जब पढ़ेंगे जो ठाक इनका है, ठा, ठाकुर प्रसाद का जो है, ठाकुर प्रसाद शर्मा का, वो लिखते हैं कि ब्राह्मण जो है चार तरह के वेदा जो है पढ़ते थे और चार वेदा के नाम भी बताए गए, ये भी बताए गए। तो कुछ लोगों ने यह सोच लिया कि इसका मतलब कि फिफ्थ सेंचुरी में, सेवेंथ सेंचुरी में वेद था, इसका मतलब ये हुआ।
हाँ।
तो तो इसका मतलब कि उससे पहले भी रहा होगा, कुछ लोगों ने यह सोच लिया। लेकिन एक्चुअल में होता क्या है कि जब आप और डेप्थ एनालिसिस करते हैं, जब घुसते हैं, कोर में घुसते हैं कि क्या वास्तव में ऐसा कुछ उसने लिखा भी था कि नहीं लिखा था, तब आपको पता चलता है कि यार इतनी भी फेक अनुवाद होते हैं। अब मैं आपको एक सबूत दिखाता हूँ। ये देखिए, ये ये वाटर ने जो किया है, टिप्पणी की है। इससे पहले जो सैमुअल बिल्स और <clears throat> जो अन्य जो लेखक थे, जो फाहियान के अनुवादक लोग थे, उनका मैं दिखाता हूँ, देन फिर दिखाता हूँ कि क्या उसकी सच्चाई है। फिर आपको क्लियर होगा कि देखिए कितना बड़ा घालमेल करके अब बुद्ध के समय में उपनिषद को या किसी भी चीज को स्थापित करने का षड्यंत्र रचा गया है। तो ये आप देख पा रहे हैं?
हाँ सर।
हम्म, चलिए, कहाँ गया पेज, एक मिनट। हम्म हम्म, नहीं ये नहीं है, एक मिनट। हाँ ये है। इसमें देखिए क्या लिखा है, द ऑथर डिस्क्रिप्शन प्रोसीड्स। ये लिखता है जो लेखक है, अनुवादक है हेनसोंग के किताब का, the Brahmins learn the four Veda Treatise the first called Sau. ये ध्यान दीजिएगा, ये कह रहा है फर्स्ट कॉल्ड साउ। अब बताइए वेद का चार वेद पढ़ते थे सेवेंथ सेंचुरी में ब्राह्मण, तो पहला वेद का नाम साउ है। आपको याद है पहला वेद का नाम क्या है?
हाँ।
क्या नाम है?
सामवेद। सामवेद।
नहीं, पहला वेद, जब चार वेद की आप बात करेंगे तो आपको पता होगा ना कि ओल्डेस्ट वेद किसको कहा जाता है? चार वेद होते हैं ना, कौन-कौन से वेद होते हैं?
पहला वेद अ, चार वेदों।
हम्म, बताएं।
हाँ, ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद और अ, आ,
हाँ, ऋग्वेद, ऋग्वेद आपने कहा ना, ऋग्वेद।
हाँ हाँ।
हाँ, तो पहला वेद उसको माना जाता है ना। अब देखिए ये क्या कह रहा है, सेवेंथ सेंचुरी में जो लिख रहा है, थोड़ा सच्चाई देखिए, यहीं से आपको क्लियर होगा, पूरी पूरी जो सच्चाई है यहीं से सामने आनी है।
हाँ।
कितना घालमेल इन लोगों ने पकड़ाया है पब्लिक को, ये यहीं से क्लियर होगी। ये कह रहा है the first called is Sau, Sau बता रहा है ये। ह्वेनसांग बता रहा है कि चार जो वेदा ये ब्राह्मण्स उस समय पढ़ते थे, उसमें से पहला साउ था। अब बताइए हेनसोंग जो है 16 साल तक नालंदा यूनिवर्सिटी में रहा, इतना प्रख्यात विद्वान था वो, और उसने भारत से 600 से ज़्यादा किताबें ले गया, ट्रांसलेशन किया, बाकायदे उसकी इतनी सारी चीज़ें अवेलेबल है। उस बंदे को ये सेवेंथ सेंचुरी में पता ही नहीं था कि पहला वेद कौन सा है। लिख रहा है first Veda is the first called Sau. Sau Veda होता था उस समय सेवेंथ सेंचुरी में फर्स्ट वेद। दूसरा वेद का नाम सुनिए, लॉन्गिविटी। क्या कहा इसने? लॉन्गिविटी। और लॉन्गिविटी का, हाँ लॉन्गिविटी का ये देखिए ब्रैकेट में अनुवादकों ने क्या लिख दिया, आयुर्वेदा।
लॉन्ग।
लॉन्गेविटी मतलब आयुर्वेदा। अब ये बताइए आयुर्वेदा नाम जो है ये दूसरा वेद है। ब्राह्मण जो चार वेद थे सेवेंथ सेंचुरी में, आप कहाँ बाबा साहब और उसमें पहुंच गए थे कि बुद्ध के समय में वेद और उपनिषद था। अरे ये सेवेंथ सेंचुरी में जिनका क्लेम है कि चार वेद होते थे, वहां पे नाम आप पढ़िए ना ट्रेवलर्स का, जो लोग इसका दावा देते थे, पूरी पोल इनकी खुल के हाथ में आ जाएगी। ये लिख रहा है सेकेंड वेद लिख रहा है लॉन्गेविटी, अब ब्रैकेट में लिख रहा है द आयुर्वेदा। बताइए आयुर्वेद आपने नाम सुना है क्या? चार वेद में आयुर्वेद नाम आता है क्या? बताएं ऋषिकेश।
नहीं आता है।
नहीं आता है। अब देख लीजिए यहीं पे घालमेल इनकी नहीं आता है।
नहीं आता है।
आगे देखिए, टेल्स ऑफ नरिशिंग, क्या है? Nourishing life and keeping the constitution in order, the second called, ये क्या लिखा है? ट्यू, ट्यू लिखा है, वर्शिप। अब ये देख लीजिए, तो पहला वेद जो है ये बोल रहा है <laughs> लॉन्गेविटी साउ, यानी कि आयुर्वेदा को, और दूसरा बोल रहा है वर्शिप। अब ये बताइए कि वर्शिप जो है ये दूसरा वेद का नाम है, ब्रैकेट में इसने कहा है द यजुर्वेदा, अनुवादक ने गेस करके बता रहा है कि यजुर्वेदा, ब्रैकेट में आपका बैकग्राउंड साउंड आ रहा है। चलिए, तो वर्शिप जो है ये उस समय नाम था वेद का, उस बंदे को नाम तक नहीं पता था। लॉन्गेविटी बोल रहा है, वर्शिप बोल रहा है। तीसरा का, वेद का नाम सुन लीजिए, पिंग, पिंग नाम बोल रहा है। तीसरा नाम जो है पिंग है। वेद का नाम सेवेंथ सेंचुरी में पिंग हुआ करता था क्या? इसको ब्रैकेट में अनुवादकों ने लिख दिया सामवेदा। खुद से ही डिसीजन ले लेते हैं ये लोग। इतने बड़े धुरंधर खिलाड़ी हैं सैमुअल विल से लेकर ब्राह्मणिकल सिस्टम के लेके ये लोग कि भाई साहब उसने क्या लिखा है उसको ब्रैकेट देके अपना वेद घुसेड़ देंगे। अरे उसने चार वेदा की जो बात की है, वेदा मतलब नॉलेज होता है, अनुभव होता है, और ब्राह्मण्स उस समय जिसको कहा जाता था वो बुद्धिस्टों को कहा जाता था, वो कुछ और बात कर रहा था। इन लोगों ने, अनुवादकों ने जबरदस्ती अपने वेद की टांग घुसेड़ दी। दोस्तों ये वाटर का ये किया हुआ अनुवाद है जिसने खाल खींच ली है इन लोगों के अनुवाद की। तो आपको अगर सच्चाई जानना है ना तो सबको पढ़ना पड़ेगा, नहीं पढ़ेंगे ना तो ये इसी तरह प्रोपेगेंडा फैला के आपका एक्चुअल इतिहास बर्बाद कर देंगे। तो थर्ड का आपने देख लिया पिंग। अब देखिए पिंग को इन लोगों ने सामवेद बना दिया। अच्छा फोर्थ देख लीजिए, फोर्थ का क्या नाम है? द फोर्थ कॉल्ड साउ, शू और आर्ट्स। अब ब्रैकेट में इन लोगों ने क्या लिख दिया कि ये अथर्ववेद है। मिल गया आपका चार वेद। तो ये सच्चाई है इन लोगों की। अब बाकी आगे आप ये पढ़ेंगे उसमें और इसने खाल खींच रखा है कि किस तरह से इन लोगों ने फर्जी तौर पे चार वेद स्थापित कर दिए, ये दिखा के कि भाई ये जो हैन सॉन्ग आया था उसने चार वेदों की बात की थी, ठीक है ना, वो कुछ और बात कर रहा था, उसको इन लोगों ने बना दिया। ऑर्डर भी गलत है। क्या उसको पता नहीं था कि पहला वेद ऋग्वेद वो नहीं जानता था, आयुर्वेद की बात कर रहा है, 16 साल तक रहा है। इन लोगों का क्लेम है कि नालंदा यूनिवर्सिटी में पढ़ता था, उसमें सारे कन्वर्टेड ब्राह्मण्स जाके पढ़ाते थे। हैं, ये लोग बोलते हैं कि आर्यभट्टा जो है फिफ्थ सेंचुरी में था, वो जो है जाके नालंदा में पढ़ाता था। अरे जब ब्राह्मण तुम्हारा पढ़ाता था तो उसको तो कम से कम वेद का नाम पता होगा, वो तो अपने शिष्यों को बताया होगा कि वेद पहला वेद ऋग्वेद होता है, आयुर्वेद नहीं होता है। और ये क्या नाम बता रहा है, पिंग बता रहा है, शाहू बता रहा है, हैं? एक जगह इनका वेद का नाम नहीं है।
सब चाइनीज नाम लग रहे हैं।
इन लोगों ने, हाँ, इन लोगों ने ब्रैकेट दे दे के कि अच्छा ये कहा है ना, इसका मतलब ये हमारा वेद है, अच्छा ये हमारा वेद है। तो दोस्तों ये आप समझिए सेवेंथ सेंचुरी तक में इनके वेद का नाम नहीं है। विदेशी ट्रेवल इन्होंने जबरदस्ती फर्जी बना के पेश कर दिया यहाँ पे।
आगे पीछे पढ़ेंगे बुद्धिस्टों की बात चल रही है, बीच में एक पैरा आता है, इसमें इन्होंने अपना वेद घुसड़वा लिया उसके नाम पे। तो इसी तरह से बाबा साहब के सामने जितने लोगों ने उस समय किताब रखी थी ना, आपको समझना पड़ेगा, मुझसे लोग बार-बार कहते हैं कि बाबा साहब, बाबा साहब। अरे बाबा साहब की किताब हम लोग 1956 तक जितने बड़े वो धुरंधर थे उनके आगे कोई टिक नहीं सकता है, जितना उन्होंने फाइट की थी नाइनटीन फिफ्टी, अ, 1956 तक। आज जब समय है हमारे पास और भी एविडेंस आ गए हैं और बाबा साहब के कार्यों में हम लोग अगर उसको जोड़कर आगे प्रस्तुत कर रहे हैं तो हम लोगों को 90, अगर कोई बाबा साहब का रेफरेंस देगा तो वो 1956 तक ही चिपकर रह जाएगा ना। ये 2022 है, दुनिया आगे निकल चुकी है। हमें जो है अब जो लेटेस्ट जो रिसर्च आ रही है, इन लोगों ने क्या फर्जीवाड़ा किया है, ए, ओरिजिनल मैन्युस्क्रिप्ट में क्या लिखा था, कैसे इन लोगों ने बेवकूफ़ों की तरह ये ये चीज करके लोगों को परोस दिया। तो बाबा साहब के पास बहुत कम समय था, उतने कम समय में जितना उन्होंने काम किया है वो बहुत अतुलनीय है। तो हमें अब ना माइक्रो लेवल पर जाकर चेक करनी है, ऋषिकेश इस बात को समझे, ठीक है ना। कोई अगर ये कहे कि बाबा साहब की किताब में ये लिखा है वो लिखा है, उसे बोलिए कि भैया ठीक है लिखा है, it's okay, हम तो नहीं कह रहे हैं कि कुछ खराब है।
जी sir, thank you sir.
आप एक काम करो, रेफरेंस अब ओरिजिनल वाला लेकर आ जाओ दिखाने के लिए हमको कि भैया कहाँ प्रमाण मिला है, ठीक है ना। प्रमाण सबूत भी तो देना पड़ेगा ना कि मिला कहाँ है, लिखने से थोड़े हो जाता है।
हाँ सर।
तो ठीक है ऋषिकेश, आई थिंक आपको उत्तर मिल गया होगा।
हाँ sir, thank you sir.
Okay चले। अच्छा, इसी तरह से इनके उपनिषद का हाल है, उपनिषद भी इनका सबूत नहीं मिला है। पहला वेदांती पूछ लीजिए इनका पहला वेदांती कौन है, तो शंकराचार्य है। अबे शंकराचार्य पहला वेदांती हो गया, वेदांत में तो सारे उपनिषद भी नहीं आते हैं, शुरू के पांच छह वेदों, अ, उपनिषदों को ही कहा जाता है वेदांती। तो शुरू के पांच छह उपनिषद तुम्हारे नाइन्थ सेंचुरी में थे, तो तुम्हारे उपनिषद थे कब? पहुंच गए बुद्ध से पहले। तो दोस्तों ये चीज आपको समझनी होगी कि किस तरह से इन लोगों ने बर्बाद की है इतिहास को। चले आगे देखते हैं और कौन आए हुए हैं। अच्छा, पीबी दिघे आए हुए हैं, इनसे भी थोड़ी बातें ले लेते हैं। जी पीबी दिघे बताएं।
नमस्कार सर, आवाज आ रही है मेरी?
बोले बोले।
हाँ सर, आप तो हमारे स्कॉलर बन गए हैं। अभी मैंने
आपकी बैकग्राउंड साउंड बहुत ज्यादा आ रही है, आपकी बैकग्राउंड साउंड बहुत ज्यादा आ रही है।
बैकग्राउंड कोई साउंड नहीं है सर मेरे पीछे।
अब बोलें, अब अब शांत हो गया, बताएं।
हाँ, मैं ये बोला कि अमित सर भी बोलते हैं आप हीरा है, और वो बात सही है, आप तो हीरा ही है हमारे लिए और स्कॉलर भी है, क्योंकि जब से मैंने आपके प्रोग्राम शुरू किए देखने के लिए तब से ज्ञान बहुत बड़ा है। ज्ञान इतना बड़ा है कि डिबेट तक होती है हमारी, और डिबेट में हमें कोई दिक्कत नहीं आती।
हम्म हम्म ओके।
और ये जो बच्चे आते हैं, ये जो लोग आते हैं और चिंता जाहिर करते हैं ना कि समाज कब सुधरेगा, तो ये समाज सुधरने के लिए जो जो कोई ऐसी अ, क्या बोलते हैं उसको क्लेम करते हैं ना, तो उनके साथ डिबेट करनी पड़ती है।
हम्म। हम्म।
तो वो डिबेट करने के लिए आपका बहुत अ, क्या मदद मिलती है आपका प्रोग्राम की।
हम्म।
तो ये जो बच्चे पूछते हैं समाज कब सुधरेगा, तो उनको भी डिबेट करनी पड़ेगी। और डिबेट करने के लिए आपके जो भी स्ट्रीम है, जो भी कोई यूट्यूब का आपका प्रोग्राम आपने अपलोड किया है, वो दो दो बार, तीन तीन बार, चार चार बार, पांच बार, छः छः बार, दस दस बार भी देखना पड़ता है, तब जाके उसको नॉलेज मिलती है। तब जाके वो लोग जो है ना क्लेम करते हैं, तब वो शांत हो जाते हैं। और वो कभी कभी इतने चिढ़ते हैं तो बात भी नहीं करते। कभी कभी वो धर्म विरोधी बोलेंगे, कभी कभी वो देशद्रोही भी बोलते हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो ये जो चिंता सिर्फ जाहिर करने से नहीं होगी।
हम्म
मैं ये दर्शकों को यही बोलना चाहता हूँ, कई बार सुना मैंने, रियलिस्ट आजाद के चैनल पे भी सुनता हूँ, आपके चैनल पे भी सुनता हूँ, चिंता तो जाहिर करते हैं लेकिन डिबेट के मामले में वो पीछे हट जाते हैं, घबराते हैं।
हम्म हम्म,
तो घबराना नहीं है, नॉलेज बढ़ाना है। आपके चैनल में जो भी वीडियो अपलोडेड है वो देखेंगे ना, तो वो डिबेट के लिए तैयार हो जाते हैं। तो यही एक रास्ता है। और हालांकि जो हाल की हाल ही में जो पॉलिटिशियन की अवस्था हो गई है, वो सिर्फ धर्म की ना- राजनीति हो गई ना।
जी।
तो ये धर्म की राजनीति जब खत्म हो जाएगी ना, तो डेवलपमेंट का वाद मतलब विकासवाद अपने आप आ जाएगा।
हम्म हम्म हम्म
तो ये जो लोग आते हैं चिंता जाहिर करते हैं, चिंता जाहिर करने से कुछ नहीं होगा। खाली वो आपको डिबेट, जो भी आदमी क्लेम करता है ना, उनके साथ डिबेट करनी पड़ती है। बस यही कहना था। और एक सवाल था मेरा सर, आ, जो भी ये खुदाई हुई है अलेक्जेंडर कनिंघम ने जो भी की है, तो वो फाया जो फाह्यान आए थे उनके नोट्स के बेसिस पे की थी क्या?
हम्म हम्म, हम्म, हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
तो मतलब फाह्यान हमारे लिए बहुत फायदेमंद साबित हुआ है। फाह्यान ने वैसे हमें हमारा हिस्ट्री दिया।
हाँ विदेशी विदेशी जितने भी हम्म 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 बिल्कुल।
हम्म हम्म हाँ, और सर ये जो आपने वो नवनाथ भक्ति कथा सर सुना है क्या? हम महाराष्ट्र से है, तो हमारे यहाँ पढ़ा जाता है वो ग्रंथ।
जी, जी।
तो उस पे भी एक बार आपको कुछ करना पड़ेगा। वैसे तो हमें आपको सब काम आपको बोलने में शर्म आती है, लेकिन क्या है हमारे पास अभी तक इतना साहित्य नहीं है और हम आपके जैसे स्कॉलर नहीं है, तो हमें बोलना पड़ता है कि सर इस पे कीजिए, इस पे कीजिए। तो वो भी शायद नाथपंथी थे ना, वो शायद ये बौद्ध भिक्खु ही थे क्या?
हुँ, हुँ। किसका किसका आप बोल रहे हैं?
ये जो नहीं क्या मच्छिंद्रनाथ, कानिफनाथ, जालिंदरनाथ, जो नवनाथ थे वो।
हाँ, हाँ, हाँ। नाथ जितने भी नाथ शब्द जो आते हैं ना, ये सारे बौद्ध भिक्षुओं के ही नाम होते हैं। ये भले ही इसमें से देखिए अ, हम लोग क्यों कहते हैं कि जो अ, ये अ, आप कह सकते हैं कि जो बौद्ध मार्गी हैं, उसके ही लोग धीरे-धीरे परिवर्तित होके ब्राह्मणवादी बन गए, बहुत सारे लोग और ब्राह्मणिकल सिस्टम का हिस्सा बन गए।
हाँ। हाँ।
लेकिन जो उनकी आइडेंटिटी, उनका जो नाम रखने का तरीका, वो चीज़ अभी ऐज़ इट इज़ है, उससे अभी आप पकड़ सकते हैं। कुछ लोगों ने तो भयंकर घोटाला करके अपने को बदल लिया, नया-नया वो जनरेट कर लिया, गोत्र जनरेट कर लिया, कुछ लोगों ने अपने अ, सरनेम बना लिए दुबे, चौबे, छब्बे, नब्बे, दीक्षित, फ़ीक्षित, शिक्षित, क्या-क्या बना लिए। लेकिन जो नाथ नाम है ना, नाथ जोड़ने की, वो वो लोग अभी आप देखेंगे सर मुड़ा के रहते हैं, पूरा सर क्लीन शेव करके रखेंगे।
हाँ। हम्म हम्म, हाँ।
तो बौद्धिस्टों की ही वो परंपरा है, वो अपना अ, अंश नहीं भूल पाए हैं।
हाँ हाँ।
भले ही ब्राह्मणवादियों की तरह बने हों या जो भी बने हों, अपना अस्तित्व कहीं न कहीं उनमें ज़िंदा है, वो चीज़।
हाँ।
तो ट्रांसफ़ॉर्मेशन का ये रूप है।
वो क्या।
हाँ, ट्रांसफ़ॉर्मेशन का ये रूप है कि कैसे ये लोग ट्रांसफ़ॉर्म हुए हैं, धीरे-धीरे।
हाँ। हाँ, तो ये जो होली का त्योहार म- बन जाता है ना अभी, तो पाँच दिन में वो रंग पंचमी आती है, तब तक ये होली को ऐसे पानी की प्रदक्षिणा मारते रहते हैं।
हुँ।
उसके बाद वो होली की जो राख होती है ना, ऐश, वो बाद में कूड़े में फेंक देते हैं।
हुँ, हुँ।
और रंग पंचमी को इधर कानिफनाथ की यात्रा होती है, पाथर्डी तालुका है इधर
ओके।
महाराष्ट्र में। तो वह यात्रा होती है उसके बाद।
हुँ, हुँ, हुँ।
इसलिए मैंने पूछा कि आपको शायद ज्यादा मालूम है, तो आप कोई इस पे कोई प्रोग्राम करेंगे। तो उसमें क्या है, उसी ग्रंथ में भी यही लिखा है सर कि आ, इसका वी- <laughs> नहीं क्या वो वीर्यपतन का, इसका वीर्यपतन हुआ, उसका वीर्यपतन हुआ, तो फिर इसका जन्म हुआ, उसका जन्म हुआ, ऐसा कुछ बहुत कुछ लिखा है उसमें।
ओके। हुँ, हुँ, हुँ।
मैं पढ़ता हूँ, खाली वही ग्रंथ पढ़ा है मैंने, बाकी कुछ नहीं पढ़ा, बाकी ग्रंथ नहीं पढ़े मैंने।
अच्छा। हुँ, हुँ, हुँ।
ये तो आप लोगों को इम्पोर्टेंट अगर अच्छा, ओके, ओके।
तो यही कुछ ऐसी डाउट्स थे।
ठीक है ठीक है आपका और आप लोग जो है कोई अच्छी अगर पीडीएफ हो जो हिंदी या इंग्लिश में हो तो आप लोग शेयर कर सकते हैं।
हाँ।
ठीक है ना? उसको हम लोग काम करेंगे और शेयर करने के लिए आप मेल कर सकते हैं, इंस्टा पे भी आप भेज सकते हैं, इंस्टा मैसेंजर के थ्रू जुड़ सकते हैं।
सर वो शेयर कैसे करेंगे?
और भी बहुत स
नहीं, खाली मैं यूट्यूब पे ही ईमेल क्या रहेगा आपको?
नहीं तो यूट्यूब ईमेल आईडी ईमेल आईडी आप sciencejourney 01 पे भेजिए ना, sciencejourney 01@gmail.com। उस पे आप भेज दीजिए।
Okay okay, science journey zero one.
हाँ।
Okay sir, okay sir, ठीक है, thank you sir, thank you very much.
हुँ। चलें, Okay, okay. अच्छा, यहाँ पे बी सिंह टुडू लिखते हैं, एस जे सर आपका नॉलेज एंड प्रेजेंटेशन का मैं बहुत कदर करता हूँ, really big fan of you. जी, बहुत शुक्रिया, मैं आप सभी का शुक्रिया अदा करता हूँ, मैं आप सभी का फ़ैन हूँ। बिल्कुल भी आप इसमें ऐसा ना सोचें। अच्छा चलिए, इसके बाद से श्रवण जी आए हुए हैं, इनसे कुछ बातें लेते हैं और कई साथी और भी देर से आए हुए हैं, सबको समय मिलेगा, थोड़ा-सा वेट करें। जी श्रवण जी, बोलें।
जी जय भीम सर कैसे हो?
हुँ, जय भीम। बढ़िया है जी, आप बताएँ, आपकी डबल साउंड आ रही है।
हाँ मैं बोल लेता हूँ आप बाद में उसका उत्तर दे देना।
हुँ, बोलें।
तो सर एक तो निवेदन ये था आपसे कि ट्रांजैक्शन को थोड़ा आसान बनाया जाए क्योंकि कुछ लोग तो ट्रांजैक्शन कर देते हैं जैसे वो इंटरनेशनल डेबिट कार्ड से वगैरह इस तरह से लेकिन बहुत सारे लोग नहीं कर पाते। हम लोग क्या है बार बार ट्राई करते हैं एक घंटे बाद वो जो अमाउंट है वो रिटर्न हो जाता है अपने खाते के अंदर। अब दूसरी दूसरी बात सर ये है मैं कह के निकल जाऊंगा और बाद में यूट्यूब पे जाके आपको सुनूंगा। दूसरी बात यह है कि बुद्धिज्म के बारे में अगर कोई किसी की शंका हो किसी को कुछ पूछना हो या उस पर कुछ बातें करनी हो तो बहुत आसान शब्दों में बहुत आसान भाषा में डॉक्टर भिक्खु करुणाशील राहुल जो वैज्ञानिक चिंतन और धम्म को बहुत आसानी से लोगों को समझाते हैं लाखों लोगों को उन्होंने धम्म समझाया है। तो आ, मेरा सुझाव है कि अगर आप कभी उनको समय दे तो मैं ये चाहता हूँ क्योंकि आसान भाषा में किसी बात को आसान भाषा में लोगों तक पहुंचाना लोगों की भाषा तक ये बहुत बड़ी बात होती है। Thank you sir मुझे ये दो ही बातें कहनी थी आप इनको एक्सप्लेन करें और मैं यूट्यूब पे जाकर सुन लूंगा। Thank you sir.
Ji, okay, okay Shravan जी। बिल्कुल आपने जो सजेशन दिया है तो मेरे पास कोई भी ऐसा वो नहीं है अ, माध्यम जो मैं उनसे कांटेक्ट कर सकूँ। पर बहरहाल मैं उनको इनविटेशन देता हूँ ओपनली और मैं तो चाहता हूँ कि कोई भी व्यक्ति हो, एक्स वाई ज़ेड कोई भी व्यक्ति हो, अगर वो आते हैं, कतई मत सोचे कि आप लोग कि आप यहाँ पे आएंगे या आपको इनविटेशन नहीं दिया गया। ये ओपन इनविटेशन है, आप कोई भी आए बिल्कुल प्रेम से यहाँ पे आपको हम लोग हमेशा के लिए आमंत्रित हैं। आप आएँ, अपनी बात रखें, जितना समय चाहिए हम लोग समय देंगे। और अगर अ, कुछ कम्युनिकेशन सोर्स हो तो आप अगर बताएंगे तो भी हम लोग इनवाइट कर सकते हैं, क्योंकि किसी की भी बात सुनने में हमें ऐतराज़ नहीं है। अगर कोई अनसाइंटिफिक बातें होगी उस पे हम लोगों के ज़रूर प्रश्न होंगे, लेकिन अगर कोई भी रेशनल रूप से या रेशनैलिटी की बातें कर रहे हैं या साइंटिफिक बातें हैं तो हम लोगों को उस पर ऐतराज़ नहीं है, हम सभी सुनने को तैयार हैं, सबकी बातें सुनने को तैयार हैं। जी जी श्रवण जी।
सर मैं मैं उस पे मेल पे डिटेल भेजूं क्या आपको मेल पे थोड़ा?
हाँ हाँ, वैसा कर दीजिए, वैसा कर दीजिए।
कैसे? Science journey zero one.
हम्म हम्म, ये टेम्पररी है लेकिन आप उस पर भेज देंगे तो रिसीव हो जाएगा। चलिए।
हाँ मैं उस पर भेज दूंगा, आप उस पर रिसीव कर लेना, डिटेल भेज दूंगा उनकी सारी।
हम्म हम्म
और आप अ, देख लेना sciencejourney जीरो वन। ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक, बहुत धन्यवाद।
हम्म,
और वो ट्रांजैक्शन वाला भी, ट्रांजैक्शन वाला बताना सर थोड़ा।
ओके ओके। अच्छा, वो वो मैं बताता हूँ आपको। देखिए ट्रांजैक्शन में क्या है ना कि आ, एक तो लोग सुपर चैट करते हैं, सुपर स्टिकर करते हैं, अच्छी बात है, काफ़ी अच्छी बात है और उससे सपोर्ट तो मिलता ही मिलता है। आ, जो Patreon का जो पेज है ना, उस पे जुड़ना सीखना पड़ेगा आप सभी को भी, थोड़ा सा कष्ट उठाना पड़ेगा, क्योंकि Patreon पेज क्या है कि उस पर आप हमेशा ही जुड़े रहेंगे मुझसे, Patreon से। और यूट्यूब क्या है कि यूट्यूब पे आप मेंबरशिप पे हैं या ये हैं, यूट्यूब से ही आप जुड़े हैं। Patreon पे आप मुझे इसके अलावे भी एक अलग प्लेटफॉर्म से जुड़े रहेंगे, तो दो प्लेटफॉर्म हमारा होगा। बाय the way आगे भी कभी चैनल खोलना हुआ या कोई चीज़ आप लोगों को अर्ली एक्सेस देना होगा तो Patreon के मा, माध्यम से हम दे देते हैं। Patreon का पेज जो है ना वो लिंक रहता है डिस्क्रिप्शन, हर लेटेस्ट वीडियो के डिस्क्रिप्शन में रहता है। लिंक को क्लिक करना है, उसमें से कोई एक आपको चूज करना है जो मेंबरशिप आप चाहते हैं कि जिसमें आप सूटेबल हो, उसको आप क्लिक करेंगे। एक ईमेल आईडी पूछता है, ईमेल आईडी से आप लॉगिन कर लीजिएगा। एक कोई भी ईमेल आईडी जो आपको सूटेबल लगे या नया आप बनाना चाहे नया बना सकते हैं, उससे आप जुड़ सकते हैं। और फिर जो है पेमेंट में जो इंटरनेशनल कार्ड की बात आती है ना, कोई इंटरनेशनल कार्ड नहीं है, आपका ही जो क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड होता है वही इस्तेमाल होता है उसमें। और उसमें जो है बस यही अंतर होता है कि जो आरबीआई है ना, उसने नियम इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन ऑफ कर रखा है। लेकिन आप जानते हैं कि आप कोई भी परचेज करेंगे, जैसे गूगल से कुछ परचेज करना हो, कोई ऐप परचेज करना हो, तो भी आप नहीं कर पाएंगे अगर इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन आपका ऑफ है तो। तो इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन ऑन करवाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है या कोई रिस्क नहीं है। ऐसा इसलिए किया गया था कि कहीं पे अगर किसी का ऑन है तो लगातार किसी का पैसा लगातार कट रहा था, तो शायद आरबीआई ने ऐसा नियम बनाया। लेकिन उसमें उतना रिस्क नहीं है जितना लोग सोचते हैं कि इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन ऑन हो जाएगा तो कुछ ज़्यादा सिक्योरिटी की दिक्कत होगी, वैसा कुछ नहीं है। आप जब पेमेंट करेंगे तभी पेमेंट होगा, ये चीज़ याद रखिएगा। तो वही चीज़ है। तो मैं यही कहता हूँ कि आप लोग जो यहाँ पे मेम्बरशिप लेते हैं चैनल पे या फिर सुपर चैट, सुपर स्टिकर करते हैं, वो काफ़ी अच्छा है। लेकिन सबसे जो बेस्ट तरीका है मुझे लगता है कि अगर सपोर्ट आप लोग और चाहते हैं करना तो Patreon का मेम्बरशिप ज़रूर लीजिए। जी, शुक्रिया श्रवण जी।
थैंक यू, बहुत बहुत thank you.
ओके, अच्छा यहाँ पे जो है अतुल मंडल जो हैं वो कुछ लिखते हैं, औरत अच्छी हो या बुरी, दर्द उसको भी उतना होगा जितना आपको जिंदा जलाने पर होगा। किसी औरत को जिंदा जलाना उत्सव नहीं हो सकता। हाँ, बिल्कुल सही कहा है अतुल मंडल जी आपने। ये बिल्कुल सही बात है कि और अच्छी हो या बुरी, किसी को जला के खुशी मनाना ये कौन सा पर, पर्व है? मतलब इतना तो मुझे लगता है कि विदेशों में देखा गया कि ईसाई जो थे उन्होंने भी खूब विच हंटिंग की है। ये जो जादू टोना का आरोप लगा के औरतों को खूब जलाए हैं, जिंदा जलाए हैं। लेकिन उन लोगों ने भी तो अब अब तो नहीं देखा जा रहा है कि किसी औरत का पुतला या कुछ चीज़ जला के जश्न मना रहे हों। तो दोस्तों एक चीज़ जो है ना, आपको ये चीज़ देखना पड़ेगा कि <clears throat> किसी भी औरत को चाहे अच्छी हो या बुरी हो, उसको जलाकर हम लोग खुशियाँ नहीं मना सकते। बहुत ही एक अमानवीय प्रथा है ये। जिनको नहीं समझ में आ रहा है ना, उनको समझना पड़ेगा। अमित जी यहाँ लिख रहे हैं कि Rational World एक डेमो वीडियो बना देते हैं सर लोगों की हेल्प के लिए कि Patreon मेम्बरशिप कैसे लें। हाँ बिल्कुल, इसको बनाते हैं, एक मैं वीडियो प्रयास करूंगा कैसे आप लोग हम मुझसे जुड़ सकते हैं और कैसे जो है, बहुत सारे लोगों को तो ये नहीं पता होता है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं ना, जब लाइव चलता है तो उनको ये तक नहीं पता होता है कि चैट सेक्शन में कैसे आना है। वो वीडियो पूरा देखते हैं और नीचे कमेंट खोजते हैं कि वहाँ पे मैं कमेंट कर सकूँ। फिर वो लौट जाते हैं, फिर मुझे वो करेंगे, कहीं कमेंट करेंगे, मैसेज करेंगे कि आपका कमेंट ही नहीं दिख रहा था, पूरा लाइव मैंने देखा, पता नहीं आप लोग कहाँ लिंक देते हो, कहाँ बात करते हो, मुझे तो कुछ नहीं दिख रहा था। तो ऐसे बहुत से साथी हैं, उन सबको हम लोगों को जागरूक करना होगा और बताना होगा कि कैसे क्या होता है। तो एक वीडियो इस पर बनाऊंगा मैं, बनाते हैं इस पर एक वीडियो। जी। अच्छा, इस पे जो है दिलीप शुरुआदे जी कुछ लिखते हैं, बाबा का समाज गरीब है लेकिन स्वाभिमानी है। हाँ बिल्कुल दिलीप सुरवादे जी, बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा जी, और कौन आए हैं? कोई डिबेट के लिए आ रहे हैं क्या?
आए भाई, कोई डिबेट के लिए हो तो आए। अच्छा, मनोज जया आए हुए हैं, चलिए इनसे कुछ बातें ले लेते हैं। बताएँ मनोज जी, क्या कहना चाहते हैं?
Good evening sir.
हाँ, good evening.
Manoj Joiya from Patiala Punjab.
Okay, okay, okay.
हाँ सर, काफ़ी टाइम से स्ट्रीमिंग आपकी देख रहे हैं, अ, का, काफ़ी नई चीज़ें पता चल रही हैं।
जी।
अ, मैं पॉइंट पे आऊँगा कि मुझे अ, कुछ किताबें आप नोट करवा सकते हैं या कोई स्ट्रीम बता सकते हैं अ, जिसको फॉलो करके हम जो एक्चुअल हिस्ट्री है हमारी, क्योंकि जो यूनिवर्सिटीज़ में स्कूल्स में चल रही हैं बुक्स वो करप्टेड बुक्स मानी जाती हैं वैसे हमारी तरफ से।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो जो आप बात करते हैं या आप खोज के लाते हैं वो बुक्स अगर पता चल सकें, क्योंकि पंजाब एरिया में थोड़ी इस तरह की बुक्स ना रेस्ट ऑफ इंडिया से, बिहार से, दिल्ली से थोड़ी कम मिलती हैं, या ऑनलाइन हो तो ऑनलाइन भी मंगवा लेंगे। तो यहाँ वही मिलती हैं जो यूनिवर्सिटीज या एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से होती हैं।
हुँ, हुँ।
ठीक है, तो जितनी भी बुक्स हैं यूपीएससी के लिए सजेस्ट की जाती हैं वो भी, उनमें भी मिक्स मिक्सचर बहुत है। तो करप्ट करप्शन मतलब करप्ट बुक्स बोलूँगा उनको।
हुँ।
तो अगर आप सजेस्ट कर सकें स्ट्रीम में या फिर कोई प्रीवियस स्ट्रीम हो, अ, एक तो ये क्वेश्चन था सर। और सेकंड जो आपकी स्ट्रीम्स में अ, काफ़ी टाइम से देख रहा हूँ, उसमें एक दो सजेशन थे मेरे, वो मैं ऑनलाइन नहीं बताना चाहता, तो आप अ, मुझे मेल भी बता दो, मुझे मेल आईडी या तो आप लिख दीजिए यहाँ पे, अ, या आपकी उसमें अ, कहाँ अवेलेबल हो सकते हैं ये बता दीजिए, मैं मेल कर दूँगा।
ओके, मेल कर दीजिएगा। आप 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 जो है ना अभी 1 मिनट 1 मिनट, आपकी ना बैकग्राउंड साउंड बहुत ज़्यादा आ रही है, मैं आपको बता देता हूँ। अभी जो है 3 घंटे 29 मिनट हुआ है ना, आप जस्ट 3 घंटे वाली पे देखिएगा, वहाँ पे ईमेल आईडी कई बार बताई गई है, ठीक है ना? आप इसको रिपीट करके एक बार देखिएगा, अभी कुछ देर पहले ही ईमेल आईडी बताई गई है, वो हालाँकि टेम्पररी है, लेकिन आप उस पर तब तक भेज सकते हैं जब तक है। ठीक है, ओके।
अ, कि अ, क्या मैं एंजॉय कर सकता हूँ इसको, होली को? तो आपका ये आंसर अ, का, काफ़ी लोग जो है ना फॉलो कर सकते हैं और दे सकते हैं कि आप धूम्रपान और वाइन का आपने जैसे ड्रिंक का ब- बताया कि वो, वो भी इंजॉय के लिए अगर आप अ, आप इंजॉय के लिए करना चाहते हो तो ये अच्छा अच्छा मतलब कि इस तरह की एग्जाम्पल बहुत कम मिलती हैं जो अगले को दिल को भी छू जाए और वो छोड़ भी सकते हैं ये चीज़। और एक बेटी आई थी, उसने बोला कि मैं मेरे पेरेंट्स नहीं मानते, मानते या घर वाले जो ये फॉलो कर रहे हैं अभी हिंदुइज्म को या जो भी है। तो उसमें ये है कि घर हमारे पंजाब पंजाब में बोलता है घर दा जोगी जोगड़ा बाहर दा जोगी सिद्ध, कि बाहर के जो जोगी होते हैं ना वही सिद्ध माने जाते हैं। तो अगर घर के नहीं मानते तो जो लोग हमें फॉलो करते हैं या हमारी नेचर से या हम हम जो व्यवहार उनके साथ करते हैं उ- उसको फॉलो कर करके ये चीज़ें छोड़ते हैं, तो वो अगर एक महीने में या एक साल में एक आदमी भी सुधरता है तो बहुत बड़ी बात होगी। Thank you.
Hmm, hmm, ji, okay, okay, शुक्रिया, शुक्रिया मनोज जी आपका। और अ, मनोज जी मैं अ, जल्द ही एक वीडियो भी रिलीज़ करूँगा कि अ, 10 बुक का मैं बताऊँगा कि वो कौन सी 10 बुकें हैं जिनको हर भारतीय को पढ़ना चाहिए। इस पर मैं एक वीडियो ज़रूर लॉन्च करूँगा, मे बी हो सकता है साइंस जर्नी पर लॉन्च करूँ और उस पर जैसा कि मैंने बताया भी कि उस पे अब अ, फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी स्क्रिप्टेड वीडियोज़ की। अच्छा, चलिए और कौन आए हुए हैं? और हम्म, एस्ट्रो न्यूज़ आए हुए हैं, चलिए इनसे थोड़ी बातें करते हैं। बताएँ एस्ट्रो न्यूज़ क्या कहना चाहते हैं?
हाँ, नमस्कार सर।
हुँ, नमस्कार।
हाँ, कैसे हैं आप?
जी, बढ़िया है, बताएँ।
हाँ, तो आज हम अ, जो
एस्ट्रो न्यूज़ आप कहीं भी गए थे, कहाँ गए थे, ये हमें नहीं पता है। आप जो है दूसरे का यहाँ पे नाम क्यों लेते हैं, मुझे ये नहीं समझ में आता है। आप अपनी बात कहिए ना, आप कहाँ गए थे, खाने गए थे, पीने गए थे, क्या करने गए थे, उससे हमको क्या मतलब है? आपको अगर मुझसे कुछ प्रश्न है तो वो पूछ लीजिए, आपको कोई दिक्कत है, कोई प्रश्न है, वो पूछ लीजिए। आप कहीं भी गए थे उससे हम लोगों को यहाँ बताने की क्या ज़रूरत है? आगे रखें, किसी का आपको वो करने की ज़रूरत नहीं है, आप अपनी बात रखें यहाँ पे। जी। बोलें।
हाँ सर, इसके लिए माफी चाहता हूँ, सॉरी सर। हाँ, तो हमारा एक प्रश्न है जो हम बहुत दिन से ढूंढ रहा हूँ कि नाथ पंथ कहाँ से आया है ये मालूम नहीं। सतानंद जी महाराज के पास भी हम प्रश्न किया थे, वो उन्होंने भी कोई जवाब नहीं दिया है। मैंने उसके बारे में कुछ हिस्टोरिकल आपको करना चाहिए वीडियो। हम लोग जानने के लिए बहुत ही उत्सुक है, बहुत बहुत दिन से हम आपको देख रहे हैं, तो इसलिए।
किसी को प्रॉब्लम आ रही है आपके बैकग्राउंड में?
Sorry sir.
अच्छा ठीक है, आप थोड़ा-सा कंफर्टेबल हो जाइए, तब फिर आइए, ठीक है ना? थोड़ा-सा कुछ बैकग्राउंड प्रॉब्लम मुझे दिख रही है। बहरहाल जो आपने पूछा है तो उस पे हम लोग काम करेंगे, उस पे आने भी वाली है, आगे उस पर बातें भी आएँगी। और साथियों मैं आप लोगों से भी कहता हूँ कि आपके प्रश्न हो वो मुझसे पूछा कीजिए, डिबेट करना है वो मुझे भी, कौन क्या कर रहा है, कौन कहाँ कूद रहा है, फान रहा है, उससे हमें क्या मतलब है। चलें। तो जब आप ठीक हो जाएँ तो मैसेज कर दीजिएगा प्राइवेट चैट में, तो फिर मैं आपको ले लूँगा। अच्छा यहाँ पे पुनीत सोनकर आपका डिवाइस नॉट कनेक्टेड है। पुनीत सोनकर अपना डिवाइस कनेक्ट करके आएँ।
अच्छा जी, लॉजिकली आए हैं, चलिए इनको लेते हैं। बताएँ लॉजिकली क्या कहना चाहते हैं?
अ, नमस्कार जी अ, जय भीम। मैं आपका ज़्यादा समय नहीं लूँगा।
जी, जी, जय भीम।
हाँ सर जी, बस मैंने किसी से एक छोटा सा प्रश्न पूछा था, उन्होंने मेरे को चैट से ही निकाल दिया। मैं किसी का नाम नहीं लूँगा। मैंने बस ये पूछा था कि अगर बुद्ध के ग्रंथों में इतना पाखंड है, भारत को खराब कर दिया, तो एक फिल्म निर्माता ने चैनल चला रखा है I am Buddha नाम से, एक फिल्म बनाई है, बुद्धा नाम यूज कर रखा है, और हमारे प्रधानमंत्री बुद्धा का क्या नाम क्यों लेते विदेश जाके?
जी, बोलिए। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
बस छोटी सी प्रश्न था भाई, हर जगह बुद्धा ही बुद्धा क्यों, सब कोई बुद्धा का नाम यूज कर रहे हैं? जब इतना पाखंड बढ़ा हुआ है, इतना उसमें मतलब अंधविश्वास है, तो सब कोई बुद्धा का नाम यूज क्यों यूज कर रहे हैं? तो ये पूछा तो उन्होंने मेरे को बता दिया कि आप तीर चला रहे हो, आप आप, आप वामपंथी हो, आप बुद्धिस्ट हो, आप ये हो वो हो, और फट से चैट से निकाल दिया मेरे को। और दोबारा चैट में जुड़ा तो मेरी आवाज से ही डर जाते हैं, जैसे ही मैं मेरी आवाज सुनते हैं वैसे ही वो फट से रिमूव दबा देते हैं बटन।
<laughs> आपने तो हँसी दिला दी मुझे।
मतलब मेरी मेरी आवाज से ऐसे घबराते हैं।
<laughs> आपने तो हँसी दिला दी मुझे।
नहीं सर, मैंने मैं वो मतलब वो मेरी आवाज थोड़ी अलग है ना, वो वो पता नहीं उन्होंने पूरी पूरी चैट ही बंद कर दी, दो मिनट तक पूरा चैट ही साइलेंट हो गया था।
<laughs> हुँ, हुँ। अच्छा।
मैंने इतना मैं प्रेम से बात कर, कोई अपशब्द यूज नहीं करे, प्रेम से मैं उनको कह दिया कि मेरा बातों का जवाब देना है तो दे देना, नहीं तो आप बोल देना मेरा खारिज कर देना, या प्रश्न को इरेलीवेंट बता देना, इनवैलिड कर देना, कुछ भी बोल देना, आपकी मर्जी, आपका प्लेटफॉर्म है।
<chuckles>
फट से आवाज मेरी सुनी नहीं कि फट से रिमूव।
मतलब कोई है जो आपसे सहम गया है, आप यही कहना चाहते हैं।
बिल्कुल। अब आप मैं आपको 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 उनकी रिकॉर्डिंग करके दिखाऊँगा तो वो उनके पास जवाब नहीं है, वो वो बस इतना घबरा जाते, मतलब क्वेश्चन तो वो उनको मेरी आवाज सुनते ही कांप जाते हैं वो।
<laughs>
आपको कल भी वो मतलब एक बार तो मेरे को जोड़ने को उनका ध्यान आ गया ना, मेरा नाम लॉजिकली मेरा नाम ले लिया कि हाँ इनको जोड़ता हूँ, फिर उसको याद आ गया होगा मेरा।
अच्छा जी। हुँ, हुँ।
फिर दो घंटे तक स्ट्रीम में था, दो घंटे तक जोड़ा ही नहीं, पूरी दुनिया को जोड़ लिया, मेरे को जोड़ा ही नहीं। और मैं दो घंटे तक वेट करता रहा, तीन चार दिन पहले की बात है।
हुँ, हुँ।
क्वेश्चन तो और भी है, मतलब बस आपका बस बीस सेकंड का समय लूँगा। जैसे कईयों को भरोसा नहीं है कि मतलब हिंदुस्तान आए कि नहीं आए।
जी, जी।
एक छोटी सी बात बताना चाहता हूँ। आज के टाइम पे सबसे बड़ा राइटर माना जाता है युवाल नोआ हरारे, ठीक है, और उसकी किताब पूरी दुनिया पढ़ती है, पूरी दुनिया रिकमेंड करती है उसकी किताब।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
उसका अगर किसी को विदे, वो विदेशी है और बहुत शक्तिशाली देश से आता है, उसका वीडियो देख लीजिए, आप लिखेंगे युवाल नोआ हरारे और विपसना।
हुँ। हुँ। सेपियंस सेपियंस वर्ल्ड उसका वर्ल्ड बेस्ट ब अ, सेलिंग बुक है उसका।
हाँ सिर्फ ना, हाँ मतलब पूरी दुनिया उसका एक बेस्ट सेलिंग बुक है और राइटर ही बेस्ट सेलिंग आज के टाइम पे, कोई छोटा मोटा राइटर नहीं है सारी दुनिया। और उसका होमोडेनियस और ट्वेंटी फर्स्ट लेसन फॉर ट्वेंटी तीनों किताब आई है।
हुँ, हुँ।
वो ये कह रहा है उसके बुक ने उसको, उसने अपनी बुक को डेडिकेट करा है विपसना को। वो वीडियो जाके देख लीजिए, वो अपने कह रहा है कि अगर विपसना ना करता, मैं अठारह साल से विपसना कर रहा हूँ, मैं दो दो महीने के सेशंस करता हूँ, अगर मैं विपसना ना करता तो मैं ये बुक नहीं लिख पाता, तीनों बुक।
हुँ। हुँ।
और पूरे मानवता की इसमें इतिहास दे रखा है उसने।
हुँ।
बुक के बाहर तो डेडिकेट कर ही रखा है विपसना को, अंदर भी विपसना का उसने मेडिटेशन का पूरा उसको क्रेडिट दे रखा है उसने। और वो कोई किसी को शक होना कि मतलब ह्वेनसांग आया, चाइना से लोग आए कि नहीं आए, क्या करा नहीं करा इतना, तो आज के दिन यूट्यूब में देख लीजिए, इतना बड़ा राइटर, पूरी दुनिया उसको मानती है, वो कह रहा है कि विपसना बहुत साइंटिफिक चीज है, अच्छी चीज है, और इसमें कुछ वो नहीं है, कुछ वो अंधविश्वास कुछ नहीं है, ये बस आपकी वास्तविकता तो देखो आप, आप देखो।
हुँ।
और उसने दो महीना अठारह साल से, अठारह साल के बीस साल से कर रहा है वो, दो दो महीने का सेशन करता है वो। तो किसी को शक होना
मतलब आप ये कह रहे हैं मतलब आप ये कह रहे हैं कि वो हमें बता रहे हैं कि अ, मंदिर के भीतर बैठी हुई मूर्ति हाथ में त्रिशूल और तलवार लेकर बहुत शक्तिशाली है, जो लेके बैठी हुई थी और मुगल और अंग्रेज़ आके यहाँ पे कूट के चले गए, शासन करके।
जी जी
और वो सारी शक्ति लेके मंदिर के भीतर ही बैठी हुई थी। वो हमें बता रहे हैं कि अब कौन आया, कौन नहीं गया, वो बताएँगे हमें।
ना ना और
<laughs>
ना, एक छोटा सा प्रश्न है वो तो, अगर उनका कोई कोई सुन रहा होता है, बहुत छोटा सा प्रश्न है कि वो मैंने उसमें प्रश्न पूछा था कि भाई कृष्ण जी अपनी बहन को तो बचाने आ गए
<chuckles> हाँ, हाँ। हुँ। हुँ।
दरबार में, वो बोला कि ये तो अधर्म की पराकाष्ठा थी। मैंने उनसे पूछना चाहता हूँ कि कृष्ण जी डेली निधिवन में आते हैं, डेली रासलीला रचाने आते हैं, तो एक दिन क्या कश्मीर में नहीं जा सकते थे बहन बेटियों के बचाने? वहाँ क्या धर्म की पराकाष्ठा नहीं हुई, या पराकाष्ठा होनी बाकी थी कश्मीर में उन्नीस सौ नब्बे में, या उनको कुछ और चाहिए था जो कि तब अपनी बहन को बचाने आ गए और कश्मीरियों को बचाने नहीं आए?
हुँ।
और निधिवन में डेली आते हैं वो, रासलीला रचाने डेली आते हैं, तो एक दिन कश्मीर चले जाते, क्या हो जाता उनको, रासलीला कैंसिल कर देते एक दिन।
हुँ, हुँ। <laughs> सही बात है। <chuckles> एक्चुअल में जब एग्ज़ैक्टली तभी तो आपने लॉजिकली लिखा है ना, ये जब आप लॉजिकल प्रश्न उठाएँगे तो कि नस तो दबेगी, नस दबेगी तो फिर भागेंगे ही भागेंगे लोग।
हाँ
सवाल का जवाब थोड़े ही देना है लोगों को। <chuckles> चलें, चलें ओके, ओके लॉजिकली।
हाँ सर, हाँ सर, एक एक एडवाइस जो आप बुक मैंने देखा खाली आपका ही चैनल नहीं, सारे जैसे जो किताब जो लोग किताब नहीं पढ़ते ना उनको बहुत वो रहता है कौन सी किताब पढ़े। एक आ, कुकू एफएम आया है, उसमें दो सौ रुपये में साल भर तक पढ़ सकते हैं।
हुँ, हुँ।
तो बाई चांस आप जो बुक रिकमेंड करेंगे, बाई चांस वो अगर कुकू एफएम में निकल जाए ना, तो आप बहुत सस्ते में लोग किताब सुन सकते हैं, तो उससे लोग ज्यादा प्रेरित होंगे बजाय कि अलग अलग किताब खरीदने के और हजारों रुपए लगाने के।
हुँ, हुँ।
दो सौ रुपये में वो सारी किताब पढ़ लेंगे। सेपियंस भी है उसके अंदर, होमोडियस भी है।
हाँ, ओ ओके, ओके। बहुत बहुत अच्छा बहुत अच्छी बात।
ओके, धन्यवाद जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
हुँ, धन्यवाद।
चलें, चलें। अच्छा, तो ये अच्छी बात है, जो भी हमारे कॉलर्स आते हैं और कुछ खूबसूरत इन्फॉर्मेशन देकर जाते हैं। मैं चाहता हूँ आप सभी से भी कि आप सभी का भी इस चैनल पे पार्टिसिपेशन होना चाहिए। आप सभी को आप सभी का ये चैनल है। आप सबका चैनल है, आप सब अपनी आवाज़ यहाँ पे बुलंद कर सकते हैं, आप सबके लिए इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ हैं, आप सभी आ सकते हैं, जो भी आपके अगल-बगल में घटनाएँ घट रही हैं या कोई ऐसा इन्फॉर्मेशन जो आप शेयर करना चाहते हैं, ज़रूर जुड़ें, 3 से 5 मिनट समय ले सकते हैं, उसको बेहतर प्रस्तुति करें, अच्छे अगर पीपीटी वगैरह बना सकते हैं, वो भी बना के आप प्रस्तुत करें, ये काफ़ी अच्छा रहेगा इसमें। अच्छा चलें देखें और कोई आया हुआ है क्या? डिबेट के लिए कोई दिखाई नहीं दे रहा। हुँ, विवेक आए हुए हैं, इनसे थोड़ी बातें करते हैं। बताएँ विवेक क्या कहना चाहते हैं?
नमस्कार सर।
हुँ, हुँ, नमस्कार।
सर मेरे कुछ क्वेश्चन है उसके जवाब चाहिए थे मुझे।
अच्छा, पूछें।
आ, सर मैं ये कहना चाहता हूँ अ, मैंने कहीं सुना था फेसबुक पे कि 2024 में दूसरा संविधान लागू हो जाएगा।
हुँ, हुँ।
क्या ऐसा हो सकता है?
नहीं, नहीं, दूसरा संविधान कैसे लागू हो जाएगा जी?
नहीं वहाँ पे बोला था ये कि ये बोला था कि संविधान बन चुका है रेडी है और 2024
किसने बोला था? किसने किसने बोला था?
अरे कुछ कोई था बोल रहा था आप ही तो कहते हो नाम वगैरह नहीं लिए- लेना है।
हाँ, तो कोई कोई बात नहीं, ह मैं ये मना करता हूँ कि किसी चैनल वगैरह का नाम लेने की ज़रूरत नहीं है। आप जो है एक फॉर्मल वे में बोल सकते हैं कि कहाँ से ये इन्फॉर्मेशन आई है, इस तरह की चीज़ है, ठीक है ना? तो ठीक है, कहीं से भी किसी ने कहा ये पॉसिबल ही नहीं हो सकता है। संविधान बनाने में कितना समय लगा था, याद है? 2 साल कितने महीने लगे थे? और कोई ये सोचे कि संविधान जो है ये बना के इनको संविधान बना के किसी को पेश करना होता तो उसी समय संविधान बना के पेश किए होते ना, आज थोड़े कोई कुछ कर पाएगा। ये डेमोक्रेटिक कंट्री है ना, इसमें इस तरह की अफ़वाहें लोग इसी तरह उड़ाते रहते हैं। लोग ऐसा भी अफ़वाह उड़ाते रहते हैं कि मनुस्मृति की सरकार बन गई, मनुस्मृति की ये बन गई, वो बन गई, मनुस्मृति लागू हो गया या लागू हो जाएगा, इस तरह की भी अफ़वाहें चलते रहती हैं।
तो
तो इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है। बहेलिया जाल बिछाता है, लेकिन आपको फँसना नहीं है, याद रखिएगा।
हाँ
आपको जो है मुकाबला करना है, फँसना नहीं है।
हाँ सर।
हुँ।
आ, सर एक बात और बताओ जैसे कि आ, वो उस दिन आप किताब पे डिबेट कर रहे थे पूर्व क्षत्रिय कौन थे ठीक है?
हुँ।
तो उसमें पूर्व क्षत्रियों में जो ठाकुर समाज वाले हैं वो भी हैं शामिल या ओबीसी वाले हैं गुर्जर जाट जो ओबीसी वाले हैं वो हैं पूर्व क्षत्रिय या फिर ये ठाकुर बोलते हैं वो है?
हुँ, हुँ।
देखिए, भारत में जातियों का इतिहास में भीतर घुसेंगे गहराई से ना तो बहुत ज़्यादा मोड़ है उसमें, बहुत ज़्यादा मोड़ है। आप नहीं कह सकते हैं पार्टिकुलरली कि ये जाति जो है कौन विदेशी है, कौन देसी है। बहुत ज़्यादा उसमें डिफरेंस है। हम एक मोटा-मोटी आइडिया लगाते हैं कि भारत के बहुत से ऐसे आज राजपूत कहे जाते हैं, जो आज से 500-700 साल पहले, हज़ार साल पहले एससी-एसटी जो आज का है, उस समुदाय का हिस्सा थे वो। किसी कारणवश किसी समय में वो लोग आज अ, के जो तथाकथित राजपूत बन गए या इस तरह की चीज़ें बन गए या वो राजा बन गए या कुछ चीज़ों में शामिल हो गए। कुछ लोग उस चीज़ को बरकरार रखें, कुछ लोगों ने नहीं बरकरार रखा, ये भी हुआ है। ये भी हुआ है कि बाहर से भी कुछ लोग आए हैं। देखिए, बाहर से कोई आता है ना, तो ये कभी मुद्दा नहीं था कि वो क्या है। ये तो कुछ लोगों ने बना दिया ना कि क्षत्रिय है, वैश्य है, शूद्र है, ये है, इस कास्ट का है, उस जाति का है, तब लोग देखने लगे। अच्छा इस जाति का नहीं है तो फिर किसका है? अच्छा विदेशी है, अच्छा, अच्छा। अच्छा ये कहाँ से है? ये कौन-सी जाति का है? तो यहाँ से ना भेदभाव बढ़ता है। आप अमेरिका में जब जाएँगे, अमेरिका में वहाँ आपसे कोई वहाँ आपसे कोई पूछेगा कि आप किस अ, जाति के हैं?
हाँ सर। नहीं सर।
नहीं पूछेगा। तो वहाँ पे आप देखेंगे कि बहुत सारे सीईओ जो है वो भारत के लोग को बना देता है, सुंदर पिचाई को बना दिया था कि नहीं? इसी तरह से भारत के और भी जो लोग हैं उनको वो सब मौका देते हैं।
हाँ सर।
यहाँ से आप देखें कि अ, कल्पना चावला हों अ, या फिर और भी लोग थे, राकेश शर्मा हैं और भी बहुत सारे लोग हैं, तो इन सबको मौका जो है बाहर पे मिला है, लेकिन हमने कितने अमेरिकियों को मौका दिया है? हमने कितने अमेरिकियों को अपने यहाँ किसी अच्छे पोस्ट पे बैठाया है? कभी बैठाया है हमने? या किसी दूसरे देश के लोगों को बैठाया है?
नहीं बैठा है।
नहीं बैठाया ना, तो हमारी मेंटालिटी में गड़बड़ी है ना। क्योंकि हमारे यहाँ हम दूसरों के यहाँ जाकर उनका वर्चस्व तो लेना चाहते हैं, लेकिन हमें अपने यहाँ किसी दूसरे के देने में फटने लगती है।
हाँ सर।
तो हमें ना ये समझना होगा कि ये मेंटालिटी हम लोगों को किसने पकड़ाई है। प्राचीन काल में ग्लोबलाइज़ेशन था तभी तो बौद्ध मार्गी पूरी दुनिया में पहुँचे ना ग्लोबलाइज़ेशन के। उनको मतलब ही नहीं था कौन किस जाति का क्या है, ये है, वो है, सब लोग एक समान। जो वसुधैव कुटुंबकम की बात आती है, वो वास्तव में बौद्ध मार्गियों ने अ, वो कर रखी थी, अपना रखी थी। उनको नहीं मतलब था। जिनको दिक्कत थी ना, उन्होंने तो समुद्र पार नहीं करने दिया, इससे पाप लग जाएगा। ये मत कर, इससे पाप लग जाएगा, इसे ऐसे टट्टी मत कर, ऐसे मुँह इधर करके कर, कान में जनेऊ लगा के अ, मूत मूता कर नहीं तो ये हो जाएगा। तो तो इससे आप समझ सकते हैं कि ये वो लोग हैं जिनको दिक्कतें होती हैं, जिनको नहीं दिक्कत है उसको कोई मतलब नहीं है।
<laughs>
अमेरिका आगे बढ़ रहा है, इतना तेज़ी से आगे बढ़ रहा है, उसको कभी जात-पात की चिंता है? नहीं है ना। ये धीरे-धीरे घुसेंगे, जाति अपनी घुसेड़ेंगे, जैसे भारत में किए थे, भारत में बौद्ध मार्ग था, खूब तेज़ी से आगे बढ़ रहा था, उसको चिंता ही नहीं थी, कौन विदेशी आया, कौन आया, कुछ लोग आए, बसे, घुसे अ, करते-करते धीरे-धीरे कुछ समय बाद कब्ज़ा कर लिया। अमेरिका में भी वही हाल ना हो जाए फ फ्यूचर में, ब्रिटेन में वही हाल ना हो जाए, धीरे-धीरे यहाँ से शिफ्ट होते रहें कुछ लोग, जाके वहाँ पे भी दुबे, मिश्रा, चौबे, नब्बे, छब्बे, तिब्बे करते रहें, करते-करते कुछ समय बीत जाएगा, धीरे-धीरे वहाँ के टॉप पोज़ीशन पे पहुँचते रहेंगे, पहुँचने के बाद से कभी कब्ज़ा कर लेंगे, वहाँ जातिवाद बैठा के बैठ जाएँगे बस के। तो हालाँकि ये सब बहुत ही दूर की बात है, सोचने वाली बहुत दूर की बात है, लेकिन आप इस चीज़ को समझें कि किसको इस बात की चिंता है, कौन देसी है, कौन विदेशी है।
अ, स- अ, सर अ, वो तो सही है अ, जैसे कि टाइम इंडिया न्यूज ने जो पेपर अ, जारी किया था, ठीक है, उसमें उसने क्लियरली लिखा है कि जो अपर कास्ट है, ठीक है, ये यूरेशियन है, उस क्लियरली उस न्यूज़पेपर में अभी भी न्यूज़पेपर है ना, न्यूज़पेपर की पीडीएफ है मेरे पास, उसमें क्लियरली बोल रहा है वो।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हाँ, तो ये है ना, ये तो डीएनए से प्रमाणित है ना। ये डीएनए से प्रमाणित है कि भारत में लोग जो हैं बाहर से आए हैं, सिर्फ़ भारत में नहीं प्रमाणित है, अमेरिका में भी प्रमाणित है ना।
हाँ।
अमेरिका में भी सब कहाँ के हैं? अमेरिका में जो मूल निवासी हैं, वहाँ के मूल निवासियों के अलावा आप जाके देखो ना ब्रिटेन के सब भरे पड़े हैं, फ्रांस के भरे पड़े हैं, सब जो हैं क- दूसरे-दूसरे जितने भी देश हैं ना, हर देश से वहाँ घुस-घुस के बैठे हुए हैं, वही सब सारे कब्ज़ा किए हुए हैं। वहाँ के मूल निवासियों को तो बहुत बाद में अधिकार दिया गया, वो भी गृह युद्ध छिड़ गया था, गृह युद्ध कर दिया था उन लोगों ने, ब्लैक एंड व्हाइट का, तब जाके धीरे-धीरे उनको वो दिया गया, अधिकार अ, मिल पाया उन लोगों ने। तो पूरे दुनिया में हर जगह जो है ना देसी-विदेशी हर जगह हैं, ये कांसेप्ट नहीं है। ए, दरअसल लोगों को इसलिए उठाना पड़ गया देसी-विदेशी का कांसेप्ट क्योंकि उसने इतना जातिवाद फैला दिया कि लोगों के समझ में आ गया ये बात कि यार ये करता ऐसा क्यों है? तब पता चला कि खुद ही विदेशी है इसीलिए ऐसा करता है। बस लोगों ने हाइलाइटेड करना शुरू कर दिया।
<laughs>
<chuckles> तो ये चक्कर है। ठीक है विवेक जी, ओके।
ठीक है सर।
ओके, चलें। अच्छा, वासुदेवा आए हुए हैं, इनसे बातें करते हैं। बताएँ वासुदेवा क्या कहना चाहते हैं? माइक अनम्यूट करें। वासुदेवा अपनी माइक अनम्यूट करें।
Hello hello hello.
हाँ, बोलें, बोलें।
सर एक्चुअली मैं सोया था, उधर कान में हेडफोन लगा के।
आप सो जाइए आप सो जाइए।
नहीं नहीं नहीं।
नहीं, नहीं, आप सो जाइए।
नहीं सर नहीं।
आपकी आवाज़ पहचान गया मैं, आज आपसे कोई बात नहीं करूँगा मैं।
आ, सर क्या हुआ?
नहीं, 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 आप आते हैं, आप जो है 3-4 क्वेश्चन पूछते हैं, समय खराब करेंगे मेरा, इसलिए आज मैं कोई बात नहीं करने वाला।
नहीं सर नहीं सर सर मेरा मेरा क्वेश्चंस मतलब वो जो थे वो क्वेश्चंस मतलब मेरे क्वेश्चंस थे कि मैं कंफ्यूजन था, ठीक है, मैं कंफ्यूजन क्लियर करता हूँ, मैं वो क्लियर हो जाता हूँ, ठीक है।
हुँ। हुँ।
अब मेरे पास आंसर तो नहीं है ना ही बुक है पढ़ने के लिए। अब रिसोर्सेज जो है, सोर्सेज है जो आप ही हो मेरे गुरु, जो मैं समझ रहा हूँ, तो आप ही से मैं सब क्लियर करूँगा ना सर, मैं कहाँ जाऊँगा किसी के पास मेरे क्वेश्चंस को क्लियर करने के लिए।
अच्छा।
तो ये जो थी,
हाँ, ठीक है, आप जज़- जज़्बाती वाला खेल ना खेलें, पूछें, पूछें क्या पूछना है?
नहीं कसम से सर, कसम से अभी मैं ना कब से वेट कर रहा था, बट सोचा अभी कमर में दर्द हो रहा था, मैंने नीचे कुछ पड़ा था हेडफोन लगा के, बट जैसे अपना नाम सुना अ, तो मैं फटाक से उठ के अभी यहाँ पे आया हूँ। कब से एक घंटे से सुन रहा हूँ सर, मैं पागल जैसे सुनता हम लोग, तो ऐसा थोड़ी है कुछ।
हुँ, हुँ। चलें, चलें, पूछें, पूछें। एक ही क्वेश्चन लूँगा मैं आज।
हाँ चलिए कोई बात नहीं सर, कोई बात नहीं।
हुँ।
अ, मैंने ये अ, एक पढ़ा है, अ, एक सेकंड सर, अ, मैंने वीडियो देखा था, उसमें ये देखा है कि हेलोडियस पिलर जो है वो अ, ए, एक वन वन थ्री मतलब एक सौ तेरह बीसी में सेंट्रल इंडिया में बना है, ठीक है।
हुँ। हुँ।
और वो समथिंग वन सेकेंड अलेक्जेंडर ने ढूंढा था 1800 में, ठीक है।
हुँ।
और वो जो पिलर है उस पे वासुदेवा समथिंग कुछ तो अ, वासुदेवा का है, गरुड़ा का ये ये है, कृष्णा का समथिंग कुछ तो उस पे है। तो एक अकरा सौ, सॉरी अकरा सौ नहीं, एक सौ तेरह, एक सौ तेरह में जो बीसी में बना हुआ है वासुदेवा कृष्णा का वहां पर सबूत है या या स्क्रिप्चर में जो कुछ लिखा है वो कहाँ तक सच है, या वो हो उसी का है या किसी और का है?
नो। नहीं, वो पूरा पूरी तरह से फेक न्यूज़ है, इस पर तो मैंने कई बार बता चुका हूँ ना।
अच्छा, ओके, नहीं मुझे नहीं पता था।
इसको मैं अच्छा, इ- इसको मैं ना कई बार स्ट्रीम में दिखा भी चुका हूँ, हेलोडोरियस का।
हम्म
अगर क्लिप कट करके अगर नहीं दिखाया है, तो मैं उसको क्लिप कट करके दिखा दूँगा।
हम्म
वो पूरी तरह से जो है ना, वो बौद्ध मार्गियों का है।
हम्म
हेलोडेरियस जो है ना वो बैक्टीरियन था। और जो बैक्टीरिया से आया हुआ था भारत में, बैक्टीरिया में उस समय ईसा से 200 साल पहले पूरा बुद्धिस्ट गढ़ था वो जगह।
हम्म हम्म
मिनांडर जो था ना मिनांडर, उसके ही समय का था समकक्ष, वो बुद्धिस्ट बन गया था।
हम्म हम्म, हम्म।
तो हेलोडेरियस जो है ये भारत में आया अ, देखिए जिस जगह पे आया, उस जगह पे उस समय बुद्धिस्ट राजा थे।
आप ये सोचिए कि किसी बुद्धिस्ट राजा के से मिलने आया, भद्रशील थे और उस जगह पे ईसा से 200 साल पहले वो आया है ना सतना मध्य प्रदेश, बेसनगर बेसनगर में। तो उस जगह पे आपको चारों बगल केवल बुद्धिस्टों के ही स्तूप-स्तूप मिलेंगे या बुद्धिस्टों के ही महाविहार मिलेंगे वहाँ पे, पूरा का जगह ही बुद्धिस्टों से घिरा हुआ है। तो वो एक खुद ही बुद्धिस्ट जगह से आया था, दूसरी बुद्धिस्ट जगह पे आया था और दोनों के ही जो हाँ, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं?
हेलो
नहीं, आपकी आवाज़ नहीं आ रही है।
हेलो सर, वॉइस चली गई।
मैं इसका क- कोई बात नहीं, मैं ना आपको वॉइस कट करके अ, जो इसका क्लिप है ना, जो मैंने बना रखा है ऑलरेडी, वो क्लिप कट करके ना शेयर कर दूँगा।
ओके
ठीक है।
जी सर, जी thank you sir. And सर हाँ सर, मुझे क्लास सॉरी बोलना था सर, मैंने आपको परेशान किया होगा शायद।
चलें, इस पर मैंने बहुत बार बताया है। हुँ।
मेरे घर में ना चार दिन के लिए एक ब्राह्मण दोस्त था, ब्राह्मण दोस्त था।
नहीं, कोई कोई नहीं। अच्छा।
उस टाइम पे ना मैं उन मतलब उनको दिखाया ये आपका स्ट्रीम, तो गुस्सा हो गए थे। तो उनके कुछ क्वेश्चन थे उस टाइम पे, अमित सर भी थे तब, उस टाइम पे उनके सामने मैंने क्वेश्चंस पूछे थे।
हुँ।
तो वहाँ उस टाइम पे मुझे बहुत ज्यादा गिल्टी लगा कि आपके साथ मैं ऐसे बात कर रहा हूँ, because मेरे साथ में चार दिन के लिए वो आए थे, कल रात को चले गए।
अच्छा।
सो उसके लिए I am really sorry.
उनको डायरेक्ट उनको डायरेक्ट आप जुड़वाते ना, उनको डाय- डायरेक्ट
नहीं नहीं, वो उस टाइम पे नहीं नहीं बोला उन्होंने, बोला कि नहीं ये फर्जी ऐसा वैसा। मैं बोला सर सुनो तो देखो तो लिंक शेयर की, तो वो बोले कि नहीं।
हुँ।
फिर उस टाइम पे मुझे पता चला कि कश्यप समथिंग कुछ तो होता है, बहुत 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 चीजें उन्होंने बताया मुझे। फिर उसी को क्वेश्चंस करके मैंने अमित सर और आपको पूछे थे। तो उस टाइम पे मुझे बहुत ज्यादा गिल्टी लगा कि मैं ये उनके सामने, वो जो मेरा दोस्त है उनके सामने मैं कन्फेस भी नहीं कर सकता था कि मैं बहुत बड़ा लाइक फैन हूँ साइंस जर्नी सर का।
कोई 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 बात नहीं कोई बात नहीं।
तो हाँ,
चलें चलें, ओके वासुदेवा, ठीक है।
थैंक यू सर. नहीं सर, मेरा नाम हैकर है, मैं हैकर नाम से रहता हूँ, वासुदेव मैं बस रैंडमली चेंज करता रहता हूँ।
अच्छा। अच्छा, ठीक है ठीक है, हैकर, चलें, ओके।
Thank you sir, thank.
अच्छा, राजेश कुमार आए हैं, चलिए इनसे कुछ बातें ले लेते हैं। बताएँ राजेश जी क्या कहना चाहते हैं?
हेलो।
हाँ, हाँ, बोलें।
सर दो सेकंड दीजिएगा, मैं थोड़ा बाहर निकल जाऊँ, मेरे घर वाले सारे सो चुके हैं। दो मिनट सर।
अच्छा, ओके। हुँ, हुँ।
सबसे पहले सर जय भीम आप सबको।
हुँ, हुँ, जय भीम।
सर मैं आ, पहले से ही आपसे जुड़ चुका हूँ। आ, मैं पंजाब रीजन से हूँ और जहाँ पर मैं रहता हूँ तो यहाँ पर आ, गुरुओं की धरती माना जाता है इसको।
ओके।
तो बचपन बचपन से सर हम आ, भगवान को मानते थे सर।
अच्छा। हुँ, हुँ।
तो मैं मैं जैसे ही आपसे जुड़ा हूँ तो <clears throat> उसके बाद से मेरा थोड़ा रुझान अ, थोड़ा सा ना <clears throat> भगवान से पीछे हट गया है, तो मैं आस्था से बिछड़ गया हूँ।
हम्म हम्म।
लेकिन जैसे कुछ बातें हैं, जैसे अ, अपने अ, गुरु नानक देव जी हैं, उनकी कुछ बातें हैं, जैसे गुरु रविदास जी हैं, उनकी कुछ बातें हैं, तो वो जो हैं वो मेरे को मतलब अ, सम, मैं समझ नहीं पाता हूँ कि कैसे उससे निकलूं। जैसे वो मतलब एक नूर को वो पूजते थे, जैसे अ, गुरु नानक देव जी की एक पंक्ति है, अवर अल्लाह नूर खुदाया कुदरत दे सब बंदे, एक नूर से जब सब जग उजरिया कौन भले को मंदे। तो वो एक स- मतलब कि एक ऐसे परमात्मा का मतलब कि वो आ- आह्वान करते हैं कि हम एक ही भगवान के बच्चे हैं सब, जिनसे हम अ, मत उत्पन्न हुए हैं, तो हमें कोई भी बुरा नहीं है, हमें कोई भी अच्छा नहीं है, मतलब सब अच्छे हैं, कोई बुरा नहीं है, ये मतलब वो ये कहना चाहते हैं। तो मेरे को ये समझ नहीं अ, मैं ये समझ नहीं पाता कि वो कैसे स- अ, स्प- वो मतलब गलत होंगे क्या, उनको नहीं पता होगा कि भगवान नहीं है, मैं ये नहीं समझ पाता हूँ सर।
नहीं राजेश कुमार जी, ये मुद्दा नहीं है कि पहले वाले लोग या बीच के लोग कैसे अपनी ज़िंदगी गुजारे, कैसे संघर्ष किए और वो कुछ पॉइंट्स को समझ पाए कि नहीं समझ पाए। कोई भी इंसान परफेक्ट थोड़ा ही होता है। आप ये बताइए कि अगर कोई हमारे गुरु हैं या हमारे जो कोई प्राचीन काल के कोई भी हों, क्या वो सभी लोग जो न्यूटन आइंस्टीन खोज कर पाए, गैलीलियो जो दे पाए, ये सब काम कर पाए?
जी।
किया उनने अपने अलग-अलग संदर्भ में किया, सबकी अपनी अपनी देन है।
जी।
लेकिन आज जो मॉडर्न साइंस पहुँचा है, इस तरह का तो चीज़ें नहीं ना क्रिएट कर पाए। तो इससे ये भी पता चलता है कि कुछ चीज़ें समय के अनुसार भी बदलती हैं और भौगोलिक परिवेश, ग्लोबलाइजेशन क्या होता है, आइंस्टीन और न्यूटन क्यों इतना एम्पायर खड़ा कर पाए? क्योंकि उसके पहले जो है गैलीलियो ने कुर्बानी दी, उससे पहले जो है और भी लोगों, जियोर्डानो ब्रूनो ने कुर्बानी दी। तो कुछ ना कुछ चीजें जो है, अच्छा गुरु गोविंद सिंह जी तलवार उठा लिए लड़ने के लिए, क्यों?
जी।
क्योंकि उससे पहले कई गुरुओं ने कुर्बानी दी, उनके पिताजी को का- मार डाला गया बुलाकर, हैं वहाँ पे।
हाँ जी।
तो आप देखिए कि कहीं ना कहीं कोई चेंज जो होता है, सबसे ज्यादा चेंज जो सिख मार्ग में वो तो दसम गुरु ने किया है।
बिल्कुल सर।
दसम गुरु ने किया। तो चेंज होता है। क्या अब कोई कहे कि क्या जो बात अ, गुरु गोविंद सिंह जी जो समझे हैं वो बात गुरु नानक देव जी नहीं जानते थे कि यार पहली बार में ही मैं पकड़ा दूँ, ऐसी जरूरत ही ना पड़े कि हमारे बाल बच्चों हमारे बाद के गुरुओं को कोई मार दे, पहले से ही पकड़े रहेंगे, पहले से ही स- लड़ेंगे। तो हम इसका ब्लेम नहीं कर सकते हैं किसी को कि दसम गुरु ने ही क्यों परिवर्तन किया, पहले गुरु ने ही क्यों नहीं किया।
बिल्कुल।
तो कुछ चीजें जो है ना वो समय के अनुसार बदलती हैं और हम मानव की प्रवृत्ति होती है कि बच्चा जो होता है ना हम उसको एक्सेप्ट करते हैं, बच्चे को खिलाते हैं, कूदते हैं उसके साथ, बच्चा बड़ा होता है उसको भी एक्सेप्ट करते हैं और भी बड़ा होता है, हम भी बूढ़े होते जाते हैं, बच्चा जवान होते जाता है। कभी अपने समय में हम जवान होते हैं, हमारे पिता बूढ़े होते हैं, कभी समय में हम बूढ़े होंगे, हमारा बच्चा जवान होगा और सबको हमको एक्सेप्ट करना है। उन्होंने भी हमें एक्सेप्ट किया है, जीवन परिवर्तनशील है और तरह-तरह के विचार आते हैं। हमारे बचपन में अलग विचार थे, बड़े हुए अलग विचार हुए हैं, बूढ़े होंगे अलग विचार होंगे। तो इन सब का सामंजस्य हम खुद ही बदलते हैं। शीशे में हम खुद को देखते हैं तो वो भी से सेकंड के 10वें, 100वें हिस्से पीछे का दिखाता है, पास्ट दिखाता है वो हमें। तब तक हम उतना नया बन चुके होते हैं, जवान हो चुके होते हैं उतना। तो जीवन परिवर्तनशील है, पास्ट में क्या हुआ, किसने एक्सेप्ट किया, नहीं किया। आज जब हम आज जब हमारे पास है अपॉर्चुनिटी, हम चीज़ों को देख रहे हैं, समझ रहे हैं, तो हमें आगे बढ़ना है। अगर हम नहीं आगे बढ़ेंगे ना, तो जो कैलेंडर होता है ना, जो समय होता है ना, वो हमें पीछे छोड़ देगा। वो समय कहता है समय कहता है कि पहले गुरु से पहले गुरु से 10वें गुरु में के बीच में भी अंतर था।
जी सर।
जब इतना अंतर था तो 10वें गुरु से आज मॉडर्न साइंस के अनुसार जो देश चल रहा है, यहाँ पे भी कुछ अंतर है। तो हमें लगातार परिवर्तन अ, करते रहना है। आइकन्स जो है हमारे गुरुओं ने जो दिया है, उन आइकन्स को हम याद रखें ना, वो तो हमारी सामाजिक सभ्यताओं में काम आएगी ना। गुरुओं ने हमें क्या सीख दी, सहनशील बनाया, कहा कि दूसरों की सेवा करो, परोपकार करो, इस तरह की बातें कही। तो उन सबको हमें याद रखना है, लेकिन आगे भी बढ़ते रहना है, रुकना नहीं है। समझे ना? रुकना नहीं है। जी।
और सर एक क्वेश्चन, जी एक क्वेश्चन एक और है मेरा।
जी, राजेश जी।
सर जैसे मैं ना चमत्कारों में विश्वास नहीं रखता, तो हम हमारे पंजाब के इतिहास में एक ऐसा किस्सा है कि बाबा दीप सिंह जी थे, तो उनका शीश कट गया था जंग के दौरान।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो उन्होंने एक शपथ ली हुई थी कि जब तक मैं अपना शीश गोल्डन टेम्पल के दर पर मतलब झुका नहीं देता, तब तक मैं हार नहीं मानूँगा, तब तक मैं लड़ूँगा।
हुँ, हुँ।
तो इन मतलब बाय चांस उनका सर कट जाता है, उन्होंने जब लड़ाई चल रही थी तो उस दौरान उनका सर कट गया। तो उन्होंने अपना अपने हाथ पर सर रख कर और दूसरे हाथ से तलवार चलाकर उन्होंने तब तक अ, लड़ाई की जब तक वो, वो उसके दर्द पर तक नहीं पहुँच पाए, उन्होंने तब तक लड़ाई की। तो सर ये बात मेरे को मतलब जस्ट मेरे को समझ नहीं आती, ये मतलब सच होगा या झूठ होगा सर, ये कैसे मतलब?
नहीं, ये तो आप भी समझ सकते हैं। अगर मैं आपसे ही पूछूँ यही सेम सवाल कि किसी ने दावा किया है किसी व्यक्ति ने, आपका क्या जवाब होगा?
सर मैं म- वही तो कह रहा हूँ मेरी मतलब कि जो मेरी तर्कशील सोच है वो तो ये कहती है ये हो नहीं सकता।
हाँ, एग्ज़ैक्टली बस बस वही चीज़ है वही चीज़ है।
लेकिन
जब आपकी तर्क शक्ति ये कह रही है कि ऐसा नहीं हो सकता है, तो पूरे दुनिया में भी ऐसा नहीं हुआ है कहीं पे। आप बहुत सारे हॉलीवुड की फ़िल्मों में दिखाएँगे ना, उसमें आप दिखाएँगे कि सर कट गया है फिर भी हाथ भाँज रहा है, तलवार भाँज रहा है। पद्मावत में दिखा दिया ना, फिर भी भाँज रहा है।
हाँ जी।
कई जगह पे जो है हाथ भाँज रहे हैं तब भी। तो वो अपने नायकों को महान दिखाने के लिए, अति शूरवीर दिखाने के लिए जो उनके अनुयायी होते हैं, वो ऐसी बातें करते हैं। हमेशा अनुयायी जो है अपने महापुरुषों के लिए ऐसी बातें करते हैं, ये याद रखिएगा। क्योंकि महापुरुष अ, नहीं है ना अपनी गवाही देने के लिए या वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं हुई है, कोई आँखों देखा हाल नहीं है। जो वहाँ से कुछ बचे होंगे, वो आके वीरता की गाथा सुना रहे होंगे कि हम लोग खूब लड़े, बाबा साहब ने ऐसा किया, वैसा किया, लोगों में जुनून भरने के लिए, जोश भरने के लिए।
जी।
कई बार तो इतनी गाथाएँ गा दी जाती थीं कि जो ज- सैनिक होते थे उनमें जोश भर जाए। उन्हें लगे कि अरे हम भी बाबा साहब की तरह बहादुर हैं, चलो लड़ते हैं। तो ये चीज़ें होती हैं।
जी।
हाँ, बस इनका इतना ही महत्व है। चलें Rajesh ji, okay।
Thank you so much sir.
Hmm, thank you. अच्छा, जिन साथियों से बात हो रही है ना, वो थोड़ा खाली करते जाएँ। तुषार आए हुए हैं, चलिए इनसे थोड़ी बातें ले लेते हैं। जी, तुषार बताएँ।
जय भीम सर, जय भीम सर।
हुँ, जय भीम। हुँ, हुँ।
सर मैं बहुत साल से आपकी वीडियो देख रहा हूँ, एक दो साल से हो गए।
जी।
तो मुझे मतलब सर कोई डिबेट विबेट नहीं करना है, मतलब बस डिस्कशन करने है, कुछ बातें बताना है। तो सर मैं छत्तीसगढ़ से हूँ।
ओके। हुँ, हुँ।
तो छत्तीसगढ़ में जब मतलब आप जैसे दिखाते रहते हैं ना अपने वीडियो में कि बुद्ध विहार थे पुराने, है ना, उनका ब्राह्मणाइजेशन हुआ, मतलब बुद्ध की मूर्ति जो थी उसमें चोला वगैरह लगा के ये सब बनाया गया।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो ऐसे मतलब बहुत सारे ऐसे छत्तीसगढ़ में भी मंदिर है हमारे, है ना। तो मतलब मैंने उसकी फोटो वोटो बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे मैं आपको बताता हूँ, जैसे बिलासपुर शहर है एक छत्तीसगढ़ में, तो वहाँ अ, महामाया टेंपल है, उसके पास एक रतनपुर करके है, वहाँ महामाया टेंपल है।
जी। हुँ, हुँ।
और वहाँ जो है जैसे बुद्ध की माँ थी महामाया, तो उनके नाम पे है वो, और वहाँ बुद्ध की मूर्ति है अंदर, उसकी भी मेरे पास फोटोज वगैरह है।
हुँ, हुँ। हुँ।
और फिर उसके पास एक मल्हार वहाँ पे है, वहाँ पे डिंडेश्वरी मंदिर है, उसकी भी मैं, मतलब मेरे मैंने अभी रखा हूँ, अगर आप बोलेंगे तो मैं आपको दिखा दूंगा फोटोज शेयर करके।
हुँ। ओके, ओके। आप ज़रूर ज़रूर शेयर करें। आज तो ख़ैर थोड़ा टाइम कम है, तो अगर आप शेयर करेंगे पीडीएफ बनाए होंगे?
जी मेल सर आप, हाँ पूरा फोल्डर बनाया हूँ सर, मतलब जितना छत्तीसगढ़ में सारा है बुद्धिज्म का जितना केंद्र है, जैसे मैं तो
अच्छा, तो आप आप एक काम करिएगा एक काम कीजिएगा, नेक्स्ट टाइम आप जुड़िएगा ना तो उसको पीडीएफ आप इससे भी डायरेक्ट शेयर कर सकते हैं।
हाँ।
अ, जहाँ से आप जुड़े हैं ना, वहाँ से भी डायरेक्ट शेयर कर सकते हैं या उसका लिंक अगर कुछ हो, तो वो आप यहाँ पर
लिंक नहीं है मतलब सर मैं खुद ट्रैवल किया हूँ ना इधर उधर, तो मैंने पूरी फोटोज खींच के रखा हूँ, मतलब आपको एक्सप्लेन करना था, बहुत सारी चीजें हैं।
अच्छा, ओके। हुँ।
Okay, okay.
तो थोड़ा टाइम लग जाएगा इस
तो आप एक काम करें, आप इसके लिए ना थोड़ा-सा समय लेके 1 दिन 5-10 मिनट समय लेके अलग से इसको प्रेज़ेंट करें मेरे पे, ठीक है ना?
जी स जी स जी सर, ठीक है, ठीक है।
हाँ।
ठीक है सर।
आप संडे को ही संडे को ही आ जाइए ना, संडे को आप आगे से Rational World पे ही होगा ना स्ट्रीम?
ओके। हाँ, हाँ सर। जी सर, ठीक है।
ठीक है ना? तो आप आएँ उसमें हाँ, हाँ, ओके।
नेक्स्ट संडे आ जाऊँगा। Okay sir, thanks.
ठीक है, ठीक है तो सर चलें। अच्छा सी शीतल प्रसाद मौर्य आपका डिवाइस नॉट कनेक्टेड है, अपना माइक ऑन करें, नहीं तो आप नहीं बात कर पाएँगे। भूषण जाधव आपका भी डिवाइस नॉट कनेक्टेड है, आप माइक ऑन करें, नहीं तो नहीं बात कर पाएँगे। स्टूडेंट 9 आए हुए हैं, चलिए इनसे बातें करते हैं। बताएँ स्टूडेंट 9 क्या कहना चाहते हैं?
जय भीम सर।
अच्छा ओके, जय भीम जय भीम। आप तो काफ़ी देर से थे।
जी सर।
तो आप अगर नाम जो है ना 1 मिनट बैकग्राउंड साउंड आ रहा है आपका।
जी।
हाँ, अब ठीक हुआ है। आप नाम आप लोग बता दिए करें ना महिला कैंडिडेट हैं, मैंने बता भी रखा है कि जो महिला कैंडिडेट होंगी उनको मैं प्रेफ़रेंस दूँगा। ठीक है ना? तो आप लोग बताना चाहिए आपको। चलिए बताएँ, okay. Background sound background sound आ रहा है।
जी सर।
ऐसा लग रहा है हवा
सर मैं जातिवाद
नहीं, हवा वगैरह का झोंका या कुछ ऐसा आ रहा है, इलेक इलेक्ट्रिक साउंड ज़्यादा आ रहा है।
ठीक है सर, दो मिनट।
ओके। अच्छा जी, तो और भी कोई साथी हो तो आप लोग प्रश्न भी पूछ सकते हैं।
हेलो।
हाँ, हाँ, बोलें।
सर मैं जातिवाद पर कुछ बात करना चाहती हूँ।
जी, बोलते जाएँ। जी।
सर हमारे देश में जो जातिवाद है वो अभी भी खत्म नहीं हुआ है और अ, इ- इसे त्योहारों कीर्तन वगैरह में से अ, बढ़ावा मिलता है।
हुँ, हुँ।
सर हमारी सोसाइटी में एक ब्राह्मण रहते हैं।
ओके।
तो सर उनके यहाँ पर एक अंजीर का झाड़ था।
हुँ, हुँ।
हेलो।
ओके। हाँ, हाँ, मैं हाँ, मैं सुन रहा हूँ, आप सुनाएँ आपका एक्चुअली बीच में साउंड आ रहा है ना, बैकग्राउंड साउंड। कुछ इलेक्ट्रिकल टाइप का साउंड आ रहा है। घड़-घड़, घड़-घड़ जैसा तो इसलिए मैं शांत हूँ। देखिए अभी भी आ रहा है, बहुत ज़्यादा आ रहा है।
हाँ तो सर एससी कास्ट के जो बच्चे हैं तो वो अंजीर तोड़ते थे उनके झाड़ पर से। तो उन्होंने झाड़ को कट कर दिया।
ओके।
तो सर आप इस पर कुछ बोले।
<chuckles> अब इस पर हम क्या देखिए 1 मिनट। ये आपका बैकग्राउंड साउंड क्यों आ रहा है? मैं नहीं समझ पा रहा हूँ। पीछे से काफ़ी ज़्यादा बैकग्राउंड साउंड आ रहा है। ख़ैर मैं बोलता हूँ। देखिए, अब कोई अ, कोई पेड़ लगाया है और कोई बच्चे पेड़ तोड़ रहे हैं, तो वो पेड़ काट ही काट दिया कि भैया मैं भी नहीं खाऊँगा, तुम भी नहीं खाओगे। तो द्वेष है, हालाँकि <chuckles> बेचारे ने लगाया है पेड़ तो नहीं करना चाहिए, दूसरे बच्चों को भी नहीं करना चाहिए। ये तो कोई भी बंदा पेड़ लगाएगा तो वो तो यही सोचेगा ना कि मैं पेड़ लगाया हूँ तो मैं पेड़ का लाभ लूँ। तो ख़ैर काट दिया ये चीज़ समझ में नहीं आ रही है कि क्या सोच के उन्होंने पेड़ को ही कट कर दिया। ये चीज़ थोड़ी-सी वो है विचारणीय है। जी।
सर ओम प्रकाश वाल्मीकि की एक कृति है जूठन,
हुँ, हुँ।
आप इस पर भी वीडियो बनाइए ना।
ठीक है, मैं देखूँगा पहले। 1 मिनट ये आप आप नेक्स्ट टाइम थोड़ा-सा सही करके आएँ, बहुत ज़्यादा बैकग्राउंड आता है ना तो फिर कुछ समझ में आता नहीं है। मैं उसको देखूँगा, जूठन देखूँगा मैं और उसके बाद से ही तो ये क्या कृति जो है बुक के रूप में अवेलेबल है, पीडीएफ अवेलेबल है?
जी सर, बुक भी है और पीडीएफ भी है।
अच्छा, ठीक है, ठीक है, मैं देखूँगा तो फिर मैं इस पर जो है अ, ज़रूर बनाऊँगा। ओके, ठीक है स्टूडेंट 9। चलें, ओके। अच्छा, पुनीत सोनकर आ गए हैं, इनसे बातें करते हैं। जी, पुनीत जी बताएँ।
हाँ सर, नमो बुद्धाय, जय भीम।
हुँ, हुँ। नमो बुद्धाय, जय भीम।
सर पहले मैं आपको ढेर सारी मंगल कामनाएँ देना चाहता हूँ कि आप इतना साहसी वर्क इस विषम परिस्थिति में कर रहे हैं, इसके लिए आपको बहुत बहुत साधुवाद, ढेर सारी मंगल कामनाएँ सर।
जी, बहुत शुक्रिया आपका।
अ, सर मेरा क्वेश्चन ये था सर कि अभी तक तो जैसे अ, ये होली अ, लोग मना रहे हैं, एक स्त्री को जल, जला करके होली मनाया जाता है और इसी पर चर्चा हो रही है।
हुँ।
और जैसे मैं वाराणसी यूपी में रहता हूँ
हुँ, हुँ। ओके।
और यहाँ पे यहाँ पे बहुत धूमधाम से होली मनाई जाती है, holikadahan किया जाता है, फिर अ, रंग होली, रंग होली में वही फुहड़ता, कीचड़पन ये सब होता है। तो <clears throat> जैसे सर बहुजन समाज S C S T O B C के हंड्रेड परसेंट लोगों में से बस एक परसेंट लोग हैं जो कि holikadahan और होली त्योहार नहीं मनाते हैं।
okay.
नाइन्टी नाइन परसेंट लोग अभी भी बड़े धूमधाम से अपने जो है हमारे समाज की जो महिला थी उनकी उनके बलात्कार, उनके साथ जो अन्याय हुआ उसके ऊपर मतलब <clears throat> खुशी मनाते हैं, त्योहार मनाते हैं। तो सर मे- मेरा कहने का अ, प्रश्न ये था कि अ, जैसे इसका समाधान क्या होगा, कैसे समाधान निकाला जा सकता है, कैसे अपने लोगों को समझाया जा सकता है, कैसे जो है अ, उनको अ, अपने असली पर्व के बारे में बताया जा सकता है। इस बारे में सर मैं चाहूँगा कि आप प्रकाश डालें।
जी, देखिए पुनीत सोनकर जी, आप एक चीज़ समझें, किस किसी भी भीड़ को किसी भी भीड़ को हैंडल करने के लिए आपके पास क्या तरीके होते हैं?
जी।
कोई भी लोग हैं, उनको हैंडल करने के लिए, समझाने के लिए या उन पर अपनी विचारधारा आपके पॉइंट पर लोग चलें, इसके करने के लिए क्या पॉइंट होते हैं? आपने कभी इस पे गौर किया है?
जी। सर अ, मुझे तो जैसा ये लगता है कि अ, एक व्हाट्सएप पे पीडीएफ शेयर होता है, हिंदू धर्म का गोपनीय दस्तावेज।
हाँ, तो ए हुँ।
उस दस्तावेज का अ, मतलब टारगेट ये होता है कि जब से देश आजाद हुआ है, बाबा साहब ने कहा है कि <clears throat> हमारा देश आजाद हुआ है और ये आजाद सही मायने में नहीं हुआ, ये सत्ता का हस्तांतरण है।
अच्छा। हुँ, हुँ।
सत्ता का हस्तांतरण अंग्रेजों द्वारा ब्राह्मणों को हुआ है।
हुँ।
तो जब से देश आजाद हुआ तब से जो है सत्ता ब्राह्मणों के हाथ में थी, और जब जब उनके हाथ में थी तो <clears throat> सारी चीजें उनके पास थी, और इन्होंने उसका बहुत अच्छे तरीके से अपने धर्म के प्रचार प्रसार के लिए बहुत अच्छा उपयोग किया।
हुँ, हुँ। हुँ।
जैसे <clears throat> सत्ता में आते ही वो लोग रामायण रामायण रामचरितमानस, जय संतोषी माँ, मतलब इतने ढेर सारे मंदिर मंदिर मस्जिद और जो रामचरितमानस रामायण कथा होती है, मतलब चौतरफा मंदिर अधिक से अधिक बनवाना। तो इतना धर्म का प्रचार किया कि हमारे S C S T OBC के लोग जो है उसमें फंस गए, और उन्होंने जो है हमारे धर्म का या हमारे महापुरुषों का प्रचार नहीं होने दिया। तो हमारे लोग जो है उन जो है पाखंड पाखंडी धर्मों में जो हमारे ही ऊपर अत्याचार करके हमारा हमारे ऊपर त्योहार मनाया जाता है, उसी में वो फंस गए। तो इसका समाधान तो हमको ये समझ में आता है कि हमको भी अधिक से अधिक लोगों को समझाना पड़ेगा, बताना पड़ेगा। और चूंकि हमारे समाज के लगभग सत्तर अस्सी परसेंट लोग जो है पढ़े लिखे नहीं है, शिक्षित हैं, और उनको सही मायने में सच्चाई, इतिहास की सच्चाई पता नहीं है, तो इसलिए वो गुमराह हैं।
हुँ, हुँ।
उनको उनके पास जा करके या जैस, जिस भी माध्यम से, जैसे आप जो ये लाइव स्ट्रीम करते हैं या यूट्यूब पे वीडियो आप अपलोड करते हैं, उसको अधिक से अधिक लोग देखते हैं और देख करके अ, पह, पहले की तुलना में पहले तो मान लीजिए अंधभक्ति में और मनुवाद में ब्राह्मणवाद में बहुत लोग फंसे हुए थे, लेकिन जैसे जैसे सोशल मीडिया से व्हाट्सएप मैसेज वगैरह शेयर होता है या फिर यूट्यूब पे वीडियो लोग देखते हैं या आपस में चर्चा होती है या डिबेट होता है, तो इससे परिवर्तन आ रहा है। S C S T O B C समाज जागरूक हो रहा है और ज्यादा से ज्यादा लोग जो है उस ब्राह्मणवाद की जाल जो जाल है उससे निकल करके अपने महापुरुषों को के बताए हुए रास्ते पे चलने के लिए लगे हुए हैं। तो हमें अधिक से अधिक प्रचार प्रसार करना होगा सर। और मैं यहाँ बनारस में फ्लैट में रहता हूँ, यहाँ पे जो है बनारस, वाराणसी, काशी जो है बाबा विश्वनाथ की नगरी मानी जाती है। यहाँ जो है सारे त्योहार बहुत, अभी महाशिवरात्रि थी, कम से कम डेढ़ से दो लाख लोग जो है पंचकोश की यात्रा करते हैं।
हुँ, हुँ।
डेढ़ से दो लाख पंचकोश की यात्रा कर रहे हैं, उसमें जो है अस्सी परसेंट, अस्सी से नब्बे percent S C S T O B C के लोग थे। तो हमारे लोग ही हैं, उनको बताने वाला कोई नहीं था, सही तरीके से समझाने वाला नहीं था कोई। इस वजह से वो लोग जो है गलत तरीके अपने दुश्मन के खेमे में जाकर के और अपने ही अपना नुकसान करने के लिए लगे हुए हैं। तो कहने का मतलब ये सर, जैसे 2015 के पहले जो है मैं भी आस्तिक था और मंदिरों में जाता था, पूजा पाठ करता था, लेकिन 2015 में भी मैंने व्हाट्सएप चलाना शुरू किया तो कुछ मैसेज मुझे ऐसे लगे कि आज जो कुछ भी मैं हूँ वो बाबा साहब की बदौलत हूँ। तो तभी से मैं संन्यास ले लिया। जो, जो भी हिंदू त्योहार है या मंदिर जो भी जाना होता है, मैं बिल्कुल तब से नहीं जाता हूँ। और जो, अपने जो भी संपर्क में लोग हैं जो समझना चाहते हैं उनको मैं समझाने का प्रयास करता हूँ। तो कहने का मतलब है सर, जैसे जब मैं, मेरी उम्र इसमें जो है थर्टी सिक्स ईयर है और छह सात साल से मैं बिल्कुल छोड़ चुका हूँ, तो इसी तरीके से जागरूकता धीरे धीरे बढ़ेगी।
आवाज़ थोड़ी-सी आवाज़ थोड़ी-सी आवाज़ आपकी कट रही है थोड़ी-सी आवाज़ कट रही है।
तो हेलो जी जी।
हाँ, हाँ, हाँ।
तो मेरा कहने का मतलब है सर, यूट्यूब जैसे यूट्यूब जो माध्यम है, पहले तो कोई माध्यम ही नहीं था अपने लोगों को समझाने के लिए। आज यूट्यूब है, फेसबुक है, व्हाट्सएप है, ये सारे माध्यम है जिनके माध्यम से अपने लोगों को समझा सकते हैं और अपने दुश्मन के खेमे में जाने से रोक सकते हैं सर। तो ये तरीका है, हमको अधिक से अधिक लोगों से संपर्क करके उनको समझाना पड़ेगा। और बाबा साहब जो हम लोग को शिक्षा दिए थे उसमें सबसे प्रथम था कि शिक्षित बनो, तो अपने लोगों को अधिक से अधिक शिक्षित भी करना है। शिक्षा नहीं रहेगी तो वो लोग जो है जो भी ब्राह्मण बता दे उसको मानने के लिए तैयार रहेंगे सर। मेरा ये <laughs> ओपिनियन, मेरा व्यू है ये सर।
हुँ, हुँ। जी, जी, जी।
जी
नहीं, आपका बिल्कुल व्यू सही है। अब मैं एक पॉइंट इसमें ऐड करता हूँ।
जी
देखिए, समझिए इस चीज़ को।
जी जी जी
लोग जो है बाबा साहब से जुड़ने की बजाय अ, धर्म से जुड़े।
जी।
धर्म मनाने में उनको मज़ा आ रहा है आ रहा है ना?
जी, जी।
भले ही वो ब्राह्मणिकल हो, भले ही उसने इनके माता-पिता का शोषण किया हो, कुछ भी किया हो, 1-2 पीढ़ी में सब चीज़ भुला गए और आज उन्हें ऐसा लगता है कि इसको मनाएँगे तो हमको खुशियाँ मिल रही हैं, तो बेसिकली उनको चाहिए खुशियाँ।
हुँ। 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 हुँ।
आप इस बात को समझिए।
जी, जी, जी।
और हर इंसान को आप देखिए चाहे स्मोकिंग ही करता हो, वो जानता है कि खराब चीज़ है, फिर भी कर रहा है।
जी, जी। हुँ। जी। जी।
ड्रिंकिंग कर रहा है, जान रहा है खराब है, फिर भी ड्रिंकिंग कर रहा है। जो नहीं करता उसके लिए खराब है और जो करने लग गया उसके लिए तो अच्छा है।
हुँ। हुँ।
तो ये लोग जो मना रहे हैं होली, उनको अच्छा लग रहा है, अरे क्या चला गया?
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
अ, ठीक है।
हुँ। हुँ, हुँ।
बाबा साहब के साथ हैं लेकिन आज मना ही लिए तो क्या हो गया? ऐसा भी लोग सोचते सोच रहे हैं।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो आपको समझना होगा कि कहाँ पे वो गलती कर रहे हैं, उनको क्या चीज़ चाहिए?
हुँ।
आपने रिप्लेसमेंट नहीं दिया ना उनको।
जी, जी, जी।
हमें इस चीज़ को समझना होगा कि हमने क्या किया कि हम ये बात तो कहते हैं खूब दावे से कि आप रैशनल बन जाओ, नास्तिक बन जाओ, ये बन जाओ, वो बन जाओ, वास्तविक बन जाओ, ये छोड़ दो, वो छोड़ दो।
हुँ। हुँ।
लेकिन एक वैक्यूम जो क्रिएट हो रहा है, वो जिसको आदत है डेली 3 बार मंदिर में जाके घंटा बजाने की और झूठी तसल्ली ब्राह्मण से लेने की, हैं?
हुँ। हुँ।
उसको थोड़ा-सा डर लग जाता है, कोई डरा देता है कि अरे तुम्हारे घर में ये हो जाएगा, तुरंत ब्राह्मण को बुला के 25,000 रुपए का अ, पूजा करवा डालता है, 50,000 अ, खर्चा करके लोगों को बैठा के खिला देता है वो, केवल एक डर के कारण। तो उसको जो आदत पड़ी हुई है, उसका आपने रिप्लेसमेंट क्या दिया?
हुँ।
सिर्फ़ इतना कि अरे ये सब खराब है, छोड़ दो इसे अ, तुम्हारा कुछ नहीं होगा, ये छोड़ दोगे तो। नहीं, उसके अंदर बैठा हुआ है कि वो उतना खर्चा करेगा ही करेगा।
हुँ, हुँ।
ठीक है ना?
हुँ।
नहीं करेगा तब तक उसकी बीमारी नहीं जाएगी। होता है ना एक अ, जो आपने देखा होगा डॉक्टर के पास कुछ मरीज़ जाते हैं जिनको कोई बीमारी नहीं होती है, उनके मन में शक बैठा होता है।
हुँ।
और जब डॉक्टर जो है अच्छा-खासा चार्ज कर लेगा उससे, तो उनके मन का जो है शक दूर हो जाएगा।
हुँ, हुँ। हुँ।
हाँ, अच्छा-खासा चार्ज किया है, अब फर्जी का भी एक जो छोटा-मोटा टैबलेट दे देगा तो भी उनकी बीमारी ठीक हो जाएगी। तो जिनको आदत है कि इतने सारे लोग जो हैं, जो इस सिस्टम में फँसे हुए हैं, उनके मन की शंका वास्तव में दूर नहीं हो रही है।
जी, जी।
ये बात हमको समझना होगा।
हुँ।
हम लोग अभी जितने भी प्रयास कर रहे हैं ना, हम उनके जो अंतर्मन है उसको नहीं छू पा रहे हैं।
जी।
जैसे हम लोग हम लोग जैसे अलग हो गए हैं, वैसे उनको भी अलग करना है।
हुँ, हुँ।
उसके अलग करने के लिए हर हर व्यक्ति का केस अलग होता है ना, बीमारियाँ जैसे अलग-अलग हैं, उसी तरह हर व्यक्ति का केस अलग है। हर जगह एक ही चीज़ अप्लाई नहीं होगी कि अरे देखो बिग बैंग आ गया, अरे देखो अ, ये इ- इस साइंटिस्ट ने ये रिसर्च पेपर निकाल दिया इसलिए हो गया। नहीं, उसको तो उससे मतलब ही नहीं है, वो सुनेगा भी नहीं, सुन भी लेगा एक कान से सुन के एक कान से निकाल लेगा। उसका केस ही दूसरा है।
हुँ।
तो हमें बहुत माइक्रो लेवल पे घुस-घुस के इनकी स्टडी करनी है।
जी।
अब बेसिकली हमें ना जो रिप्लेसमेंट वाली जो बात मैंने कहा कि हमने इनको दिया क्या, उस पर विचार करना होगा।
हुँ, हुँ।
आप जो है एक एक पूरे बोतल का मटेरियल बदलने की बजाय सबसे पहला जो फर्स्ट एड होता है ना, बीमारी होती है तो फर्स्ट एड देना होता है ना?
जी। जी। हम्म।
जैसे कोई बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा जिसको नशा की आदत है, हाइली जो अ, नशेड़ी है, उसको क्या किया जाता है कि पहले थोड़ा-सा छोटा-छोटा नशा दिया जाता है, नहीं तो अचानक से बीमार पड़ जाएगा अगर नहीं दिया गया तो।
जी। हम्म। हम्म।
तो हमें ना उनको कुछ रिप्लेसमेंट देने की सोचना पड़ेगा, तब जाके वो बाहर निकलेंगे।
हम्म।
कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें आपको सोचनी समझनी पड़ेगी, करनी पड़ेगी ताकि वो दी एक कदम तो आगे बढ़ाए, फर्स्ट एड तो जी दीजिए उसको। एक कदम तो आगे बढ़ाए, फिर तब आप वो धीरे-धीरे वो आएगा लाइन पे, ट्रैक पे खुद ही छोड़ के फिर भाग खड़ा होगा वो।
हम्म हम्म हम्म।
तो इस पर और विचार और गहन करने की ज़रूरत है।
जी।
चलें, ओके, ओके पुनीत जी।
जी okay sir, okay sir, नमो बुद्धाय, जय भीम सर।
हुँ। हुँ, नमो बुद्धाय, जय भीम। अच्छा, यहाँ पे बी सिंह टुडू लिखते हैं, एसजे सर Patreon मेंबरशिप के लिए एटलीस्ट एक वीडियो जरूर बनाएँ, भले 5 मिनट के लिए हो, क्योंकि मेंबरशिप में प्रॉब्लम हो रही है। ओके बी सिंह टुडू जी, ये बात मुझे क-, कई दिनों से लोग सजेस्ट कर रहे हैं और ये पेंडिंग पड़ा हुआ था और मैं ये कर देता हूँ। मैं आपको उम्मीद है 1-2 दिन के अंदर जो है ये वीडियो मैं लॉन्च कर देता हूँ। आप लोग ज़रूर सपोर्ट कर पाएंगे Patreon पे मेंबरशिप के लिए। और उसमें मैं उस वीडियो में प्रयास करूंगा कि जो भी दिक्कतें आ रही हैं जुड़ने से संबंधित या मेंबरशिप से संबंधित, उन सबको मैं डिस्कस करूं और उसको देखकर हेल्प मिल जाएगी। जी शुक्रिया बी सिंह टुडू। अच्छा, कोई भक्त नहीं आया आज होली का कि होली क्यों मनानी चाहिए? क्यों भाई, आप लोगों को क्या लगता है? क्या इन लोगों को फिर से कहना पड़ेगा कि टुन्नी लोग आते क्यों नहीं हैं? आप लोगों ने तो बोल दिया कि हाँ देखिए बड़े मत वो कहिए प्यार से, ये प्यार को तो लेकर बैठ गए तो आना ही छोड़ दिए ये। इनका जवाब खत्म हो गया क्या इनका? इनके पास अब कुछ बचा नहीं है क्या कि ये आके कुछ डिबेट कर सके, डिस्कस कर सकें? इतने सारे सोशल मीडिया में दिन रात सबूत दिखाते रहते हैं, हुँ? और यहाँ पे आ नहीं पा रहे हैं ये। ये एक आधा जो सबूत है वो यहाँ पे दिखाएं हम लोगों को, हम लोग भी देखें इनका इतिहास। अच्छा, यहाँ पे मेंबरशिप लिया है उम, चंद्र, चंद्र प्रकाश सिंह जी ने मेंबरशिप। शुक्रिया आपका चंद्र प्रकाश जी। अच्छा, र-, रक्षिता जी दोबारा आई हैं क्या? हाँ हेलो।
हेलो सर, यस, हाँ मेरा सेकंड टाइम है।
हाँ जी।
थैंक यू, आपने मुझे अ, जोड़ा, थैंक यू।
जी जी, बोले बोले।
सर वो टुन्नी लोग शायद इसलिए नहीं आ रहे अभी, थोड़ा अम, नशा वशा <laughs> करके अब थोड़ा आराम कर रहे होंगे ना दिन भर।
अ, टुल टुन्न है अभी।
<laughs> और कल भी।
<laughs>
हाँ हाँ राइट, आपने सही वर्ड चूज किया, यस।
अ, तो सर आज का तो वुमेन के ऊपर है इसलिए मेरा अ, मुझे अ, लगा कि मैंने ज्वाइन करना चाहिए।
जी, जी।
सर सारे ही इनके त्योहार जो भी है, जो भी छोटे-मोटे जो भी है, ये सारे ना किसी ना किसी को एक तो मार दो, स्पेशली तो वुमेन के लिए किसी उनको मार देंगे, जला देंगे या इनकी कोई देवी रहेगी वो किसी राक्षस को मार देगी। मतलब इसी तरह के मार-काट, हत्या यही वाले है। कोई शांति वाले मतलब अ, है ना जी जियो जीने दो इस तरह वाले कुछ है नहीं इन लोगों के त्योहार जो भी है। तो ये क्या मतलब अब अब अगर कोई अ, भले ही अगर कोई रॉबर है, कोई डाकू व- वगैरह जो भी है, वो भी अपने बच्चों को अ, यही सिखाता है कि मैं इस राह पे नहीं अ, मैं गया हूँ, तुम अच्छे इस पे जाओ।
हुँ, हुँ।
वो भी यही सिखाएगा ना सर मतलब तो अगर रिलीजन है, कोई धर्म है, तो धर्म में क्या सिखाना चाहिए?
हुँ, हुँ।
बुरा बनना या अच्छा बनना? मतलब किसी को मार देना या उसको सुधारना या उस उससे उनको बाहर निकालना।
हुँ।
तो ये मतलब अ, बहुत ही जिन्होंने भी बनाया है, जिन्होंने भी लिखा है, तो मुझे ऐसा लगता है कि क्या वो एक्चुअली में क्या थे, वो खुद भी ऐसे ही मार-काट करते होंगे तभी उन्होंने ऐसे कुछ लिख के रख दिया है। क्योंकि जो अ, एक अ, एक अ, खुद जो रहेगा जिसको अवेयरनेस रहेगी वो तो ये बोलेगा कि अ, मैं सबके ऊपर अ, है ना कंपैशन और सब अ, सभी जिए, सबको अधिकार है, चाहे वो कीड़े मकोड़े हो, चाहे इंसान हो, जानवर हो, जो भी हो, सभी को लाइफ मिली हुई है, क्यों किसी को मारना है।
हुँ, हुँ।
तो अ, सारे इनके त्योहार ऐसे ही है। तो ये एक ये एक ये था और दूसरा एक और क्वेश्चन था मेरा।
<chuckles> जी।
अ, ये स्वर्ग और नरक जो भी है, जो भी कुछ बोलते हैं हेवन हेल जो भी कुछ है पता नहीं। अ, ये कहाँ है सर? मैप वाइज़ अर्थ में है, अगर स्पेस में है तो उसका भी कुछ मैप होगा। कहाँ है सर? मतलब मुझे <laughs> पता नहीं है इस बारे में।
<chuckles> अ, नहीं स्वर्ग नरक इनका तो उसमें है ना, इनके ये लोग इन लोगों का क्या होता है ना कि ये मुँह खोलते हैं, शब्द गपोड़ते हैं, बस वहीं से जो है इनकी सारी चीज़ें आ जाती हैं।
आपको कुछ आइडिया हो? सही है। अ, वैसे मेरा था जब मैं मानती हूँ स्वर्ग नरक सो अ, घर से निकलती हूँ मेरा स्वर्ग है और ऑफिस जाती हूँ नरक है और यमराज भी है सर, चेंज होते रहते हैं पर है <laughs> वो भी है।
<chuckles>
अ, तो मेरे लिए तो यही है इसी धरती पे सब कुछ है। आपको सब अच्छे से हो रहा है तो आपका स्वर्ग है, थोड़ा आपको डिस्टर्बेंस हो रहा है तो आपका नरक हो जाएगा। बट ये जो इमेजिनेशन वाला है, ये कहाँ है, उनका मैप कहाँ पे, ये सब अपना ही कुछ ना कुछ चलते रहता है इन लोगों का। और सारे वुमेन्स के ऊपर ये जो होली वगैरह का स्पेशली होली वाला जो त्योहार है सर, इसमें तो अ, कितना अ, ये होता है मतलब लड़कियों के ऊपर कितने अ, अ, मतलब अजीब-अजीब से गाने बने हुए हैं बॉलीवुड में आप देखो अजीब से मतलब हैरेसमेंट काइंड ऑफ। तो ये क्या है?
हुँ, हुँ, हुँ।
मैं हैरेस ही कर रहे हैं ना एक अ, मतलब कैसे-कैसे सॉन्ग्स बने हुए हैं, उनके मीनिंग्स क्या है, ये लोग ये सब अ, कैसे क्या कर लेते हैं मतलब एक अ, उनकी मम्मी भी होती है, उनकी बहनें भी होती है और भी बाकी रिलेटिव्स रहते हैं, ये कैसे क्या उन लोगों को टॉलरेट कर लेते हैं, मुझे समझ नहीं आता। हम लोगों को एक कैसे
ये बहुत हाई लेवल पर बहुत हाई लेवल पर ये लोग संकीर्ण मानसिकता के शिकार हो चुके हैं।
और ये पढ़े-लिखे लोग भी मतलब कर रहे हैं और मैं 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 अ, ऐसी कैटेगरी से बिलोंग करती हूँ और गर्व के साथ कहती हूँ मैं ऐसी कैटेगरी से बिलोंग करती हूँ।
हाँ, हाँ।
अ, मैं नागपुर से हूँ, जहाँ बाबा साहेब अ, अ, उन्होंने हमें अ, नई दिशा दी।
जी।
तो ये मतलब अपने नागपुर की ही बात करती हूँ मैं, ये बहुत सारी चीजें करते हैं सर।
हुँ, हुँ।
मतलब अगर ब- बोला जाए ना कि चौदह अप्रैल मनाएंगे, बहुत धूमधाम से मनाएंगे, लेकिन वही दूसरे साइड में क्या करते हैं कि इन लोगों के अपने अपने धर्म साइड में चलते रहते हैं। मैं एक अपने रिलेटिव्स को जानती हूँ जिनकी अलमारी के अंदर अ, गणेश की मूर्ति और और भी दो चार तीन चार मूर्तियां रखी हुई है, वो बंद करके रखते हैं।
हुँ।
और मुझे लगता है अगर करना है तो खुल के करो, बोलो छोड़ दो ना, मतलब कोई एक किनारे लग जाओ, चाहे इस किनारे, ये बीच में क्या कर रहे हो।
हुँ, हुँ।
तो ये ऐसे सब चलते रहता है इन लोगों का बस, और ज्यादा कुछ बोलना नहीं था सर, आप बहुत सारे कॉलर्स भी होंगे, वेट कर रहे होंगे, इतना ही है।
हुँ। नहीं, आपने बिल्कुल, बिल्कुल सही कहा है, एग्ज़ैक्टली अ, टू the point आपने कहा है। और <clears throat> मैं अ, मुझे तो बड़ा हैरानी हुई कि एक बहुत ही ब्लॉकबस्टर मूवी आई थी, साउथ की थी, बाहुबली फर्स्ट पार्ट, तो उसको मैं देखा देखा उसको तो मैंने देखा कि भई हीरो के कैरेक्टर को तो इन्होंने इतना अ, चीड़-फाड़ करके इतना आसमान में पहुँचा दिया है। महिला को कैरेक्टर को भी फिर वही बना दिया उन्होंने, कठपुतली की तरह। तो इनकी सोच जो है ना, वो ऊपर नहीं उठ पा रही है। फ़िल्म भव्य बना रहे हैं, हीरो को भव्य बना रहे हैं, सब चीज़ भव्य बना रहे हैं। महिलाओं को जो इन लोगों का आँकने का तरीका है, नीचा दिखाने का जो तरीका है, वो उसी तरह का उसी तरह है। जबकि इनके मामले में बाकी दुनिया अ, जबकि हम हॉलीवुड को देखें तो वो उनके फ़िल्मों में जो महिलाओं का चरित्र होता है, चाहे पुरानी फ़िल्में हों, नई फ़िल्में हों, उसमें उनको ज़्यादा अ, राइट्स होते हैं। इवन फीमेल फाइटर्स होती हैं, फीमेल को ज़्यादा अधिकार दिए जाते हैं। यहाँ पे यहाँ के फ़िल्मों में उन्हें सिर्फ़ एक ऐसा रखा जाता है जैसे टाइम पास की तरह, तो इससे हमारी मेंटालिटी झलकती है। हमारे डायरेक्टर्स जो हैं वो क्या सोच रहे हैं। एक होता है कि आप जो है पब्लिक को क्या दिखाना चाहते हैं और एक होता है कि आप ज आपके सोसाइटी में कैसी सोच चल रही है। तो डायरेक्टर को तो नई सोच दिखानी चाहिए ना, ये उसी लकीर के फ़कीर बने हुए हैं अभी तक।
बराबर बराबर। और सर सबसे ज्यादा गलती है ना वो औरतों की है, महिलाओं की है। वो खुद ही अपने लिए कुछ नहीं कर रही है, वो खुद ही एक्सेप्ट कर लेती है कि वो, और घर में जिनका चलेगा वो मम्मी है, सब बताती है, उनसे थ्रू ही हम सीखते हैं।
अ, जो भी जेंट्स होते हैं, ये ये सारे लोगों का तो थोड़ा इतना इंटरेक्शन नहीं रहता। तो मम्मियों ने तो सबसे ज़्यादा बताना चाहिए कि नहीं तुम ऐसे मत करो। वो खुद ही इन सब में अगर उलझे रहेंगे, तो अपनी बेटियों को क्या बताएँगे, उन- उनको कैसे अ, वो करेंगे।
हुँ, हुँ।
मैं मैं लकी हूँ सर इस मामले में, मेरे पेरेंट्स भले ही वो ज़्यादा पढ़े-लिखे नहीं हैं, लेकिन वो नास्तिक हैं और मुझे वैसे ही शिक्षा मिली है बचपन से, तो मैं मुझे अ, गर्व है इस बात पे।
हुँ, हुँ।
लेकिन अ, जैसे अपने आजू-बाजू में अपने रिलेटिव्स को, नेबर्स को देखती हूँ, तो ऐसा लगता है ये क्या कर रहे हैं ये लोग? क्यों ये लोग अब भी अभी भी ऐसे कर रहे हैं? अ, ये ये सब क्वेश्चन बढ़ते हैं मुझे।
जी, जी। अच्छा यहाँ पे अ अ, ए, साथियों मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा कि SJL56 जो है ना, जो है सीताराम अपहरण या प्रेम लीला, इस पे एक महोदय हैं लक्ष्मी सिन्हा, ये लगातार मैसेज कर रहे हैं और प- अभी करंट अभी इन्होंने मैसेज किया है, देखिए क्या लिख रहे हैं। ये लिखते हैं, आप हमारे टिप्पणी को गौर से पूरे पढ़ें, मैंने क्या लिखा। आप अपने वीडियो बनाना बंद करें, मैं रघुवंशी से हूँ, अच्छो छोटी जात छोटी अकल, ये हम लोगों के लिए बोल रहे हैं ये, और खुद को बता रहे हैं कि मैं रघुवंशी से हूँ। अच्छा, a glitter that is not gold, तुम वही हो। तो लक्ष्मी सिन्हा मैं आपको बोल रहा हूँ, अगर आप मेरी बात सुन रहे हैं तो लाइव में आ जाइए, अभी मैं लाइव में हूँ। आपको मैं यहाँ चेक करूँगा ना, पूरा फिल्टर लगा दूँगा कि आप कितनी बड़ी जात के हैं। आपकी बड़ी जात जो है, आपका कहाँ किस किस पॉइंट पे कितना अ, बढ़ा हुआ है, जिससे आपकी जात बड़ी हो गई है, वो सारा यहाँ पे चेक करूँगा। आप आ जाएँ लाइव, मैं आपको यहाँ ओपन इनविटेशन बुला रहा हूँ। ठीक है रक्षिता जी, ओके, शुक-, शुक्रिया, शुक्रिया आपका।
ठीक है, थैंक यू सर।
अच्छा, यहाँ पे जो है और कोई है जो डिबेट करना चाहेंगे? अच्छा, सत्या आए हुए हैं, इनसे थोड़ी बातें लेते हैं। जी सत्या, बताएँ। सत्या, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? माइक अपनी अनम्यूट करें।
जी हाँ जी सर। हेलो हेलो। जी सर।
हाँ जी, बोलें। माइक अनम्यूट करें।
जी सर नमस्कार।
हाँ नमस्कार, नमस्कार।
और कैसे हैं आप? ठीक ठाक?
जी बढ़िया है, बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
काफी टाइम से मैं भी इंतजार कर रहा था, मैं कहा चलो देखता हूँ, अगर हो सकता है अपना भी नंबर आ जाए तो कुछ बात हो जाएगी आपसे।
अच्छा, ओके ओके, बोलें बोलें।
एक मिनट सर, एक मिनट।
सर बात तो आपसे बहुत कुछ करनी थी, लेकिन अभी दिमाग से सारी बातें निकल गई हैं क्योंकि इंतजार करते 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 मैं क्या चलो, और एकदम आपने ले लिया तो अभी दिमाग में बहुत सी बातें करनी थी आपसे।
ओके। हुँ, हुँ, हुँ।
जी। तो सर मैं चाहता हूँ, मैं जानना चाहता हूँ, एक्चुअली मैं आपसे डिबेट तो नहीं करना चाहता, मैं आपसे सिर्फ जानना चाहता हूँ क्योंकि इससे पहले मैं आपके पास आया, आया हुआ।
जी।
अगर हम साइंस के अकॉर्डिंग अगर देखें, सिंगल सेल से अभी तक का हमारा सफर रहा है, ये एक साइंटिफिक बात है।
हुँ, बोलते जाएँ।
लेकिन अगर हम धार्मिक बात देखते हैं तो उसमें हमारे हिंदू धर्म में बताया जाता है कि ब्रह्मा के मुख से इंसान की उत्पत्ति हुई है। तो कई हद तक तो वो बातें बिल्कुल लगती हैं कि कोई खास नहीं है, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता कि किसी मुख से इंसान पैदा हुआ हो। लेकिन अगर हम सिंगल सेल से अभी तक का जीवन अगर हम देखें, क्योंकि अगर साइंटिफिक तरीके से अगर हम देखें तो वाकई धरती बहुत पुरानी है, आज की तो है नहीं, बहुत पुरानी है। तो इससे पता चलता है कि हाँ, हो सकता है कि हम इस तरह यहाँ तक पहुंचे। लेकिन अगर धार्मिक अगर बात करें तो उसमें तो बहुत सा झोल दिखता है। ये सिर्फ हिंदू धर्म की नहीं है, तो ये तो हमने धर्म बनाए हुए हैं, लेकिन धर्म तो बहुत है। देखा जाए तो अ, कहते हैं कि सुनने को मिलता है कि चार हजार से पाँच हजार के आसपास शायद आज भी है धर्म, जो कि अलग अलग तरीके से लोग मानते हैं अपने धर्म।
हुँ।
तो
हुँ।
तो जहाँ पे आप खड़े हैं या जहाँ मैं सोचना शुरू कर देता हूँ कि नहीं ये सारी बातें झूठी हो सकती है, ये बातें तो नहीं सच हो सकती, तो धर्म में जितने भी धर्म आते हैं फिर तो सारे ही हो गए।
हुँ, हुँ।
उसमें हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई जितने भी आज लोग मानते हैं कि भाई ये मेरा मजहब है या मेरा धर्म है। जैसे फिर एक बात उठती है जब आपसे कोई सवाल करता है तो वहां पे आप थोड़ा सा, क्योंकि एक बात और थी आपकी थोड़े दिन पहले किसी ने आपसे शायद बुद्धा के बारे में पूछ लिया होगा, तो आपने कहा कि नहीं ओके, वो जबकि शायद उसने कहा कि मैं आपको सुन के बुद्धिस्ट हो गया, तो आप कह रहे नहीं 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 पहले तेरे को मैं चेक करूंगा भाई कि तू वाकई हुआ कि नहीं, ऐसे ही कोई अ, गपशप मार रहा तू।
वो झू झूठ बोल रहा था वो, वो टुन्नी व्यक्ति था वो, टुन्नी था वो।
चलो ठीक है, अ, मैं उस पर नहीं जाना चाहता था क्योंकि मैं बिल्कुल भी बुद्धा के बारे में नहीं जानता हूँ, लेकिन बुद्धा को सुना है थोड़ा बहुत कि भाई उ- उनकी जो सोच थी बिल्कुल अ, ऐसा इन चीजों को नहीं मानते थे वो। लेकिन हम जब आपकी बातें सुनते हैं तो पता लगता है कि नहीं वो ये सारी बातें नहीं मानते थे या उनकी ये सोच नहीं थी। लेकिन अगर हम दूसरी साइड की अगर हम बात अगर सुनते हैं तो वहां पता चलता है कि नहीं, बुद्धा की भी एक स्टोरी है। बुद्धा भी शायद कहीं बैठ के अ, ध्यान लगाते होते थे, उनकी भी बुक है, फिर उनके भी मानने वाले लोग हैं, उनकी भी एक पहचान है, उनके जो अ, अनुयायी हैं या उनके जो मानने वाले हैं बुद्धा को। क्योंकि अगर हम अ, बाबा साहब की अगर बात करें तो उन्होंने भी शायद अ, हिंदू धर्म में थे वो, और उसके बाद उन्होंने फिर शायद अ, उन्होंने भी शायद धर्म अपनाया था, यानी बुद्धा का, शायद बुद्धिस्ट हो गए थे। क्या ये, ये, ये सही बात है ना सर?
हाँ, हाँ, बुद्धिस्ट हो नहीं गए थे एक्चुअली एक्चुअल में पता है क्या दिक्कत है?
हम्म, है ना? हम्म। हम्म।
जो बुद्ध मार्ग अच्छा नास्तिक जो है क्या ये रिलिजन होता है क्या? नास्तिक रिलिजन?
नहीं नहीं बिल्कुल नहीं नहीं बिल्कुल भी नहीं।
नहीं होता है ना? नहीं होता है।
हम्म।
अच्छा, उसी तरह से जो बुद्ध मार्ग है ना, वो रिलिजन नहीं है, ना धर्म है, ना मज़हब है।
हम्म।
वो जो है ना, जो हाँ, उसको जो है बुद्ध बुद्ध को मानने वाले आप जैसे बुद्ध के कुछ मौलिक सिद्धांत हैं।
तो क्या बुद्ध जी जी जी।
जैसे मान लेते हैं कि पंचशील है, पंचशील में आपको चोरी नहीं करना है, आपको व्यभिचार नहीं करना है, आपको हिंसा नहीं करना है, झूठ नहीं बोलना है, चोरी नहीं करना है, इस तरह की छोटी-मोटी अ, जो 5 जो मुख्य बातें हैं, वो हैं।
हम्म।
इसी तरह से जो है और भी छोटी-छोटी कुछ बातें हैं जो कोई भी व्यक्ति अपने जीवन अ, चर्या में इस्तेमाल करता है, उस तरह की बातें हैं। तो इसको रिलिजन नहीं कहा जाता है, धर्म मज़हब नहीं कहा जाता। जहाँ-जहाँ धर्म, मज़हब, रिलिजन आया है ना, उसमें कोई एक सुप्रीम पावर है, जो ऑलरेडी ऑर्डर दिया हुआ है, आपको सिर्फ़ फ़ॉलो करना है, दिमाग नहीं लगाना है।
हम्म। हम्म।
ये मार्ग है, इसमें आपको अपना दिमाग लगाना है, अत्त दीपो भव कहा जा रहा है, आपको अपना जो दीपक है, खुद विचार करना है, समझना है।
हम्म।
ये भी कहा जा रहा है कि देखो कोई कुछ लिखित है या कोई कुछ कह दिया मेरे नाम पे, उसको भी आँख मूंद के मत मानना। ये भी चीज़ इसमें आ रही है। तो इसको जो बाबा साहब है ना, बाबा साहब इसीलिए इस चीज़ को अपने लोगों को देते हैं, क्योंकि उनके लोगों के पास कोई अपना एक धर्म रिलिजन नहीं था।
हम्म।
बाबा साहब जिस समय में थे 1956 पूरी दुनिया में ऐसी कोई कम्युनिटी नहीं थी, जो बिना धर्म, मज़हब, रिलिजन के कोई कम्युनिटी ज़िंदा हो। सबने अपने लोगों के लिए एक धर्म, मज़हब, रिलिजन दिया है। मोहम्मद ने अपने लोगों को इस्लाम पकड़ा दिया, जीसस के लोगों ने ईसाई पकड़ा दिया। ठीक है? जैनिज़्म वाले जैन को पकड़े, सबने पकड़ा है किसी न किसी को, किसी ने नहीं छोड़ा है। मार्क्सवादी भारत के जितने हैं सब ब्राह्मण अ, ब्राह्मणिकल पार्ट हैं। वो कहने को तो मार्क्सवादी बन गए हैं, लेकिन कहीं न कहीं उनका जुड़ाव जो है, जो ब्राह्मणवादी सुप्रीमेसी है, उससे है। वो उससे पूरी तरह से नहीं अलग हुए हैं, शादी-विवाह हो चाहे कुछ भी हो, कुछ-कुछ इधर-उधर कर लेते हैं, लेकिन अभी भी अलग नहीं हो पाए हैं पूरी तरह से। तो उसी तरह से पूरी दुनिया में सबके पास कुछ न कुछ था, लेकिन एक भारत में ऐसी कम्युनिटी थी जिसको मंदिर में नहीं घुसने दिया जाता था, जिसके पास अपना कोई धर्म नहीं था, उसके पास कोई मार्ग नहीं था, उनके पास कोई नास्तिकता नाम की कोई चीज़ नहीं थी, वो जाए तो जाए कहाँ? तो बाबा साहब ने अपने लोगों को वो मार्ग दिखाया, जिसको कहा जाता है बुद्ध धम्मा, जो मार्ग है, वो कोई भगवान सुप्रीमेसी की नहीं बात कर रहे हैं, कि कोई ईश्वर अल्लाह की किताब है, इसको पकड़ लो, इसी का लकीर के फ़कीर बन के बैठो, ऐसा कुछ नहीं है।
तो जो लोग आपको ये दिखा रहे हैं ना कि बुद्ध धर्म है, दरअसल वो उनका पर्सपेक्टिव है। ये बाबा साहब या इनका पर्सपेक्टिव नहीं है। आपने 22 ओथ पढ़ा होगा ना बाबा साहब का, जो उन्होंने बुद्ध धम्म अ, शुरू करते समय य या शपथ लेते समय उसको पढ़ा था। सत्या जी?
सॉरी सॉरी सॉरी, मैं आपको पहले बता रहा हूँ।
सत्य हुँ, हुँ।
सॉरी, मेरी आवाज आ रही है?
हाँ, बोलें।
मैं आपको पहले ही क्लियर कर दिया कि मैं बुद्धा के बारे में बहुत कुछ नहीं जानता, लेकिन सुना हूँ।
नहीं, मैं यहाँ पे मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि आपने बाबा साहब का 22 ओथ पढ़ा है कि नहीं?
हम्म, जी नहीं नहीं, नहीं पढ़ा है।
नहीं पढ़ा है नहीं पढ़ा है।
जी जी।
अच्छा, तो कोई कोई बात नहीं है, आप नहीं जानते हैं लेकिन आपको ऐसा लगा कि किसी ने किसी और ने कहा होगा तो ऐसा हो सकता है। अच्छा मैं आपको जो है ना यहाँ पे यहाँ पे जो है मैं एक स एक स्क्रीन शेयर करता हूँ, पहले 22 ओथ दिखा देता हूँ। वो पॉइंट आपका क्लियर हो जाए फिर हम आगे ना बात करते हैं इस पे, क्योंकि ये चर्चा बहुत ज़रूरी है और भी लोगों को जानना बहुत ज़रूरी है। और नहीं जानने के कारण ना गलतफ़हमियाँ बढ़ती है, पर्सपेक्टिव नहीं समझ में आता। ये देखिए, ये ये स्क्रीन पर मैंने कर दिया है 22 ओथ। बाबा साहब ने जब बुद्ध मार्ग अपनाया तो ये 22 ओथ लिए थे। ये 1 मिनट इसको मैं और वो कर देता हूँ। हुँ, ये आ रहा है और बड़ा करूँ मैं? ये विज़िबल हो पा रहा है?
हम्म, थोड़ा सा बड़ा करो, थोड़ा सा बड़ा करो, थोड़ा जूम करो।
हुँ, 1 मिनट।
जी।
हुँ, 22 वॉज़ इन इंग्लिश चलिए, ये देखें, पढ़ें तो पहला ओथ क्या लिया था उन्होंने? बुद्ध देखिए बुद्ध अ, धम्म को एक्सेप्ट कर रहे हैं बाबा साहब और देखिए ये क्या शपथ क्या ले रहे हैं, पहला शपथ पढ़िए देखिए।
हम्म।
आप कंफर्टेबल हैं? हिंदी में लगा दूँ मैं?
नहीं नहीं नहीं, आप आप पढ़ दें।
अच्छा, ठीक है। ये देखिए पहला जो है इसमें ये कह रहे हैं कि मैं ब्रह्मा पे कोई फ़ेथ नहीं रखूँगा, मैं विष्णु और महेश पे भी कोई फ़ेथ नहीं रखूँगा, ना इनकी पूजा करूँगा।
ठीक है। सेकंड।
ठीक है ना? देखिए दूसरा ये कह रहे हैं कि no faith in Rama and Krishna, Ram Krishna पर मैं कोई फ़ेथ नहीं रखूँगा, who are believed to be incarnation of God nor shall I worship them और उनको मैं अवतार भी नहीं मानूँगा किसी भगवान का और ना ही उनकी पूजा करूँगा। ये भी बात कह रहे हैं।
ये ये बाबा जी का ना, बाबा साहब का ना?
तीसरा हाँ, बाबा बाबा साहब अ, देखिए बुद्ध हाँ, बुद्ध धम्म ग्रहण कर रहे हैं।
बाबा साहब का।
बुद्ध धम्म जो है ग्रहण कर रहे हैं और ये क्या कह रहे हैं कि राम, कृष्ण, ब्रह्मा, विष्णु, महेश सारे भगवानों का ये हटा रहे हैं। और देखिए आगे क्या कह रहे हैं, I shall have no faith in Gauri, Ganpati and other gods and goddesses of Hindu nor shall I worship them. ये सारी गौरी, गणपति और गॉड किसी को मानने सबसे इनकार कर रहे हैं।
सबको त्याग दिया, सबको त्याग दिया जी।
सबको त्यागने की बात कर रहे हैं।
हम्म।
ये बुद्ध मार्ग का अ, अ, अब देखिए ये ये ग्रहण कर रहे हैं। अब ये पता ये देखिए फोर्थ पॉइंट देखिए, I do not believe in the incarnation of God. ये अवतारवाद पे किसी भी गॉड के अवतार पे अवतार पे नहीं बिलीव करेंगे, ठीक है ना।
हम्म, ठीक है।
तो ये ये ऑथ ले रहे हैं ना, फिफ्थ पॉइंट आप देखिए ये क्या कह रहे हैं, I, I do not and shall not believe that Lord Buddha was the incarnation of Vishnu. ये कह रहे हैं कि मैं इस बात को नहीं मानूँगा कि ये विष्णु के कोई अवतार थे लॉर्ड बुद्धा, जैसे कि जो तथाकथित आपको लोग बताते हैं कि ये विष्णु के अवतार हैं।
विष्णु। हम्म। हम्म, सुनने को मिलता है। हम्म, जी, जी।
हाँ, वो उनका पर्सपेक्टिव है, है नहीं ऐसा, ठीक है ना। बाबा साहब भी ये बात कह रहे हैं, I believe this, this to be sheer madness and false propaganda. ये बोल रहे हैं कि ये बिल्कुल मूर्खता, जाहिलियत या प्रोपेगेंडा है, फॉल्स प्रोपेगेंडा है ये। अच्छा आगे देख लीजिए, ये कहते हैं कि shall not perform shraddha nor shall I give पिंडदान।
हम्म,
देखिए पिंडदान और ये जो श्राद्ध होता है उसको ये मना कर दिए, जो ब्राह्मण से मरने पर ये लोग करवाते हैं उसको कर दिए।
ठीक। हम्म, हम्म, हाँ जी, हाँ जी।
और ये देखिए I shall not act in a manner violating the principles and teachings of the Buddha. ये बोल दिए इन्होंने कि मैं बुद्धा की जो टीचिंग्स है उसको वायलेटिंग नहीं करूँगा।
हम्म,
अब ये सवाल आ रहा है कि सारे गॉड को इन्होंने हटा दिया, कर्मकांड को हटा दिया, तो फिर बुद्धा की ऐसी कौन सी टीचिंग है जिसको ये बोल रहे हैं कि मैं उसको वायलेट नहीं करूँगा, मतलब उसको फॉलो करूँगा। ये, ये रेशनैलिटी में आप ये पॉइंट देखिए कि सारे गॉड सब चीजों को डिस्कार्ड करके, कर्मकांड को डिस्कार्ड करके देन कह रहे हैं कि अब मैं उनको नहीं वायलेट करूँगा। इससे, इससे क्या साबित होता है कि बुद्धा किसी कर्मकांड और ईश्वर को नहीं मानते थे। ये पॉइंट क्लियर, ये क्लियर हो गया ना अब आपको?
नहीं मानते थे। ठीक है।
ये बाबा साहब के पॉइंट से क्लियर हो गया।
ठीक है।
अगला देख लीजिए eight point, I shall not allow any ceremonies to be performed by Brahmins. देख लीजिए ब्राह्मण्स का कोई भी सेरेमनी है उसको नहीं परफॉर्म करेंगे।
परफॉर्मेंस नहीं करेंगे।
हम्म।
हम्म,
I shall believe in the equality of man. देख लीजिए इक्वालिटी में बिलीव करेंगे मैन की। और I shall endeavour to establish equality, इस इक्वालिटी एस्टेब्लिश करने की वो करेंगे।
ठीक है।
और क्या लिखे हैं इलेवेंथ पॉइंट देखिए, noble eight fold path of the Buddha. Buddha के जो नोबेल एट फोल्ड है, जो अष्टांगिक मार्ग है, उसको ये फॉलो करेंगे।
हम्म,
अब आप पूछेंगे कि ये अष्टांगिक मार्ग क्या होता है, तो इसका मैंने डिटेल डिस्कशन किया है SJL 68 में।
हम्म, हम्म,
SJL 68 stream है, वहाँ पे मैंने इसको डिटेल से दिखाया है क्या चीज है। उसमें कहीं भी कोई अंधविश्वास, पाखंड, सुपरस्टिशंस नहीं है, ठीक है ना। आगे ये देखिए, और ये क्या लिखा है, paramitas prescribed by the Buddha, इनको फॉलो करेंगे।
लेकिन
फिर ये compassion, loving kindness of the, ये सारा चीज, ये देखिए I shall not steal, I shall not tell lies, ये सब प्रिंसिपल जो है ये, ये ले रहे हैं।
ठीक है।
और ये देखिए I shall not take intoxicants like liquor, drugs etcetera, ये I shall not commit ये क्या है कार्नल सिन्स ये ये पूरे जो है आप ये देख लीजिए ये 22 प्रतिज्ञाएँ ली थी।
ठीक है।
ये देखिए I believe that I am having a rebirth ये बोल रहे हैं कि मैं इस पर बिलीव करता हूँ कि मेरा रीबर्थ हुआ है, मतलब पहले ये जिस धर्म या मार्ग मतलब बौद्ध ब्राह्मण धर्म या सो कॉल्ड हिंदू में थे, वहाँ से ये निकल के अब इनका रीबर्थ हो गया, ये बन गए अ, बुद्ध मार्गी, धम्म धम्म के पालक बन गए।
hmm, hmm.
तो यहाँ पे रीबर्थ इन्होंने शब्द इस्तेमाल किया किस लिए कि एक ही जन्म में एक चीज़ से निकलकर दूसरे जगह गए हैं।
हम्म,
इसको ये लोग कहते हैं कि अ, बुद्ध धर्म में रीबर्थ है। अरे बुद्ध धर्म में रीबर्थ इसी को कहा जाता है जब एक धर्म से निकल के हाँ, हाँ, नहीं उसमें रीबर्थ इसी को कहा जाता है, विचार परिवर्तन को ही रीबर्थ कहा जाता है।
उन्होंने अपने लिए कहा, उन्होंने अपने लिए कहा। जी जी, उन्होंने अपने लिए कहा।
ठीक है ना?
ठीक है।
तो ये पूरी 22 आपने प्रतिज्ञाएँ यहाँ पे देख ली। अब बताइए मुझे कि इन 22 प्रतिज्ञाओं में आपको कहीं भी ऐसा लगा कि बाबा साहब ने किसी अंधविश्वास, सुपरस्टिशंस या पाखंड को कहा हो कि मैं इसका सपोर्ट करूँगा या अ, बुद्ध धर्म में ऐसा कुछ है?
ठीक। <coughs> और मैं अ, अगला मेरा सवाल था कि क्या बुद्धा की ऐसी कोई बुक
नहीं, आप आप उम, आप मुझे ये क्लियर करें, सत्या जी आप मुझे ये क्लियर करें कि आपको इतने 22 जो देखें हुँ, हुँ।
अ, ठीक है, ये तो ये तो ये तो ये तो ये तो ठीक है, ये तो बाबा साहब ने अपने बारे में बताया है कि भाई ये सारी चीजें हैं जिसको मैं त्याग रहा हूँ और मैं नेक्स्ट दूसरे उसमें जा रहा हूँ, तो जाहिर पर बात।
हुँ। नहीं, त्याग नहीं रहा हूँ। ये उन उनके साथ 5 लाख लोग और भी थे, जो बौद्ध धर्म अपना रहे थे और ये उन्होंने बाकी के लोगों को ये आइडिया दिया कि आगे हमारे जो लोग होंगे उनको भी ऐसा करना है।
हम्म। हाँ ठीक है। हम्म हम्म,
ये रैशनैलिटी है ना?
ठीक।
भारत में हिंदुइज़्म हिंदुइज़्म की ब्रांच से निकल के राम, कृष्ण, ब्रह्मा, विष्णु, महेश को त्यागना, पिंडदान, ब्राह्मण सारे कर्मकांड त्यागना, ये रैशनैलिटी नहीं है तो क्या है?
ठीक।
जी, जी, चलें।
ठीक। जिस जगह आप खड़े हो या जिस जगह मैं खड़ा हूँ, यहाँ से खड़े होके अगर हमें किसी भी मजहब, धर्म, किसी को भी अगर देखना होगा, पहली बात तो हमारी नजर में वो फिर अ, धर्म यानी कि इक्वालिटी होनी चाहिए सबके लिए।
हुँ। हुँ।
धर्म नाम की कोई चीज नहीं, फिर तो हमने बनाया हुआ है, जाहिर सी बात है, वो चाहे बुद्धा हो, चाहे वो अ, सनातनी हो या फिर कोई भी एक्सवाई जितने भी।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
फिर वही बात आ जाती है कि मैं अ, सुना हूँ क्योंकि मैंने पढ़ा नहीं है, और आप लोग बेहतर बताएंगे क्योंकि आप लोग जानकार बैठे हैं, आप लोग पूरे दिन पढ़ते हैं, देखते हैं। <clears throat> Buddha की ऐसी कोई बुक क्या मौजूद है जिसके अंदर कुछ किस्सा कहानियां या फिर उसमें कुछ स्वर्ग नर्क या फिर अ, इस तरह की कोई बातें लिखी हों बुद्धा की? क्योंकि अ, आप बेहतर जानते हैं इसलिए मैं आपसे पूछ रहा हूँ, क्या ऐसी कोई बुक बुद्धा की पढ़ी है जिसके अंदर कुछ ऐसी बातें लिखी हुई हैं?
नहीं, बुद्धा की अपनी कोई बुक नहीं है।
<clears throat> ठीक है।
बुद्धा की अपनी कोई भी बुक नहीं है। बुद्धा की पहली जो बुक आती है, वो उनके अनुयायियों ने उनके मृत्यु के 300-400 साल के अंदर में कंपाइल की थी, जिसको तिपिटका कहा जाता है।
हम्म। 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 ठीक है।
तिपिटका कहा जाता है और यहाँ पे आपको ध्यान देने वाली बात है कि तिपि
हम किसको फॉलो करते हैं? मेरे मेरे कहने का मतलब फॉर एग्जांपल मैं बुद्धा हूँ, मैं एक बुद्धिस्ट हूँ, मैं फॉलो किस चीज को कर रहा हूँ, किस बुक को मैं फॉलो कर रहा हूँ?
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
या बुद्धा की लिखी हुई बातों को फॉलो करता हूँ या फिर अ, जो तीन सौ से या दो सौ साल बाद जो लिखी गई है मैं उसको फॉलो करता हूँ। मैं फॉलो किसको करता हूँ?
हुँ। नहीं, बुद्ध बुद्ध मार्ग में किताब फ़ॉलो नहीं करना है।
ठीक है।
हुँ, ये बाकी जितने भी धर्म है ना, ये ये जो मज़हब है, रिलिजन है, उनमें किताब फ़ॉलो करना होता है, आसमानी किताब।
हम्म। हम्म, ठीक है।
इसमें कोई किताब नहीं फ़ॉलो करना है, कोई भी बुद्धिस्ट से आप पूछिएगा ना, तो वो कभी नाम भी नहीं लेगा तिपिटक का, कि हाँ, तिपिटक पढ़ो या तिपिटक से कुछ सीखो, इसमें कोई किताब-विताब का ज़िक्र नहीं है।
मैं हम्म। ठीक है। ठीक है। तो ब- ए- ए- अपने हम अगर हम अ, बुद्धा की अगर बात करें तो उनके जो विचार हैं वो हमें कैसे मिलते हैं, देखने को कैसे मिलते हैं, या फिर वो अ, किन किस रूप में मिलते हैं हमें?
हुँ। जी, बुद्धा के जो विचार हैं, जो ब अभी आपने ये देखा ना 22 प्रतिज्ञा देखा। ये जो 22 प्रतिज्ञा देखा, इसमें से 5 चीज़ें आपने देखी कि उन्होंने बोला कि मैं ड्रग्स या लिक्वर नहीं लूँगा, मैं चोरी नहीं करूँगा, मैं हिंसा और इस तरह की जो चीज़ें इन्होंने दिखाई 5 चीज़ें, पंचशील इसको कहते हैं, वो
ठीक है, ये ठीक है। हाँ, हाँ। ये तो ये तो ये ये विचार किसके हैं? ये विचार बुद्धा के हैं?
ये बु- बुद्धा के हाँ, ये बुद्धा उनके उनके जो अनुयायी हैं लगातार फ़ॉलो करते आए हैं, ये चीज़।
ठीक है।
तो उसको जो है कोर माना जाता है कि ये सारे बुद्धिस्ट पूरे दुनिया में जितने बुद्धिस्ट होंगे, उनसे पंचशील पूछिएगा, वो आँख मूंद के बता देगा ये पंचशील है।
ठीक है, ओके।
अष्टांगिक मार्ग पूछिएगा, वो बता देगा। उनसे 4 आर्य सत्य पूछिएगा, वो बता देगा। तो ये चीज़ें जो है ना इनका कोर है। बाकी किताब में अनुयायियों ने कैसे भिक्षुओं को रहना है, लोगों को कैसे रखना है, उन लोगों की वो चीज़ें हैं, वो अपने हिसाब से समय के अनुसार बदलते रहे हैं। लेकिन जब आपको अगर वास्तव में कुछ पढ़ना है ना इनके इनके स्कॉलर्स का, कि जो बुद्धिस्ट बड़े स्कॉलर हुए हों, जिन्होंने कुछ लिखा हो, तो आप पढ़िए शांतिदेव की किताब, जो नालंदा विश्वविद्यालय, विक्रमशिला विश्वविद्यालय में प्रोफ़ेसर थे।
ठीक है।
और आपको पता होगा कि नालंदा विश्वविद्यालय ग्यारह 12वीं 13वीं सदी में जला दी गई थी।
हाँ, वो उसके बारे में थोड़ी बहुत नॉलेज है।
ज- हाँ, तो हाँ, तो जला दी गई थी तो उससे पहले प्रोफ़ेसर थे।
जी।
इसी तरह 7th 8th century में धम्मकीर्ति थे, वो भी प्रोफ़ेसर थे नालंदा में। आप और प्रज्ञा प्रज्ञा कुमार भी थे विक्रमशिला यूनिवर्सिटी में प्रोफ़ेसर, उनकी किताब आप पढ़िए। ये स्कॉलर्स की आप किताब पढ़ेंगे तो इन लोगों ने अपने किताब में क्लियर-क्लियर ईश्वर को जो गॉड होता है, उसको पूरी तरह से डिबंक किया है। इन लोगों ने जो सोल होती है, जो आत्मा होती है, उसको पूरी तरह से डिबंक किया है।
हाँ।
हुँ, हुँ।
ठीक है ना? तो इस लेकिन लेकिन एक चीज़ रखें, एक चीज़ समझें आप।
लेकिन एक लेकिन <clears throat> जी, जी।
पूरे इस्लाम में पूरे इस्लाम में आप खोजिएगा कि कितने इस इस्लाई इस अ, ये मुस्लिम स्कॉलर जो आज से अम, अ, आज से 200-300 साल पहले के हुए हों और जिन्होंने अल्लाह को डिबंक किया हो। सत्या जी, आप ज़रा समझें इस बात को। आपको एक भी स्कॉलर का नाम बताएँगे जिन्होंने अल्लाह को डिबंक किया हो?
जी, जी।
इस ए, इस ईसाइयत में जो मुस्लिम जो कहें कि मैं मुस्लिम भी हूँ और मैंने अल्लाह को डिबंक किया है।
<chuckles> मैं हुँ, हुँ। नहीं, नहीं, ऐसा तो नहीं सुना।
नहीं सुना।
अ, जी।
अच्छा ठीक है ठीक है, ओके ओके। ईसाइयत में आप किसी ऐसे ईसाई का नाम जानते हैं, जो आज से 500-700 साल पहले का हो, हज़ार साल पहले का हो, जो कहता हो कि मैं ईसाई हूँ और मैंने जीसस को भी डिबंक किया, मैंने जो है ईश्वर को भी डिबंक किया, मैंने आत्मा को भी डिबंक किया?
नहीं ख़ैर, ये बात तो अ, सही है कि ऐसा कोई नहीं है और ना ही सुना क्योंकि बुद्धा का जी।
हुँ। अच्छा, अच्छा हिंदुइज़्म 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 में आपने सुना है कि किसी ने कहा हो कि मैं जो है अ, ईश्वर को ब्रह्मा, विष्णु, महेश को डिबंक कर रहा हूँ? मैं ईश्वर को ही आत्मा परमात्मा को डिबंक कर रहा हूँ।
नहीं, ऐसा नहीं तो फिर वो फिर अ, नास्तिक हो जाएगा, बिल्कुल।
नहीं, नहीं। हिंदुइज़्म नहीं रहेगा।
हुँ, हुँ।
तो इसीलिए यही आपको समझना है कि जिसमें ईश्वर, अल्लाह, गॉड है, आत्मा परमात्मा है, वही सब मज़हब और रिलिजन है।
हुँ।
इसमें नहीं है ना, इसमें है ही नहीं।
हुँ, हुँ।
जैसे नास्तिक होते हैं ना कि नहीं होता, वैसे इसमें नहीं है।
हुँ, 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 हुँ। अच्छा जी।
ठीक है ना? बस यही चीज़ है। अच्छा जो लोग अब अब पूछिए कि फिर दिक्कत किसको है बुद्ध मार्ग से या उसके बारे में फिर वो क्यों बात करते हैं? जब इसमें ईश्वर नहीं है, इसमें आत्मा नहीं है, तो क्यों इससे बातें करते हैं?
हुँ, हुँ।
ये पूछिएगा ना उनसे।
लेकिन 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 फिर sir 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 फिर वही मेरा सवाल है कि अ फिर उम, अगर अगर आप कहते हैं कि बुद्धा के ये विचार हैं, लेकिन उनके अनुयायियों ने कुछ और बुकें लिखी हुई हैं, जो उनके दो हज़ार 200-300 साल बाद जो लिखी गई हैं।
हुँ। जी, जी। हुँ, पूछें। हुँ। हुँ। हुँ।
अब प- फिर वही बात आ जाती है ना कि जगर अगर मेरी कमज़ोरी फिर वही है कि कमज़ोरी आ जाती है।
हुँ, हुँ, हुँ। नहीं, किसने उम, किसने लिखी है किसने लिखी है?
जैसे कि जैसे कि अभी अ
ये भी तो बताना पड़ेगा ना।
सुनिए, सर किसने नहीं लिखी है, आज से हम अगर 800 साल अ, हज़ार साल पहले चले जाते हैं, 2000 साल पहले चले जाते हैं, तो बड़ा मुश्किल होता है इस चीज़ को, ठीक है, किसी ने लिखा होगा उसका नाम उसपे आएगा, मुश्किल नहीं है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
लेकिन मेरे कहने का मतलब अगर उस बुद्धा के विचार एकदम बिल्कुल क्लियर थे
हुँ, हुँ।
तो उनके अनुयायियों ने जो वो बुकें लिखी हुई हैं, जिसपे उनपे अ अ, मतलब मार्क किया जाता है कि नहीं, उसमें अ, स्वर्ग लोक भी है, उसमें अपनी माता से भी मिल के आते हैं, ऐसा कुछ उसमें मेंशन है।
नहीं, नहीं है ना नहीं है ना, यही यही सत्या सत्या जी सत्या जी, सुनिए एक बात को एक बात को सुनें।
ये सारी बातें जब सामने में सुन- सुनने को मिलती हैं, फिर जी, जी। जी, जी।
आपने जहाँ से भी सुना है ना, आप समझ नहीं पाए हैं।
<chuckles> ठीक है, मैं स- मैं मैं हुँ, हुँ।
हर चीज़ का आप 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 ना समझ ही नहीं पाए हैं कि उसमें क्या लिखा हुआ है, आपको खुद से पढ़ना पड़ेगा क्या लिखा हुआ है।
चलिए। हाँ, क्योंकि मैंने पढ़ा नहीं है, मैं सही बताऊँ मैंने पढ़ा नहीं है और
हाँ, हाँ, हाँ। दूसरा जो है ना देखिए देखिए, एक चीज़ समझें सत्या जी, पहले ये बताइए कि बुद्ध मार्ग में स्वर्ग नर जब ईश्वर नहीं होता है, आत्मा परमात्मा नहीं होती है, तो स्वर्ग नरक होता है क्या?
जी।
ज़ाहिर-सी बात है अगर नहीं उनके विचार है कि नहीं है, तो फिर ये स्वर्ग नर्क कहाँ से आया?
नहीं है। नहीं आएगा। तो इसका मतलब कि अब उनकी किताब में जो लिखा आ रहा है ना स्वर्ग नरक, उसका कुछ और मतलब है। ये समझने वाला अपने हिसाब से बता रहा है, वो समझ नहीं पा रहा है कि वो स्वर्ग और नरक अ, जो कह रहा है, वो पाली में एक्चुअल शब्द क्या है और क्या चीज़ वहाँ पे कही जा रही है।
<clears throat> नहीं। नहीं, तो शायद मेरे हिसाब से अगर जिस जो शख्स बोल रहा है, वो शायद मेरे हिसाब से वेद वेद से या फिर अ अ अ, उम, भगवद गीता से तो नहीं बता रहा ना?
हुँ। हुँ।
वो तो एक म- वो अगला बता रहा है कि बुद्धा की बुक है और उनके 200 या 300 साल ब- बाद लिखी गई, उसमें ये सारी बातें लिखी हुई हैं और उसको आज भी लोग फ़ॉलो कर रहे हैं।
हुँ। नहीं तो एक ये ये सत- सत्या महोदय, आप एक चीज़ मुझे बताइए सम्राट अशोक का नाम आपने सुना है?
जी। हुँ, हुँ। जी, बिल्कुल।
हुँ, वो बुद्ध से कितने समय बाद हुए थे, ये आपको आइडिया है?
हुँ, हुँ। अ, ह- नहीं आइडिया तो अ, मतलब आइडिया ही लगा सकता हूँ, कन्फर्म तो नहीं कर सकता। बस ये है कि हाँ, सुना है कि वो आस-पास में ही थे।
हाँ।
हाँ।
हाँ, डेढ़ 100 डेढ़ 100 साल के अंदर में थे, ठीक है ना?
हुँ। जी, जी।
चलिए, चलिए। अच्छा, अब ये बताइए उन्होंने अपने शिलालेखों पे बार-बार एक शब्द लिखवाया है, देवान पिय पियदसि। क्या लिखा है उन्होंने?
ठीक है।
देवान पिय पियदसि। अच्छा, संस्कृत में देवान पिय का मतलब जब आप खोजेंगे तो पता है क्या मिलता है?
क्या मिलता है?
उसका अर्थ मिलता है महामूर्ख।
अच्छा जी।
हाँ। अच्छा, अब ये बताइए मुझे कि बुद्ध का जन्म कब हुआ था?
हाँ, शायद चार सौ पाँच सौ ईसा पूर्व शायद हाँ, ईसा पूर्व कोई 400-500 जी।
अच्छा, ये तो ये तो आपको उ- उसमें उसमें अच्छा अ, ठीक है। अच्छा उम उम, बैसाख जो महीना होता है, चैत चैत के बाद से बैसाख आता है।
हुँ, हुँ।
ठीक है ना? तो बैसाख पूर्णिमा के दिन किसका जन्म हुआ था?
हाँ जी। आप बेहतर बताएँगे मैं तो मैं आप जी।
हाँ, चलिए कोई बात नहीं कोई बात नहीं। बैसाख बैसाख जो पूर्णिमा होती है ना, बैसाख में कहा गया है कि बैसाख पूर्णिमा बुद्ध के लिए डेडिकेटेड है।
हुँ, हुँ।
तो इन लोगों ने एक तकिया कलाम बनाया बैसाख नंदन, ये बैसाख में जन्म लिए हुए नंदन और पता है बैसाख नंदन किसको ये लोग कहते हैं?
जी।
गधे को।
किस अच्छा जी।
गधे को। तो अब ये देखिए कि एक जो राजा है, इतना महान प्रतापी राजा हुआ जिसके शिलालेख मिल रहे हैं ओल्डेस्ट इंस्क्रिप्शन जिसकी सरहदें सबसे बड़ी हैं, उसका उसने अपने नाम लिखवाया देवान पिय और उसका इन्होंने संस्कृत में क्या मतलब निकाला? महामूर्ख। और एक व्यक्ति जो रैशनैलिटी की बात कर रहा है, जो स- ये तमाम स्वर्ग नरक हो, चाहे पुनर्जन्म हो, चाहे आत्मा परमात्मा, कुछ भी नहीं मान रहा है, उसको ये क्या कह रहे हैं?
हुँ।
गधा कह रहे हैं, बैसाख नंदन, क्योंकि बैसाख में जन्म की बात आ रही है तो।
हुँ, हुँ।
तो गधे को ये लोग बैसाख नंदन कहते हैं।
हम्म,
अब इसे ये बताइए कि जो एक पूरी एक संस्कृत लैंग्वेज इन्होंने बाद में जो कप कैप्चर की है, उसका अर्थ जो है, क्या वही अर्थ उस समय होता होगा बुद्ध के समय में और सम्राट अशोक के समय में? क्या इनकी हिम्मत थी कि सम्राट अशोक अपने शिलालेख पे लिखवा रहे हैं देवान पिय और संस्कृत में ये लोग लिख सके कि इसका मतलब महामूर्ख होता है, इनकी औकात थी उस समय?
जी बिल्कुल।
बोलें। नहीं हो
सोचा सोचा जा सकता है, बिल्कुल। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप।
नहीं है ना?
जी बिल्कुल।
तो इसका मतलब है कि जब सम्राट अशोक का साम्राज्य खत्म हुआ होगा, उसके बाद से इन्होंने उनके शिलालेख के जो शब्द हैं, उसका अर्थ इन्होंने जानबूझ के संस्कृत में किया महामूर्ख।
अर्थ नहीं
हाँ, बाद में किया है। उसी तरह से जितने भी शब्द पाली में जो उ ये लि लिखे गए हैं, बौद्धों ने जो लिखे हैं, उन सबका इन्होंने सेम उसी शब्द का अर्थ जो है गंदे तरीके से, अंधविश्वासी तरीके से बाद में बदल के लिखा है।
हम्म, हम्म,
वो वहाँ पे जो स्वर्ग की बात कह रहा है या नरक की जो बात कह रहा है, वो इसी लोक की बात कर रहा है, परलोक की बात नहीं कर रहा है।
हम्म, हम्म,
इसी लोक में स्वर्ग, अच्छी जगह को स्वर्ग और नरक का मतलब खराब जगह। उसकी बात कह रहा है।
जी बिल्कुल।
उसका इन्होंने बाद में चूँकि ये लोग आत्मा परमात्मा मानते हैं, ईश्वर को मानते हैं, तो उन्होंने इसका मतलब आसमानी बना दिया। इन्होंने इस्लाम से सीखा है ना सब चीज़। वो तो हर चीज़ इस्लामी करता है, तो इन्होंने हर चीज़ इस अ, छोड़ दिया कि अच्छा स्वर्ग, वो आसमान में होता होगा, नरक भी आसमान में होता होगा।
तो आप और और ठीक है।
ये किया है उन्होंने, तो अब क्या होता है अब सुने अब सुने मेरी बात को।
ठीक है, अगर कोई कोई भी हम्म, हम्म,
अब जब वो वहाँ पे कहे पढ़ेगा ना ये बंदा कि स्वर्ग नरक वहाँ पे ज़िक्र आ रहा है अनुवाद में, तो कहेगा अच्छा ये स्वर्ग नरक अच्छा आसमान की बात हो रही है। अरे मूर्खों तुम्हारा ये अनुवाद है, ये उनका अनुवाद नहीं है, उन लोगों में उसका कुछ अलग मतलब होता है।
हम्म, चलें, मैं
जी, सत्या बताएँ।
जैसे कि आपके अ, जो बेहतर जानकार हैं, फिर इस तरह की अगर कोई बात उठती है तो आप लोग सामने से जरूर अ, जवाब दिया करें, क्योंकि अगर वाकई ये सारी चीजें नहीं है तो फिर उनको करेक्ट किया करें आप जाके कि भाई ये सारी चीजें सही नहीं है।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। नहीं, हम लोग किसी को हम लोग किसी को करेक्ट नहीं करते हैं। एक चीज़ समझें, हम लोग किसी को करेक्ट नहीं करते हैं, हमारा जो है ये किसी का मोहताज नहीं है ना, ये पूरी दुनिया में जो लोग समुद्र पार करके भी कहीं नहीं गए, उनको हम लोग करेक्ट करेंगे?
हम्म, हम्म,
आप बताएँ, जो प्रोपेगेंडा दिन भर बना के चला रहे हैं, उनको हम लोग करेक्ट करेंगे?
चलें और ठीक है, छोटी छोटी <laughs> चलें, छोटी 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 बात करेंगे।
जी। हुँ, हुँ।
और दूसरी बात क्या है कि हाँ, अ, संस्कृत भाषा जो हमारी है, संस्कृत भाषा जिसमें हमारे वेद पुराण सब लिखे हुए हैं, ये कितने समय पुरानी है? अगर जानना चाहे अगर कोई तो कितने समय पुरानी है?
देखिए स इस पर मैंने ऑलरेडी कई-कई वीडियो बना रखी है। मैं तो आपसे कहूँगा ना कि आपको जितने आपके प्रश्न आ रहे हैं, मैं आपको बता देता हूँ आप कौन-सी वीडियो देखिएगा।
ठीक है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। देख हम्म,
आप जो है sciencejourney पे वीडियो 124, 127 और 140 देखिएगा और फिर समय मिले तो 171 देख लीजिएगा, एक बार अंतिम तक।
ठीक है, ठीक है,
जी।
और फिर वही बात आ जाती है जैसे कि अगर हम साइंस और फिर धार्मिक, अगर धर्म अगर हम बुद्धा की बात कर लेते हैं तो वो भी शायद कहीं ना कहीं हमें ये देखने को मिल जाता है कि ये भी को, कोई एक मजहब है, जैसे कि हिंदू मुस्लिम जो भी है उसमें एक बुद्धा का नाम आ जाता है। क्यों? क्योंकि बुद्धा के स्टैचू बनना और फिर उनकी वेशभूषा भी एक मेरे हिसाब से शायद दिखती है कि ये अगर कोई अ, पाँच लोग खड़े कर दिए जाए जितने भी मजहबी उसमें एक बुद्धा का भी अ, मानने वाला अगर व्यक्ति अगर वहाँ खड़ा हो और एक साइड अगर साइंस से के जानकार अगर खड़े हों, जैसे कि चाहे डार्विन को फॉलो करने वाला हो या फिर न्यूटन का, जो भी अ, जितनी हमें आजकल अ, मिली है चीजें साइंस के द्वारा, अगर हम पाँच साइंटिस्ट और पाँच धार्मिक खड़ा करते हैं कर, करते हैं, अगर उसमें अगर पहचानना पड़े अ, कि भाई ये पाँच धार्मिक हैं जिसमें मुझे पहचानना है कि इसमें हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई या फिर धार्मिक या फिर बुद्धा के अनुयायी, तो उनको बिल्कुल क्लियर किया जा सकता है कि भाई ये बुद्धा का मानने वाला है, ये हिंदू है, ये मुस्लिम है, ये ईसाई है। लेकिन अगर हम साइंटिफिक अगर बात करें, जैसे कि अगर मैं तार्किक बात करता हूँ, तो हो सकता है मैं डार्विन के अ, उससे इंस्पायर हुआ हूँ, उसकी बुकों से, तो अ, लेकिन अगर हमारे अ, पाँच साइंटिस्ट अगर एक साइड खड़ा कर कर दिए जाए तो शायद कोई ये नहीं बता सकता कि ये अ, किस बुक को फॉलो करता है। मेरी आप बात समझ रहे हैं? लेकिन अगर धार्मिक बात या धार्मिक लोग खड़े कर दिए जाए जिसमें कि बुद्धा भी अगर खड़ा हो जाए को मानने वाला, तो शायद कोई भी ब- शख्स बता देगा कि नहीं यार ये बंदा बुद्धे वाला। क्यों? क्योंकि वो वेशभूषा फिर वो, वो- फिर वैसे ही बन चुका है कल्चर, जैसे कि अ, एक हिंदू की है। सही।
चलिए, मैं आपका इसका जवाब दे देता हूँ। आपने जो कहा है ना वेशभूषा, देखिए भारत में जो बुद्ध मार्ग के सबसे बड़े अभी जो अ, फॉलोअर या प्रवर्तक कहे गए हैं, वो बाबा साहब कहे गए हैं।
जी। जी।
ये स्क्रीन पे मैंने स्क्रीन शेयर किया है, इसमें जो राइट साइड वाला ये फ़ोटो है, इसको ज़रा ध्यान से देखिए आप।
हम्म। ठीक है। तो जो ब्लैक एंड व्हाइट।
इसमें बाबा साहब हाँ, ब्लैक एंड व्हाइट क्योंकि उस समय ब्लैक एंड <clears throat> White ही होगा मेरे ख़्याल से, 1 मिनट थोड़ा और बड़ा कर देता हूँ मैं।
हम्म। जी बिल्कुल।
इसको। हाँ, अब क्या ये दिख रहा है क्या? अच्छा नहीं, 1 मिनट मैं फिर से इसको शेयर करने की कोशिश करता हूँ।
ब्लैक एंड व्हाइट है, साथ भाषण को ही दे रहे हैं। हम्म,
हाँ, भा भाषण इसमें दे रहे हैं। ये पता है ये कब की ये चित्र है ये? मैं बता देता हूँ कब का चित्र है ये। ये चित्र था जब बाबा साहब शपथ ग्रहण कर रहे थे।
फोर्टी सेवन। हम्म।
हुँ, ओथ सेरेमनी और किस चीज़ का शपथ ग्रहण कर रहे थे?
<clears throat> ठीक है। हम्म।
तो ये उस समय जो है बौद्ध जो मार्ग होता है ना, बौद्ध मार्ग, ये देखिए, बौद्ध मार्ग 14 अक्टूबर Buddhism accepting Buddhism on 14 October 1956 1956 में।
हाँ जी।
अब ये बताइए जो वेशभूषा पहने हैं, इनको देख के कोई कहेगा कि ये बुद्धिस्ट हैं?
हम्म। नहीं, मैं इसकी बात नहीं कर रहा हूँ, जैसे आप अ, अ, एक जर्नली।
हाँ, तो एग्ज़ैक्टली एग्ज़ैक्टली इस बात को समझें अ, समझें इस बात को।
हम्म, हम्म,
अ, देखिए आप इस सत्य एक बात को समझें प्राचीन काल में जो वेशभूषा थी, उससे तुलना आज में आज की डेट में आप नहीं कर सकते।
जी, जी। हम्म।
जिन साइंटिस्टों का आप उदाहरण दिए हैं, वो साइंटिस्ट प्राचीन काल में नहीं थे, वो आज की डेट में थे।
ठीक है। हम्म।
तो आज की डेट में जब आप उनका उदाहरण देंगे ना, तो वेशभूषा भी आज के जो उनके अनुयायी हैं, जो प्रवर्तक हैं, उनका ही आपको लेना पड़ेगा। जब आप बात करेंगे कि 2600 साल पहले बुद्ध क्या पहनते थे, तो फिर 2600 साल पहले आपको वैज्ञानिक क्या पहनते थे, उनका फिर हुलिया आपको दिखाना पड़ेगा।
हम्म। <clears throat> सर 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 सर
कि उनका क्या हुलिया 2600 साल पहले होता था। तो हमेशा हम एक समय में बातें करते हैं ना कि उस समय में क्या चल रहा है।
सर मेरी <laughs> मेरी बात आप समझे नहीं, आप मेरी बात समझे।
जी। नहीं, समझ गया मैं, आप समझ गया। आप जो है ना, आपने कहा बौद्ध भिक्षुओं की आपने बात की, आपने बौद्ध भिक्षु को ही बुद्ध बुद्ध धम्म समझ लिया कि बुद्ध धम्म जो है बौद्ध भिक्षुओं से चलता है, लेकिन ऐसा नहीं है।
<laughs> जी, अगर
आप बाबा साहब को जब पढ़ेंगे तो बाबा साहब सुनिए, मेरी बात समझें आप।
मीन्स एक पहचान, एक हमने पहचान तो बनाई ना उस। जी जी जी।
बाबा साहब ने बौद्ध भिक्षुओं पे प्रश्न खड़े किए हैं।
हम्म।
आप जब बाबा साहब को स मुझे लगता है कि शायद अच्छा आप ये बताइए आप एक्स ईसाई हैं या एक्स मुस्लिम हैं?
<laughs> आपको मैंने हाँ, शायद इससे पहले मैंने आपको अपना इंटरव्यू दे चुका हूँ, आपसे मेरी बात पहले भी हो चुकी है, आप साथ नहीं आपको मालूम है, मैं अपने बारे में बता चुका हूँ। देखो मैं सर, मैं बिल्कुल क्लियर, जैसी आप सोच रखते हैं ना, बिल्कुल मेरी सोच वही है। फर्क ये है कि जब मैं सुनता हूँ लोगों को, मैंने आपको पहले ही बताया कि मैं जब जो लोगों को सुनता हूँ, मैंने जाहिर सी बात मैंने बुद्ध बुद्ध के बारे में नहीं इतना मेरी नॉलेज है क्योंकि मैंने नहीं पढ़ा लिखा है।
हुँ, हुँ। नहीं, सुनिए कोई बात नहीं कोई बात नहीं कोई बात नहीं सत्या। देखें, एक बात को समझें। ह हमें क्या है ना कि भारत में आप जो है मैं एक क्लियर गारंटी के साथ कह देता हूँ कि आप जो हैं आते होंगे या तो जनरल कास्ट से आते होंगे।
हाँ,
मैं एक जनरल बिल्कुल गारंटी के साथ कह सकता हूँ।
जी बिल्कुल।
हाँ, देखिए आप आते हैं ना, बस यही एक्चुअल में यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है।
बिल्कुल। बिल्कुल। जी।
सबसे बड़ी यही प्रॉब्लम है कि भारत में जो सो कॉल्ड जनरल के लोग हैं, उनको पता ही नहीं है कि भारत में एक ऐसा भी तबका है जो उनसे ज़्यादा संख्या में है और उसको हज़ार साल से ज़्यादा उसकी गुलामी और अभी भी वो गुलाम है।
हम्म।
उन्हें तो जैसे अंग्रेज़ और मुगल की गुलामी उन्हें दी गई तुरंत, लेकिन इनकी गुलामी सुनिए, सत्या जी सुनिए, इनकी गुलामी आपको कभी नहीं दिखेगी।
मैं <laughs> सर मेरी हम्म, जी
आप जो गुलाम हुए थे ना भारत में एक वर्ग जब गुलाम हुआ था अंग्रेज़ों से, तो पता है किस चीज़ में गुलाम हुआ था वो?
हम्म,
धार्मिक रूप से गुलाम हुआ था।
धार्मिक रूप से जी बिल्कुल।
धार्मिक रूप से, क्योंकि उसका धर्म का जो नहीं धार्मिक धर्म का तो फिर भी उसको आज़ादी था, उसके ऊपर कोई राज करने वाला आ गया था। उसको बस इसी बात की दिक्कत थी कि उसके ऊपर भी कोई था।
हम्म,
अभी तक वो सोचता था कि सीधे अ, वही सबको हाँक सकता है जैसे मन करे, अब उसको भी हाँकने वाला कोई आ गया था।
हम्म,
तो लेकिन वो धार्मिक रूप से तब भी आज़ाद था, अपने क्रिया-कर्म कर लेता था, अपने पूजा-पाठ कर लेता था, मुगलों के समय में अपना जज़िया माफ़ करा लिया, अंग्रेज़ों के समय में अपना मंदिर खोल के बैठा। लेकिन एक ऐसा भी भारत में तबका है ना जिसको ना अंग मुगलों के समय में मंदिर में घुसने दिया गया और ना अंग्रेज़ों के समय में।
हम्म।
अंग्रेज़ों ने आके कहा कि भैया अब तुम घुस सकते हो, हम नियम बना रहे हैं। तो उनका जो दर्द है सुनें सुनें मेरी बात को, उनका जो दर्द है ना, उनका जो ऐतिहासिक उनको उनको पहले अपर कास्ट ने उनको गुलाम बनाया और उसके ऊपर फिर मुगलों ने और फिर अंग्रेज़ों ने।
खैर खैर ये जाति हम्म हम्म,
उनकी गुलामी जो है ना डबल नहीं है, 10 गुनी 20 गुनी ज़्यादा है।
जी
तो आप उनका दर्द कभी समझ ही नहीं पा रहे हैं, इसीलिए आप सोच रहे हैं क्या कि आप अब पहले आप धर्म-कर्म मानते थे, आपके पूर्वज धर्म-कर्म मानते थे तब भी ठीक था, अब आप नास्तिक बन गए, तो ये लोग जो हैं अब ये ये लोग कैसे अ, बुद्ध धर्म को अपना रहे हैं।
हम्म हम्म।
आपको ये मन में लग आ रहा होगा।
सर सर मैं बिल्कुल आप मैं नहीं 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 sir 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 sorry आप मुझे बिल्कुल इस तरह मत लें और दूसरी बात आपकी सारी बातों से मैं सहमत हूँ लेकिन जो अ, आसपास जो अ, देखता हूँ वो मेरा सवाल है और कुछ नहीं मुझे आपसे बिल्कुल आपकी हंड्रेड सर मैं hundred one percent hundred one percent आपकी बात से सहमत हूँ।
<chuckles> हाँ। हुँ। नहीं, वो प्रोपेगेंडाबाज़ लोग हैं ना, उनको वो वो देखिए, वो हाँ, वो 2 तरह के लोग हैं 2 तरह के लोग हैं।
मैं उस पर मेरा कोई डाउट नहीं है, मेरा कोई उस पर डाउट नहीं है।
सु- स- सत्या जी 2 तरह के लोग हैं, मैं आपको बता देता हूँ।
जी।
एक वो लोग हैं जिनके धर्म ग्रंथों में बुद्ध को कूट-कूट के गाली दी गई है, जिन्होंने इनका इतिहास ज़मीन में बंद कर रखा था, एक बार भी किताब में नहीं लिखा, एक वो लोग हैं।
हम्म,
और दूसरे लोग हैं कम्युनिस्ट लोग, so called upper caste communist लोग। जो लोग क्या कहते हैं, जो जानबूझ के बुद्ध को आ- आस्तिक दिखाते हैं। अभी ये धर्मानंद कोसंबी है ना अ, कम्युनिस्ट, इतिहासकार का बेटा, इस बंदे ने अपने किताब में लिख रखा है कि बुद्ध जो है अ, ना कहते हैं लोग कि नास्तिक है, नास्तिक नहीं थे, आस्तिक थे।
हम्म, ठीक है।
और वो बंदा जो है फर्जी कोट लिखा है, उसका अर्थ भी अनुवाद भी गलत किया है।
जी।
उसकी किसी दिन मैं बैंड बजाने वाला हूँ, किसी वीडियो में लाने वाला हूँ।
हम्म,
तो ये तथाकथित जो कम्युनिस्ट लोग हैं ना, इन लोगों ने जानबूझ के बुद्ध मार्ग को अ, बदनाम करने की कोशिश की है और जो ये है तबका धार्मिक वर्ग है, जो तथाकथित ब्राह्मण धर्मी, वो तो बुद्ध को गाली देता है, रामायण में भी गाली दिया है बुद्ध को।
हम्म, चले।
तो ये दोनों ही अपर कास्ट के लोग जो है ना बुद्ध विरोधी हैं और यहाँ के मूल निवासी विरोधी, इसलिए इनको दिक्कत है, इनको आस्तिकता-नास्तिकता से नहीं मतलब है।
हम्म, चले अब मुझे अगले सवाल का मेरे जवाब दें।
जी।
अभी ये तो क्लियर हो गया, ठीक है, आगे बातें चलती रहेंगी।
हाँ, बताएँ। हुँ।
अभी थोड़ी देर पहले एक बहन आई हुई थी, उन, उन्होंने कुछ बातें करी, उससे पहले मैं देख रहा था आपको, उनको भी सुन रहा था।
हुँ। हुँ। जी।
मेरा सवाल ये है कि होली क्यों नहीं मनानी चाहिए?
आप बताएँ क्यों मनानी चाहिए? मैं आपसे पूछता हूँ।
<laughs> नहीं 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 नहीं, देखो मेरी बात सुनो, अभी तक तो हम मनाते भी आए हैं, ठीक है ना? अभी तक तो हम मनाते भी आए हैं, ठीक ना सर?
हुँ।
हमारे पूर्वज, हम ये सब, मैं भी खुद कुल मिला के, लेकिन आज होली क्यों नहीं मनानी चाहिए? मतलब अभी एक चर्चा उठी उसमें।
कितने कितने साल से आप मनाते आए हैं? ये बताएँ कितने साल से आप मनाते आए हैं?
सर जब से मैं पैदा हुआ तब से, जब से जानकार, मतलब जब से मुझे अ, मतलब सोचना समझना।
मतलब इतिहास इतिहास तो खोजा होगा ना? आपने इतिहास तो खोजा होगा?
हाँ। नहीं इतनी इतनी इत, इतनी
कितना कितना साल पुराना अच्छा शुरू का स्ट्रीम देखा आपने?
शुरू को नहीं देखा, आपकी वीडियोस देखा प्लस एक अपने जो आपके बहुत अच्छे मित्र हैं उनकी वीडियो देखा जिसमें जिसमें तो बहुत ज्यादा वो फॉल्ट बता रहे कि ये ये सारी चीजें थी और वो तो सुन वो तो सुन के दिमाग बिल्कुल खराब हो जाता है। फिर उसके बाद दूसरी बातें हमने भी सुनी दूसरे बंदे की और फिर अब आपकी तो अभी थोड़ी देर पहले जी जी जी।
आप स्ट्रीम देखिएगा, सत्या सत्या जी जो शुरू की स्ट्रीम मैंने दिखाई है, वो देखिएगा एक बार, उससे आपको क्लियर होगा या फिर sciencejourney पे वीडियो 77 देखिएगा, उससे आपको क्लियर होगा।
जी। हम्म, क्यों नहीं मनानी चाहिए मेरा सवाल था आपसे, मैं तो आपसे जानने आया था।
हुँ, नहीं उसका उसका जवाब आपको मिल जाएगा ना उसका जवाब आपको मिल जाएगा ना कि क्यों मनाएँ हम?
देखो नहीं। अच्छा। हाँ, क्यों हाँ क्यों क्यों मनाए, हाँ क्यों मनाए।
उसका सवाल ये होगा कि कि हाँ, हाँ। हाँ, क्यों मनाएँ हम? क्योंकि यहाँ पे एक वर्ग ऐसा है
हाँ, तो तो मना मना तो रहे ही है ना। आज इतने स, अ, समय से लोग मना ही रहे हैं मेरे हिसाब से पूर्वज सब सब लेकिन आज सब नहीं सनातनी मतलब हिंदू हिंदू तो मना ही रहे हैं।
नहीं, सब लोग थोड़े मना रहे हैं। सब लोग नहीं मना रहे हैं ना, ये तो पिछले नहीं, हिंदू मना रहा है कितने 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 साल से हिंदू मना रहे हैं? इनको पता भी है कि ये कब से हिंदू बने हैं? ये आज़ादी के बाद ही तो बने हैं, आज़ादी के बाद से अभी तो कुछ साल हुआ अभी 20, 25, 30 साल कुछ लोगों की आर्थिक स्थिति थोड़ी-सी सुधरी है, कि घर में रोटियाँ-वोटियाँ आनी शुरू हो गई।
हम्म। <laughs> अच्छा।
इससे पहले तो इनकी हालत हालत ये थी 1992 में हालत ये थी कि ओबीसी का एक बंदा जो है सरकारी नौकरी में नहीं दिखाई देता था। मंडल कमीशन लाके रिजर्वेशन देना पड़ गया 27% कि बेटा तू तेरा तो सारा हक ही खा गया है जनरल वर्ग, सो कॉल्ड अपर कास्ट ये हालत थी ओबीसी की।
हम्म,
तो ये पिछले 20-25 सालों में जो थोड़ी बहुत जो 2-4 नौकरियाँ मिलनी शुरू हुई है ना, तब से इनके घर में खाने-वाने आने शुरू हुए हैं, तब से ये होली दीपावली इनको दिखना शुरू हो गया है। तो ये ये जो कहनाम है ना कि बहुत समय से मना रहा है, कोई नहीं मना रहा है, आप इतिहास खोजिए ना।
हम्म। वैसे वैसे इतिहास कब तक है, कब तक का इतिहास वैसे होली मनाने का?
अभी महाराष्ट्र में इतिहा पौरा पौराणिक पुराणों के अलावा कहीं लिखा भी नहीं है कि होली कहाँ पे अ, मनाई म कैसे मनाई जाए, कहाँ मनाई जाए। अब पुराण कब लिखा गया है?
पुराणों में है, पुराणों में है।
पुराण में ही है। पुराण भविष्य पुराण में है, भविष्य पुराण में महारानी विक्टोरिया का राज्याभिषेक भी है।
अच्छा। भविष्य पुराण। महारानी विक्टोरिया है?
जिस पुराण में जिस हाँ, महारानी विक्टोरिया अंग्रेज़ों की रानी। आप ये बताइए आप ब्राह्मण हैं क्या?
तो उसका तो
सत्या जी ये बताइए आप ब्राह्मण हैं?
<laughs> नहीं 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 नहीं।
अब बता दीजिए, शर्माइए मत, बता दीजिए।
नहीं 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 सर।
अरे बता दीजिए कौन से आप अपर कास्ट में हैं ये तो आपने एक्सेप्ट कर लिया, लेकिन बता दीजिए अगर ब्राह्मण-व्राह्मण होंगे तो कोई बात नहीं है।
ओ, रा- सुन सुन अब मेरी बात सुनो पहले मेरी बात सुनो।
हुँ।
अ, मैं बिल्कुल ब्राह्मण नहीं हूँ। और दूसरी बात क्या है, मेरी आपसे मेरी पहले भी चर्चा हो चुकी है, मैंने आपको अपने बारे में बताया है।
अच्छा। हुई होगी हुई होगी, लेकिन अब इतना थोड़ा याद रहता है।
और अ, मैं भी ज्योतिराव जो ज्योतिराव फुले अ, जो आपने स्ट्रीम की थी ना, उसमें मैं आया था, थोड़ी देर आपसे मेरी बात हुई थी।
हुँ, हुँ।
और <clears throat> जी बिल्कुल।
अच्छा।
और सिर्फ एक मेरी इच्छा होती जानने की और कुछ नहीं। और इससे पहले मैं आपके दूसरे चैनल पे गया तो वहाँ पे भाई ने कुल मिला के दो घंटे बिठा के रखा होगा सिर्फ आजाद भाई ने, लेकिन वहां पे मौका नहीं दिया। थोड़ा सा आना आ रहा था मैं, ये छोटी छोटी बातें थी जो जाहिर सी बात- देखो मेरा ये
ठीक है, चलें चलें काफ़ी समय हो गया, सत्या जी काफ़ी समय हो गया। आप फिर कभी आइएगा, आगे फिर आपसे मुलाकात होगी, ठीक है ना?
जी सर, जी सर, जी कोई दिक्कत नहीं, ठीक है सर, ओके thank you.
ठीक है, मेरे ख़्याल से आपको समय भी प्रॉपर दिया गया है, ठीक है ना?
बहुत टाइम दिया आपने, थैंक यू सर.
हाँ, चलें, ओके।
ओके.
अच्छा, तो साथियों और तो लगभग सबसे बात हो ही गई है। अच्छा ओमकार कोकरे हैं, ये बचे हैं, इनसे 1-2 बातें ले ली जाएँ। बताएँ ओमकार जी, क्या कहना चाहते हैं?
हेलो।
हाँ, हाँ, बोलें।
अम, सर मेरा क्वेश्चन इस होली के रिलेटेड नहीं है, मेरा अलग रिलेटेड है।
हुँ, हुँ।
तो वो टॉपिक अभी निकालना सही रहेगा क्या?
हुँ। देखिए, कोई छोटा प्रश्न हो तो पूछ सकते हैं, अगर होली पे अगर अ, कुछ बातें रखेंगे तो और अच्छी बात होगी ये।
प्रश्न नहीं है, एक आप एक्चुअली वो क्वेश्चन नहीं है। आपका एक वीडियो देखा था, तो उस वीडियो के जो आपने जो मीन्स दिखाया था वो गलत दिखाया था।
हुँ, हुँ।
और उसका मैंने जो रिसर्च किया आपके हिसाब से, मुझे आपका क्राइटेरिया लगा कि जैसे कि हिस्टोरिकल
अच्छा, अच्छा। हुँ, हुँ। बताएँ ना, बताएँगे तभी तो पता चलेगा ना क्या गलत लगा।
तो आपने एक वो संभाजी महाराज और गुड़ी पाड़वा का वीडियो बनाया था।
हुँ, हुँ। अच्छा।
तो उसमें आपने गुड़ी पाड़वा का मतलब बताया था कि गुड़ी मीन्स गढ़ एंड पाड़वा मीन्स टू गिराना।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो एक्चुअली मैंने उस पर रिसर्च की तो मुझे ये हिस्टोरिकल एविडेंस मिले कि पाड़वा ये शब्द एक्चुअली एक means month moon full moon होता है, उसके स्टार्टिंग को पाड़वा बोलते हैं, पहली बात ये।
अच्छा। हुँ, हुँ।
और हिस्टोरिकल के लेटर्स थे, एक एडवाइज़र शिवकालीन मीन्स शिवाजी महाराज के काल का एक एडवाइज़र प्लस वकील था अंग्रेज़ों का, तो उसने एक पत्र लिखा था, जो पत्र मैं आपको अभी रात हुए नहीं तो आप बाद में जब मिलेंगे तो मैं आपको वो पत्र दिखाऊंगा, होगा तो दिखाऊंगा।
हुँ। अच्छा। हुँ, हुँ।
पर वो पत्र में लिखा है कि ऐसे उसका पाड़वा का जिक्र है कि बाबा पाड़वा आया था।
अच्छा।
तो पाड़वा आने के बाद वो लेटर संभाजी महाराज के बहुत पहले का था, इलेवेंथ मार्च का था, मीन्स उसके पहले का था।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
तो आपका वो पाड़वा का मीनिंग गलत है।
एंड
नहीं, नहीं, आप देखें ओमकार ओमकार कोकरे जी, इस पर हम लोगों की विस्तृत चर्चा हुई है। आप चाहें तो sciencejourney पे या इसी पे ही आप SJL75 देखें, उस पे विलास खरात जी से मेरी बातचीत हुई है और संभाजी के मुद्दे पर भी बातचीत हुई है, उसको भी देखें।
हाँ, मैंने देखा है वो।
sciencejourney पे भी मैंने वीडियो अपलोड की है, कटिंग 2-2 वीडियो पड़ी होंगी, उसको भी देखें।
हाफ एन आवर का ना, हाफ एन आवर का देखा है मैंने वो।
तो हाँ, हाफ़ नहीं SJL74 3 साढ़े 3 घंटे का है या 4 साढ़े 4 घंटे का है, उसको एक बार देखिएगा आप।
खराब सर का।
वो पूरा लंबा वीडियो है, साढ़े 4 घंटे के करीब में है या साढ़े 3 घंटे का। उसमें डिटेल से चर्चा हुई है इस मुद्दे पे। आपने जो कहा ना पाड़वा की कि जो अंग्रेज अ, कहा था, तो पाड़वा एक शब्द है और गुड़ी पाड़वा कुछ अलग शब्द है। पाड़वा जो है उसका आप जो बोल रहे हैं और गुड़ी पाड़वा जब दो शब्द मिलते हैं, गुड़ी पाड़वा का क्या मतलब है? गुड़ी पाड़वा में आज लोग जो है वहाँ पे भाले की तरह एक मटका लटका के कहाँ घूमते हैं? ये अंग्रेज के समय ये लोग मनाते थे? इसका सबूत है आपको? नहीं है। पाड़वा शब्द जो है उसका आप कहेंगे कि हाँ पाड़वा तो अमावस्या पूर्णिमा का, तो वैसे हमने दिखा दिया कि ये तो 2600 साल पहले भी अमावस्या पूर्णिमा से बुद्ध संवत चल रहा है पूरा का पूरा। बुद्ध संवत, जैन महावीर संवत चल रहा है, उन लोगों का जैनियों का संवत चल रहा है अमावस्या पूर्णिमा का। तो उससे नहीं फर्क पड़ता है अमावस्या पूर्णिमा से, बात इसका फर्क पड़ता है ना कि आपका गुड़ी पाड़वा कब से मनाया जा रहा है और एग्जैक्टली उसी दिन से क्यों मनाया जा रहा है जब आपके इतने बड़े शासक का लोग तो शोक मना लेते हैं ना कि इस दिन जो है ये हुआ था, अब हम नहीं मनाएंगे, ये तो शोक दिन है। आज भी इस्लाम में जब शिया सुन्नी को जो मारा गया था तो वो मातम मनाता है ना, 1400 साल बीत गए तब भी वो मातम मना रहा है, वो तो अपने राजाओं का मातम मना रहा है। आप खुशियां क्यों बटोर रहे हैं? जबकि आपके सांभा संभाजी को इतनी बेरहमी से उस दिन मारा गया और हम लोग पिछले 300-400 साल के अंदर खुशियां मना रहे हैं उस दिन में। हम मातम नहीं मना सकते क्या उस दिन? तो हमें ना ये समझना पड़ेगा कि हमारे ही महापुरुषों को कोई और मारता है, मरवाता है, कहानी पकड़वा देता है, हम उसी के लिए डिफेंड कर रहे हैं कि अरे आप गलत बता रहे हो, वो बता रहे हो। अरे ये समझिए, हम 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 हमें हाँ, हमें इस चीज को समझना पड़ेगा।
नहीं, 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 ये डिफीट नहीं कर रहा, मैं उसको डिफेंड नहीं कर रहा।
हाँ, बोले बोले ओमकार को- कोकड़े।
नहीं, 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 डिफे अ, क्या बोलते हैं उसे, डिफेंड नहीं कर रहा क्योंकि मैं आपके आपके सारे वीडियोस का एग्री करता हूँ, उसका वो डिफेंड नहीं है और वो भी गलत है कि मीन्स वो मारा वो सब बराबर था, बट हमें एक्चुअली रैशनल थिंकिंग से अगर हम थोड़ा सोचे रैशनैलिटी से, तो मैंने जो सर्च किया था कि उसका भी कुछ एविडेंस नहीं, क्योंकि एक्चुअली क्या हुआ था, पुलिस कंप्लेंट हुई थी।
हम्म हम्म। अच्छा रुकिए थोड़ा सा, ओमकार कोंकरे थोड़ा रुके हैं। ये लिख रहे हैं मिशन पॉजिटिव सेक्रेट माइंड कि पाड़वा दीपावली में बोलते हैं महाराष्ट्र में, ये क्या है?
कौन? न- किधर लिखा है?
ये लिख रहे हैं ये ये लिख रहे हैं ना, ये स्क्रीन पे आप देखिए ना, जहाँ पे आ स्क्रीन पे देखिए।
मुझे इसका दिख रहा है स्क्रीन, ये अपना, ये आपका स्ट्रीम यार्ड का, स्ट्रीम यार्ड का।
अपना स्क्रीन दिख रहा है? अ, तो स्ट्रीमयार्ड हाँ, तो स्ट्रीमयार्ड पे दिखा ना, तो इसमें लिख रहे हैं और इसमें देखिए ये ये लिख रहे हैं कि पाड़वा दीपावली में बोलते हैं महाराष्ट्र में, आप बोल रहे हैं कि न्य न्यू डेट को बोल रहे हैं।
हाँ दिखा दिखा। नहीं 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 नहीं, नहीं पाड़वा, पाड़वा का वैसे नहीं, सुनो तो एक बार, पाड़वा कब बोलते हैं?
अच्छा ए ए ए हाँ, बोले।
जब फुल मून चालू होता है तब उसको, जब फुल मून का जो पीरियड चालू होता है उसको पाड़वा बोलते हैं, सिंपल है।
हुँ। हुँ।
तब दिवाली में भी आओ, आता होगा तो उसको भी बोलते होंगे।
हुँ, हुँ। अच्छा, आपके यहाँ महाराष्ट्र में अ, नव वर्ष किस डेट में मनाया जाता है?
किस डेट पे?
हुँ, हुँ। कौन से महीने में मनाया जाता है?
वो कुछ तो कुछ तो हिंदू कैलेंडर के समय ब्राह्मण बौद्ध कैलेंडर के हिसाब से बनाया जाता है, जो कि हम अभी हिंदू कैलेंडर बोलते हैं, उस हिसाब से वो बनाया जाता है पहले महीने में। उतना मुझे नहीं मालूम उसका नाम, चैत्र कुछ तो बोलते हैं उसे, बट हाँ चैत बोलते होंगे हिंदी में, चैत्र उसमें मराठी में बोलते हैं।
हुँ, चैत बोलते हैं ना? अच्छा। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, चै हाँ, हाँ।
तो तब जब चालू होता है मून का पीरियड, फुल मून का, तो वो तब पाड़वा बनाया था। और सर कि उसका भी कुछ एविडेंस नहीं है ना।
अच्छा, एक और पॉइंट एक एक चीज़ और रुकें एक चीज़ और रुकें। यहाँ पे ये एक लिख रहे हैं कि पाड़वा का लेटर फेक है। ये जो आप बोल रहे हैं ना, जो लेटर बता रहे थे कि कोई एक लेटर है जिसमें पाड़वा लिखा गया है, वो बता रहे हैं कि ये फेक है। वो क्लेम भी आपका ये लोग फेक बता रहे हैं।
तो आप चंदन, आप चंदन को भी लीजिए और उनको बोले कि इसका क्या एविडेंस है कि वो फेक है।
नहीं तो अ, देखिए ये ये चीज़ आपको समझनी पड़ेगी ना कि जैसे आप दूसरों को कह रहे हैं कि वो फेक है, दूसरे बता रहे हैं आपको फेक है, तो यहाँ पे एविडेंस की ज़रूरत है। और सबसे अच्छा एविडेंस मैं आपसे यही कहता हूँ कि ये सारी चीज़ें छोड़ दीजिए, आप सिंपल एक बात सोचिए कि इतना बड़ा महान आप अच्छा ओमकार ओमकार कोंकड़े ओमकार कोंकड़े आप ये बताएँ आप मराठा हैं कि नहीं हैं?
सर जी पर वो लेटर, वो लेटर बहुत सिंपल है, वो लेटर।
पहले ये बताएँ?
नहीं, मैं वो भी एंटी से हूँ मैं, क्या बोलते हैं उसे हिंदी में, धनगर हूँ। धनगर मीन्स गडरिया कुछ तो रहता है शायद वो।
अच्छा, अच्छा, अच्छा। ओके।
एंटी क्या कुछ तो बोलते हैं, एंटी नहीं रहता।
गुर्जर। गु गुर्ज अच्छा, अच्छा।
गुर्जर नहीं, नहीं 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 गुर्जर नहीं।
चलिए कोई बात नहीं कोई बात नहीं, किसी से भी हो कोई दिक्कत नहीं है उससे।
धनगर पता है जो
मुझे लगा कि शायद आप अ, मराठा हैं। देखिए एक चीज़ कोई कोई बात नहीं है।
जनरल नहीं है, जनरल।
देखिए एक चीज़ आप समझें यहाँ पे, मराठा जो है महाराष्ट्र में मराठों की शान थी, मराठों के ने ही जो चीज़ें क्रिएट की थी की थी शिवाजी का। उनके बेटे जो हैं संभाजी, उनका इतना बड़ा साम्राज्य था। उनको इतनी बेरहमी से मार के और समुद्र किनारे उनकी लाश पड़ी हुई है, नदी किनारे लाश पड़ी हुई है, कोई उठा के दाह संस्कार करने नहीं गया, इतने मराठों में से।
आपको नहीं लगता कि आपको सुने सुने मेरी बात सुने ना पूरा पूरा पू- पूरा चीज़ आप समझे ना षड्यंत्र की जो बू आती है ना, उसके लिए सारे पर्सपेक्टिव समझना पड़ता है।
नहीं, मेरा वो वो नहीं है, मे मेरा वो डिबेट का नहीं है, मुझे बराबर लगता है।
तो जब कोई नहीं गया तो इससे किस किसी का संदेह बनेगा कि नहीं बनेगा कि भाई ये बताइए राजा का लाश डेड बॉडी पड़ा हुआ है और अ, उस जगह पे उनका अंग्रेज़ों का औरंगज़ेब का कब्ज़ा भी नहीं है। जब औरंगज़ेब कब्ज़ा करता है इनके राज्य पर तो राजा को मारता है, जगह पे कब्ज़ा करता, उसने तो कब्ज़ा किया नहीं। तो जब नहीं कब्ज़ा किया, इनके अपने ही घर वाले, अपने ही लोग थे, पेशवा-फेशवा लोग थे, तो ये लोग क्यों नहीं गए वहाँ पे? किसके डर से नहीं गए लाश उठाने के लिए अपने राजा का? आपको नहीं लग रहा है कि यहाँ पे कुछ भयंकर षड्यंत्र हुआ होगा?
हुँ, हुँ। नहीं, षड्यंत्र तो हुआ है, वो तो मैं मान्य करता हूँ बट मेरा वो डिबेट नहीं है।
है ना? हाँ, तो बस जब षड्यंत्र देखिए जब षड्यंत्र होता है ना जब षड्यंत्र होता है अच्छा ये चलिए ठीक है, एक तो ये षड्यंत्र हुआ, अब फिर उसी समय, उसी दिन से ये लोग गुड़ी पड़वा अ, ह- ये क्या नाम है, ये क्यों मनाने लगे फिर?
हुँ, ऐसा नहीं है।
गुड़ी पड़वा जब आपको पता है कि एक राजा का अच्छा शिवाजी छ- अ, छ- छत्रपति शिवाजी की जयंती मनाई जाती है कि नहीं मनाई जाती है? ये बताइए?
हुँ, वो मनाई जाती है।
वा- संभाजी महाराज का संभाजी संभाजी महाराज का जन्मदिन मनाया जाता है कि नहीं मनाया जाता है?
फ़ेब्रुअरी 19। सब लोग नहीं मनाते, पर जो मनाते वो बना मनाते बट शिवाजी महाराज जैसे सब लोग नहीं मनाते।
अच्छा। अब अब बताइए सब लोग नहीं मनाते हैं, क्यों नहीं मनाते हैं सब लोग? आप सोचे हैं कभी क्यों नहीं मनाते हैं?
मैं मैं डिसएग्री कर ही नहीं रहा हूँ, उस बारे में कि षड्यंत्र हुआ होगा।
अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है, चलिए तो नहीं, नहीं देखिए जब जब षड्यंत्र की बात आती है ना तो हमें सारे पर्सपेक्टिव देखने होते हैं, क्वेश्चन खड़े होते हैं ना तो हर पर्सपेक्टिव पे। अच्छा उनकी मृत्यु डे जिस दिन वो मरे थे वो डेट अ, लोग शोक मनाते हैं कि नहीं मनाते हैं?
शोक मनाते, महाराष्ट्र में मनाते। बट ऐसे ऐसे वीडियो में ऐसे डीजे वीजे लगा के नहीं मनाते, वो शांति से अ, व्हाट्सएप पे ऐसे इस दिन ऐसे हुआ था, ऐसे श्लोक करते हैं सिर्फ, श्रद्धांजलि देते।
मनाते हैं? हाँ। करते हैं ना?
हुँ।
अच्छा, अच्छा। तो ये ये आपको यही तो मैं आपको बता रहा हूँ ना कि ये चीज़ आपको समझना पड़ेगा ना कि जहाँ पे जब षड्यंत्र हुआ है तो लोग तो क्वेश्चन खड़ा करेंगे। क्वेश्चनिंग तो बहुत खड़ी होगी ना कि भाई जब शोक मन रहा है, आप लोग नया पर्व मना रहे हैं।
बराबर है।
चलें, ओके ओमकार कंकड़े, समय भी कम है और आपको मैंने समय भी दिया है। ठीक है।
नहीं, नहीं, सुनो जो सर जी, कि आप आपका बरा नहीं, वो तो बराबर है कि षड्यंत्र हुआ होगा बट उसका एविडेंस तो नहीं मिला ना अभी तक कि ऐसा क्या कि अ, जो अब क्या वो बोले ना कि अ, उन्होंने ब्राह्मणों ने ऐसा किया, उसका एविडेंस भी मिलना चाहिए, तभी आप वीडियो बना सकते हैं क्योंकि आप रैशनल हो ना।
हाँ, बोलें, कोई और प्रश्न हो तो पूछ लीजिए। हुँ। किस चीज़ का एविडेंस नहीं मिला? क्या चीज़ का नहीं मिला आपको? हुँ। हाँ, तो एविडेंस मिल गया ना, एविडेंस मिल तो गया आपका। अब आपने खुद स्वीकार किया ना कि जब उनके जब लाश जो थी उसको उठाने कोई नहीं गया। जबकि वो राज्य पर औरंगज़ेब का भी कब्ज़ा नहीं था, इनके घर वाले, पेशवा इनके सलाहकार सारे बैठे हुए थे, उसके बावजूद भी कोई नहीं लेने गया, तो यहाँ तो बू आ रही है ना यहाँ पे षड्यंत्र की, कि इसमें शामिल थे ये लोग।
इसमें ये लोग शामिल थे तभी तो कोई अपने राजा का बिना हारे भी नहीं है, इनके सारे सैनिक भी हैं, इनके मंत्री-संतरी सब हैं, आप फिर भी लाश लेने नहीं गए। इसका मतलब कि इन लोगों ने खुद मरवाया ना उनको। अब मरवाया और शांत भी रहे और चुप भी रहे कि लाश भी लेने नहीं जाएँगे।
शांत होना वो बराबर है, वो शांत हो गए बट वो ऐसे कि
हाँ, नहीं अच्छा किससे डर रहे थे? ये बताइए ओमकार कोंकरे आप बताइए कि जो पेशवा थे उस समय जब इनकी इनको मारकर लाश पड़ी हुई थी, ये लेने क्यों नहीं गए पेशवा सब?
हुँ।
मंत्री-संतरी तो अपने राजा का सबसे ज़्यादा विश्वासी होता है ना, तो वो क्यों नहीं गया लाने के लिए उनकी लाश?
मेरा वो टॉपिक ही नहीं था डिबेट का, मेरा टॉपिक गुड़ी पड़वा का अर्थ से था।
अरे ओमकार कोंकरे यही समझ आप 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 इसी टॉपिक से ही उस टॉपिक को जोड़ेंगे क्योंकि जहाँ पे ये बात मैंने उठाई है ना, वहीं से सारी चीज़ें जोड़कर बताई है मैंने। तो ये सारे टॉपिक एक साथ उठा के तब क्वेश्चन बनता है।
सर
आप ऐसे चेरी पिकिंग करके एक पॉइंट उठा के नहीं सत्य तक पहुँच सकते। ये सारे एक-दूसरे से जुड़े हैं। यहाँ पे इस तरह से प्रश्न उठाया गया है कि उनकी लाश जो है जब अ, औरंगज़ेब उनका जीत हाँ, तो आप आप नहीं कर रहे हैं ना, तो आप ये बताइए अच्छा अच्छा ये बताइए मुझे कि क्यों लाल उनकी लाश उनकी लाश क्यों लाने क्यों नहीं गए?
मैं मान्य ही कर रहा हूँ ना, मैं मैं मान्य कर रहा हूँ। नहीं, नहीं। नहीं, सुनो तो, मैं मान्य क्या कर रहा हूँ। मैं मान्य कर रहा हूँ कि उन्होंने वो षड्यंत्र किया है, ये सब बराबर है, बट वो मैं गुड़ी पड़वा का बोल रहा हूँ कि उसका पहले का एविडे एविडेंस दे रहा हूँ मैं।
किया ना षड्यंत्र? तो जब षड अच्छा चलिए ओके, ओके, ओ नहीं ओमकार आप नहीं दे रहे हैं।
लेटर वो बोल रहा है कि गुड़ी तो
अच्छा लेटर पेश कीजिए, अब मैं देखूँगा कहाँ आप बता रहे हैं कि गुड़ी पड़वा उनसे पहले मनाया जाता था।
हाँ, मैं भी लिखाऊँगा अब बहुत रात रात भी रात भी हुआ होगा रात भी हुआ है, मैं आपको ना अगले सेशन में सब दे दूँगा और आज आप भी अचानक से आ गया मैं।
हुँ। हाँ, तो वही तो मैंने आपसे कहा ना, ओमकार कोंकणे मैंने वही कहा आपसे कि अगली बार आप आइएगा, आज मैंने काफ़ी समय दिया है आपको, मैंने भी तो वही कहा आपसे कि नेक्स्ट टाइम आप आइए तो अपना सबूत लेकर आइए, जब सबूत लेकर आएँगे तभी तो और अच्छे से चर्चा होगी ना।
हुँ। हाँ, ठीक ठीक है, मैं लाऊँगा वो सब एक नहीं तो मेरे पास 7-8 है बट वो अ, दूसरे 7-8 इतने ये नहीं है।
हुँ। हाँ, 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 आप सबूत देखिए आप सबूत लेकर आएँगे तो ज़रूर मैं आगे देखूँगा, उस पर चर्चा भी होगी।
ठीक, तो आप आपका ये सब ये आप आपने कैसे बोला?
चलें, अब चलें ओमकार ओमकार कोंकरे हो गया ना बात?
सुनो तो एक लास्ट क्वेश्चन बताओ एक लास्ट क्वेश्चन बताओ आपको कि आप आपने आपने जो अभी वीडियो में आपने बोला था कि गुड़ी का मतलब ये है और पड़वा का मतलब गिराना ये ये किधर से आपने देखा?
चलिए पूछें, पूछें। हुँ। कहाँ तो आपने आपन आपन आपने कहाँ से ये पाड़वा का मतलब क्या निकाला, ये बताइए ना हमें?
ये किधर से आपने सुना और
आपने कहाँ से निकाला?
मैंने हिस्टोरिकली लेटर से लिखा है, देखा है।
तो हिस्ट अच्छा ये बताइए कोई भी चीज़ जो है 300-400 साल एक ही मतलब होता है क्या एक शब्द का? आपने लगता है वेद पढ़े नहीं हैं। वेद में इतने 70-70 अनुवाद रुकें, थोड़ा रुकें रुकें थोड़ा ओमकार कोंकणे।
बस ठीक है, मैं गलत हूँ बट आपका
वेद के जो 70-70 जो भाष्यकार हैं ना, 70 तरह से वेद का अनुवाद कर दिए हैं। अ, है एक ही मंत्र अ, 70 तरह से अनुवाद हो चुका है, कैसे अनुवाद हो गया है? आप बताएँगे ज़रा? वेद के 70 तरह के अलग-अलग अनुवाद कैसे हो गए?
नहीं, क्योंकि मेरा वो नहीं है।
इसका मतलब यही होता है कि आप जो आप जो अनुवाद करके बैठे हैं या कहीं से देखे हैं, एक्ज़ैक्टली वही चीज़ नहीं होता है।
मेरा वो
उसके अ, पर्यायवाची भी होते हैं, उसके दूसरे लोग भी अलग-अलग समझते हैं, ये भी होता है।
ठीक है सर, मैं गलत हो सकता
ठीक है ना?
तो मैं गलत हूँ, मैं बोलता हूँ।
आप कोई चीज़ दिखाएँगे कि आप ही सही हैं, ऐसा नहीं होता है, उसके बहुत से मतलब होते हैं।
नहीं, बराबर है ये, मैं बराबर है, पर आप मैं क्या बोल रहा हूँ कि आपने जो वो वर्ड निकाला है, वो उसका क्या एविडेंस है कि इसका मतलब ये ऐसे किधर लिखा है?
हुँ। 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 हाँ, तो आप लेके आएँगे एविडेंस तभी तो मैं दिखाऊँगा ना, आप लेके आइएगा, अगली बार जब नेक्स्ट टाइम आप लेके आइएगा ना अपना सबूत कि कैसे आप पहले बता रहे हैं, उस दिन मैं आपको पूरा खोल के दिखा दूँगा ना, मैं भी दिखा दूँगा।
हाँ।
आपका भी तो पहले देखूँ ना कि आप भी कितने सही हैं। अभी तक तो आपने कोई एविडेंस नहीं शेयर किया ना। अभी तक आपने भी तो कोई एविडेंस शेयर नहीं किया, आप दिखाएँगे आगे तब फिर मैं दिखाऊँगा अपना।
हुँ। नहीं, आपने वीडियो में नहीं दिखाया इसलिए मैंने पूछा, कि आपने वीडियो में दिखाया नहीं है वो एविडेंस।
चलें। देखिए ओम ओम ओमकार ओमकार कोंकड़े आपको अगर मुझे डिबंक करना था, तो आपको सबूत खुद लेकर आना चाहिए था ना। ठीक है ना? आज जो आप लाए नहीं हैं, आप बोल रहे हैं कि अगली बार मैं लेकर आऊँगा, तो चलें फिर ओमकार कोंकड़े, बहुत समय दे दिया, इतना समय कितना समय खाएँगे आप?
डिबंक यार।
रात हो गया है, एक ही बात बार-बार बोल रहे हैं, जो मैं बोल चुका हूँ, आप बोल भी रहे हैं कि अगली बार आऊँगा, फिर भी वही चीज़ बोले जा रहे हैं। चलें। तो रात भी हो गई है साथियों और आज का यहीं पे हम लोग क्लोज़ करते हैं। और बहुत शुक्रिया आप सभी का। चलें।